चलिए तो हम लोग बात कर रहेते हैं आपके NCEIT बुक्स की बारे में और मुझे लगता है कि आप सभी लोग जानते हैं कि अगर आप सिवे सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या किसी स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो बिना NCEIT पड़े कुछ नहीं उखड़ने वाला है और य मुझे लगता है कि जो आपके लिए जरूरी है उनी उनी को complete किया गया है कबर किया गया है और इन सब की PDF आपकी Telegram कर डाल दी गई है वहां से आप लोग उठा के पढ़ते रहे हैं डाउनलोड करके अपने पास रख लिए एक बात और बता हूं आपको कि इसमें आपको कबर कर सकते हैं इसके बाद आपकी वर्षती है ग्याराय और बारवी की तो आप समझें की यह सबसे महत्वाहत है एक तरह से आप सोचते हैंगे हैं कि आप मऐकां बनवाते हैं तो उसमें झीवधरवाते हैं नियव जो हो को ठीक है तो इससे पहले आपकी जितने भी बुक्स से कवर की गई हैं वो कंप्लीट एंची याइटी बुक्स किलास सिक्स तो त्वल्ब यानि कि करच्छा है टीक है डीक वीग्यान को ओर मुझे लगता है कि आप वीग्यान तो आपके लिए वैसे भी्ग्यानिक भी मना देगा और वैसे आप्थ को स्वास्ते बेवस्ता होती शरीर की कि छो के हिस्से उनके बारे में भी आपको मालूँ चलेगा बहुत कुछ जानने के लिए इसमें आपका है क्या है बहुत कुछ जानने के लिए और आप देखिए कि में आपकी NCEIT पहले बढ़ा दी जाती है तो उनके लिए सहुलियत भी होती है आप लोग कई बार सुनते होंगे बिना NCEIT पढ़े कई लोग सेलेक्ट हो गए तो वो क्या करते हैं यह पहली पढ़ लिए होते है इसलिए इसमें क्या क्या बढ़ेंगे हम लोग पहला चेप्ट मूं के पाफ़े चेप्टर में हम जालेंगे जैन पिकरम कि बारे में साथे चेप्टर में नेंतर्ड समनवेड और आठीटर में हम जीब जनन कैसी करते हैं ठीक है इसमें मैं आठ चेप्टर आपकी कटम कर देते हैं और नौ भी चेप्टर से लेकर अंतिम चेप्टर cot 세상 Ainu कि आप सभी जानते हैं कि प्रेयोक साल अगर आपकी सामने होती तो आपको विग्ज्यान पढ़ने में बड़ा मज़ा आता है तो इसलिए पढ़ना है अब बोरेंग लगे या कुछ भी हो पढ़ना तो पढ़ेगा ठीक है तो वह बड़े अच्छे से ध्यान से पढ़ लीजिए एक से दो बार और निकल जाईए आप लोग ठीक है तो चली हम लोग पहला चेप्टर जानते हैं इसमें चली तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT बुक्स के बारे में तो इसमें कक्च्छा दस्भी की लाश्ट बुक पुर्चती है आपकी बिग्ज्यान तो बिग्ज्यान में क्या-क्या पढ़ना है हम लोग लाश्ट क्लास में आपकी देख चुकी थी और याद रखिए अगर आप civil service या पर किसी state PCS की तैयारी कर रहे हैं तो आप NCEIT समय रहते हुए पढ़ लें क्योंकि इसका कोई दूसरा भीकल नहीं है आपके पास बिना NCEIT पढ़े कुछ नहीं उकड़ने वाला है तो कच्छा चटवी से जो 10 वी तक के आपके लिए जरूरी है वो सभी कवर करवा दी गई है और आपकी उसकी सबकी PDF टेलीग्राम पर डाल दी गई है वहाँ आप लोग डाउनलोड कर लें उसे पढ़ते रहें प्रण कच्छा दस वी के बाद विज्ञान खतम होने के आपी तो कवर मेरे द्वारा भी करवाजी जाए ठीक चलिए तो पहला चेप्टर आज हम बिज्ञान का देख लेते हैं कच्छा दस वी का आज बात करेंगे हम लोग रसाइनी कभी किरिया है और समी करन विज्ञान को याद रखिए बड़े ध्यान से पढ़ना है इसमें ज रहे और समझते रहे बस आपको पढ़ना है एक से दो बार आराम से निकल जाना है ठीक है उस मुझे नहीं लगता है कि अगर आप एक दो से एक से दो बार बड़े धहर से पढ़ते हैं तो आपको ऐसा कोई सब्द मेले जो समझ में ना है क्योंकि बहुत ही साधार्ण में लिखी गई है और आप भी तो जानते हैं आपको कहीं नहीं कहा जाता है कि कोचिंग में कहीं नहीं पढ़ाई जाती हैं MCERT आपको एक मतलब special books पढ़ाई जाती हैं लेकिन आपको कह दिया जाता है MCERT पढ़ ले क्योंकि ये बहुत ही साधार्ण सब्दों में लिखी जाता है लोही का तावा तसला कील को आत्वाई मंदल में खुला छोड़ दिया जाता है अंगूर का खिडबन हो जाता है भोजन पकाया जाता है हमारा सरीर भोजन को पचा लेता है हम सास लेते हैं इन सभी परिस्तितियों में कारंबिक वस्तु की परक्किती और पहचान कुछ बदल जाती है। पदार्प की भौतिक और रसाइनिक परिवतन के बारे में हम पिछली कक्छाओं में पड़ भी चुके हैं। जब कोई रसाइनिक परिवतन होता है तो हम कह सकते हैं कि एक रसाइनिक अविक्रिया हुई है। गुस्ता में बदलाएं आप साइज सोच रहे होगे कि रसाइनी कभी किरिया का वास्तविक अर्थ क्या है इसका मतलब क्या है हम कैसे जान सकते हैं कि कोई रसाइनी कभी किरिया हुई है इन पिसनों के उत्तर पाने के लिए आईए हम कुछ किरियागलाब करते हैं देखिए हमें करना नहीं है बारवार में बोला केवल हमें पढ़ना है और निकलना है तो चलिए पढ़ लेता हम किरियागलाब 1.1 सावधनी इस किरियागलाब में सिप्चक के सहयों किया आव सकता है सुरक्षा के लिए चात आंक पर आंकों पर चस्मा पहन ले और तो उचित होगा लगवक 3-4 cm लंबे मैगनेसियम रिवन को रेग माल से रगड कर साप कर लीजे इसी चिम्टे से पकड़ कर इस्ट्रेट लेंप याँ पर बर्ण से इसका दहिन किजिए यानि की जलाईए इससे बनी राख को कांच बोच गिलास में खटा कर लीजे जैसा कि चित एक दिसमलो एक में आपको दिखाए जा रहा है मैगनेसियम रिवन का दहिन करते समय इसे अपनी आखों से यथा सम्भाव दोज है यह देख रहा है चिम्टाई हो गया यह वर्णर हो गया यानि कि गरब किया जा रहा है मैगनेसियम की रिवन हो गई यहाँ और बहुच गिलास हो गया जो राख यहां गिरेगी मैगनेसियम ऑक्साइड हो गया मैगनेसियम रिवन का बायू में दहिन magnesium oxide को बहुत गिलास में एकटा करना यानि कि magnesium का बायू में जलना oxygen की उपस्तिती में जलना ये magnesium oxide हो जाता है और ये नीचे राक में बदल जाता है ठीए? अब अगर किरिया कलाब करेंगे तो आप जान पाएंगे क्या उपस्तित रहेगा ये magnesium oxide का चूड़ है वायू में उपस्तित oxygen तखा magnesium के वीच होने वाली अभी किरिया के कारण क्या बनता है अब आप सोचे कि अगर आपको समझ में आ जाएगा अगर आप पड़ते हैं आपने इस किरिया कल आपको पड़ा है यानि कि एक मतलब अपने दिमाग में ही सोच लिया कि इस तरह से हुई है वेपस्ता और आपने क्या देखा है कि magnesium को जब आप लोग जला रहे है तो magnesium oxide को मतलब नीचे राप में परिवरते थूती हुए देख रहे हैं आप जानते हैं कि oxygen की उपस्तिती में ही कोई बस्तू जलती है तो एक oxygen से किरिया करके क्या बन रही है magnesium oxide आपको magnesium oxide मिल जाती है किरिया कलाब एक दसमलों दो एक परक्नली में लेड सीशा नाइट्रेट का अभोल लीजे इसमें potassium hydroide का iodide का घोल मिला दीजे आपने क्या कुछी पंड किया यहां आपको दिखाए दी रहा है दानेदार जस्ते पर तनू सल्फिरिक अमल की यह किरिया से hydrogen gas का निर्मार कार हो गया, काच की नली हो गई संग्वाकार फ्लास्क हो गया यह और तनू सल्फिरिक अमल और दानेदार जस्ता इसमें बीच में आप देखते हैं hydrogen gas यानि किर्टू gas वरी भी है चिरिया कलाब एक दिसम्फलो तीन को भी पढ़ लेते हैं एक संग्वाकार फ्लास्क या फरकनली में कुछ दानेदार जिंक लीजे इसमें तनू हाइट्रो कलोरिक अमल या फिर सल्फिरिक अमल मिला दीजे सावधानी अमल का इस्तेमाल सावधानी सकीजे क्या जस्ते के दानों के आसपास कुछ दिखाई दे रहा है संग्वाकार फ्लास्क या परकनली को इसपर्स कीजे क्या इसके ताबमान में कोई परिवातन हुआ है आपने उपर दिए गए तीनों किरिया कलाब की आधार पर हम कह सकते हैं कि निमने किर्सी भी पेक्षण की सायता से हमने इरदारित कर सकते हैं कि एक रसाने कविकिरिया क्या हुई है अविकिरिया हुई है एक बात आप ही सोचिए इसमें समझाने लाइक है क्या मैं तो कहता हूँ कि आपके बाद टाइम है जल्दी से जल्दी आप एक से दुबार पढ़के खतम के जिए हैं किसी के भरों से नईमत रहे हैं मेरे भी अगर आपको लगे कि मैंने देखी किताबें सीली एमिनेट दे दी गए आप लोगों को कि आप मेरे भरों से भी मत बैठे आप लोग पढ़के खुद कर सकते हैं इस अब काम चोकि मैं भी तो वही पढ़ाऊँगा जो आप लोग पढ़ेंगे लगबग लगबग आप समझ जाएंगे बता रहे हैं आपको तो जैसे आपको सूटेवर लगें आप कर सकते हैं इसमें आपने देखा क्या है आवस्ता में परीवर्तन देखा है और रिम्आळ इस सध्याय में हम बिविन पिकार की रसानी कभी क्रिणाहों और की पिती कात्मक निनुपन का अध्यन करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं रसानिक समीकर्ण की किरिया कलाब 1.1 यानि की एक दसमलब एक कबराब जब ऑक्सिजन की उपस्तिती में मैगनेसियम का रिवन का दहन होता है यानि की जलता है तब मैगनेसियम उकसाइड में परिवर्दित हो जाता है वाकिकी रूम में किसी रसानिक किरिया का विवरन बहुत लंबा हो जाता है इसे संचिप्त रूम में भी लिखा जा सकता है इसे सबसे समीकर्ण की रूम में लिखना सबसे सल्दम भी दिये और आपने देखी अगर आप Civil Service या State VCS की तैयारी कर रहे हैं, तो इतना तो समझ लिया जाता है कि आपका base काफी मजबूत है, तब ही आप लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको रटना ही होता, तो आप किसी SSC Bank Railway की तैयारी कर रहे होती हैं, आपके बास चमता ना हो होती हैं, तो आप काफी अच्छी लेवल पर पहुंच चुके हैं, इसलिए मुझे लगता है कि आप लोग इस तैयारी के बारे में सोच रहे हैं, तो आप कह सकते हैं कि मैगनेसियम किसकी उपस्तिती में इसका देहन हुआ है, ऑक्सीजन, इन दोनों को क्या कहेंगी, अभी होता है, अभी क्या देहा है, तो आप से स्कतिक किसे में तो परिवथन होता है, इन दोनारी कि में दोनों क्या है, कहते हैं, ja इन्हें कहते हैं हम लोग अभी कारक, क्या कहते हैं, अभीकारक, और इस अभीकिरिह से लिए पजाट मेगनेशियम आक्साइट का निर्मार होता है इसे हम लोग उत्पात कहते हैं। एक तरह से आप कह सकते इसी तरह बात की जा रही है, सब्द समीकर्ण में अभीकारक के उत्पात में परिवर्तन को उनके मद्द एक तीर का निसान लगाकर दर्साया जाता है, इस तरह से, किसे अभीकारकों के उत्पात में परिवर्तन को उनके मद्द एक तीर का निसान लगाकर दर्साया जाता है, सब्द समीकर्ण, अभी कारक के बीच यो पिलस का चिन लगा कर उन्हें बाईयोर लिखा जाता है, इसी पिकार उतपादों के बीच भी यो पिलस का चिन लगा कर उन्हें दाईयोर लिखा जाता है, फिर तीर का सिरा उतपाद की ओर होता है, तथा यह अभी किया होने की दिश आपको दरसाता है, यहां भी आप देख रहे होगी, यहां फिलास चन्न हो गया, एक दोनों मिलकर इस तरह सी बदल गए, तीर का आपको चन्न देखाई दे रहा होगी, अब बात करते हैं रसायनिक समीकर्ण लिखना, क्या रसायनिक समीकर्ण की निरूपण की इससे भी संचि और तथा उपियोगी बनाया जा सकता है, तो रसायनिक समीकर्ण किसी रसायनिक अविक्रिया को दरसाता है, यदि आप मैगनेसियम औक्सिजन और मैगनेसियम ऑक्साइड की सूत्रों का स्मेट करें, तो उपियोग सब्दे समीकर्ण इस पे खार लिखा जाता है, वहां आप समीकर्ण यानिकी, एक सहुलियत के लिए एक छोटे सब्दों में लख रहे हैं, यह आपका मैगनेसियम हो गया है, औक्सिजन, और आप देख रहे हैं कि मैगनेसियम ऑक्साइड बनाया है उत्पाद की रूम में, ठीक है, एक बात याद रखिए, मुझे लगता है कि आपको यह एक हाई लेवल बढ़ाया जा सकता है, जिसमें आपकी दिमाग से उपर से निकल जाएगा सब कुछ, और यह एक आपको किताब इसलिए लिए लिए जाती है, आप देखते हैं, नोट्स बना के हाँ कोई बता देता है कि हाँ ठीक है, मुझे नहीं लगता है कि व यही मिलकर काम करना है, ठीक है, जहां भी हो, अगर मुझसे गलती होती है, तो आप लोग है, अगर आपसे गलती होती है, तो उस जखे में एक दोस्ती की मतलब दोस्ती तरह, परिवार की तरह हम लोग सब मिलकर काम करना है, तीर के निसार के वायोर और दायोर की तत्यों के परमाडूं की संख्या की गिंती कर उनकी तुला करें, क्या दोनों और तत्यों के परमाडूं की संख्या समान है, यदी है तो समीकर्ड संतुलेते, यद नहीं है तो समीकर्ड आसंतुलेते, क्योंकि समीकर्ड के दोनों और दिर्मबान का बरावर हो नहीं है, बरावर नहीं ह किसी अभिकिरिया का ऐसा रसायनिक समीकर्ट धाचा, रसायनिक समीकर्ट कहलाता है, इस पेकार समीकर्ट मैगनीसियम के वायू में जलने का धाचा समीकर्ट, यह आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, क्योंकि Mg, मैगनीसियम एक और ऑक्सिजन के दो अडू थे, लेकिन यह किसी वी रसायनिक अभिकिरिया में द्रमान का ना तो निर्माड होता है, और नहीं बिनास होता है, यानि कि ना तो इसका निर्माड किया जा सकता है, और नहीं निकाह बिनास किया जा सकता है, बस एक अवस्ता से दूसरी अवस्ता में लोग परीवलतित हो सकते हैं, अर्थ रहती है, इसलिए हमें कंकाली समीकर्ण को संतुलन करना आवज सके, क्या रसायनिक समीकर्ण 1.2 संतुलित है, आए हम रसायनिक समीकर्ण को चर्णवत संतुलित करके सीखें, किरिया कलाब 1.3 की सब्द समीकर्ण को इस पिगार दर्साया जा सकता है, पीछे हम लोग ने बात क सकते हैं, Zn plus H2 SO4, क्रिया करेगा ये Zn SO4 और H2 में बदल जाएगा, आईए समीकेंड 1.3 में 3 के निसान के दोनों और तत्तों के परमाणवों की संख्या की तुलना करते हैं हम दो, देखिये, Zn, अभी कारुपकों में परमाणवों की संख्या एक, उत्पाद में यानि की जो बदला है, उसमें आप देखिएंगी, एक है, यहां भी परमाणवों की संख्या एक है, हाइड्रोजन की बात करूँ, तो 2 यहां है, और यहां भी 2 आपका है, S, यहां भी आपका यहां भी आपको एक ही मिलेगा, ऑक्सिजन, चार्ड और चार्ड, संख्या एक दसमलोग 3 में तार, तीर के, निसान के दोनों और के पितिक तत्य के परमाणवों की संख्या समाने, इसलिए यहां है, एक संतुलित, संतुलित, रसायनिक संख्या एक तरह से आप कहल सकते हैं कि आपने एक किलो ग्यहूं अडाला और एक किलो आठा निकला आया, तो इसे क्या कहा देंगे, संतुलिक संतुलित है, मतलब जितना इसमें खर्च हुआ, उपना ही प्रोफेट हो चुका, अब हमने रसायनिक समीकर्ण को संतुलित करने का प्रयास करते हैं, अब किरिया करक और प्लस हुआ, चर्ण एक, स्टेज फर्च, रसायनिक समीकर्ण को संतुलित करने के लिए सबसे पहले, पिते एक सूत के, चारों और एक बॉक्स बना लीजे, समीकर्ण को संतुलित करते हैं, बॉक्स के अंदर कुछ भी परिवतन नहीं कीजे, याद रखे, मैं बार बार कि आपको पढ़ना है, निकल जाना है, आपको जाना दिमाद मत लगाई है, कि मतलब आप सकर्द्य पैट जाएं, ठीक है, आपके पास टाइम है, तो आप इस तरह की क्रिया कर सकते हैं, लेकिन आप पढ़ेंगी, तो मुझे लगता है, समझ में आ जाएगा, इस्टेज सेक चागअ है, तो आपके जाएं, अइस और उतफाद में देएगा, तो यहां दो है, तो यहां आसनतु लेते हैं, कैसी रेते हैं, वाराबर आप देख रहे हैं, कि जितना आप्टार कत थे, उतना उतफा नहीं है, जितना आपको, उतफाद नहीं है, चलिए चरण तीन यानि ये स्टेज तीन को देख लेते हैं सो विधा के लिए सबसे अधिक परमाडू बाले योगिक को पहले संतुलित कीजें चाहे हो है अभिकारक हो या फिर उत्पाद उस योगिक में सबसे अधिक परमाडू बाले तत्थ को चुँएं इस सालार पर हम देखेंगे F3O4 और उसके ऑक्सीजन तत्थ को चुँदे दाईयोर ऑक्सीजन के चार परमाडू है जबकि बाईयोर केवल एक है तो ऑक्सीजन परमाडू को संतुलित करने के लिए हम लोग क्या करेंगे पैरम में 1H2O अभिकारक में और उतपाद में 4FE3O4 में संतुलित करने के लिए 1 into 4 बराबर कितना आ जाएगा चार आ जाएगा यह याद रखना आबसक है कि परमाडू की संख्या को बराबर करने के लिए हम अभी की रिया में सामिल तत्तों और योगों को के सूत्रों को नहीं बदल सकते हैं जैसे कि ऑक्सिजन परमाडू को संतुलित करने के लिए हम 4 बराबर लगा कर 4S2 लिख सकते हैं लेकिन S2O4 यानि कि इस तरह से हम नहीं लिख सकते हैं ठीक है? याद रखिए इन दोनों तरह से हम नहीं लिख सकते हैं सकते हैं कि बाद में 100 g आटा मिला दीजिए या पहले आप लोग ऐसा करिए कि 100 g पहले एक ग्लो 100 g आटा डालिए गहू डालिए और वो निकल आए लेकिन उसे भी संतुलित करना हुगा यह उसा नहीं कि आप जो जिस तरह से होना है उस तरह से ना करकि किसी भी तरह से इस तर एक मतलब हग रह से आपके साइंस की अलग एक विदी होती है समझ रहे हैं आप लोग आप चलते हैं चार में स्टेट चार एपी तता एज परमाडू यानि कि हाईडोजन परमाडू अब भी संतुलित नहीं है इन में से किसी एक तर्थ को चुनकर आंगे बढ़ते हैं अब अविकार हो में और प्यारम पेखेंगे है 4Sto में 2Sto र यानि कि संतुलित करने के लिए 8 और यहां 2 XL अब हो गया बराबर 8 है आभिकार उत ही है और यहां कि और यह यानि कि भाग लेने वेवाले भी आर्ट हैं और बराप्त होने वाले आर्ट हैं समीकर्ड अब इस पे कार होगा कैसा होगा F e plus 4H2O plus F e 3O4 plus 4H2O आंसे ग्रूप से संतुलित समीकर्ड हैं अब चलते हैं इस्टेज 5 पन उपर दिए समीकर्ड की जाद कीजिए और तथां तीसरा तथ चुनिए जो अब तक संतुलित है यानि कि अभी भी संतुलित नहीं है आप पाएंगे कि एवन लोहा ही एक तथ है जिसे संतुलित करना अभी सेस रह गया है लोहा, आयरेन के परमाडू यह अभी कारकों यानि कि सामिल पूरे तथ है और यह उत्पाद की रूम में तथ है प्यारब में आप देखेंगे एक F है और बाद में आप देखेंगे उत्पाद में 3 F, 3, 4 है तो यहां संतुलित के लिए आप क्या करेंगे 1 into 3 से into करतेंगे बरावर 3 यहां आपको आप देखाई दे रहा होगा कि 3 F पहले है और 3 बाद में ठीक है परावर हुए F को संतुलित करने के लिए बाई और हम 3 F के यानि कि लुहा के 3 परमाडू लेते हैं 3 F plus 4 S2O आप देखेंगे F3 O4 plus S2O अब देखते हैं stage 4 अंत में इस संतुलित संतुलित की जाज के लिए हम संतुलित में दौर हो कि तत्तों के परमाडू की संख्या का परेकल है यानि कि अब हम लोग दिमाग लगा कर जोड़ सकते हैं और H2 के कितने हैं देखें H2 और 4 सब बराबर है न आप संतुलित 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 बन चुका है आपका एक दुबार आप लोग देखिए आराम से समझ में आ जाएगा संतुलित 1.9 में दोनों और के तत्तों के परमाडू की संख्या बराबर हैं आता है ये समिकर्ण आप संतुलित है जाए है समिकर्ण को संतुलित करने की इस विधी को HIT & Trial विधी कहते हैं ऑप लेके संतुलित संतुलित करने का फरेतन करते हैं अब श्टेज साथ, बहुतिक अवस्थाओं की संकेत लिखना, उपर लेके संतुलीद समीकर्ण की साउधानी से जाच कीजिए, क्या समीकर्ण से हमें अभिकारकों और उत्पादों की बहुतिक अवस्था के बारे में भी ज्यान होता है, इस समीकर्ण में उनकी बहुतिक सबस्था को भी दर्साय जाता है, अभीकारकों तता उत्पादों के गैस, द्रव, जलिए, तता ठो सबस्थाओं को किरम सा G, I, AQ और S से दर्साय जाता है, अभीकारक या फिर उत्पाद, जब जल में गोल के रूमें उपस चेत होते हैं, तब इसे हम लोग AQ के से लिखते ह हैं, किस से बेक्ट करते हैं, AQ से, आप संतुली समीकर्ण की बात करेंगे, अगर 1.9 की, तो इस पर कार होगा, किस तरह, 3F, 3F, 1, कोष्टक S, फिलस, 4H2O, G, और फिर आप लेकेंगे, F3, वो 4S, फिर आप क्या करेंगे, 4H2, G, यह आपका समीकर्ण हो गया 1.10, द्यान द रसाता है कि सब किरिया में जलका उपेव भाग के रूम में किया गया है, किसके भाग के रूम में, F3, हमर असानिक समीकर्ण में बहुत यक अवस्ताओं को सामिल नहीं किया जाता है, जब तक कि यह आवस्तक ना हो, कभी-कभी अभी किरिया की परिष्टितियां, जैसे कि इस तरह से आप देखते हैं, इस तरह से भी दर्शा देते हैं, CO2H2O, A340ATM, CH3OHI, इस तरह से भी आप गलू कोच, ठीक, इस पिकार क्या आप उस तक में दिये हैं, समीकर्ण को संतुलिक कर सकते हैं, यह भी आप देख रहे हैं, questions दिये गया है, आप आर हम से बैटकर solve कर स ठीक, अब बात करते हैं, हम लोगो रसानिक अविक्रिया के पेकार देखते हैं, कच्छा नौभी में हमने अध्यन कर चुके हैं, रसानिक करिया के समय, किसी एक तत्य का परमाडू दूसरे तत्य के परमाडू में नहीं बलता है, ना कोई परमाडू मिस्रण से बाहर जाता परमाड़ू के बीच विभन पेकार की आबंद की बास्तोरे में आफ अध्यन करें, चलिए बात करते हैं, हम लोग स्योजन अविक्रिया के,ised meaning 4, एक बीकर में थोड़ा केलिसियम उकसाइड और बुजा हुआ चुना लीजे, इसमें दीरे दीरे जल में लाना है, अब बीक को इसपर्स कीजिए जैसी कि एक चित्त एक दसमलाव तीन में दिखाएगा है क्या इसके इताब में कोई परिवतन हुआ है इसे भी देख सकते हैं चित्त एक दसमलाव तीन से जल के साथ केल्सियम ऑक्साइड की अविक्रिया से बुझे हुए चूने का निर्मार यह आपका मात्रा में उसमा उत्पन करता है इसे समीकर्ण से समझ भी दिए बिनार बुझा हुआ चूना आप देख रहे हैं यह आपका S2A यानि की जल के साथ किरिया करकी यह बुझा हुआ चूना आपका दिखाए जरा है यह उसमा यानि की उज्जा की बात की जाए है इस अविक्र अविक्रिया कहते हैं क्या कहते हैं सायोजन अविक्रिया कहते हैं ऐसी अविक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अविकारक मिलकर एकल उत्पादन यानि की दो एक तरह से आप कह सकते हैं की दो सामानों यानि की दो उत्पादन को मिला कर आप लो क्या कर रहे हैं कि गोई एक नया उत्पादन कर रहे हैं, उसे हम लोग सयोजन अब किरिया कह देते हैं, यह आपने देखा है कि बिना बुझा हुआ चूना लिया है और यहाँ आपको मिल गया है बुझा हुआ चूना, ठीक है, एक उत्पादन, ओपर की अभी किरिया में निनमित बुझे हुए चून किरिया आपको इस पर एक एक गाव में ग्रामेटी छित्रों में कुछ जान्दा देखने को मिलते हैं, क्योंकि सहरों में तो आप देखते हैं, कलल प्रेंट आ जाते हैं, उससे आप आराम से रंगीन कर सकते हैं, ठीक है, केल्सियम हाइड्रोकसाइड वायू में उपस थी, कार्बन का यूपसड के साथ धीमी गती से अभिक्रिया करके, देवारों पर कल्सियम कार्वोनेट की एक पतली फर्द बना देता है, सब फेदी करने के लिए, कि दो-तीन दिन बाद कल्सियम कार्वोनेट का निर्मार होता है, और इससे देवारों पर चमक आ जाती है, क्या है, या फिर इस तरह आपका समी कर देदेगा और आप से पूछेगा कीसे यह सही है, संतुलित है या नहीं, क्या करना है। में सही क्या है तो इस पर रहे कि यहां आप देख रहे हैं कैल्सियम हेट्रोकसाइड हो गया यह और यहां फिर आपने देखा है दो पाद कैल्सियम और कार्बोडेट अलग हुआ है के आये सही तो नहीं की रहा कि कुछ और ऊधारन पर चर्चा कर लेते हैं कोहिले का देन कार्बन ऑक्सी जालएम कोहएं कर्वन तोसिघक में बदन बदन आक ह्याक है यानि कि जल में बदल जाए सरव सब्दों में हम कह सकते हैं कि जब दो या दो से अधिक फदार्थ तत्य या योगे करते हैं सयोग करके एकल उतपात का निर्मार करते हैं ऐसी अब किरिया को सयोजन अब किरिया कहते हैं जब दो या दूसे अधिक फदार्त सयूग करके यानि कि मिलकर एकल उत्पात का निर्बान करते हैं, ऐसे अभ किरिया को क्या कह देते हैं हम दो, सयूजण अभ किरिया, किरिया कला 1.4, किरिया कला 1.4, हमने यह भी देखाए कि अधिक मात्रा में, अधिक मात्रा में उस्मा उत्पन हुई है इससे अविक्रिया में सर्ण गरम हो जाता है जिन अविक्रियाओं में उत्पात के निर्माण के साथ साथ उस्मा भी उत्पन होती है उसे अम लोग उस्मा छेपी अवरसाइनिक अविक्रिया कहते हैं क्या जिस जिन अविकृयाओं में उतपात के निर्मान के साथ उस्मा भी उतपन होती है उसे हम लोग उसमा 6-P रसायनिक अविकृया कह देते हैं इस तरह की परिवासाओं को भी आप याल रख सकते हैं उसमा 6-P अविकृयाओं के कुछ हनोगारने प्राक्तिक गेस का देन, CH4 मेथेन हो गई, 2O2 ऑक्सिजन, CO2 प्लस 2H2O और एक उर्जा आपकी मिल चुकी है इसे ही क्या करते हैं उस्माचेपी रसायनिक के रिया क्या आप जानते हैं कि सुसन एक उस्माचेपी अविक्रिया है हम सभी जानते हैं कि जीवित रहने के लिए हमें उर्जा क्याव सकता होती है यह हैं उर्जा हमें भोजन से प्राप्त होती है पाचन क्रिया के समय खात पदा छोटे-छोटे टुकणों में तूट जाती है जैसे चावल लालू ग्रेड में कार्वाइडर होता है इन कार्वाइडर की टूटने से ग्लुकूज प्राप्त होता है यह ग्लुकूज हमारे सरीर की गोज़िकाओं में उपस्तित ऑक्सीजन से मिलकर हमें उर्जा पिदार करते हैं इस अब क्रिया का विसी नाम सुसन है जिसका देहन आप कप्छा मतलब अध्याय चेह में करेंगे अब आपके देमाग में आ जाता होगा कि वह चलेए पंप कोई चल रहा है कोई गाड़ी चल रही है तो उसमें पैटॉल डाला जाता है माल लीजे वो उर्जा उसे आज आवसकता होती है या बिदुद की आवसकता होती है उर्जा की उसे बिदुद मसीन है कोई उसे बिदुद दी जाती है तो हमारे श्रीर में किस तरह से आप देखते हैं? खाना किसले गाते हैं हम लोग? कि बहुत इंडियों कि मलता है कि काम करने की बहुत है? आप सोची है, आप दस दिन खाना मत खाईये कैम को betearmat. कर सके इसे आप देख रहेंगे C6H4, sorry H12O6, यह आपका गिलूपोज हो गया है, ऑक्सीजन हो गया है 6O2, 6 से CO2, प्लस 6H2O, और प्लस उर्जाप को मर रहे हैं, साथ सब्दियों बनस्पती दरब का विक्टित हो गए, कंपोष्ट बनाना भी उसमाच्छे पी अब किरिया का किरिया कलाब एक दसमलव एक में दी गई अप किरिया के पिकार को पहचानिये जिसमें एकल उत्पात के निर्माड के साथ उसमा उत्पन होती है, यह आपको दिखाई दे रहा होगा, चित 1.4 यानि की एक दसमलव चार, फेर सलपेश्ट किष्क्लिये वाली परक नली को गर अपने अपनी वो ना करे, वर्नर एक गरम कर आया है, देख रहा है, कोथन नली फेर सलपेश्ट किष्टल में, चलिए किरिया कलाब को पढ़ लेते हैं, वियोजन अप गटन अप किरिया, एक सुस के कोथन नली में 2 गराम फेर सलपेश्ट ले सकते हैं, ठीक है इसी विदी को बात का दो, फेर सलपेश्ट के किष्टल के रंग पत ध्यान दीजिए, कोथन नली को वर्नर या फिर इस्प्रेट लेंड की ज्वाला पर गरम कीजिए, जैसा कि चित 1.4 में देख आया है, गरम करने के बच्चाथ किष्टल के रंग को देखिए, इसमें देख सकते हैं, क्या आपने ध्यान दिया है कि फेर सलपेट किष्टल के हरे रंग में परिवर्तन हुआ है, सलफर के दहन में यसे उत्पन उस अभी लांचने, विशिश्ट गंद को भी आप सूंग सकते हैं, यहां आपको देखाई दे रहा होगा, फेर सलपेट, 2-AP-SO-P, एक उसमा से SO2 यानि कि सलफर टाई उकसाइड हो गया, और यह आपका क्या हो गया, यह आपका सलफर ट्राई उकसाइड हो गया, SO3, आप देख सकते हैं कि इस से अभी किरिया में एकल अभी कर्मक तूटकर छोटे उत्पाद पिदान करता है, आपने पहले देखा था कि दो अभी कारत वो मिलकर एक ऊत्पाद बना रहे थे, लेकिन अब आप देख रहे हैं कि एक अभी कर्मक, मतलब एक अभी कर्मक है और वो तूटकर किस तरह अलग-अलग हो रहा है, यह कैसी है, यह गह या, गरम करने पर फेर सलफ़ेड, EF-Xi-7, H2O का किस्टल जल टयाँ देचाए, वो क सल्फर डाई ओक्साइट एसो टू तर्फा सल्फर डाई ट्राई ओक्साइट एसो त्री में बेउजित हो जाता है फेरेक ओक्साइट हो से जबकि एसो टू और एसो त्री कैसे हैं गैसे हैं एसो त्री कैसे हैं ये दोनों कैसे हैं ठीक है उस्मा देने पर केल्सियम कारवो नेट का केल्सियम उक्साइड और कार्वन उक्साइड में बेयोजित होना एक पिरमुक बेयोजन अपकिरिया है जिसका वो उपयोग बिविन उद्ध्योगों में होता है calcium oxide को चूणा या बिना बुजा हुआ चूणा भी कहते हैं हम लोग इसके अनेक उपयोगों में से एक उपयोग cement के निरमाण में भी हुथा है ओस्मा के द्वारा की गई बेयोजन अपकिरिया को ओस्मी बेयोजन कहते हैं कैसी कहते हैं, उसमी ये बयोजन कहते हैं, जो उसमा के द्वारण की गएगी, बयोजन अब किरिया होती है, देखिए आप, चूना पत्थर, CACO3, ये उसमा इसमें भाग ले रही है, और किसमें बदल जा रही है, बुजा हुआ चूना, CACO2, कारवन, डायोजन, उसमें बयोजन अब किरिया का एक अन्नोधारन, किरिया कलाब 1.6 में दिया है, अब देखिए उसे, किरिया कलाब 1.6, एक कुथन नली में 2 ग्रम, लेड नाइटर का छूड़ लिए, चिम्टे से कुथन नली को पकड़कर, ज्वाला की उपर रखकर इसे गरम कीजिए, जैसा कि चित एक दसमलाव 5 में दिखाए गया है, आपने क्या देखाए, यदि कोई परिवतन हुआ तो उसे हम नोट कर लीजिए, लेकिन मैंने बार-बार बोला है, कि इसे हमें करना नहीं है, बस हमें अपने दिमार में अगर आप सोच सकते हो, सोच ल हो गया, ती, लेड नाइटरीड का दापन और नाइटरोजन ओकसाइड का उतसाजित, आप देखेंगी कि भूरे रहरं का दुआ ऊतसाजित होता है, यह नाइटरोजन डाइओकसाइड यानिकि NO2 का दुआ है, यह आप कि रिया इस पेकार होगी, किस पेकार, देखिए इस पी बी ओ और पिलस पोर एनो टू यानि कि नाइट्रोजन डाई ओक्साइड और यह आपका ओक्सीजन हो गए आईए क्रिया कलाब 1.7 और 1.8 में दी गई कुछ अन अवगटनाय भी आप क्रियाएं करें देखते हैं क्रिया कलाब 1.7 याद रखिए बड़ी बोरिंग लगती ह तो इसलिए आपको पढ़ना है बड़े द्यान से पढ़ना है क्योंकि आपके पास हमारी पास कोई ओप्सन भी नहीं लेकिन समझ में सबा आ जाता है लेकिन बड़ी बोरिंग लगती है यही हम लोग अगर आप पैक्टिकल करके देख रहे होते तो मालों नहीं चलता समय का और बड़ी मतलब इंटरेस्टिंग होती है अब बात करते हैं एक प्लास्टिक का मग लेना है आपको इसकी तली में दो चित करके उसमें रवड कर डाड लगा दीजिए इन चितों में कारवन एलेक्टोड डाल दीजिए जैसा कि चित एक दिसंबलो च्छे में इसे देख स अनसांकित परक नलीयों को दोनों कारवन एलेक्टोडों के उपर उल्टा करके रखिए आप इद्धुधारा प्रवावीत करके इस उक्रेण को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए दोनों एलेक्टोडों पर बुल्बुले बंते हुए देखींगे ए बुल्बुले आसांकित नली से जल को विस्थाबित कर रहें। करते थें, क्या दोनों परणक्लेटिमें इकतित गयस का आइसतन समान है। जब दोनों परणक्लेटियों में भरे जायें तम उन्हें सावधानी पूरबत खटा लिजे। एक जल्ती हुई tv को द़नो परगनली के मुहे के ऊपर लाकर इन गयसों की जाज की लिए Dude साउधानी इचर्ण को सिपचा कशेड़ शावधानी पूर्वत किया जाना चाहिए दोनों इस्तिदियों में क्या होगा, दोनों परनेटनेलियों को कौन सी गैस उपस्तित है, अब आप देखिए कि आप अगर इसे पैक्टिकल करते हैं, तब आप इन दोनों कुश्चन की अंसर दे सकते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग समझ लेते हैं, यह आपको देख रहा होग यह पैटरी होगी, यह आपका switch हो गया, कैसा हो गया, switch हो गया, ए अनोड, cathode, rubber.a. ठीक है, rubber की दिप भी एक तरह से, यह आपका जल भरा होगा है, यह आप देख रहा होगे जल, यह ग्रेप अनोड होगी, एक तरह से आप cell बनाते हैं, इस एक तरह से आप शैल में देखा ह मगगा अब की रेकलाब 1.8 को भी देख लीते हैं चाइना डिस में 2 ग्राम सिलवर किलोराइट डिल दीजे इसका रंग क्या है इस चैना डिस की को थोड़ी देर के लिए सूर के पिकास, चाइना डिस, सिल्वर किलोराइड, अभी तक जो आपने पढ़ा है, उसका नेस कर्स यहां आप देखेंगे, क्या देखेंगे, आप देखेंगे कि सूर के पिकास में सुईत रंका सिल्वर किलोराइड धूसर रंका हो जाता है, सूर के पिकास में जो सुईत रंका सि सिल्वर किलोराइट का सिल्वर तथा किलोरीन में बेयुजन के कारण से ऐसा होता है अब देख रहें सिल्वर 2G2AGCl सूर का पिकास है क्या करा है 2AAG प्लस CL2 सिल्वर ब्रॉमाइट भी इस पिकार अब किरिया करता है अब यहां देखिए आप लोग 2AGBR सूर का पिकास 2AGBR2 पिकार की उर्जा के कारण यह बेयुजन अब किरिया होती है सूर के पिकास के कारण किसके सूर के पिकास की उपस्तिती में एक किरिया होती है हमने देखा है कि बेयुजन अब किरिया में अभी कारकों को तोड़ने के लिए उसमा पिकास या विद्धुत उर्जा की आवसक कर रहे हैं अब इससे संबंदित आपके questions दिये गए इन्हें आप देख सकते हैं आगे कि अब हमारा विस्थापन अब किरिया किरिया किलार एक दसम्लाव नो लोहे की तीन किल लेजे और रैकमाल से रगड का साथ किजिए A, B से चिन्नित की हुई परखनलियां लीजे पितेक परखनली में 10 ml कौपर सलफेट का विलियन लीजे दो किलों को धागों से बांग कर सावधानी पूर्वक परखनली B के कौपर सलफेट के विलियन में लगबग 20 मिनिट तक डोगों कर रखिए देखिए इसकी बात की जारे तुलना करने के लिए एक कीलों को अलग रखिए 20 मिनिट परखनलियां दोनों को कौपर सलफेट के विलियन से बाहर निकाल लीजे और परखनली A और B में कौपर के लेयन में की रमकी तुलना बाहर रखी कील से कि जई को पर सली है स्टैन हो गया है यह आपका चैन्द हो गया यह आपा की परक्नली होगए यह आपका और ये copper sulphate के bilion में जो डुबाई गई थी, उसे निकाला गया है, यह आपको देख रहा है copper sulphate का bilion, और परक्नली, परक्नली इस्टेंड है, अभी किरिया के मिस्टरंड, मिस्टरंड का परक्नली इसमिपील में, ठीक, प्रयोग से पहले तदा उसके उपरांत लोहे की कील और copper sulphate की bilion की तुलना करें, यानि कि दोनों की आप देख रहे हैं, बदल जा रहे हैं, क्या उन्हें? बदल जा रहे हैं रंग, लोहे की कील का रंग भूरा के हो गया, और copper sulphate की bilion का रंग, नीला, रंग, मलीन के पढ़ गया है, एक तरह से सोचिए कि दोनों में परिवर्तन ह क्या हो गया है, क्या ऊगया है? दोनों में परिवर्तन हो गया है, कील में फीपरिवर्तन आया है, और copper sulphate के bilion में में परिवर्तन आया है, रेडी वालों का बहुत द्याँर्ण रहा है, तक व्लोग डाउन के टायब, देखी जए घर-घर तक sa 한다 पहुंचाते रहे हैं लोग तरस जाती है, तो चलिए सबका यूगदान है, इस किरिया कलाम में निमलिखित अभिकिरिया हुई है, F e plus C u isopor, यानि की copper sulfate, और F e isopor, यानि की iron sulfate, फलस C u, इस अभिकिरिया में लोहे iron नहीं, दोसरे तत कॉपर को copper sulfate के विलेन से विस्थावित कर दिया, या फिर हटा दिया, इस अभिकिरिया को क्या कहते है, बिस्थापन अभिकिरिया, और याद रखे वैसे आप लोहा जोसे कहते है, आप लोगों को हर जगे लोहे क्या लिया जाता है एक इस तरह कि अभिकिरिया है बिस्थापन अभिकिरिया बिस्थापन अभिकिरिया कि कुछ अन्योंधारन देख लेते हैं जे इन, copper sulphate, यह क्रिया करके क्या बन रहा है, zinc sulfate plus c. फिर आप देखेंगे PV, यह copper chloride, यह क्रिया करके lead chloride बन रहा है, co, zinc all lead, zinc copper है, ठीक है, zinc तथा lead, copper के यह पेख्चा अधिक क्रिया सील इन तत है, बेग कॉपर को उसके योगिक से विस्थाफिक कर लेते हैं जिंक की तथा लेड कॉपर की ये बेगच्छा अधिक क्रिया सील तत्त हैं कौन-कौन से जिंक और लेड अब यह आपका दूई विस्थाफन अभी क्रिया इसे भी देख लिते हैं क्रिया अकलाब 1.10 एक परकनली में 3 ml sodium sulphate का बिलियन लीजिए एक अनपरकनली में 3 ml barium kilodide लीजिए दौनों बिलियनों को मिला दीजिए आपने क्या देख रहा है आपको यही देखना है आपको कहीं और नहीं जाना है ठीक है जो इस किताब को पढ़ रहा होगा गक्चा दस्वी में होगा वो इसे करता रहेगा उसे बहतर तरीकी से समझ में भी आएगा समझ में तो आपको भी आ रहा होगा क्योंकि आप इतने काफी काभवियल नहीं इस आपको देख रहा है sodium sulfate के billion योग परकनली बारियम kylori के billion योग परकनली दोनों को मिलाए जागा है बारियम sulfate तथा sodium kylori का निर्मार आप देखेंगे कि सुई तरह के एक पदार्द का निर्मार होता है जो जल में आविले है, इस आविले पदार्त को आउच्छेप कहते हैं, आविले मतलब इसमें मिलेगा नहीं जल में, ठीक है, जे सब्सक्रिया में आउच्छेप का निर्मार होता है, उसे हम लोग आउच्छेपन आउच्छेपन कहते हैं, अब देख रहे हैं, आप लोग पिलस और तथा SO4 2 माइनर की अभिकिरिया से BASO4 के अउसे का निर्माद होता है एक अनोथ पाद sodium किलोराइट का भी निर्माद होता है जो बिलेयर में ही रहता है बे अभिकरिया है जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आधान पिदान होता है यानि यह एक से दूसरे में इन्हें हम लोग दुई विस्थापन अभिकरिया है कह देते हैं किरिया के लाग एक दसमलोग दो पर ध्यान दीए जिसमें आपने लेड नाइटेट और पोटेसिम आईडरोयट के बिलेयन को मिस्सित किया आउसिस किस रंग का था क्या आप अभी चित योगिक का नाब बता सकते है इस अभिकरिया के संतुलीत रसाइनी कभीकरिया है क्या आप यह भी दोई विस्थापन अभिकरिया है चलेए जोड़ी आपचैन एवन अपचैन बात करते है अब चलते हैं तसमलाओ 11 क्रिया गलाब पर, चाइना डिस में एक ग्राम कॉपर चूड लेकर उसे गरब कीजिए, आपने क्या देखा है, यह इस तरह इसे बात कीज़ा है, कॉपर का कॉपर ऑक्साइड में आप चाहे है, यह आपका कॉपर चूड एक चाइना डिस है, ठीक है, यह दिख र तो यह किस में बदल जाएगा, कॉपर ऑक्साइड में, इस तरह से आप देखेंगे, कॉपर चूड की सते पर कॉपर ऑक्साइड की काली पर चड़ जाती है, यह काला पदार्ट क्या बनाता है, यह कॉपर ऑक्साइड, कॉपर में ऑक्सीजन की यूग सी बना होता है, यानि की copper oxide, यदि इस गरम पदार्थ के ऊपर hydrogen gas प्रवावित की जाए, तो सतय की काली पर घूरे रंकी हो जाती है, क्योंकि इस इस इस्तिति में विप्रीत अभी क्रिया संपन होती है, तथा copper क्राफ्थ होता है, ऐसे बात की जा रही है, देखिए जो गरम किया था हम लोगो हो जो करें, अभी क्रिया के समय जब किसी पदार्थ में oxygen की विद्धी होती है, तो कहते हैं कि उसका up chain हुआ है, क्या हुआ है, तथा जब अभी क्रिया में किसी पदार्थ में oxygen का हिरास होता है, तो उसे अम लोग up chain कहते हैं, क्या कहते हैं, अभी क्रिया के समय जब किसी प हुआ है ठीक है अभी किरिया एक प्सम्लों 39 में कोपर सेखेंड एक साइड में औक्सीजन का हरास हो रहा हैं इसलिए अपचयद होता है है हाइडोजन में ऑक्सिजन की विड़्ी हो रही है इसलिए औप्षेथ हुआ है अल्था किसी अविक्रिया में एक अविकारक अविक्रिया होता है इन अविक्रियाओं को ओप्षेथ होता है यह आप कह सकते हैं कि देखिए H2O, यह क्या है उपचेंट, और लेकिन H2O देख रहे हैं अपचेंट, यानि कि इसमें कमी आईगे है, रैडॉक्स आप किरिया है, कुछ अन्योधारन देख सकते हैं, ZNO, पिलस C, ZN, ओक्सीट, ठीक है, तो इसमें आप ZN क्या है, याद रखिए, इस तरह से इसे भी देख सकते हैं आपको, अभी किरिया एक दिसमलोग 31 में कारवन उपचेंट होकर CO, और ZNO अपचेंट होकर ZN बनता है, अभी किरिया एक दिसमलोग 32 में SCL, CNO में उपचेंट और MNO2, और MNCl2 में अपचेंट हुआ है, उपर के उधारनो तब होता है, जब उसमें oxygen का हिरास या फिर hydrogen की वित्ती होती है, अब चलते हैं लोग आगे बात करते हैं, क्या आपने दैनिक जीवन में उपचेंट अभी किरियाओं के प्रभावों को देखा है, क्या आपने दैनिक जीवन में उपचेंट अभी किरियाओं के प्रभावो आप देखाओगा कि आप जब पाईक ले के आती है या कील कोई ले के आते हैं दीवाद में ठोक देते हैं तो वो बड़ी मतलब भूरे मतलब आप सोचे कि दिनी नहीं दिखती हैं क्या होती चंकीली टाइप के दिखती हैं उस पर पानी परता है को फूर समय पाथ आप देख वाध्यान दिया है जब कोई धातु अपने आसपास आमल आदता, आधी के संपर्ख में आती है तब है, शंचारिक होती है और इस विक्रिया कों लोग संचारन कहते हैं, चान्दी के उपर कालीपर्द तामे के उपर हरीपर्द चरना संचारन की अन उधारन है आपसे अगर संचारण के उधारण पूछे तो आप इन्हें दे सकते हैं काली पर यानि कि चांदी के उपर काली पर चड़ना ताबे के उपर हरी पर चड़ना या फर लोहे में जंग लगना ठीक है यह सब ही आपकी इसके उधारण इससे आप अपने देनिक जीवन चर्या मे अभी देखते रहते हैं लोहे के को मुझे लगता है हल कोई देखता रहता है कि इस पर जंग इक इस तरह से चड़ती है ठीक है संचारें की कारण कायक, कार की धांचे, पुल्ल, लोहे की रिलिंग, जहाज, या धातू, वेसे इसका लोहे से बनी धान बस्तूओं की बहुत चति होती है लोही का संचारिन एक गंबीक समस्या है छती गर्स पर लोही को बदलने में हर वर्स अधिक पैसा खर्च होता है अध्या तीन में आपको संचारिन के बाय में अधिक ब्यानकारी मिलेगी इस पर आप देखते हैं इसे जंग से बचाने के लिए कई तरह के प्रेंट भी कर दिये जाते हैं कि आप सुचें कि आपके दीवा अगर आपके घर में गेत लगे होती है लोहेंगे तो उस पर भी प्रेंट समय समय पर होता रहता है अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो वो कुछ समय बाद खतम हो जाते हैं जंगों नहीं खतम कर देती हैं अब दूसरा दीखते हैं आप लोग विक्रित गंदिता वसायुक तत्वा तेलिय खाद समगरी जब लंबे समय तक रखा रह जाता है तब उसका स्वाद या गंद कैसी होती है उक्चैत होने पर तेलिय खाद समगरी रखने से उक्चैन की गती धीमी हो जाती है जा обратे कि आप जानते हैं कि चिप्स बनाने वाली चिप्स की थैली मैसी औक्वो Boothika को आप देखते हैं कि डिब्पे से आप बाहर रख दीजैंगorm समय में खराफ को जाई उसका स्वाद बदल जाए इंगोड को ही आप लूंग ले लिजिए कि कुछ समय बाद आप बलसाद में रख दीजे खुले में मतलब अपने घर में ही कहीं तो उसका स्वाद बदल जाता है इसलिए आप देखते हैं कि हवाद ना जाया उसमें इस तरह से आप रखते हैं ठीक है उसकी भोदे कवस्ता को प्रिदर्शित करता है रशायन्नीक समय करन को संतुलित किया जाता है जिससे समय करन में अवीकारक पथा उत्पार दोनों ही और र रसायनिक अपकिरिया में भाग लेने वाले-पिते एक परमाणु कि संक्या समान हो समेकर्ण का संतुलित होना आवस्ते करें सायोजन अबकिरिया में दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाते है बियोजन अबकिरिया सायोजन अबकिरिया के विपीरित होती है बियोजन अबकिरिया में एकल पदार्थ वियोजित होकर दो या दोसिया देखताद बनात देता है यह सब आपने पीछे देखा है जिन अबकिरियाओं में उत्वात के साथ साथ उस्मा का भी उस्साजन होता है उसे हम लोग उस्मा छेफी अबकिरिया कहते हैं जिन अबकिरियाओं में उस्मा का उसोसन होता है उसे हम पिदान होता है अभी किरिया में पदारतों से ऑक्सिजन फिर या हाइड्रोजन का यो अत्वा हिरास भी होता है आउक्सीजन का योग या फिर हैड्रोजन का हिरास ओक्सी करन्ड या फिर उपचेन कहलाता है एक तरह से आप कर सकते हैं निस्कर्स यापके कुश्चेंगे गये हैं आप बड़े अच्छे से लगाते रही और आपकी ृडिये प्रप टेलिग्राम पर डाल दी गई है वहां से डालोड करके पढ़ते रही है अच्छे जाए ठीक है बड़े ध्यान से पढ़ते रहे है और लायाते रहे है अंगला चेप्टर हमारा होगा अमल चार और लबन इनसे भी आपके questions बनते रहते हैं तो अंगला चेप्टर डूसरा यही हुगा चलिए दों लोग बात कर रहे थे एंटी ए आएटी बुक अक्छा दस्वी की बिग्यान के बारे में तो इसमें यह एक चेप्टर अब हम लोग कतम कर चुके थी तो रसाइनिक अब करी आए एवं समीकन आज बात करनी है हमें अमल चारक और लवण यह इस किताब का दूसरा चेप्टर है ठीक है और याद रखिए अगर आप सेविल सर्विस या पर किसी स्टेट पीचेश की तैयारी कर रहा है तो NCEIT आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है इसका कोई दूसरा बिकल्प नहीं है यहां मेरा हर बार बिकल्प कहने का मतलब यह होता है कि ऐसा नहीं कि ब उन सबी को अम लोग कवर भी कर रहे हैं कच्छा चटवी से कच्छा दसवी तक की कवर भी कर चुके हैं और उसकी पीडियाप आपकी टेली के नाम पर डाल दी लिए वहां से डालोड कर लिजे तो चलते हैं हम लोग दूसरा चेप्टर देखते हैं अमल चारक और लवड आ यदि आपके परिवार को कोई सदस्त अत्यदेग भोजन करने के कारण अमलता से पीडित है तो आप कौन सा उप्चार सुझाएंगे नीबू पानी सिर्का या फिर वेकिंग का सोड़ा देखें अमल यानि कि एक तरह से आप कह सकते हैं खटा और लवड यानि कि एक तरह से आप कह सकते हैं एक ऐसा होता है कड़वा कैसा होता है कड़वा ठीक है उप्चार बताती समय आप किस गुर्धरम का ध्यान रखेंगे आप जानते हैं कि अमल एवं चारक एक दूसरे के व्रभाव को समाप करते हैं, आपने अवस्ते ही इस जानकारी का उपयोग किया होगा, याद कीजिए कि कैसे हमने बिना स्वात चके, ये खटे एवं कड़वे पदार्ट की जाच की थी, क्योंकि हम जानते ही कई पदार्ट ऐसे भी होते हैं, जो बिसका काम करते हैं, इसलिए हम उन्हें चक्कर नहीं बता सकते हैं कि ये अमल है ये अचारे, इसके लिए कई विधिया होती है, आप जानते हैं कि अमलों का स्वात खटा होता है, और यह नीली लेटमस पत्त को लाल कर देते हैं, कैसे? नीली लेटमस पत्त को लाल कर देते हैं, ये इसकी एक तरह से पह जिन्हें खाने से आपको नुकसान भी हो सकता है, तो एसी बदार्थों को आप लोग इस तरह कि लेटमस का पत्त का यूज़ करके बता सकते हैं, कि अमले है या अच्या है, या फिर आप चक कि अगर वो बदार्थ खराब नहीं है और आपको नुकसान नहीं बहुंचाता है, तो आप चक्कर भी बता सकते हैं ठीक है लेटमस एक प्राप्तिक सूचक होता है इस पेकार हल्दी भी एक ऐसा ही सूचक है कि आपने कभी ध्यान दिया है कि स्वेट कपड़े पर लगे सबजी के धाग सबजी के धाग पर जब छारिय प्रक्ति वाला सावन रगते हैं तब उ संसिलेसिस सूचक जैसे मैथिल औरिज एवं फिनॉल थिल थिलिन कभी उपयोग कर सकते हैं इस अध्याय में हम अमल और चार की अभिकिरियाओं के बारे में अध्यन करेंगे हमें जानकारी प्राप्त होगी कि अमल एवं चारक कैसे एक दूसरे के प्रभाव को सवाप्त कर देते हैं साथ ही देनेक जीवर में पाई जाने वाली तता उपयोग में आने वाली बहुत सी रोचक बस्तुओं के बारे में भी हम अध्यन करेंगे याद रखी आपने देखा होगा भी कई लोग NCEIT की नोट्स बनाकर आप लोगों पढ़ा देते हैं ऐसा करना आसान है बह एक मतलब बड़े ध्यान से पढ़ते हैं यहीं सोचकर कि ना तो मुझे कुछ आता है और नहीं आपको कुछ आता है अगर आपको कुछ चे उसमें लगता है कि यह नहीं इसकी ब्याक्या और अच्छे तरीके से हो सकता है या फिर आप साइंस से बैक्ग्राउंड से आपने लेटमस बिलेन बेगनी रंग का रंजक होता है जो थेलोफाइटा समुके निचेन पौधी से निकाला जाता है क्या लेटमस प्रयाईसु सूचक की तरह उपयोग किया जाता है लेटमस बिलेन जब ना तो अमलिय होता है और ना ही चारिय होता है तब यह बैगनी रंग का ह होता है कैसा होता है बैगनी रंग का होता है एक तरह से उदासीन होता है तब इसका रंग कैसा होता है बैगनी का बहुत सारे पराप्ति पदार जैसे लाल पत्ता गुवी हल्दी हाय डिंजिया पैट्टूनिया और जैरानियम जैसे कई फूलों की रंगीन पंकुणिया किसी बिलेयन में अमल एवं छारक की उपस्ति को सूचित करते हैं, इन्हें अमल छारक, सूचक या फर कभी कभी केवल सूचक कहते हैं हम लोग, अब बात करते हैं, अमल एवं छारक के रसानिक गुर्द हम समझना, प्रेयोक साला में अमल एवं छारक, याद रखे इस तरह है कि ज क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है, जो कक्षा दस्वी की इस बुक्स को पढ़ेगा उसके लिए यह बताया गया है, यानि कि यो कक्षा दस्वी में होगा, किरिया कलाब 2.1 को लेते हैं, बिग्ज्यान की प्रियोक्साला से हाइड्रोकलोरिक अमल, यानि कि SEL, इन सौट में ही सूत्र लिखे जाते हैं, सल्फिरीकम, H2SO4, नाइट्रिकम, HNO3, एसे टिकम, CH3, COOH, सोडियम हाइड्रोकसाइड, NaOH, कैलसियम हाइड्रोकसाइड, CA, कोष्टक OH2, आधार में 2, पोटेसियम हाइड्रोकसाइड, KOH, मैगनेसियम हाइड्रोकसाइड, Mg, कोष् की नमूने 21, आप देखिए, आप इनके सब के 21 करने लगेंगे, तो आपके पास मुझे लगता है कि हमें पढ़ते पढ़ते 2 साल निकल जाएगी, इस तरह का काम किये, क्योंकि उनके पास एक पिरयोग साला होती है, स्कूलों में, आप देखते हैं, तो वो आसानी से टीच को में से, उनकी जांच कीजिए, लाल लिटमस, नेले लिटमस, फेनॉल, फेनॉल, पित्थेलियम, और मैथिल, औरेंज, बिलेन के साथ लिए गए बिलेन के रंग में, क्या-क्या परिवतन होता है, अपने पिक्षन को साइड़ी 2.1 में लिखिए, बार-बार मैं बोला हू रंग में परिवतन के द्वारा एं सूचक हमें बताते हैं, की कोई पदाष्ट अमल है या चारक है, कोच ऐसे भी पदाष्ट होते हैं जिनकी गंद अमली है, या चारकी है माद्यम से में बिन्न होती है. इन्हें हम लोग गंधिया सूचक कहते हैं, आई इनमे से कुछ सूचकों की जाज करें, किरिया कला 2.4, बारी कटी हुई प्याज या स्वक्ष कपड़े के टुकड़े को एक पिलास्टिक के थेले में लीजे, थेले को कसकर बांध लीजे तता पूरी रात फ्रेज में रहने अब इस कपड़े के टुकड़े का उपयोक अमल एवं चारक की जाज के लिए किया सकता है, इसमें से दो टुकड़े लीजे और उनकी गंद की जाज किजे, इससे सवक्ष सतय पर रखकर उसमें से एक टुकड़े पर तनू STL, बिलेन की कुछ बुने, एवं दूसरे पर त खोड़ा तनू बेनिला एवं लॉंग का तेल लीजिए और इनकी गंदों की जाज कीजे, एक परक नली में तनू STL, बिलेन एवं दूसरे में तनू NAOH की जीजे, दौनों में तनू बेनिला एसेंस की कुछ बुन्दें डालकर उसे हिलाईए, उसकी गंद की पुना जाज क अपने पेक्षण को दर्च कीजे, आपकी पेक्षण के आदार पर पेनिला, त्याज, एवं लॉंग की देल में से किसे गंदी है, सूचक की तरह उपयोग किया जा सकता है, अम लेवं छारक की रसायनिक गुणों को समझने के लिए, आईए कुछ और की रियाकलाब करते है अब देखें इसमें आप अगर करते किरियाकलाब, आप परियोग सला का उपयोग करते हैं, मुझे लगता है कि तभी आप बेहतर तरीके से समझा सकते हैं, लेकिन जितना अभी आपको समझ में आए, जो भी समझ में आए, आप पढ़िए और निकलिए, ठीक है? अब आपका अमल एवं चारक धातूओं के साथ कैसे अविकिरियाकलाब 2.3, चित्र 2.1 की अनुसार उपकरण उपस्तित कीजे, एक पनाखनली में लगबग 5 ml तनू, सलफिरे कम ले लीजे, और इसमें दानेदार जिंक के टुपडे डाले, दानेदार जिंक के टुपडे क की सतरे पर आप क्या देखते हैं, उटसर जित गर्स को सावन के विलेयन से प्रभावित कीजे, और सावन के विलेयन में बुलबुली क्यों बनते हैं, जल्ती हुई मुझी मुझी को गर्स बाले, बुलबुली के पास ले आईए, आप क्या पेक्चन करते हैं, कुछ अमलत जैसे SCL, HNO3, CH3COOH की साथ एक क्रिया क्लाब दोहरा सकते हैं, प्रते एक शितिती में आप फेक्चन समान या भिन्नोत हैं, इसे देखिए, दानेदार जिंके टुकडों के साथ तनू सल्फिरुएक अमले की, अभी क्रिया एवं जोलन द्वारा हिड्रोजन गेस की जाच, ए आपकी क्या होगी, इस्ट्रेंट, ए क्या होगी, परक नली, इसमें क्या भरा हुआ है, ए तनू सल्फिरुएक अमले, फिर ए आप देख रहे होंगे, टुकडे टाइप की, दानेदार जिंक के टुकडे हैं, ए यहीं आपको हाइड्रोजन गेस के बोलबुले दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, इसके बाद ए आपकी परवाद नली हो गई, इसके बाद ए सावुन का विलेंट, उपर ए आप देखेंगे हाइड्रोजन के भरे सावुन के बोलबुले, ए मौमबत्ती और यह क्या है, हाइड्रोजन गेस का देहन, फटबट की दोने के साथ हाइ द्यार दीजें कि उपर दी गई अविकरियाओं में धातू और अमलों से हाइड्रोजन परमाड़ूं का हाइड्रोजन गेस के रूम में बिस्थापन करती है, और यह एक यह उविक बनाता है, जिसे हम लोग लवन कहते हैं, क्या कहते हैं, लवन, अमल के साथ धातू के बनाएगे और फिलास हाइड्रोजन गेस भी देंगे, अब किरिया कलाब 2.4 को भी देख लेते हैं, एक परक नली में जिंके के कुछ दानेदा टुकरियो रखिए, उसमें 2 ml सोडियम हाइड्रोकसाइड का गोल मिलाकर उसे गर्म कीजे, ततपर्षाद किरिया कलाब 2.3 के किरिया को दोहराइए और अपने पेक्शन को कीजे, इस तरह एक बात की जा रही है, केल्सियम हाइड्रोकसाइड में कार्वन डॉट डाइयोकसाइड गेस के गुजर्ण, इस तब किरिया को ने फिकार से लिख सकते हैं, किस तरह से, 2 NaOH plus Zn, यह अभीकार होगा है, इस तर आपका Oxide, sodium junket, और यह आपका Ox, यह hydrogen gas है, आप देखेंगे कि अभीकिरिया में पुना hydrogen gas बनता है, किन्तो यह अभीकिरिया है, सभी दातुओं के साथ संभव नहीं है, अब दातु कार्वोनेट तथा धातु hydrogen, कार्वोनेट अमले की साथ क्यासे अभीकिरिया करते हैं, इस A और B से नमंकित कीजिए, और परकनली A में लगबग 0.5, 0.5 ग्राम sodium कार्वोनेट यानि कि Na2CO3 लीजिए, और परंग लखनी B में 0.5 ग्राम sodium hydrogen कार्वोनेट यानि कि NaHCO3 लीजिए, दौनों परकनलीयों में लगबग 2 ml, तनू SCL लीजिए, आपने क्या निरेक्चन किया चित 2.4, 2.2 के अनुसार, पिते एक इस्तिती में उत्पादित गेसों को चूने के पानी, calcium hydroxide का billion से परभावीत कीजिए, और अपने निरेक्चन को अभी लख्चित कीजिए, इस तरह ऐसे, यह थेसेल, फनेल कीव, यह टेंड हो गई, यह कॉर्प हो गई उपर, यह आपका क्या है, carbon dioxide gas है, CO2, यह आपका तनू हाइड्रोकलोरिक हमल भरा हुगा है, यह परकनली हो गई, यह sodium carbonate हो गया, टोपड़ों के विप्रूब में देख रा हुगा, यह निकास नली, यह परक यह कलाम में होने वाली अविक्रियाओं को इस विकार लिखा जा सकता है, फरकनली A, Na2CO3 plus 2SCl, A अभिकारक होगा इस तरफ और इस तरफ उतपात की रूम में आपको 2 NaCl plus H2O, और CO2, यह जल और आपको carbon dioxide इसके उतपात की रूम में भी मिल रहे हैं, फरकनली B में होगा, उतपात की रूम में H2O, CO3, ठेकर, उतपात देख carbon dioxide gas को चूने के पानी से प्रभावित करने पर, जो यह आपने देखी है carbon dioxide CO2 मिली न, इसे चूने के पानी से प्रभावित जाने के उसके साथ मिलाने पर क्या होगा, C-Costak OH2, यह चूने का पानी हो गया, फिलस CO2, यह दोनों आपके अभी कर्मक हैं, इस तरह आपको स्वेद आउचे, C-C-O3 और H2O जल, यह आपके उतपात मिलने हैं, अत्रीक मात्रा में carbon dioxide carbon dioxide, यह सभी आपके अभी कर्मक हैं, अब यहां देगें, जल में विलेज सील, C-Costak S-C-O3, आधार में 2S का, चूना पत्तर, खड़िया, संग मरमर, कैलसियम कार्गोनेट के विविद रूप हैं, सभी धात्वे carbonate और hydrogen carbonate, आमले के साथ अविक्रिया करके संगत लवन, carbon dioxide, oxide एवं जल बनाते हैं, इस अब क्रिया को इस पिकाल से व्यक्त कर सकते हैं, धातू carbonate या फिर धातू hydrogen carbonate, प्लस अम, यह क्रिया करके क्या बनाएगा, लवर और carbon dioxide, फिलस जल, ठीक है, अब बात करते हैं, अम लेवं छारक, फरस पर कैसे अब क्रिया करते हैं, क्रिया किला 2 2.6, याद रखी, बड़ी boring है, कि मैं भी मानता हूं, इसलिए क्योंकि अगर हम लोग 3 उक साला में बैठे होती हैं, तो बड़ी interesting लगता है यह chapter, लेकिन हमारे पास से ऐसी कोई सुविधा नहीं है, इसलिए बड़ी boring लगती है, फरक नली में 2.2 ml NaOH का बोल लिए, उसमें 2 बूने phenolphthalein, बिलेन का रंग क्या है, इस बिलेन में एक एक बून, तनू HCL बिलेन में लाईए, क्या आभी क्रिया मिसरन के रंग में कोई परिवतन आया, अमले मिलाने के बाद phenolphthalein का रंग क्यों बदल गया, अब उप्योप्त मिसरन में NaOH की कुछ बूने मिलाईए, क्या phenolphthalein, उनाहा गुलावी रंग का हो गया है, आपके विचार में से ऐसा क्यों होता है, उप्योप्त किरिया कलाम में हमने पेच्छन किया है, कि अमलत वारा चारक का पेच्छिप प्रभाव, तथा चारक द्वारा अमलत का प्रभाव समाप्त हो जाते हैं, अभी किरि क्याओं के पैटाम सुरूर लवन तथा जल्ब राप्त होते हैं, तथा इसे उदासीनी करण अभी किरिया कहते हैं, क्या कहते हैं, उदासीनी करण अभी किरिया करते हैं, सावनता उदासीनी करण अभी किरिया को इस पेकाल लिखते हैं, छारक प्लस अमल, यह क्या है आपक की उतपात की रूम में मिल जाएं अब बात करते हैं अमलों के साथ धात्विक ऑक्साइड की अविक्रिया है क्रिया क्लाब 2.7 धीकर में कॉपर ऑक्साइड की अल्प मात्रा लीजिए और हिलाती हुए उसमें दीरे-दीरे तनु हल्प आइड्रो केलोरिक अमल मिलाएं बिलेयन के रंग पर ध्यान दीजे कॉपर ऑक्साइड का क्या हुए आप देखेंगे कि बिलेयन का रंग नील हरित हो जाएगा और कॉपर ऑक्साइड घुल जाता है बिलेयन का नील हरित रंग अभिक्रिया में कॉपर केलोराइड की बनने की कारण होता है धात्व ऑक्साइड एवं अवले के बीच होने वाली सामाने हम किरिया को इस पेकार लिख सकते हैं धात्विक ऑक्साइड प्लस अमल एक्याब देगा लवन देगा और प्लस जल भी देगा अब उपयुक्त अविक्साइड के लिए समीकर लिखतर उसे संतुलित किजे चारक एवं अवले के अविक्रिया के समानी धात्विक ऑक्साइड अमले के साथ अविक्रिया करके लवड एवं जल पिदान करते हैं अब धात्विक ऑक्साइड को चार किये ऑक्साइड भी हम लोग कहते हैं अब बात करते हैं चारक के साथ अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया हैं, क्यरिया के लाया 2.5 बाह, आप ने जल का निर्मार करता है, चुकि यह छारक एवन अमले के बीच होने वाली अविक्रिया के समान है अता हम यह निसकर्ष निकाल सकते हैं कि अधादविक आउकसाइड अमलिय प्रक्रिती के होते हैं क्या अधादविक आउकसाइड किस तरह के होते हैं अमलिय प्रक्रिती के होते हैं एक कुश्चेश दिएगे यह भी देख सकते हैं आपको अब है आपका सभी अमल सभी अमलों यह चार्पों में क्या समानता है इन दोनों में क्या समानता है अनुभाग 2.1 में हमने देखा है कि सभी अमलों के समान रसाइनी गुर्ड होते हैं गुर्धरों में समानता क्यों होती है हमने किरिया कलाब 2.3 में देखा कि धातू के साथ अभी किरिया करने पर सभी अमल हाइडोजन गयस उत्पंद करते हैं इसे पता चलता है कि सभी अमलों में हाइडोजन होती है सभी अमलों में क्या होती है हाइडोजन होती है सभी अमल कै सल्फिर्विक अमल का बिलियन लीजिए एक कॉर्प पर दो किये लगा फिर कॉर्प को तस एमेल की बीकर में रख दीजिए चित्य 2.3 के अनुसार कीलों को 6 बोल्ट की एक बैटरी के दोनों टर्मिनलों के साथ एक बल्व तथा सुईच के माध्यम से जोड़ दीजिए अब बीकर में थोड़ा तनुस एस दाल कर विद्धधाराओं करवावित कीजिए इस पे क्रिया को तनुस लुफिवरिक अमलिक के साथ दोहराएए आपने क्या पेग्षण किया है इन पर एक शड़ों को गिलूपोज एबं एलकुल के विलेन ओं के साथ अलग अलग दोहरा बलब, स्वीच, डीकब, एक कीले होगे, तनू अमली ये बिलेन होगे, और ये आपका रबर का कॉर्प होगे, अमली की स्थिति में बलब जलने लगता है, जैसा की चित 2.3 में दिखाए गया, इसमें, पलंतु आप यह देखेंगे कि गलुकोज और एल्कोहल का बिलेन विद का फिरवा हो रहा है या नहीं, अमली ये बिलेन में बिद्वत धारा का फिरवा, अमले में उपस्तित इनी आइनों द्वारा होता है, अमलों में धनाएन H+, और रेडाएन जैसे HNO3 में आप देखेंगे NH3 माइनों, CH3, COOH में देखेंगे, मैं आप लोग CH3, COO, रेडाएन, H2SO4 में देखेंगे, SO4 की बावर 2 माइनों होते हैं, चुकि अमलों में उपस्तित धनाएन H+, इसके ग्यात होता हैं कि अमलों में हाइडोजनाएन H+, उत्पन करता हैं, और इस इसी कारण उनका गुर्दन अमलिय होता है, SODIUM हाइडोकसाइट और केल्सियम हाइडोकसाइट आदी जैसे चारकों का उपयोग करकि इस करियाकलाप को दोहराई, इस करियाकलाप के पैडामों से आप क्या इसकरस निकाल सकते हैं, इस पर भी देखते रहे हैं, बड़ा बो आप 2.9, एक स्वक्षेवं सुस्क परक्नली में लगबग एक ग्राम फोस एने सीयल लीजे और चित्र 2.4 के अंसार उपकायन उपस्तित कीजे, इनकी बात की रहे हैं, परक्नली में कुछ है मात्रा में सांसल पिरी कम ड़ा लिए, आपने क्या पिक्षन किया है, क्या निका क्या निकालते हैं, सुस्क SEL और SEL बिलेन, अध्यापकों के लिए निदेश, यह जलवाई अत्यदेख, आद हो, तो गैस को सुस्क करने के लिए, आपको केल्सियम, किलोडाइड वाली सुस्क नलीए, इससे गैस प्रवावीत करनी होगी, पता है एक तो हमारे पास कोई option भी तो नहीं है, कि हम लोग इससे छोड़ कर कुछ गिरापड़ी कुछ कर जाएं, इसलिए पढ़िए और लाश्ट में जो निश्कास निकलता है, उसे अच्छे से ध्यान से दे लिए करिएगा, इसलिए निर्माट, यह आप देख रहे हैं, केल्सियम, किलोडाइड वाला परक शक नली है, इसे आप देखिए, परक नली पकड़ने वाला चिम्टा, यह परक नली है, निकास नली, यह आपको फॉर्क देख रहा है, यह निकास नली, आदलेट मश पत्त हो गया, इसे दूसरी को देखिए आपनो, परक नली होगी, सोडियम किलोराइड होगी है, य और यह चिम्टा होगी, अपरक नली, और डॉपर H2O4 से भरा हुआ है, यह दिखना है, इस प्वाइंड को जरूर अच्छे से पढ़ लिया करिएगा, जब पी स्थरे की क्रिया अगलाब आते हैं, इस प्रयोग से एस फष्ट होता है, जलकी उपस्तिती में, HCl hydrogen ion उत्पन बनेगा, H3O plus ion और Cl minus ion, रडात्मक, hydrogen ion सुतंत्रोप से नहीं रह सकते हैं, लेकिन इस जलके अड़ोगों के साथ मिलकर रह सकते हैं, इसलिए hydrogen ion को सधियो, H plus या फिर हाइडो, नियम ion से दसाया जाता है, H plus plus H2O, इस तरह से आप लिख सकते हैं, H3O plus ion, हमने देखा है कि हम जल में H3O plus ion, अत्वा H plus ion बिदान करता है, आइए देखें कि कि किसी छारक को जल में गोलने, पर क्या होता है, NaOH, H2O, इस जल है, क्या मिलेगा आपको, Na plus OH minus, KOH, ये H2O जल में गोलना है, K plus ion, OH minus ion, इस तरह से देखते हैं, छारक जल में हाइडोकसाइड, OH minus ion, उत्पन कर करते हैं, जल में गोलनसील चारक को छार करते हैं, क्या करते हैं, छार करते हैं, सभी चारक जल में गोलनसील नहीं होते हैं, क्या सभी चारक जो छार हैं, ये जल में गोलनसील नहीं होते हैं, जल में गोलनसील चारक को छार करते हैं, इनका इस पर साबन की तरह स्वात करवा होता है और तथा प्रक्रिती संचारन होती है इन्हें कभी भी चुना या चकना नहीं चाहिए क्योंकि यह हानिकारक होते हैं साइनी 2.1 में कौन-कौन से चारक हैं अब हम जान चुके हैं कि सभी अमल एच पिलस और सभी चारक को एच माइनस उत्पन करते हैं अधा हम उदासी नहीं करन अब किरिया को निमले के त्रूप से व्यक्त कर सकते हैं आमल पिलस चारक क्या क्या देंगी लवन और जल्व अब चलते हैं किरिया कलाव 2.10 सान अबल एवन चारक वाली बरतन में लगे चेतावनी की चिल्ण एक बीकर में 10 ml जल लीजिए इसमें कुछ बूने सान सल्फिरिक अमल यानि की H2SO4 की डाल करें बीकर दीरे दीरे गुमाईए बीकर की आधार को इसफर्स कीजिए क्या ताममार में कोई परिवेतर नाया है यह पिकरिया क्या उसमा चेपी या तबा उसमा सोस्ती है ओप्योप के दियाकला आपको sodium hydroxide कि साथ दोहराईए और अपने पेक्षण को लिगिए जल में अमल या छारक की भूलने की पिकरिया अत्यन्त उसमा चेपी होती है जल में सांद नाइट्रिक अमल या फिर सलफिरीक अमल को मिलाते समय अत्यन्त सावधानी रखने चाहिए में अमल को सदेव धीरे धीरे तथां जल को लगाता रहलाते हुए जल में मिलाना चाहिए सांद अमल में जर्मिलाने पर में उत्पन हुई उस्मा के कारण मिस्तरन आस्थलित होकर बाहर आजा सकता है पर आप जल्वी सकते हैं इसलिए सावधानी भी रख़़ए साथ ही अत्यदिक इस्थानियत आप के कारण फ्रियोंग में उप्यूप लिया जा रहा है काच का पाथ तूट भी सकता है सांग सल्फिर एक हम लेखे कैट यानि की डिबबा तथा सोडियम हाइड्रोकसाइड की बोतल पर चेताओनी के चिन पर ध्यान दीजिए इस तरह की चेताओनी भी लिखी रहती है जल्मे हम उप चारक मिलाने पर आयाण की सांदिता में पिती काहिए आयतर में कमी हो जाती है और इस पें क्रिया को उपलोग तनू करते हैं क्या केते हैं या अमल एवं चारक तनू कित होते हैं यह आपके questions दिए गहाएं, इन्हें आप देख सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं कि aml और छारक के晚 कितने प्रवल होते हैं हम जाते हैं कि aml छारक के सूचकों का उप्यो करके aml और फिखारक में अंतर प्रिशित किया जा सकता है यानी की बताया जा सकता है कि यह अमल है या प्रिचार है पिछली अध्याय में हमने ह एज पिलस और अत्वा OH- आयनों की बिलियनों की सांधता कम होना तनू करण के बारे में पढ़ा था क्या हम किसी बिलियन में वहस्तित आयनों की संख्या जानते सकते हैं क्या हम ग्याद कर सकते हैं कि बिलेन में अमल है अत्वा छारक कितना परवल है इसको जानने के लिए हम सार्वित्तिक सूचक जो अनेक सूचकों का मिसरन होता है काउपियों करके ग्याद कर सकते हैं सारवितिक सोच cabbage KISSY BILION में deeply है इसे आप P H E scale कहेते हैं आप से भी तो पूंच लिया जाता है कि आपके पी-हज मान क्या है आप बता दीते हैं 7.4 तो इस तरह से 14 एख होते हैं कितने SP H में आप P.E. देखेंगे पुसांस, जो एक जर्मन सब्द है, इसका रत होता है सक्ति, और इस pH इसकर से सामान सुन, अधिक अमलता से 14 अधिक चारियता अधिक चारियता तक pH को ग्याद कर सकते हैं, साधन भासा में pH को एक ऐसी संख्या की रूम में देखना चाहिए, जो किसी पिलेयन की अमलता अधिवा चारियता की दर्साते हैं, आइडोनियम आइन की साध्यता जितनी अंधिक होगी, उसका pH मान उतना ही कम होगा, किसी अधासीन पिलेयन की pH का मान 7 होगा, क्या उधासीन का क्या मान होगा? 7 यानि कि 7 यदि pH इसकल में किसी billion का माल 7 से कम है यानि कि इस तरफ देखिए यह आपका 1 से 14 तक दीवी है इसमें आप इस तरह बढ़ेंगे तो आप देखेंगे अमलिय परक्ति बढ़ती जाएगी और इस तरफ आप देखेंगे तो छारिय परक्ति बढ़ती जाएगी तो अमलिय बिलेयन होगा और यदि pH माल 7 से 14 तक बढ़ता है तो यह बिलेयन में OH माइनस आयन की सांधिता में विद्धी उदर जाता है आर्था त्याज च्छार की सकती बढ़ रही है सामानता pH सारवित्तिक सूचक अंतरभारी फीपर द्वारग याद किया जाता है एक बात और यह आप रखीश में हो कही बात पुश्क किया जाता है उदासी इन कितने नंबर पर होता है तो यह 7 यानि कि 7 पर यहां से आप लगा सकती है यहाँ आप दिखिए को सामन पता रहतों कि pH को pH पत पर दिखाए गया है रंग के बल रंग मारवदर्शन के लिए दिये गया है देखे जटर रस इसका एक से 0 से 1 के बीच रहेगा लगभग आप देख सकते हैं 1.2 और नीवू का रस की बात करें तो टू पॉइंट लगभग 2.2 और सुध्य जल की बात करें तो यह उदासीन होता है साथ और रक्त की बात अभी जो बिलर्ड की बात की थी यह साथ दिसमलो चाथ मिल्क ओप मेगनेसिया 10 सोडियम हाइड्रोपसाइड बिलियन लगभग 14 की अजमान इसका होगा कितना 14 अमल ले तथा चारक की सकती बिलियन जल में क्रमसा H पलस आयन और अथवा तथा OH आयन की संख्या पर निर्भर करती है यदि हम समान सांधिता की हाइड्रोकलरीक अमल तथा एक्या एक मोलत या विलियन लेतें हे तो गिरमेन मात्रा में हाइड्रूजन आयन उत्बन करेंगें अधिक संख्या में हाईड्री प्रवल अमल शारक क्या ह requests में क्या होते हैं तरुलब हमिद्र आयन उत्बन करने वालए दोललव आमले कहलाते हैं क्या आप कह सकते हैं कि दोललव और प्रफल च्छारक क्या होते हैं अब बात करते हैं देनिक जीवन में pH का महत क्या है हमारे देनिक जीवन में क्या पोधे एवं पसू pH के पिती संवेदन सील होते हैं हमारा सरीर 7.0 से 7.8 in pH प्रास के वीच कायर करता है, कितना? pH scale पर आप देखेंगी 7 से 7.8 के वीच हमारा सरीर काम करता है, जीवित पेनारी जीवित प्राणी के बन संकीन pH प्रास में ही जीवित रह सकते हैं, बर्सा के जल की pH मान जब 5.6 से कम हो जाती है, तो ये अमलिये वर्सा कहलाती है, क्या कहलाती है, अमलिये वर्सा कहलाती है, अमलिये वर्सा जल, जल जब नदी में प्रभावित होता है, तो नदी के जल को पी एश्मान का कम हो जाता है, ऐसी नदी में जलिये जीवधारियों की उत्तर जीवधा कठिन हो जाती है सुक एक ग्रह है बाईव मंदल में सल्फिरे खमले के मौटे सुएते हूं पीले बादलों से बना होता है ठीक है आपके वगीचे कि मिट्टी का पीएच मान आप सुनते भी रहते होंगे कि क। एक अच्छी उपच के लिए पोधे को एक विशेश्ट पी एज परआशक की अवस्यक्ता होती है . किसी पोधे भी स्वाश्ड अविकास के लिए अवस्यक्त पी एज को ग्यात करने के लिए वेवेझ इस्थानों से मिट्टी कत्तित कर सकते हैं . क्रिया कला 2.12 यानि कि 2.12 एक इंसाथ, उसके pH की जाज कीजिए और इस बात पर ध्यान दीजिए कि जहां से मिट्टी ले रहे हैं, वहां कौन से पौधे उपच रहे हैं, याद रहे हैं, जब मिट्टी की आपकी गुडबत्ता जाज की जाती है, तो तभी इसी को ग्याद कि किया जाता है, इसी क्यादार प्रकह दिया जाता है कि यह फसल, यहां इस तरह से फसल होगी और इतना बेहतर मदलब कर सकती है, इसलिए आपने देखा हुगा किसान लोग भी मिट्टी का गुडबत्ता की जाज करवाते हैं, ठीक है, अब किरिया कला 2.12 यानि कि 2.12 को सेंदन एकर्तित कीजिए, सार्वित्ति सूचकपत की सायता सेंदन को pH की जाच कीजिए, अपने छेत में पोदों के उपयोगत विकास के लिए आदस मिट्टी के pH की संबन्द में आपका क्या निस्कस निकाला है, अब बात करते हैं हमारे पाचन तंत का pH, या अतनत रोचक मातरा में अमलोदपन करता है, जिसके कारण आप देखते हैं कि उदर में तैक और जलन का अन्वा होता है, इस दर्द से मुक्ती यानि की सुप दर्द के उपचार के लिए, एंटी सेट जैसे चारकों का उपयोग भी हम करते हैं, इस अध्याय की आरभ में ऐसा ही एक जैसे अधिक अमल एक तरह से इसके द्वारा उत्पन कर दिया जाता है, तो उससे एक सिमेत यानि कि उस दर्द को रोकने के लिए उससे जो दर्द होता है, तो एक तरह से आप शारकों का उपयोग कर सकते हैं, उससे ये संतुलित कर सकते हैं, पी एच परीवरतन, पी एच म प्ह मान 5.5 याने के पाथ-प्सम्म्लों पाथ 8 5.5 याने कि 5, 5 असम्मी पाफ से कम होने पर दातों का च्छह याने कि गिरना प्यारम हो जाता ही. दातों का एनेमल, दत्वल, K야 wrinkles, skate, Peak, 자, kya, एपेटाइट. हाइड़ोक्सी, एपेटाइट यानि की गैल्सियम फॉस्पेट का किष्टलिये रोप से बना होता है जो की सरीर का सबसे कठोर पदार्थ है यह जल में नहीं गुलता है लेकिन मुह का pH मान 5.5 यानि की पात तसम्लों पास से कम होने पर यह संचारित हो जाते है मुह में उपसकित बेक्टेरिया भोजन के पच्चात मुह मैं आउसिष्ट सरक्रा एवन खादपदार्थों का निमनीकर्ण करने करके अमलोप्पन करते हैं भोजन के बाद मुह साफ करने से इससे बचाओ किया जा सकता है मोई की सपाई के लिए इस चारकिये तंत मंजन का उप्टियों करने से अमली की अधिक मात्रा को दासिन किया जा सकता है जिसके पैडाम सोरूप दंस च्छे को रोका जा सकता है तो यानि कि आपको एक डॉक्टर भी बनाने की कॉसिस में लगे हुआ है फिर आपका पसुओं और पोधुंद्वारा उत्पंद रसायनों की से आद्मरप्चा क्या कभी आपको मदुमक्की ने डंक मारा है मदुमक्की का डंक एक अमल छोड़ता है जिसके कारण आप देखते हैं कि दर्द और जलन का अनुग होगा होता है नेटल के डंक बाले बाले बाल मैथिनोईग अमल छोड़ जाते हैं जिसके कारण जलन वाले दर्द का अनुग होता है अब बात करते हैं प्रक्किती उदासिनी करण के विकल्द देती है नेटल एक साकी ये पदार थे पादपर जो जंगलों में उपता है इससे पक्तों में डंक बाल होता है इसकी बात कर रहा हूँ जो अगर गलती से छू जाए तो डंक जैसा दर्द होता है इन बालों से मेथिनोईग अमलकार स्राव होने के कारण ये दर्द होता है पारम पर एक तोर पर इसका इलाज डंक बाले इस्थान पर डौक चुने की नेटल पोधी को चुने चुने जाने पर आपको क्या करना है एक बात और याद रखिए यह पोधी आपको हमेशा किस चेत्रों में मिलेगी जहां कि मिट्टी अमली पेकार की होगी ठीट है तो यह अपनी प्रकिती के हिसाब से उखते हैं कुछ आपके प्राक्तिकम लें जैसे प्राक्तिक सरोथ होगे हम लोगे से रिका ऐसे टेकम इस तरह के कुश्चन्स आपके वंडे एकजाम में अधिक बार कुछे गया है क्या वंडे एकजाम में करी बार कुछे जा चुके हैं तररीकों सिर्काव, शंत्रा में क्या पाया जाता है, सेट्रेक atrás, इमलीमेंट업, टार्डरीकों, टमाटर में ऐकलेक खत्ता दूर, ल्एक्टिक्वट्व , नीवू, शैटिकं , चिंटीका डंग , मैथनवीक अंटल का डंग, इस अभी आपके इनमें पाए जाते हैं ठीक है याद रखें आपके भी प्रिलेमस में भी कुश्चेंस बन सकते हैं चार देदेगा आपको किरम लगाने के लिए बोलतेगा तो आप भी इस तरह से याद रख सकते हैं अब बात करते हैं लबड के समद में अधिक जानकरी इचले भाग में हमने विविन के द्वारा लबनों का निर्मार रूते दिखा कॉपर सलफेज सोडियम किलो राइड सोडियम नाटेड सोडियम कारभूनेट अमोनियम किलो राइड उन अमले यह वं चारक की पहचान कीजिए जिसके उपे लवड प्राफ्ट की जा सकते हैं समानधन या फिर रेड मूलग वाली लवड़ों को लवड़ों को एक परिवार क कहा जाता है जैसे NaCl और Na2 एसो को सोडियम लवड के परिवार का इसे पकार NaCl एवं KCl किलो राइड लवड के परिवार का अभे आपका लवडों का पी अजमान इन्हें आप पड़ते निकल जाईएगा क्योंकि इसमें आगर हम लोग जानदा दिमार खपाएंगे कुछ न सोडियम कार्वोनीट सोडियम हैड्रोजन कार्वोनीट कुछ अनलवड जो उपलब्द हो अब इन्हें आप 31 करेंगे तो मुझे लगता है कि इसी में हमारा टाइम ख़राब हो जाएगा जल में इनकी बिलेता की जाच कीजिए केवल आसवर जल का उप्यवड कीजिए पेक्षों की सायनी इसमें भल सकते हैं अगर आप प्रियोक साला में बैठे हुए हैं तो प्रवल अमल एवं प्रवल छारक की लवण की बीद के पीच का मान साथ होता है प्रवल अमल और प्रवल छारक की लवण के वीच पीच का मान कितना होता है साथ यह उदासीन होते है जबकि परवल अमल और 12 चारक के लवन के pH का पीएच मान कितना होता है सास के कम होता है और यह अमलिय होता है परवल चारक एवन 12 अमले के लवन के pH का मान सास से अधिक होता है याद रखिए एक तरह से आप कहा सकते हैं कि जो 14 मान लेजी एक लाइन है यहां 0 से 14 तक संख्या दी गई तो इस तरफ आप बढ़ेंगे 0 की तरफ तो अमलिय पर प्रक्यती कर रहेगा और इस तरफ बढ़ेंगे आप लोग तुछारिय पर प्रक्यती और साथ पर आपका उदास जीन है साधारन नमक से रसाइट साधारन नमक से रसाइट आप जानते हैं कि हाइड्रोकलोरिक अमल और सोडियम हाइड्रोकसाइड की बिलेन की अभी क्रिया से उपन लवन को सोडियम किलोराइट कहते हैं इसी लवन का हम अपने भोजर में उप्योग करते हैं उपर की क्रिया अकलाब में हम आपने देखा होगा कि यह एक उदासीन लवन है कैसा है उदासीन है समुद जल में कई विकार के लवन गोने होते हैं इन लवनों से सोडियम किलोराइड कुप्पे ठक किया जाता है और विसके कई भागों में भी ठोस लवन का निक्षेप होता है बड़े आकर के क्रिस्टली अरफ अब दिरव्वर के कारण बुरे रंक होते हैं इसे खनेज नमक कहते हैं क्या कहते हैं खनेज नमक तब बने हैं जब योगों के वितीत होने के साथ समुद का कोई हिस्सा सूख गया है, खने नमक का, खननवी कोले की तरह होता है, एक समय आपने देखा होगा न, पि गांधी जी नमक सकते आ गए, उसी की वाद, आपने मात्मा गांधी के दांडी यातरा के बारे में अवस्त सुना होगा, कि आप जानते हैं कि हमारे सुतन्दा संगराम में नमक एक यह समय हो सकता है कि हम लोग आपका सक्कर के बिना काम चला लें। लेकिन कभी आप लोग नमक के बिना खाना खाके देखें। अभी आपका भी भाष्ट रखते हैं यानि की उखवास रखते हैं। तो नमक कितना जरूरी ही होता है उस समय आपको पता चलता है। ठीक है तो एक कॉमन था सबके लिए जबूरी था और आप हमेशा याद रखिए किसी धर्म का पितीक भी नहीं था कल मालू है कि किसी और को लेता पितीक लेते और वो हिंदू धर्म से जोड़ जाता है या मुसलिम से तो एक धर बढ़ जाता समझ रहें तो एक कॉमन चीज ले जाती थी जो सबके बीच रहें साधाना नमक की रसाइनों का कच्चा पदार्थ इस पेकार पर आपत साधाना नमक हमारे देने के उपयोग के लिए कई पदार्थ जैसे sodium hydroxide वैकिंग सोडा, बॉसिंग सोडा ब्रेंजक्चूर आधी के लिए एक मत्मूर कच्चा पदार्थ है आईए देखते हैं कि कैसे एक पदार्थ का उप्यूग बिमिन पदार्थ बनाने के लिए करते है sodium hydroxide sodium hydroxide के जलीयवियन यानि कि लवण में लवण से बिद्धुत प्रभावित करने पर या ब्योजीत होकर sodium hydroxide उत्पन करता है इस पर क्रिया को क्लोर चार क्लोर चार पर क्रिया कहते हैं क्योंकि इसे निर्मेद उत्पात क्लोरीन, क्लोर एबम सोडियम हाइड्रोकसाइड छार होते हैं 2 NaCl 2 H2O और ये आपका उतपाद क्या देगा 2 NaOH Cl2 plus H2 किलोरीन गेस एंडोर पर मुख्थ होती है और हाइडोजन गेस हमेशा कैथोर पर आपकी दिखाएड़ेगी कैथोर पर सोडियम हाइड्रोकसाइड बिलेन का निर्माड भी होता है इस पे क्रिया से उतपन हुए तीनों उतपाद उपे होगी है चित्र 2.8 में इन उतपादों के विवन उपे होगी को दर्साएगा है इसे आप देख सकते हैं किलोड शार पे क्रिया के माथ्फून कुछ पाद जल की सुक्षिता स्विमिंग पूल पेवीसी रोगाडू ना सक सी एपसी कीट ना सक सी एल्टू नमक का बहुत देख रहे होगी आप लोग ए एनोड एक एथोड जब यह आप बैटरी कभी भी इस तरह के यूज करते हैं तो उसमें दिखाई देता है आपको एश्टू इनन मारगरीन खाद के लिए अमोनियों याद रख कि हाइड्रोजन गेस को अम लोग भविस की इनन भी कहते हैं क्या कहते हैं भविस का इनन नमक का गोल N.A.O.H के साथ दातों से ग्रीज हटाने के लिए इस सावन और अप मारगर कागज बनाने के लिए किंतिम फाइबर बनाने के लिए इसका उपयोग करते हैं यानि कि एक तरह से जो भी यहाँ उत्पाद के उमे में राप्त हुआ है तीनों भी यह उत्पाद उपयोगी है और हम इनका उपयोग करते भी है एक कुष्चन से यहाँ से आपका आता रहता है विरंजक चूड आप जानते हैं कि जलिये सोडियम किलोडाइट लवन जल कि बितुद अप घटन से किलोरीन का निर्माण होता है इसको किलोरीन गैस का उपयोग बिरंजक चूड के उत्पादन के लिए किया जाता है सुष्क बुझा हुआ हुआ चूना यानि कि C A कोष्टक O H आदा 2 पर किलोरीन की किरिया से बिरंजक चूड का निर्माण होता है बिरंजक चूड को C A O C L 2 से दर्साय जाता है यह पी वास्तविक संगर्ठित काफी जटे जोगती है यह आपके इस तरफ का अभी कारण हो गया इस तरफ आप देख रहे हैं यह बिरंजक चूड आपका हो गया C A O C L 2 और H 2 O जल हो गया आपका बिरंजक चूड का उपयोग कि अगर बात करें तो बस उद्योग में सूती एवं लेनिन के बिरंजक के लिए कागच की फेक्टरी में लगडी के मज्जा और लांडरी में साप कपनों के बिरंजन के लिए इसका उपयोग करते हैं कई रसायनिक उद्धों में एक उपचारक की रूम में इसका उपयोग करते हैं, पीने वाले जल को जीवानुओं से मुख्ध करने के लिए इसका उपयोग करते हैं, फिर आता है आपका ब्रैकिंग सोडा, ब्रैकिंग सोडा का उपयोग आम तोर पर रसोई घर में खस्ता पकोड़ी आदी बनाने के लिए इसका उपयोग करते हैं कभी-कभी इसका उपयोग खाने को सीखता से पकाने के लिए भी अब लोग करते हैं इस यह उगे का रसायनिक नाम sodium hydrogen carbonate है sodium hydrogen carbonate है NaHCO3 इसको बनाने में sodium chloride का उपयोग एक मोल पदात के रूम में करते हैं NaCl plus H2O plus CO2 plus NH3 यह आपके अभीकार मख है इस तरफ आपके उत्वाद मिलें NH4Cl यानिकि ammonium chloride और NaHCO3 sodium hydrogen carbonate इस क्रिया गलाप को भी देख लेते हैं क्रिया गलाप 2.14 यानिकि 2.14 में क्या आपने sodium hydrogen carbonate के pH के मान की जाच किया है क्या आप यह सह संबंद स्थापित कर सकते हैं क्या इसका उपयोग एक अमल को उदासीन करने में किया जाता है या है एक दुरलब आस संचारक छारी लबणे खाना पकाते समय से गरम करने पर निम्न अबकिरिया होती है क्या NaHCO3 उसमा यानि किताब एक किस में बदला है sodium carbonate Na2CO3 जल भी मिला है और carbon dioxide भी से मिल रही है sodium hydrogen carbonate का उपयों हमारे गरों में अनेख विकाल से किया जाता है वेकिंग सोडा का अगर उपयों के हम लोग बात करें तो वेकिंग सोड पाउडर बना में में जो वेकिंग सोडा यानि कि sodium hydrogen carbonate एवन टार्टिट अमल जैसा कि एक मंद खात अमल का मसरण है जब बेकिंग पाउडर को गरम किया जाता है तो चल में मिला या फिर जल में मिलाया जाता है तो निम्न अभी किरिया होती है क्या NaHCO3 तलस H प्लस आए या आपका CO2 और H2O अमल का सोडियम लबड या आपको उथपात के रूम में मिलता है इस अभी किरिया से उपन कारवन डाई उक्साइड के द्वारा पाव रोटी या फिर केक में खमीर उठाया फूल ओभार जा सकता है इससे यह मुलाय में इवं इस्पंजी हो जाते है इसलिए आपने देखा होगा कि जो डबल रोटी बनाई जाती है फूली टाइब के रहती है यह आपके कारवन डाई ऑक्साइड के कारणी होते हैं रोटी को भी आप लोग देखते हैं जब तबे पर आप लोग पकाते हैं सोडियम हाइड्रोजन कारवनेट भी एंटी सिट का एक संगर ठक रहें चारी होने के कारणी है पेट में अमने की अधिकता को दासीन करके राहत पहुंचाता है इसका उपयोग सोडा अमल अगनी समख में भी किया जा सकता है और कारणी सीओ टू और यान की कारणी ओक्साइड का उपयोग भी तो आप लोग कहते हैं अगनी समख यंतों में प्रे आपका धोने का सोडा पता है इसका मैं जब 10 में पढ़ता था तब एक कुछेंस आपजेक्ट में आपका पूंचा गया था कि दोने का सोडा का सूत क्या है एक अन्य रसायनिक जिसे सोडियम किलोडाइट से पराप्त किया जा सकता है आप उपर देख चुके हैंगी वेकिंग सोडा को गरम करके सोडियम कार्बोनेट पराप्त किया जा सकता है सोडियम कार्बोनेट के पुना फिश्टली करण से दो दोने का सोडा प्राप्त होता है यह अभी एक छारी है चार की यह लवण है देखिए इस तरह एसी एने टू सीओ थी सोडियम कार्बूनेट फलस टैन एट्टू ओ यानिकी जल एक क्या करेगा एने टू सीओ थी टैन एश्टू ओ यह आरका धावन सोड दोने का सोडा टैन एश्टू ओ क्या दरसा था है क्या यह एने टू सीओ थी को आत बनाता है हम इसका जवाब आंगे पढ़ेंगे सोडियम कार्बूनेट एवं सोडियम हाइड्रोजन कार्बूनेट कई उद्धोगे क्रियाओं के लिए भी उपयोगी है अगर हम दोने के सोडिय के के लिए बहुत है जल की स्थाई कठोलता को हटाने के लिए इसका उपयोग हम लोग करते हैं तो यह आपकी उपयोग है अब बढ़ते हैं हम लोग आगे क्या लवन की किस्टल बास्तविक्यों में सुस्क हैं तो चलिए इसकी रियाकलाब के द्वारा इसे समझने की कुथन नली में गरम किए गरम करने के बाद कौपर सलफेट का रण क्या है कौथन नली में क्या जल की बूने नजर आती है एक कहां से आई है गरम करने के बाद प्राप्त कौपर सलफेट की नमूने में जल की दो से तीन बूने डालिया आप क्या वेक्षन करते हैं क्या कौ कॉपर सलफेट का किष्टल जल की भूने कौथनली और यह पक्रने वाली संसी गले चलिए इसके मैन निसकल्स पर नमलूख चलते हैं इन लाइनों को बड़ी ध्यान से पढ़ लिया करिएगा सोस को दिखने वाली कॉपर सलफेट किष्टलों में किष्टलन का जल होता है जब हम किष्टल को गरम करते हैं तब यह जल हट जाता है एवं लवड का रंग सुईत हो जाता है यदि आप किष्टल को कुणा जल से भिंग होगे तो किष्टल का जो नीला रंग बापस आ जलता कि लवण कि एक सूथ तकाईब में जल के निश्चे तर्मों की संख्या को किस्टलन का जल कहते हैं क्या कहते हैं किस्टलन का जल कौपर सलफेट के सूथ तकाईब में जल के 5 अडू पस्थित होते हैं gypsum में एक अन्य लबड है, जिसमें किस्टलन का जल होता है, इसमें किस्टलन के जल के दूवडम होता है, इसका रसानेक सूत आप देखेंगे, C Aso को 2H2, यानि कि यहां आप ऑक्स, जल के कितने एडम देख रहे हैं, 2, आँगे आप देख रहे हैं, और जल का सूत क्या होता तो यह इसके दोड़ में, अब हम लबड की उपयोग पर ध्यान देते हैं, फिलास्टर ओप पैरिस, जेपसं को 273 केल्विन पर, गरम करने पर यह है, जल के अड़मों का त्यार कर केल्सियम, सल्फिट, अर्द हाइटेट, हैमे हाइटेट, यानि की सी ए, एसो को वन इंटू 1.282O, इसे फिलास्टर ओप पैरिस कहेंते हैं, इस पदाद का उप्योंग डॉक्तर तोटी हुई हड्डी, को सही जगे पर इस्ति रखने के लिए करते हैं, कई बार मुच लिया गया है, फिलास्टर ओप पैरिस का उप्योग किसलिए करते हैं, तो डॉक्तर टुडी पर इसका सूत हो गया, CASO into 1.2H2O, पिलस 1, एक सही एक बटे 2H2O, ए अभी कर्माखने, इस पर आपको CASO to 2H2O, जिपसम पराप्त हो रहा है, उत्पात के रूम में, द्यान दीजे के जल का केवल आधा अडू, किस्टल के जल के रूम में जुड़ा है, होता है, जल का आध पूतिजल के एक अडू के साथ सांजीदारी करते हैं, फिलाष्टर और इसका उपयूग खेलोने बनाने, सज्जावट का सामान, और सतय को चिक्रा बनाने के लिए इसका उपयूग हम लोग करते हैं, यह आपके कुछ चंस दिये गया है, नहीं भी देख सकते हैं, आपने क क्या सीखा, सबसे जरूरी यह आपका एक तरह से निसकर्स होता है, टूरे चेप्टर का, चलिए इसे भी देख लेते हैं हम लोग, अमले चारक सूचक रंजक या रंजकों के मिस्तनद होते हैं, जिनका उपयूग अमले वन चारक की उपस्तिछी को सूचित करने के लिए कि विलेयन में H+, आयन की निर्माड के कारण ही पदार्ट की परक्यती अमली होती है, विलेयन में OH- आयन की निर्माड सिर्फ पदार्ट की परक्यती चारिये होती है, जब कोई अमली किसी दातू के साथ अविक्रिया करता है, तो हाइड्रोजन गेस का उत्सरजन होता है, साथ तूरूप से निर्मित होता है, जब अमल किसी धातू कारवोनेट या फिर धातू हाइडोजन कारवोनेट से अभिक्रिया करता है, तो यह संगत लवन कारवन डाई ऑक्साइड गेस एवं जलुत बन करता है, जल में अमली एवं छारी विलेन विद्धूत का चालन करते हैं, क मली स्केल होती है, इसके उपयोक से की जा सकती है, जो बिलेन में हाइडोजन आयन की सानुता की मार करता है, एक उधारन उधासीं बिलेन की, पी-एच का मान साथ से कम, और छारी की एव बिलेन का पी-एच मान साथ से अधिक होगा, एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो अमली पेकार के पतात होंगे, उनका मांग सास से कम होगा, और जो चारी वे प्रक्रिती के भिलियन पतात होगे, उनका मांग सास से अधिक होगा, सभी जीवों में उपाप्चे की करिया पी एच की एक इश्टतम सीमा होती है, सान्द अमल या फिर चारक को जल के साथ मिर्सेद करना एक अत्यंत उस्मा छेपी अपक्रिया है, आमले एवं चारक एक दूसरे को दासीन करके लवन एवं जल का निर्मार करते हैं, लवन की एक स तो यह थे आपका इस से तमन्दित कोश्चेंस देए करें, देखिए अगर बेतर मेरा यही मानना है, कि अगर इन्हें आप लोग खुद से पढ़ लें, तो सही है, क्योंकि मेरे पास ऐसा कोई परियोक साला नहीं कि आपको समझा सकूं अच्छे से, बस मैं भी वही बहुत बता सकता हूँ, अगर आपके पास भी कोई इस तरह की देखिए एक तरह से आप पढ़ कर जल्दी इसे निकल सकते हैं, बिना दिमाग जादा लगाएं, ठीक है, तो इससे क्या होगा, आपका टाइम भी बचेगा, और इसलिए आपकी टेलिग्राम पर भूड़ी प अधातू के बारे में, यह हमारा तीसरा चेप्टर है, चली हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT बुक्स के बारे में, तो कच्छा दस्वी की हम लोग साइन्स यारी की विज्यान बुक्स पर थे, इसमें दो चेप्टर आप लोग खतम कर चुके हैं, आज हमें बात करना हैं तीसर से जानना है, इससे पहले आपको बता दो, कि अगर आप सिबिल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, या फिर किसी स्टेट वी सीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप समय रहते हुए NCEIT कच्छा चटवी से बारवी तक सभी पढ़ लें, एक से दुबार कम से अगम पढ़ें लें ठीक है, हम लोगों में भी कबर कर ली हैं, आपकी कच्छा चटवी से कच्छा दसवी तक की लगवा कूरी हो चुपी है, और ग्यारवी बारवी की बज़ती है आपकी, तो जैसे ही टाइम मिलता रहेगा, ये नहीं हम लोग कबर करते रहेंगी, लेकिन मेरी सलाह यही है कि आप लोग कुझ से एक से दो बार पढ़ लें, क्योंकि आपको मुझे नहीं लगता है कि इसमें टीचर की जरूरत पढ़ेगी आपको, क्योंकि बहुत साधायार सब्दों में लिकेगी हैं, और जो जो आपके लिए बुक्स जरूरी हैं, वो सभी मेलने टेलीग्राम पर ड जीवनी हुए, उसी में सब चैप्टर वाई चैप्टर डलीवी, कक्छा चैटवी से दस भी दक्यवी, आँगे बार ग्यारवी बारवी की बही कवर करवा देगा, जैसे ही टाइम मिलता रहेगा, ठीक है? वैसे धातू और अधातू के बारे में, हम लोग कक्छा नौवी क बिग्यार में काफी अच्छे से पढ़ चुके थे, लेकिन फिर भी यहां बता देता हूँ एक सामा जानकारी के लिए, ठीक है? नौवी कक्छा में आपने कई तत्तों के वारे में पढ़ा हुआ, आपने देखा कि किस पेकार तत्तों को उनके गुर्धरमों के आधार पर आप धातु एवं अधातु में बरगीकित यानि की बाट सकते हैं, अपने देनेक जीवन में धातु और अधातु के उपयोग पर विचार कर सकते हैं, कीजिए, आपके विचार से कौन से गुर्धरम तत्तों को धातु और अधातु में बरगीकित यानि की बाटते हैं, किस याद रखें आप देखेंगे कि आवर्शाणी में जो आपकी 118 तत्त्त है उनमेंसे एक आन में तत्त्तों को आप देखेंगे धात्व है और 27 तत्त इसमें देखेंगे अधात्त है ठीक है, धातू, एक ऐसे कठोर पदार थे, जो बिद्धुत के अच्छे चालक, बहुत से अगने भी इसमें देखेंगे, आप लोग भंगुरता, तन्यता, कठोरता, आगादवईनीता, ये सबी इसके एक तरह से गुड़े, ठीक है, इसकी पहचान है, एक तरह से आप कहा सकते हैं कि धातू उन तत्तों को कहा जाता है, जो सामाना रसायने का विक्रियाओं के दोरन, अपने परमाणूम से, एक या पर एक से अधिक एलेक्टरॉन तरयात कर, धनयान, धन, धनायन, बनने की प्रविद्धी रखते हैं, इन्हें हम लोग धातू कहत जिसे लोहा, तामा, सोना, चाहि यह आपकी धातू हो गएं, क्या हो गए? धातू हो गए, और भी यह हैं आपके लीथियम, वेरियम, सोडियम, मेंगनेसियम, अलूमिनियम, पोतेसियन, कैल्सियम, इस्टेडियम, टैटिनियम तो इनके बारे में, आप भोगोंने पढ़ ल इसमें आप देखेंगे हाइडोजन, हीलियम, कारवन, नाइटोजन, ऑक्सीजन, फिलॉरीन, नियोन, फासपूर, असलफर, इस अभी आपकी क्या है अधादू है, अब बात करते हैं, इनके बहुत दिक गुड़ की बात करते हैं, बहुत दिक गुड़ धर्म, धातू, इन प के हम निम्ण किरिया कलापों की सायता लेते हैं, अनुभाग 3.1 से 3.6 में, दिये गए किरिया कलापों के लिए निम्ण धातू, आइरन, कॉपर, अलूमिनियम, मैगनेसियम, सोडियम, लेडल, जिंग, तथा आसानी से मिलने वाली कुछ अन्धातू के नमूने एकटे कीज आप लोगों से जब भी विज्ञान में पढ़ाता हूं, तो बता भी चुका हूं, कि आपको इस तरह के किरिया कलाप नहीं करना है, अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, आपको बस पढ़ना है, अच्छे से समझना है, और निकल जाना है, क्योंकि हमारे पास, ना तो आपके पास इतनी सुझा है कि इस तरह की सभी चीज़ा आप एकटी करेंगे, प्रियोग साला बना देंगे, ना ही हमारे पास, तो हमें पढ़ना है और निकल जाना है, ठीक है, जो कक्छा दस्वी में पढ़ता होगा, वो बहतर तरीके से करता रहेगा, और आप दे रहेगमाल से रगड कर, पितेक नमूने की सतय को साफ करके उसके सौरोग पर ध्यान दीजे, इस पॉइंट को इसके क्रिया कलाप के नीचे जो लाइन दी जाती है, उन्हें जरूर आप लोग बड़े ध्यान से पढ़ लिया करें, अपने सुद्ध रूप में धातु की सतय चमकदार हूती हैं। यह भी एक तरह से आप गुर्ध रण ही कह सकते हैं। धातु के इस गुर्ध रण को धातविक चमक कहते हैं, क्या कहते हैं? धातविक चमक कहते हैं। क्रिया कलाफ 3.2 आयरन ओक्साइड आयरन कॉपर अलुमिनियम मैगनेसियम का एक छोटा टुकड़ा लीजे इन धातों को तेज धार वाली चापू से काटने का प्रयास किजे और आपने पेक्षण को लिखे चिम्ते से सोडियम धातों के एक टुकड़ा पकड़िए सावधानी सोडियम धातों का उपयोग करते समय हमेशा सावधान लईए फेल्क पेपर की वी दबा कर इसे सुखा लिए वाज गिलास परक्कर इसे चापू से काटने का प्रयास किजे आपने क्या देखा आपने जो भ और कोपर के टुखिरे लीजे किसी एक धातु को लोहे के बिलॉप् खंड पर रखकर चार पाँच बार हतोड़े से त्रात कीजिए आपने क्या देखा है अनरे धातू के साथ भी एकल्या जाथ भी यही क्रिया कीजिए इन धातुओं के आकार में हुए परिवतन को लीजे इसे पढ़िए आप आप लो आप देखें ये कि कुछ धातुओं को पीट कर पतली चादर बनाया जा सकता है इस गुर्धरम को भी क्या कहते हैं अगाद वर्दिता कहते हैं ठीक है फिर आपका क्रिया क्लाप 3.4 उन धातुओं की सूची बनाई है जिनके तार आप अपने देने जीवन में देखते हैं आप देखते हैं है अलूमिनियम कभी तो आप लोगे उप्वेव करते हैं कौपल धातु के बतले तार की रूम में खिंचने की छमता को वो लोग तन्यता कहते हैं यानि की बढ़ जाना सौना सबसे अधिक तन्यता तुए आपको यह जानकर अच्चे होगा कि एक ग्राम सौने से दो क्लो सॉरी दो क्लो मीटर लंबा तार बनाया जासकता है तो इस तरह की कुश्चन्स आपके वंडे जाम में उच्चते रहते हैं यापके आपकी प्रीलिम से में भी बन सकते हैं तो याद रखना सौना सबसे अधिक तन्यता है अगर इससे आप लोग एक ग्राम सौना लेंगे तो आप दो क्लो मीटर लंबा तार बना सकते हैं लेकिन आप जानते हैं सौना महेंगा होता है इसलिए हम लोग इसका उपयोग नहीं करते हैं ठीक है आगाद वर्दा तथा तन्यता के गारण धातूओं को हमारी आवस्त्ता के अनुसार विभिन आकार दिये जा सकते हैं क्या आप कुछ धातूओं के नाम बता सकते हैं जिनका उपयोग खाना पकाने की बर्तन बनाने के लिए होता है क्या आप जानते हैं कि धातूओं का उपयोग बर्तन को बनाने के लिए क्यों किया जाता है उनका उत्तर पाने के लिए आई हम निमने किरिया कलाब करते हैं जैसे आपने देखा होगा कि ताबे की भी बरतन होते हैं कॉपर भी बरतन होते हैं पिस्टेल के लोगे की भी बरतन होते हैं आप लोगी चलिए उत्तर ढूनने की कॉसिस करते हैं किलिया कलाब 3.5 एलूमिनियम या कॉपर का तार लीजे कलेम की मदद से इस तार को इस्टेंड से बात दीजे चित्त 3.8 में दिखाए गया इस तरह की बात की जा रही तार की खुले सिर्वी पर मॉम का उपयोग कर एक पिन चिपका दीजे इस पर कलेम मॉम बती या फिर वर्णर से कलेम की निकट तार को गरम कीजे थोड़ा दिरवार आप क्या देखते हैं अपने पेक्षण को लिखिए और क्या धातु का तार देवित यानी की दिरवित हो गया दातु उस्मा के सुचालक होते हैं इस्टेंड हो गया कलेम हो गया एवर्णर दातु का तार का प्ला से राप पिन मॉम तो दातु क्या होते हैं उस्मा के सुचालक होते हैं उपिप्त की रियाकलाब से पता चलता है कि धातू उसमा के सुचालक है और तथा इनका गलनांग बहुत अधिक होता है सिल्वर और कॉपर उसमा के सबसे अच्छे चालक है इन्हें भी रियाद रखिए सिल्वर, कॉपर उसमा के सबसे अच्छे चालक है इसकी तुल्ला में लेड और मर्करी उसमा की कुछालक है लेड और मर्करी उसमा की कुछालक है एक तरह से अपबात कह सकते हैं याद रखे एक बात और याद रखे गल्ला का मतलब सीधा सा ही है कि गल्ले की उच्छंता होती है कम मतलब हाई ताप करना पड़ेगा हाई आप सोचिए कि बहुत गरम करना पड़ेगा तब जाके फिगलेंगे इसकी रियागल आप 3.6 को भी देख लीजे चित्त 3.2 में एक बिद्धू सर्केट यानि की परिफ़त तेयार कीजे जिस दहातू की जाज करनी है किलिब भी बलब स्वीच जान के लिए दहातू का टुकड़ा ठीकर आपने अवस्त देखा होगा कि जिस तार से आपके घर तक बिजरी पहुंचती है उस पर पॉली वाइनिल किलोर्वाइड यानि की पी भी सी अथवा रवड जैसी सामगरी की परद चड़ी होती है बिद्धु तार पर ऐसे पदार की परद क्यों चड़ी होती है आप खुश सोचिए एक तामिक अतार है उस पर आप देखते हैं कि एक काली रवड इस तरह की कुछ ना कुछ विवस्ता रहती है कि उसका बाहर कुछ मतलब करनेक्शन ना रहे करेंट का आपने देखा होगा एक समय कि जब हमारे यहां खुले तार डले रहते थे लाइफ बिद्धी के लिए आते थे तो जब पानी वर्सता था तो कही पसू कही वेक्ती भी मारे जाते थे लेकिन आप आपने देखा है कि केविन डल चुकी है उसमें आप देखते हैं कि बड़ी मतलब कोई सर्किट होने का भी खत्रा नहीं है कि बीच में कोई लंगड़दार की इस तरह की विवस्ता कर ले तो इससे एक सावधानी बरतने के लिए इस तरह काम किया जाता है आप भी तो जानते हैं आपके गर में प्रेस है प्रेस के उपर भी तो आप देखते हैं उसकी जो भी वायर होती है उस पर भी तो रवड लगी रहती है सोचे कि खुला रहता तो क्या होता आप दोके से अगर छू लेते उसे तो आपका खान खतम जब धातौहें किसी कटोर सतर से तकराती हैं तो क्या होता है क्या हुआ है कोई आवाज उपण करती है जो द्धातौहें कटोर सतर से तकराने पर आवाज उपण करती है आप दोग हो धुँर referee कहती है सोनोरस कहते हैं आप कभी लोगे को पत्थर टकरा के देखी एक क्या होता है आपको मालू चल जाएगा एक कुछ मुझी लगता है कि सहावा न जान करी है जिसे आप अपने देनेक जीवन में देखते रहते आपको अनभाव करना है अब बात करते हैं अधातू पिछली कर्चा में आप अध्यान कर चुके हैं कि धातू की तुल्ला में अधातू की संख्या कम है आपने देखा है ना अधातू की संख्या कम है कारवन, सलफर, आयोडीन आयोडीन, आक्सिजन, हाइड्रोजन आधी अधातुे के गोच उदारने, वरोमियम एक ऐसी अधातु है जो दिरभ होती है, इसके अलाबा सारी धातु है या तो ठोस या फिर गैस होती है, क्या धातु के समान अधातु के भी कुछ गुर्धरम होते हैं, आईए इसका भी हम लोग पता लगाते हैं, किरिया कलाप 3 3.4 और 3.6 तक किरिया क्लापों को दोड़ाइए अपने पेप्षण को लेकिए मैं बार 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 बोलाओं आपसे कि अगर हमारे पास इस तरह की सुविधा होती प्रयोग साला की तो हम इन्हें आसानी से भर सकते थे और हमें जरूरी नहीं है भरगा ठीक है तो हमें इन्हें छोड़िए अब आते हम इत्या मैंने बताया नहीं कि मैं नोट्स बना के भी आपको पढ़ा सकता था वो बता सकता था लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आपको NCEIT तब समझ में आते हैं यह बेहतर तरीके से आपको मतलब ओर्जीनल एक तरह से NCEIT बताई जा रही है आपके सकते हैं तो मुझे लगता है यह बहतर तरीके से समझ रहे हैं एक पड़िवार की तरह समझना है, मुझे लगता है ठीक है, हमने कहीं आपको गलत बता दिया, तो आप मुझे में बता यह, मीचे लिखिये कि यह गलत है, इसका इस हसा होगा थुड़ा बेस्टार से लिख तो उसमें कोई महान नहीं है। कोई ग्याता नहीं है। झाथा नहीं है। सील सरविस की तहीं ही तुरह रहा है। सायनिती 3.1 में लेकिए पेक्षणों के आधार पर अपनी कक्छा में धातूं और अधातूं के सामान गुर्धामों की सर्चा कीजिए आप निश्चत रूप से इस निश्कर पर पहुंचे होंगे केवल बहुत दिक गुर्धामों के आधार पर हम तत्तों का वरगी कर नहीं क सकते हैं क्योंकि इसमें कई अपबाद देखेंगे उधारन के लिए मरकरी को छोड़कर सारी धातूं कमरे के ताप ठो सवस्ता में पाई जाती है किरिया कलाब 3.5 में आपने देखा है कि धातूं का गल्लांग अधिक होता है लेकिन गैलियम और सीजियम का गल्लांग बहु ट्रेहसे एक किसी भी घुर धर्म के अधर पर यह एक ज कय सकते हैं कि यह धाटू यह धातू है ठीक हो कई अपबाद भी देखने को आपको मिलेगे कार्बन एसी आधातु है जो विमंन रूभ में बिद्धना रहती है पितेक रूभ में पितेक रूभ को अपर रूभ कहते हैं यह सबसे कटूर प्राक्तिक पदालत है और इसका गल्नांक और कुठ्रांक बहुत अधिक होता है किसका हीरा का? कार्बन का एक अन अपरूप है ग्रेफाइट ये विद्धूत का सुचालक होता है समझ रहे हैं आप लोग आपने देखा था कि धातूं है सुचालक होती है लेकिन यहां तो अधातू भी सुचालक है चारी ये धातू जैसे लीथियम, सोडियम, प्रोटिसियम इतनी मुलाइम होती है कि उनको चाकू से भी काटा जा सकता है इनके गहनत तथा गलना कम होते हैं और तत्तों को उनके रसाइक गुड़ों के अधार पर अधिक इस परश्ट दा से धातूं और अधातूं में बरगी लाल तत्ता लीले लेटमस पेपर से प्राक्त बिलेयन की जाच कीजिए और मेगनेसियम के दहन से जो उतपात मिलाए वह अमलीय है या चार कीजिए अब सल्फर की चून का दहन कीजिए दहन से उतपन हुए धुए को इकत्तित करने के लिए उसके उपर पर एक परगनली र है या चारी है क्या अभी किरिया की समीकर लिख सकते हैं अधिकास अधात हुए औकसाइड पितान करती हैं जो जल में खुल कर अमल बनाते हैं वही अधिकतर धात हुए चार की ये औकसाइड पितान करती हैं अंगले भाग में हम लोग आपको धातों के औकसाइड के बारे म आपको पूरा निसकर्स बता दिया रहता है तो अधिकास धातुए ओकसाइड पिदान करती है जो जल में क्या देती है भुलकर अमल बनाती है जबकि जो आपकी धातुए है ये क्या करीनी चार की ओकसाइड पिदान करती है और ये चार देती है ठीक अच्छार बनाते हैं अब बात करते हैं धातुओं के रसानी गुर्धर्म धातुओं के रसानी गुर्धर्मों के बारे में भाग 3.2.1 से 3.2.4 में पढ़ेंगे इसके लिए निमने धातुओं के निमूने कतित कीजिए अलुमिनियम, कॉपर, आयरन, लेड, मैगनेसियम, जिंक, तत्म सोडियम मैं आप लोगों को रोक नहीं रहा हूं कि आप प्रयोग साला में जाकर मत करिए लेकिन आप भी जानते हैं कि आपके पास इतना टाइम नहीं है मस्ती करते हुए पढ़ते हैं समझ रहे हैं मुझे तो लगता है कि आपको दो से तीन महिना में पूरी LCEIT एगवार खथम कर देनी चाहिए क्योंकि एक अच्छा 8 वी तक की जो भी LCEIT बहुत पतली-पतली है आप एक सब्ता में कि भी खतम कर सकते हैं समझ रहे हैं तो जितने जल्दी कर सकते हैं उतना बहतर आपको आपके लिए रहेगा दातूं का बायूं में दहन करने से क्या होता है यानि कि दातूं का बायूं में जलाने से क्या होता है किरिया कलाब 3.8 में आपने देखाए कि बायू में चमकदार स्वेज जौला के साथ मैगनेसियम का दहन होता है क्या सबी धातुएं इसी बिगार अब किरिया करती हैं आईए निमने किरिया कलाब द्वारज की जाज करते हैं किरिया गलाब 3.9 सावधानी निमने किरिया गलाब में सिक्षक का सही हो आवसे आखों की सुरक्षा के लिए छात चस्मा लगा लें तो बहतर होगा एकत्तित की गई किसी दातु को चम्टे से पकड़ कर ज्वाला पर उसका दहिन कीजे आने धातूं के साथ भी यह क्रिया दोराईए इससे उत्पन पदार्थों को इकत्तित कीजे उत्पात तता धातू की सताई को ठंडा होने दीजे किस धातू के दहिन आसानी से होता है जब धातू का दहिन हो रहा था तो ज्वाला का रंग क्या था दहन के परशाद धातू की सताय कैसी पितीत होती है। धातू को ऑक्सीजन के साथ अबकिरिया सिल्था के अधार पर घड़ते करम में वरस्तित कीजिए। क्या इनके उत्पात जल में घुलल जिले। अब चलते हैं हम लोग निस्करस की तरफ। लगभग सभी धातू हैं ऑक् अभिका अर्मक हो गया अपकी यह उत्पा धातू उक्साइड उधारन के लिए माल लेते हैं। जब कोपर को वायू की उपस्तिती में गरम किया जाता हैं तो यह ऑक्सीजन के साथ मिलकर काले रंग का कौपर ऑक्साइड बनाती है। यहां आपने देखा है कि संगत धातू के साथ आक्साइड बनाती है, या या निकि ऐ ऑक्सीजन भी मिल जाता है, यह नहीं देखि 3 पिलस 3 O2 यह अभी कर्मक हो गए यह आपके 2 Al2 2 Al2 O3 इसे आप लोग Aluminium Oxide कहते हैं अध्यादों में आपने देखा है कि Copper Oxide Hydrochloric आमले से कैसे अभिक्रिया करता है हम जानते हैं कि धातू Oxide की प्रकिती चारकी होती है लेकिन Aluminium Oxide, Jink Oxide जैसे कुछ धातू Oxide अमलिये तथा चारिये दोनों पिकार के विवार पिदरसित करते हैं तो इनके बारे में भी याद रख लिए करियेगा कि कुछ अपबाद है Aluminium Oxide, Jink Oxide जो क्या करती है कि अमलिये के साथ सथ चारिये भी दोनों पिकार का विवार पिदरसित करते हैं ऐसे दातू Oxide जो अमल और चारिक दोनों से अभी किरिया करके लबड तथा जल पिदान करते हैं ओभाय धर्मी हम लोग Oxide कहते हैं क्या कहते हैं ओभाय धर्मी Oxide कहलाते हैं अमल तथा चारिक के साथ Aluminium Oxide निम्ने पिकार से अभी किरिया करते हैं Al2O3 plus 6HCl, यह अंगल है, ठीक है, क्या आप देगा है, 2AlCl3 और plus H2, 3S2, यानि कि जल, Al2O3 plus 2NaO2, यानि कि सोडियम Aluminate O plus Gel, यह उत्पात की रूम में दे रहा है, अधिकास दत में Oxide जल में घुलन सील है, लेकिन इने मैं से कुछ जल में घुल कर चार प्रिदान करते हैं, सोडियम Oxide में एवं पोटेसियम Oxide निमने पेकार से जल में घुल कर चार प्रिदान करते हैं, देखिए, Na2O plus H2O, यानि कि जल क्रिया करके क्या बना रहा है, 2NaOH, ऐसे के 2O, यह जल के साथ मिलकर क्या बना रहा है, 2KOH, क्रिया कलाब 3.9 में हमने देखा है कि Oxygen के साथ सभी धातुएं, एक इधर से अभी क्रिया नहीं करते हैं, बिभिन धातुएं Oxygen के साथ भिन भिन अभी क्रिया सेल ता पिदरसित करते हैं, Potassium दता sodium जैसी कुछ धातुएं एतनी तेजी से अभी क्रिया करते हैं, कि खुले में रखने पर आग पकड़ लेती हैं, इसलिए इन्हें सुरक्चित रखने और आकस्मिक आप को रोखने के लिए केरोसिन तेल में डुगो कर रखा जाता है, इनकी सुरक्चा के लिए, सामान तोर पर मैगनेसियम, अलुमिनियम, जिंक, लेड, आदी जैसी धातुएं की सतय पर आकसाइड की पतली परच चड़ जाती है, आकसाइड की या पर धातुएं को पना आकसीकरन से सुरक्चित रखती है, गरम करने पर आयरन का दहन तो नहीं होता है, लोहे का, लेकिन जब वर्नर की जौला में लोहे चूंट डालते हैं, तो यह तेजी से जलने लगता है, कॉपर का दहन तो नहीं होता है, लेकिन गरम धातुपर कॉपर आकसाइड की काले रण की परच चड़ जाती, इसे भी देख लेते हैं अलुमिनियम पर मौटी ऑक्साइड की फरत बनाने की बिक्रिया है बायू के संपक में आने पर अलुमिनियम पर ऑक्साइड की पतली फरत का निर्मार होता है अलुमिनियम ऑक्साइड की परत इसे संचारन से बचाती है इस परत को मौटा करके इसे संचारन से अधिक सुरक्षित किया जा सकता है एनोडी करन के लिए अलुमिनियम की एक साफ पस्तू को एनोड बना कर अलुमिनियम के साथ अपक्साइड की एक मौटी परत बनाती है किरिया कलाब 3.9 करने के बाद आपने देखा है कि उन धातूं की नमौने में सोडियम सबसे अधिक अभिकिरिया सील है मेगनेसियम धीमी अभिकिरिया करता है और यह सोडियम की अपेक्षा कम अभिकिरिया सील है लेकिन ऐक्सीजन में दहिन करने से हमें जिंग, आईरन, कॉपल तथा लेड़ की अविकरिया सिल्था का पता नहीं चलता है कुछ और अविकरियां को देखकर हम इंधात्व की अविकरिया सिल्था का क्रैंब बनाने का प्रयास करते हैं याद रखे, बड़े अच्छे से बड़ी है, मुझे नहीं लगता है कि कहीं ऐसा सब्द आपको दिखाई दे, जो आपको समझ में ना है, क्योंकि आप अगर सेधर सर्विस की तयारी कर रहे हैं, तो इतना तो मान लिया जाता है कि आपका बेस काफी मजबूत है, अगर आपक समझने की चाहत रखते हैं, तो आप पूर आई धिहास पढ़ेंगे, जान देजी के बारे में, तो बड़े धिहान से बढ़े आराम से आप लोग, मुझे नहीं लगता है कि आपको कहीं परेशा नहीं आएगी, अब हम लोग आए बढ़ते हैं, धातों जब जब जल के साथ तो क्या होता है? इसको भी हम लोग देखते हैं, किरिया कलाब 3.10, यानि कि तीन दरसम लोग 10 के द्वारा इसे भी जानने की कोसिस करते हैं, सावधानी, इस किरिया कलाब में सिक्छक के सहियोग किया आफ सकता है, किरिया कलाब 3.9 की तरह समाथ धातों के नमूने एक तित क करना है आपको ठंडे जल से आधे भरे वीकर में नमूने के छोटे-छोटे टुकडों को अलग-अलग डालिए कौन सी धातु ठंडे जल से अभिकरिया करती है और ठंडे फानी के साथ अभिकरिया से इलता के आधार पर उन्हें आरोही करम में वेवस्तर करना है क्या कोई धा साथ जल में तेहने लगती है, जो धातु ठंडे जल के साथ अभिकरिया नहीं करती है उन्हें ऐसे बीकरों में दालिए जो गरम जल के आधे भरे होगे हैं बाब के साथ उनकी अभिकरिया को पेकल कीज़े कौन सी धातु है भाप के साथ भी अभिकरिया नहीं करती है जल के साथ अभिकरिया सेलता क्या दार पर धातुओं को अवरीक अवरोही करम में विवस्तित करना है तो इसे पर लिया करिएगा बस ठीक है इस चित को आप लेद देख रहे हैं यह आपका बर्णर हो गए यह धातू हो गई आपकी जल से भींगा हो गए कांच पंदू यह देख रहा है एक कुतननली और इस्टेंड इसमें एक क्लेम आपको देख रहा है इस निकास यह आपकी दलोनी उसके बाद आप देखें गेस एक गेस जारों के एक हाइड्रोजन गेस और एक प्रसेश्ट है चलते हैं इसका मैं निसकर्स यहां देखाई देता है आपको क्रिया कला पढ़ने के बाद इस पूरे पहरागर आप पर बहुत अच्छी से ध्यान दे लिया करिएगा जल के साथ अब क्रिया करके धातूएं हा जो धातू ऑक्साइड जल में घुलनसी ले जल में घुलकर धातू हाइड्रोजन बिदान करती हैं लेकिन सभी धातूएं जल के साथ पक्रिया नहीं करती है इस बात को आप भी चाहते हैं धातू फिलस जल यानि कि अभी कर्मक हो गया इन नौनों मिलकर क्या देंगी जल क्या देंगे धातू हाइड्रोक्साइड अब बात करते हैं पोटेसियम और सोडियम जैसी धातू ये ठंडे जल के साथ तेजी से अविक्रिया करती हैं कौनकौन सी पोटेसियम और सोडियम सोडियम तथा पोटेसियम की अविक्रिया तेज तथा उसमा छेपी होती है कि इससे उत्सरजित हाइडोजन तत्काल फिजुलीद हो जाती यानि कि जल ने लगती है यहां आपको दिखाई दे रहा है 2K 2H2O एक रिया करके 2KOH और फिलस S2 फिलस उसमा उर्षमिय उर्जा देगी ठीक है यह सी तरह आप देखेंगे 2NA 2H2O यह अभी अभी कर्म के साथ काम करेंगी हो क्या देगी 2NAOH फिलस आपका उसमिय उर्जा देगा जल के साथ केल्सियम की अभी क्रिया थोड़ी धीमी होती है और यहां उस्तरजित उसमा हाइडोजन के पिजुलित होने के लिए पर्याप नहीं होती है जैसे आप देख रह स्वरी H2 यह आपका हाइडोजन है क्योंकि उपयोग तभी किरिया में उत्पन हाइडोजन गैस के बोलगुले केल्सियम धातुन की सतय पर चिपक जाते है अतहा केल्सियम तैयना बार्व कर देता है मेगनेशियम सीटल जल के साथ अपकरिया नहीं करता है परंतु गरम जल के साथ अपकरिया करके हो मेगनेशियम एबम हाइडोजन गैस उत्पन करता है चुकि hydrogen gas के बोल बोले magnesium धातू की सताय सच्चे बग जाते हैं अता है यह भी तैरना प्यारम कर देते हैं क्या कर देते हैं तैरना प्यारम कर देते हैं एक बात और याद रखें आपका प्रेलियम से में questions बन सकता है पूछ लेगा कि magnesium ठंडी जल के साथ अब किरिया करता है या दातू सीतल जल के साथ और ना ही गरम जल के साथ अब किरिया करती है कौन को सी? Aluminium, Iron, Gink लेकिन भाब के साथ अब किरिया करके यह धातू, Oxide और Hydrogen पिदान करती है यह यानि कि भाब के साथ अब किरिया करती है यह आप देखें कि 2Al 2Al मतलब Ox 2 आपका Aluminium और प्लस 3S2O यानि कि जल यह अभी करमक होगे यहां आपको देगा Al2O3 प्लस 3S2 इसी तरह आप लोहे को भी ले सकते हैं टीक लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड जैसी दातू है जल के साथ विल्कुल अब किरिया नहीं करती है यानि कि ना तो यह गरम जल से ना ही ठंडे ज साथ है, जो जल के साथ अब किरिया नहीं करती है, तो किसी भी तरह से कुष्टेंस बन सकता है देखिए, आई,स में आई,स्में ऐसा कभी नहीं बोल सकते हैं, आप लोगकी निश्टेते कुष्टेंस बनेगा, और एक बात दोर आप देखते है Dafürनार झानि उसके किय निकाल सभाव नहीं होता है अब आप सोचेंगी अगर 80 questions आप सवल करने तो मुझे तो नहीं लगता है गे संभव ऐसी questions आप सौल करने की स्तिधी में बहुंच जाएं पचास पचपन बहुत है इतना अगर आप सौल कर लेते हैं तो आराम से आपका सेलेक्शन हो जाता है क्योंकि बहुत कप पेपर आता है समझ रहे हैं आप लोग अब बात करते हैं क्या होता है जब धातुएं अमलों के साथ अविक्रिया करते हैं आप पहले ही अध्यन कर चुके हैं कि धातुएं अमले के साथ अविक्रिया करके संगत लवन और तथा लगाते हैं, क्रिया कलाब 3.11, सोडियम तथा पोटेसियम के अतरिक, बाकी सभी धातों के नमूने 31 कीजिए, यदि नमूने मलीन हैं, तो रेगमाल से रगड कर उने स्ताफ भी कर दीजिए, सावधानी, सोडियम तथा पोटेसियम को नहीं लीजिए, क्योंकि बे ठंडे जल क के साथ भी तेजी से अविक्रिया करते हैं, कौन-कौन से, सोडियम और पोटेसियम, नमूनों को अलग अलग तनू हड्रोकलोरिक अमल द्वारा ये परक्नली में डाली है, थर्वा मीटर को परक्नली में इस पेकाल लड़का दीजिए, कि उसका अबलब अमल में डूप जा है, तनू हमले के साथ अविक्रिया सेलता के कारण कि आधार पर धातूं को अवरोही क्रम में विवस्तित करना है, छोड़िए से आप इस पेराग्राप को बड़े ध्यान से पढ़िए, ठीक इसके बाद जो पेराग्राप आता है, उसे बड़े ध्यान से पढ़ लिया पर लिया, तनू हाइड्रो किलोरेक अमले के साथ मेगनेसियम, अलूमिन्यम, चिंग और आयरेन की अविक्रियाउं के लिए समिकर्ण लिखे, जब धातूं याइटिक अमले के साथ अभिक्रिया करती हैं, तब हाइड्रोजन गेस वस्ताजिद नहीं होते हैं, जब धातू आपकी नाइटिक अमले की साथ अब किरिया करती है तब आपको hydrogen gas देखने को नहीं मिलेगी उसमें ठीक है क्या HNO3 एक फिरवाल ऑक्सी कारक होता है जो उत्पन H2 को ऑक्सी करके जल में परिवर्दित कर देता है एवं स्वयम नाइट्रोजन के किसी ऑक्साइड N2O याखर NO थर एया NO2 में अप्चैत हो जाता है लेकिन मेगनेसियम Mg और मेगनेसियम स्वरी मेगनीज अती तनू यानि कि HNO3 के साथ अभी किरिया कर H2 gas उत्रजित करता है किरिया कलाब 3.11 यानि की 3.11 में आपने देखा है कि बुलबुली बनने कि इदर मेगनेसियम के साथ सबसे अधिक थी इस सिस्तिती में अभी किरिया सबसे अधिक हूसमा छेपी थी अभी किरिया सिलता इस क्रम में बढ़ती है पहले आपका मेगनेसियम स्वरी मेगनीज आपका अलूमिनियम फिर आपका जिक और फिर आपका फरेक उसाइड, ठीक है? कॉपर की स्थिती में ना तो बुलबुली बनते हैं और ना ही ताब में कोई परिवर्दन होता है। अब देख लेते हैं हने दातु लबड़ों के विलियन के साथ दातुएं कैसी अविक्रिया करते हैं किसके साथ लबनों के साथ क्रिया के लाब 3.5 यानि कि 3.12 को दिखते हैं कॉपर का एक सब चितार और आयरेन की एक किल लीजे कॉपर कितार को पराकनली में रखें और आयरेन सुलपेट के विलेयन तथा आयरेन की किल को दूसरी पराकनली में लखें कॉपर सुलपेट के विलेयन में डाल दीजे 20 मेनिट के बाद अपने पेक्षणों को रिकॉर्ड क 9 3.10 3.11 से कोई सम्मंद इस्ता अभित कर सकते हैं इस अभिक्रिया के लिए संतुलित रसानिक समिकर लिखिए यह किस पेकार की अभिक्रिया है इसे छोड़ी आप लोग यहां दारेक्ट पढ़के से निकल आईए वह यहां देखिए दातु की लवण बिलियन के साथ अभिक्रिया यह आप देख रहे हैं तामे का तार हो गया यह आपका लोगे कील हो गया कॉपर सलफेट आयरेन सलफेट का बिलियन भरा हुए इसमें कॉपर सलफेट का एक और को अधाग है ठीक परक्नली स्टेंड हो गया अभिक्रिया सिल दातु अपने से कम अभिक्रिया सिल दातु को उसके योगिक के बिलियन या फिर गले तवस्था में विस्थापित कर देती है पिछले एक खंड में हमने देखा है कि सभी दातुएं दातुओं की अभिक्रिया सिलता समान नहीं होती है हमने ऑक्सिजन जल एवं अमले के साथ विविन धातुओं की अभिक्रिया सिल्टा की जाद किये किस किस के साथ ऑप्सिजन जल्द और अमले के साथ लेकिन सब धातुएं इन अभिकर्मों के साथ अभिक्रिया नहीं करती हैं इसलिए हम सभी धातूं के नमुने को अभी क्रिया सिल्टा के और वही करम में नहीं रख सकते हैं आपने अध्या एक में जो विस्थापनव क्रियाओं का अध्यन किया वो धातूं की अभी क्रिया सिल्टा का उत्तम प्रमाट इसकुद करता है इसे समझाना बहुत ही आसान है और सरल भी है अगर धातू A और धातू B को उसके बिलियन से विस्थापित कर देती है तो यह धातू B की अभी क्रिया सिल्टा कैसी है यह B की अभी क्रिया सिल्टा क्या यह धातू धातु A और B का 11 billion हो गया और अब क्रिया के रुकि A का 11 billion पिलास धातु क्रिया के लाफ 3.12 में आपने पेक्षणों के आधर पर copper और iron में से कौन-कौन सी धातु अधिक अभी क्रिया थी लग ठेक है चली अब देखते हैं सक्रियता सेड़ी सक्रियता सेड़ी वैस उची है जिसमें धातु की क्रिया सेलता को औरो ही करम में विवस्थित किया जाता है विस्थापन की प्रयोग में के बाद क्रिया कलाब 1.9 तथा 3.12 निमन सेड़ी को विक्सित किया गया है जिसे सक्रियेता सैणी कहती है, इसकी बाद केकर YOU. दातों के पेक्षा अभी क्रिया सिल्ता है. दातों की सापेक्ष अभी क्रिया सिल्ता है. देखिए, यहाँयाँ, यह बड़ा घ logar doorwaymeye सब्से कम, उपर, आप देखेंगे सबसे अधिक अभी क्रिया सिल्ट. तो इसमें potisium कैसा है, सबसे अधिक अभी क्रियासी, इन्हें भी याद रखे, पूंची लेगा आप से की potisium सबसे कैसा है, अधिक क्रियासी है या कम है, तो आप देखेंगे सबसे जाना, और फिर उसके बाद sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, याणि कितामा, mercury, पारत, silver, gold, सबसे जान आप देखें कि gold, ठीक है, और सबसे अधिक क्या देखेंगे, potisium, अब बात करते हैं, धातुएं और अधातुएं कैसे अभी क्रिया करती है, धातुएं एवं अधातुएं कैसे अभी क्रिया करती है, याद देखिए, बोरिंग लगता होगा, मैं भी मानता हूँ आप बिदाब होती है, अगर किरिया कलाब की इस तरह की प्रियोक सलाओं की, तो मुझे लगता है कि आपको बड़ा मजा आता पढ़ने में, और समझ में भी बेहते हैं लेकिन हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास कोई आप्सन भी तो नहीं है, हम छोड़ भी नहीं सकते हैं इस गुष् तो आप लोगों को बड़े ध्यान से पड़नते रहें। वाद सकते हैं उत्कृष्ट गैसों एवन कुछ धातुओं तदा अधातुओं के एलेक्टोनिक विन्याद पर ध्याद दिए साइडी 3.3 में हमने देख सकते हैं कि सोडियम परमाणू के वाहतम कुस में केवल एक एलेक्टोन है यदि यह अपने M-PUS से एक एलेक्टोन को तयाग देता है तब L-PUS इसका वाहतम कुस बन जाता है जिसमें इस्थाई अश्टव उपस्तित होते हैं क्या है इस्थाई अश्टव उपस्तित होते हैं इस परमाणू के नाविक में 11 परमाणू है लेकिन इलेक्टोन की संख्या दस होने के कारण इसमें धनावेश की अधिक्ता होती है और तथा यह सोडियम धनायन N-PUS पिदायन करता है क्योंकि इसके नाविक में 17 प्रोट्व उपस्ता इलेक्टोन होते हैं तप है अश्टकून होने के लिए इसे उय ब्रक्तिता होती है क्योंकि इसके नाविक में 17 प्रोटोन होते हैं और तफ़ा इसके के एल, एम, कोसों में से 18 एलेक्टोन होते हैं इससे किलोराइड रडाइन, सी एल, रडाइन प्राप्त होता है इसलिए यह दोनों तत्य के बीच निम्ने प्राइड के आदान्तिदान का संभन इस्थाफित हो जाता है जब हम लोग कप्छा 10 वी वारवी में पढ़ते थे 11 वी में उतक्रिष्ट गैसें इन भी याद रखें उतक्रिष्ट गैसें और दातं हो हुर जैसे हीलियम को ले लिजयें इसकी पर्मादु संख्या कितनी है? 2 कोस के पहले कोस में ब़ जाएगा 2 के कक्छा MARK निवन की संख्या कितनी है? पर्मादु संख्या 10 तो इसमें आप देखेंगे कि दो पहले को उसमें आ जाएंगे, फिर आठ, आरगन की कितनी है, अठार है, तो दो पहले में आठ और M कक्छा में, आप देखेंगे, आठ आ जाएंगे, फिर आप दातुम की बात करूं, तो जैसे चली माल लिजे, उंपर कदव आप लोग भर पोटेसियम की देखेंगे, आप लोग 19 है, तो दो इसमें आगे, के कक्छा में, और आठ आपके L कक्छा, M कक्छा, और एक आपका N में, इसी तरह आप इसे भी देख करते हूं, अधातुमों को भी देख करते हैं, नाइट्रोजन का देख सकते हैं, तो इनके सब, परमाड इसे विर्दुद बल में, बंद कर सोडियम किलोराइट की रूम में उपस की तरहते हैं, देहान देने यूग बात यह है, कि सोडियम किलोराइट अडू की रूम में नहीं पाया जाता है, बलकि यह विपरी तायनों का समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् आप क्लोनिंग पर देख लिए है किलोराइड आयरिन आयड, ठीक है? सोडियम किलोराइड का निर्माट एनेसी है, अब एक और आयनी के हुगी मैगनेसियम किलोराइड के निर्माट को चित्व 3.6 में दर्सा आए गया है, मैगनेसियम किलोराइड आयन, देख रहे हैं आपको, इस तरह से मैगनेसियम किलोराइड का निर्माट, दात्मों से या धात्मों में इलेक्ट्रॉन के इस थानांतर से बनी यह विकों को, आएनी के यह या प्रिविद्व सायोजा के विक कहा जाता है, क्या आप MgCl में उपस धनायन एवं रेडायन के नाप बता सकते हैं, इसमें Mg-1, MgCl2 में, ठीकर, Cl-1, रेडायन, चलिए तो अब आँगे बात करते हैं, आएनी के यह विकों के गुर्दर्म, आएनी के यह विकों के गुर्दर्मों के बारे में जाने क्लिए, आए एक निमने किरियाकलाब करते इस किरियाकलाब को देखते हैं, एक बात यात रखिए, बहुत किरियाकलाब रहते हैं, इसी के दबारा आपका सम्झाया जाता है आपको बुरण, लेकिन आपको इस किरियाकलाब को केवल पढ़ना है, उसके बार नीचे जो प् результат पौन दिया रहता है, उसे देखिए ग्यान की प्रयोकसाला सिसोडियम, किलोराइड, पोटेसियम, आयूडाइड, वेरियम किलोराइड या किसी अनलवड का नमूना लेजे। इन लवनों की वेवस्था, लवनों की बहुती कवस्था क्या है। दातु की इस पेचुला पर छोटी मातरा में नमूने को लेजे, उसे ज्वाला पर गरम कीजे। अन नमूनों के साथ भी यही किरिया दोहराईए। यह आप क्या देखते हैं, क्या यह नमूने ज्वाला को रंग पिदान करते हैं, क्या यह उगे पिखलते हैं। नमूने को जल पर टॉल एवं केरोसीन में गोलने का प्रयास कीजिए क्या ये गोलंसील है चित्तिन 3.8 की तरह एक परीपत बनाई है और किसी एक लवन के विलेंड में एलेक्टोड डाल दीजिए आप क्या देखते हैं इस पेकार अनलवन नमूनों को भी जाच कर सकते हैं आपको ये यहकों की प्रक्रिति की संबन्द में आप क्या निश्कल्स निकालते हैं मैं आपको रोक नहीं रहा हूँ अगर आपके पास सुईधा है आप कर सकते हैं तो करिए आपका अगर मन है लेकिन मैं इतना ही कहता हूँ कि छोड़िए इन सब को पढ़िए एक दो बार और आराम से निकल जाएए क्योंकि आपको कोई परिक्षा फास निकल नहीं हुआ आपको के अबल एक समझ विक्सित करनी है सोच उसके लिए आपको आराम से समझ में भी आ जाता है अगर आप इसे पढ़ते हैं तो त्री एक साला में आपको जाने की जरूरत भी नहीं है चित्त 3.7 को देखी इस पे चुला पर लवन की नमूने को गर्म करना यह बर्नर हो गया यह नमूना यह इस पे चुला हो गया देख रहे हैं यहां आपको दिखाई देगा चित 3.8 को देखी रवाइट चरड शैल में आप देखते ही होंगे जहां जाच बाला एक लवन विलेन हो गया ठीक है जैसे NECL कर ले ली ज़े इसका अगलल minor की आपका दसो चहदतर कितना दसो चहदतर कोधना की अगर बात करें हम लोग तो दसो चैसी एल आई सील इसका आठ सो सताज़ी और कोधना की बात करें तो सोलह सो CACL-2 दससो पैंतालीस उन्नीश तो सी ए ओ अट्ठाईसो पचास एकत्तीस सवीज एमजी सी एलटू नौसो एक्क्यासी सोलेसो पचासी आयनिक योगों को इन निमने सामान गुर धर्मों पर आपने ध्यान दिया हुआ क्यां काउंसे बहुती प्रक्रिती धन एवं रेंड आयनों के बीच मजबूत आकर्शन वलकि कारण आयनिक योगविक ठोस एवं थोड़ी कठोर होते हैं यह यह योगविक सामान ने ता भंग में तूट जाएगा गल्लां को ठांग आयनिक योगवं का गल्लां के योगवं को ठांग बहुत अतिक होता है क्योंकि मजबूत अंतर आयनिक आकरशन को तोड़ने के लिए और्जा की परियाप्त मात्तरावें आवस्त्ता होती इसमें गुलंसील था बितु सयोजक्त आयनिक योगवं के जलिये बिलियन में आयन उपस्तित होते हैं जब बिलियन में बहुत विद्धुद धारा पर वाहित की जाती है तो यह आयन बिद्रीत इलेकोड की और गमन करने लगते हैं ठोस अवस्ता में आयनिक योगविक बिद्धुद का चालन नहीं करते हैं क्यो कि गलित अवस्था में विद्रीत आविस वाले आयनों की मतल इस्थिर विद्धुत आकर्ष्ण बढ़ उस्मा की कारण कमजोर पढ़ जाता है इसलिए आयन सुतंत रूप से गमन करते हैं और एवं विद्धुत का चालन करते हैं इसका विद्धुत का चालन करते हैं चलिए आगे हम लोग बात करते हैं, अब बात करते हैं धातू की पराप्ती, धातू की पराप्ती, पितवी की भूपर पटी धातूं का मुकेश्रोत है, समुद्री जल में भी sodium, chloride, magnesium, chloride, आदी जैसे कुछ बिले लवर उपस्तित रहते हैं, पितवी की भूपर पटी में पराक जिवन चर्या में भी सुनते रहते हैं कुछ इस्थानों पर खनेजों में कुछ कोई विशेस धातु काफी मात्रा में होती है जिसे निकालना लाबकारी होता है इन खनेजों को अम लोग आयस्क कहते हैं आप कह देते हैं कि यह राज्य खनेज की दिरिष्टी से काफी मत कुछ दातुएं वो परपटी में सुतनत अवस्था भी पाई जाती हैं कुछ दातुएं अपने युवेक के रूम में मिलती हैं सक्रीटा सेडी में नीचे आने वाली दातुएं सबसे कम अभिक्रियास भी लोती हैं इस सुतनत अवस्था में पाई जाती हैं उधारन के लि पर अपने सलफाइड या फिर आकसाइड के रूम में सहुद दवस्था में पाई जाते हैं और सक्रियता सेंडी में सबसे उपर की धातु हैं K, N, A, C, A और M, A, N इतनी अधिक अभी क्रिया सिल होती हैं कि ये कभी भी सुतात रोक से रूम में नहीं पाई जाती हैं सक्रियता सेंडी, सक्रियता सेंडी की मद्ध की धातु हैं J, N, F, E, P, V, A, D कि अभी क्रिया सिल्था मद्ध होती हैं पित्वी की भू परिपटी में ये मुक्ता ऑकसाइड, सलफाइड या कर्बोनेट की रूम में पाई जाती हैं आप देखेंगे कि कई धातु के ऐस्क ऑकसाइड होती हैं और ऑकसीजन की अतिदिक अभी क्रिया सिल्था वो पित्वी पर इसकी फिचुर मत्रा में पाई जाने की कारण ऐसा होता है क्यासा होता है ऐसा होता है यह सभी आप देख रहे हैं बिद्व तब घटन कार्बन की उप्योक से अपचेंग प्राक्तिक अबस्ता में उपस्तित इस विकार अभी क्रिया सिल्था के आधार पर हम दातु को निम्द तीन वर्गों में विभाजित कर सकते हैं और तीसरा है आपका ओच अभी क्रिया सिल्थातु प्राप्त करने के लिए विभन तकनीकों का उप्यों किया जाता है इनकी बात करा हूं सुद्ध धातु का निस्कर्शन कई चड़ों में होता है इन चड़ों का सारण 3.10 चित में आपको दिया गया है निम्ने भागों में फिदेख चड़ की विस्तित चल्चा भी कीगे लिए चलिए देख लेते हैं उन्हें हम दो देखिए अगर आप दूसरे पिकार में देखेंगे मद्यम अभी करिया सील दातु में आप देखेंगे धातु का ओक्साइड धातु में अपचेंड और धातु का सोजन ये लास्ट पहुंच गया है तीसरा अगर हम लोग देखेंगे निम्ने अविक्रिया सील दातु में सल्फाइड एस्क फिर भरजन भरजन और धातु और यहां फरिसकर अब बात करते हैं आ आइसकों में मिट्टी, रेद, आज ये जैसी कई असुद्धियां होती हैं जिने हम लोग गैंग कहते हैं क्या कहते हैं गैंग ये वो गैंग नहीं है याद रखें जब भी आप लोग इस तरह की खनीज निकालेंगे तो उसमें क्या देखेंगे कि आपको मिट्टी, रेद इस तरह की असुद्धियां भी साथ में देखने को मिलेगी तो इन्हें अलग करना होता है दातू की निसकर्शन से पहले एसक से असुद्धियों को हटाया हटाना आवस्तक होता है एसकों से गैंग को हटाने के लिए जिन पर क्रियाओं का उपयोग होता है बे एसक एवं गैंग की बहुतिक और असानी गुर्दारमों पर आधारीत होते हैं इस पित्थक के लिए विभेन तक्नीके अपनाई जाती है इन्हें जो गैंग इस तरह के मिट्टी रेत होते हैं अलग करने के लिए फिर आपका सक्कृता सेड़ी में नीचे आने वाली धातूं का निसक सकता है उधारन के लिए सिनावार सिनावार एच जी एस मर्करी पारत का एक एस है वायू में गरम करने पर यह सबसे पहले मर्कियूरी को ऑक्साइड में परिवर्तित होती है और अधिक गरम करने पर हम देखेंगे कि मर्कियूरी ऑक्साइड मर्करी यानिकी पारत में अफ फुले में तो यह क्या देखें कि 2GSO प्लस SO2 फिर आप देखें कि इसे 2G O को हम लोग अगर ताप यानि की गरम करेंगे तो देखें कि 2G, 2HG और प्लस O2 अपसीजन अलग इसी बेकार प्राक्तिक रूप से Cu2, Cu2S की रूम में उपलग ताम भी कॉपर को किवल बायू में गरम करके इसका ऐसको से अलग किया जा सकता है इस तरह से आथ देखते रहेंगे ठीक है अब बात करते हैं सक्रियता सैनी के मद्द में इससे धादू का निस्करशन यानि कि अलग करना सक्रेता सेड़ी में मद्ध में इस्तित दादू है जिसे आयरन हो गया जिंक हो गया लेड कोपर की अभी किरिया सीलता मद्ध होती है और प्रक्ति में आप प्रा सलफाइड और कार्मोनीट की रूम में पाई जाती है सलफाइड या कार्मोनेट की तुला में दातू को उसके ऑक्साइड से पराप्त करना अधिक आसान होता है इसलिए अपचैन से पहले धातू के सलफाइड या एवं कार्मोनेट को धातू ऑक्साइड में परिवर्थित करना आवस सके अधिक ताप पर गरम करने पर औक्साइड में परिवर्द स्वाइध करते है और इस पिक्रिया से भर्जन करते है यह लोग भर जन कर हीं क्यों करते हैं आ झाल घख एक त्ठ डृम एनकर से जहीद कें। रस्तानी कब क्रिया होती है, देख लिजे, 2ZNS plus 3O2, यानि कि यह अभी करमक है, जैसे ही आप लोग गरम करेंगे इसे, तो यह क्या देखेंगे, 2ZNO plus 2SO4, निस्तापन, यह भरजन हो गया था है, निस्तापन, ZNCO3, तो आप के द्वारा इसे ताप करेंगे, तो ZNO plus CO2 देखन को मिलेगा, इसके बाद कारवन जैसे अपचाय का उपयोग कर धातो ऑकसाइड से दातू पर आप किया जाता है, उधारन के लिए जब जिंक ऑकसाइड को कारवन के साथ गरम किया जाता है, तो यह जिंक दातू में अपचैत हो जाती है, इस तरह से, ठीक है, तित्था मध् अपचैन करने के अलाबा, विस्ताबन अभिक्रिया का भी उपयोग किया जा सकता है, अतिद्धी अभिक्रिया सील धातू हैं, जैसे आपका सोडियम, केल्सियम, अलूमिनियम, आदी को अपचैन की रूम में उपयोग किया जा सकता है, क्योंकि यह निम्न अभिक्रिया सील पिलस 4L, 4AL, यह आपकी अभीकर्मा पोगए, यह उत्पात, 3MN, पिलस 2AL2O3, पिलस उस्मा, आपको देखने को मिलेगे, रेल पट्वियों को संदेद करने की थर्मिक पिक्रम, इसे भी दो आप देखते रहते होंगे, रेल पट्वियों पर इस तरह की दिखाए, यह अभी स्थापन अभीकर्या है, अत्यदिक उस्मा छेपी होती है, इससे उस्थाजीत उस्मा की मात्रा इतने अधिक होती है, कि धातुएं गली तबस्था में पराप्त होती है, बास्तों में आयरन, थैर्ड, आकसाइड, एपी, एपी 2, O3, के साथ, एलुमिनियम की अभीकर्या, कवपी उरेल की पटरी, एवं मसीनी परज़ों की दरारों को जोड़ने के लिए किया जाता है, इस अभीकर्या को एक दो बार पढ़िए और निकल जाएएगा रामसी, जब भी आपको बेतर समझ में आजाएगा, एक कम से कम बेस किलियर हो जाना चाहिए, कहने का मतलब इतना ही, आपको कोई ग्याता नहीं बनना है, जब भी आप लोग सिलिवर स्था हैंगी कभी भी, देखना तो उसमें ख और लिखा रहे गा कि सामान बिघ्जान, यानि कि आपको सामान बिघ्जान निक हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप पूररी हांसे लिग्जाने, आपको कि अए सफ्प्रियु में सबसे उपर सित्ध धात उना का निस्करशन, अविकेर चैयल सेफ्टम में सबसे उपर से पराप्त नहीं किया जा सकता है उधारन के लिए कारवन के द्वारा sodium magnesium calcium aluminium आधिक ऑक्साइड का अपचैन करोंने धात्मों में परिवधित नहीं किया जा सकता है इन धात्मों की बंदुता carbon की अपेख्चा उक्सीजन के पिति अधिक होती है किसके carbon की अपेख्चा कैथोड, Red, Abis, Electrod, पधात्में निच्छेपित हो जाती है और एनोड यानि कि धन आविसित इलक्तोड पर किलोरीन मुक्त होती है अभी किरिया इस पेकार हो सकती है जिल्स कैथोड कैथोड पर आप देखेंगे Na plus Eradine आप चैन से अलूमिनियम प्राप्त किया जाता है आप चलते हैं धात्वों का परिस्करण देख लेते हैं उपर वर्डित विभिन अपचैन पिक्रमों से प्राप्त धात्वें पूर्द भूप से सुध्ध नहीं होती हैं इन में अपद्र्व होते हैं जिन्हें हटा कर ये सुध्ध धात्व प्राप्त कि जा से त्यात्ति हैं धात्वों से अपद्रव को अटाने के लिए सबसे पहले पिछले विध्धुत अभगर्णी परिस्करण है। कॉपर, जिंक, टिंक, निकिल, सिल्वर, गोल्ड, आदी जिसी अलेक धातूं का परिश्का विद्धुत अफगटन द्वारा किया जाता है, इस फिक्रा में असोद धातू को एनुड, और असोद धातू की पदली परत को कैथोर बनाया जाता है, धातू की लवन, विलेयन का प्योग विद्धुत अफगटन की रूम में होता है, चित तेरे दिसमलों 12 यानि की इसकी बात कर रहा हूं, कि अनुसार उपकरेंट बिवस्तित किया जाता है, और विद्धुत अफगटन में जल्म, विद्धुत अफगटन से जब धारा पर बाहित की जाती है, तब आनोड तले तलीपन निच्छेपित हो जाती है, जिसे हम लोग आनोड पंक कहते हैं, क्या कहते हैं, आनोड पंक, यहां देख लिजे आप दो, कैथोड आनोड कुंजी है, अमलीकेत कॉपर सलफेट का विलेयन है, टैंक हो गया और अब तेरे पर एनोड पंक हो गया है, जि कि सुध्यतामी की पठ्टी कैथोड का करती है, विद्धोद्दार आप परवारिद करने पर सुध्यतामा कैथोड पर निच्छेपित हो जाता है अब अब दूसरी विदी आपकी संचारं, संचारं की समद्द में अध्याएक में आप निमने बातों का अध्यान कर चुके ह खुली बायू में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तु में काली हो जाती है सिल्वर की बायू में वस्तित सल्फर के साथ अब किरिया कर सिल्वर सल्फाइड की परत बनने की कारण ऐसा देखने को में मिलता है कॉपर बायू में पवस्तित आध्य कार्बन डायोकसाइड के साथ अभी क्रिया करता है जिससे इसकी सतह से भूरे रंग की चमक देरे-देरे खतम हो जाती है और इस पर हरे रंग की परक चड़ जाती है यह हरा पदार बेसिक कॉपर कार्बोनीट होता है लंबी समय तक आध् से लोहा पर जंग लग जाती है किरिया कलाप तीन दसमों चौदर को हम लोग देखते हैं तीन परकनली लीजे पितेक में पितेक में सौक्च लोही की कील डाल दीजे इस परकनली को A B और C नाम दीजे परकनली A में थोड़ा जल डालकर उसे कॉर्क से बंद कर दीजे परकन और बायू को जल में बिलीन होने से रोग देगा परकनली में C थोड़ा निरजल केलसियम किलोराइट डालकर उसे कॉर्प से बंद कर दीजे निरजल केलसियम किलोराइट बायू की नमी को सोक लेगा और इन परकनली को कुछ दिन छोड़ने के बाद उनका पिक्षण यानि ये जल भरा हुगा है ठीक है उबलता हुगा आस्पीच जल है बिलीन बायू को निकालने के लिए वहाला जाता है नेजल केल्सियम क्लूराइड है सुस्क कर्मक सुस्क वाइड इसमें आप क्या देखेंगे आप देखेंगे परक्नली ए में रखे लोही की कीलों पर जंग है सीधा सा मतलब आप निकाल सकते हैं कि अगर जंग लगना है तो खुली बायू जरूरी रहेगे आप चलिए एक डिब्बे में आप रोक रख देजे कीले कुछ भी इस तरह के टुपडेल होएगे कभी उस पर जंग नहीं लगेगी उसमें अंदर हवा नहीं जानी गेट होते हैं उन पर हम लोग प्रेंट कर देते हैं अगर हमारे लोहे के गेट होते हैं क्योंकि जैसे कर रहता है कि बायू अंदर तक प्रवेश्व नहीं कर पाती है प्रेंट से और वो स्वर्चित बने रहते हैं परक्नली एकी कील बायू एवं जल दौनों के संपाइग होती है इसके लिए ठीक है पर आपके संचारन से सुरक्षा यानि कि इस तरह की सुरक्षा क्या हो सकते हैं प्रेंट करके तेल लगाकर ग्रीज लगाकर यह सब लेपन करके लोही की बस्तों पर जस्ते की परक्षडा कर क्रोमियम लेपन एनोडी करन या फिर मिस्दातु बनाक लोही को जंग लगने से बचाया जा सकता है इसे आप लोग अपने देनिक जीवन चरया में देखते भी रहते हैं ठीक है लोही वम इस पात को जंग से सुरक्षे तरह लेटी है उन पर जस्ते जिंक की पतली पर चड़ाने की विदी कोम लोग यसद लेपन कहती है याद नश्ट हो जाने की बाद भी यसद लेपित बस्तु जंग से सुरक्षे रहती है दातू के गुर्धरमों के बेतर बनाने की एक अच्छी बिदी मिस्सा तुआ नहीं है इस बिदी में हम एक चांचा दातू के अत्यंत गुर्धरम प्राथ कर सकते हैं उधारन के लिए लोहा सरवादिक उपयोग में आने वाली धातू है लेकिन कभी भी सुद्ध वस्ता में इसका उपयोग नहीं किया जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि सुद्ध लुगा नरम होता है और एवं गरम करने पर सुगंता पूर्वक खिच जाता है लेकिन यह इसमें थोड़ा कारवन जो कठोर होता है और उसमें जंग नहीं लगता है इस पेकार यदि लोहे के साथ कोई अनपदार्थ मिस्ट किया जाता है तो इसके गुरधार्म बदल जाते हैं बास्तों में कोई अनपदार्थ मिलाकर किसी भी धातू के गुरधार्म को बदले जा सकते हैं या पदार्थ दत्तों को इक निष्चे तंपात में इसमें बिलीन किया जाता है, फिर इसे कम्रे किताब पर से तिल खिलीकित किया जाता है, एक बात और आपको होता है, हम लोग जो हमारे आभूसर्ड पहनती हैं, हमारे आंकी जो भी आपके गड़ में भी देखा होगा, हमारी इस तरह की बहनते रहते हैं लोग, तो उसमें आप देखेंगे, सुद्ध सुना नहीं होता है, उसमें कुछा कुछ दातु मिला जाती है, तामा हो गया, कौपर हो गया, तामा अधिक तर तामा ही मिला जाता है, इसलिए क्योंकि सुद्ध सुने का आप लोग आभूसन नहीं बना सकते है जहां भी आप देखेंगे मोड़ने में बड़ी देखके दाती है और टूट जाएगा और उसे एक तरह से आप किसी भी आपने कोई भी अंगुखी बनवा रहे हैं तो उसे आखार देने में बड़ी परहिसानी आएगी तो उसमें कुछ इस तरह के और भी दातू मिला दी जा भारत में अधिकाल स्था आगुखान बनाने के लिए 22 करेट सौने का उपएव होता है इसका तात पर होता है कि 22 भाग सुद्ध अपने से और 2 भाग तामा या चांदी में लाये जाता है सुद्ध सौने का करेट कितना 24 करेट लेकिन आप देखेंगे कि 22 करेट सौने के शुद्य धातु की अपक्षा उसके मस्टर अटू की विधुद चलगता हूं गल्लान कम होता है उधारन के लिए ताब एवं जस्ते की मस्टर धातू पीतल और ताम एवं तिन की मस्टर धातू का से विधुद कि उचालत लगें लेकिन ताम का प्रियोग बिद्धूत परिपलत बनाने में किया जाता है C-10 की में साद दू सोल्डर है इसका उप्योग गल्लांक बहुत कम होता है इसका उप्योग बिद्धूत तारों की परसपर बेंडिंग के लिए हम लोग करते हैं यह आपने देखा होगा प्राचीन भारती धातुकरम का चमतकार दिल्ली इस्तित लोह इस्तम इसके बारे में आप लोग इतियास में बड़े अच्छे से बढ़ते हैं यानि कि यह सोचिए कि हजारों साल से उसी तरह लगा हुआ है लेकिन आप सोचिए फ्रवीर्स में जंग नहीं लगबग आपका 1600 वर्स पूर बारत के लोगे कंपिन कर्मियों ने दिल्ली में एक लोह इस्तम बनाये उन्होंने जंग से लोहे को बचाने के लिए एक विदी विक्सेट की इस तम की जंगता से पिती रोग दगता का और लोकन विष्ट के कई विग्यारी कर चुके हैं या इस तम कुदो मीनार के निकट इस्ते थे या लोह इस तम आठ मीटर उंचा इसका आधार 6 टन है इसका भार कितना है 6 टन आप समझ सकते हैं कि 6000 किलो है ठीक है प्रिविश अभी देखेंगे इसमार जंग कहीं से आपको देखाई नहीं देखेंगे तो आप समझ सकते हैं कि 1600 साल पहले भी हमारे या इतने अच्छे एक तरह से इस्तमब बनाने वाले भुगा करते थे जो भी धातु का काम किया करते होंगे वो भी जानते होंगे कि इस तरह का हो सकता है तो आपने क्या क्या सीख लिया है तत्वों को धातुएं एवं अधातुओं में बरगी कित किया जा सकता है धातुएं तन अगातबड चमकिली एवं उसमा विद्दूद की सुचालक होती है पारत की अलावा सभी धातुएं कम दे कर स्वयंधनendas परिवर्देत हो जैते हैं अजीजनयों के साथ सेप्द होकाइड घ्रकी जर्आतु में बनाती है लुमिनियम और जिंक ऑकसाइड चैयरी और फतलो के व्याकिद्द सीथ करते हैं इन अकसाइड को उबर्य हैं हम लोग उक्साइड कहते है जल एवं तनू अमलों के साथ विविन दातों की अभी किरियासीलता भेन में होती है अभी किरियासीलता के आधार पर अवरो ही करम में विवस्ते सामान दातीयों की सोची को हम लोग सक्रियता सेंडी कहते हैं इन सब के बारे में पीछे देख चुका हम इसलिए आच्छे से पढ़िए सक्कीरिता सेड़ी में हाइड्रोजन के उपर उपर इसके धातुएं तनुव अमले से हाइड्रोजन के को विस्थापीत कर सकती है अधिक अभिकरियासील धातुएं अपने से कम अभिकरियासील दातुओं को उसके लवन बिलेयन से विस्थाबित कर सकती हैं, प्रक्ति में दातुओं सुतन दवस्था में या फिर अपने योगों के रूम में पाली आते हैं आयस्क से दातु का निस्करशन और उसका प्रिसकन कर उपयोगी बनाने के पिक्रम को दातु करम हम लोग कह देते हैं दो या दो से अधिक दातुओं तथा एक दातु या फिर एक दातु के समांगी मिस्था को हम लोग मिस्था दातु कह देते हैं लंबी समय तक आदवायू के संपर्क में रहने से लोहा जैसे कुछ इधातूं की सतर संचारित हो जाती है। इस बरीगटना को नोग संचारित कहते हैं। अधातूं के गुर्दरम धातूं के विप्रीत होते हैं। और यह ना तो अगादवर्थ और ना ही तन होते हैं। कौन से अधातूं है। ग्रेफाइड के अलावा सभी अधातूं में उस्मा और विधुत की कोचालक होते हैं। लेकिन ग्रेफाइड विधुत का चालक होता है। यह तरह सी अपवाद है अधातूं का। अधातों विद्धु रिड़ात्मत तत होती हैं क्योंकि इधातों के साथ अभी किरिया में इलेक्टोर गहेंड कर रेड आविसित आयन बनाती हैं अधात में उक्साइड बनाती हैं, जो अमलिये और उदासीन होती हैं, अधात में तनों अमलों मैंसे हाइड्रोजन का विस्थापन नहीं करती हैं, प्रहे हाइड्रोजन के साथ किरिया का हाइड्रोइड बनाती हैं, तो यह थी आपका यह तरह सी निस्कर्स चैटर का, यह आ बैसे सभी डालती गई है आपकी चलिए तो अंगला चेप्टर हमारा होगा कार्बन और उसके योगीट चौफरा चेप्टर चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स के बारे में इसमें हम लोग कक्छा चटवी चलिकर कक्छा नौवी तक की सभी बुक्स जो आपकी लिए ज़रूरी है सिविल सर्विस हो फिर चाहिए कोई स्टेट PCS हो उन सब के लिए जो भी आखिमात होने जितनी भी है सभी कंप्लीट करवा चुका हूं अब कक्छा दस्वी की बात अगर हम करें तो इसमें आपका लोग तांत्रिक राजमीती सेकंड समकालीन भारत सेकंड आर्थिक विकास से लिए करें कक्छा दस्वी तक की सभी बुक्स कंप्लीट हो चुकी है और इस बार आपने देखा है बैसे तो आप हर बार देखिए प्रलिम से देख लिए मैंस देख लिए आप लोग आपके कुश्चन समय सा अगर आप सौल करने की स्थिति में पहुंचना चाहते हैं त क्योंकि हर बार आपको कुश्चन्स बिना एंसी इयाटी के आप सौल करने की स्थिति में नहीं पहुंचवाएंगे तो इसमें आपके हमारा तेन चैप्टर खतम कर चुका था रसायनी कभी करी आएं एवं समीकर्ण दूसरा था अंबलक्छारत एवं लवन और तीसरा था अधातू एवं अधातू इसमें विज्ञान में करच्छा दस्वी के विज्ञान में हमें बात करना है कारवन एवं उनके योगित के बारे में इससे पहले आपकी जितनी भी क्लास में ली गई है कौन-कौन सी NCEIT पढ़ने है कैसे पढ़नी है पुरानी पढ़नी है नहीं ठीक है तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कारवन और उनके योगित आपका चौतरा अध्याय कि पिछली अध्याय में हमने अनेक ऐसे योगित का अध्याय किया है जो हमारे लिए मात्पून है इस अध्याय में हम कुछ अनरोचक योगिकों एवं उनकी गुरधर्मों के बारे में पढ़ेंगे यहां हम एक तत्य के रूम में कारवन का भी अध्याय करेंगे जिसका हमारे लिए दात्विक और सहयुत के दोनों रूम में अध्याय महत्थ होता है अब कई लोग होते हैं कि बड़ी क्लास हो जाती है मैं आप लोगों को बता दे कि देखिए मैं भी कर सकता था कि सौट नोट्स बना लेता और आपको पढ़ा देता लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आपको उससे समझ में आएगा तो आपके सामने पूरी बुक्स रखी रहेगी और बिना आप सोचे कि बिना बुक्स से देखे बिना बुक्स की सकल देखे आप NCEIT पढ़ ल इसमें बता दूँगा कि यह पढ़ना है आपको एक टॉपिक नहीं पढ़ना है कैसे पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन बहतर रहेगा इस तरह से तो मैं इसलिए बुक्स पूरी लेकर चल रहा हूं इसमें क्रिया क्लाब इस क्रिया क्ला कि एक से दो बार पढ़िए और निकल जाएए बड़े ध्यान से पढ़िए लेकिन सुवै से आपने जिन बस्तुओं का उपयोग अत्वा उपयोग किया है उन में से दस बस्तुओं की सूची बनाईए इस सूची को अपने सहपाटियों दोना बनाईगी सूची के साथ एक से अधिक सामग्रियों से बनी बस्तुओं को साज़नी में के उपयोग इस्थमों में परखिए अब मैं वही कहूंगा बार बाद कि आपको ये बस्तुओं एकट्टी करने नहीं लग जाना है ठीक है आप मन में सोच लिजे जो भी करना आपको और आगे निकल जाएए ये उन्हीं प्रयोग साला है और किरिया कलाब उन्हीं नहीं लोगों के लिए होता है जो फिरी बैठे रहते हैं या जो इस खिलास में बढ़ते हैं आपके लिए सेबल आपको अपना ये तरह से नियूर रखनी है जानी कि जो सडल सब्द हैं उनने जानना आपके निकल जा कार्बन से योक्ते योकों को जलाने पर क्या उत्पाद मिलता है क्या आपने इसकी पुष्टी करने वाली किसी परिच्छन को जानते हैं आपके द्वारा सुची वद्द की गई भोजन, कपड़े, दवाओं, पुस्तकों आधी अनेक बस्तूओं है इस सरोत मुखी तत कार्बन पादा धीरी आधारित होती है इनके अतरिक्त सभी सजीव सरचनाय कार्बन पार आधारित होती है भोपरपटी तथा बायूमंडल में अतेंत अल्ग मात्रा में कार्बन उपस्त होता है भूपरपटी में खनिजों जैसे कार्बोनेट हो गया, हाइड्रोजन कार्बोनेट हो गया, कोईला, पैटॉलियम के रूम में, केवल 0.030 कार्बन उपस्तित है, तथा बाईव मंदल की बात करें तो 0.03 कार्बन डाई उकसाइड उपस्तित है, परक्ति में इतनी अलख मात् कार्बन का अत्य ह्युणि कार्बन के इन गुड़ों का अध्ययन करेंगे, जिनके कारन कार्बन का महत्त बताया जारा है, कि कार्बन आके क्यों ज़रूरी है ? कारवन में आवंधन सहयोजी आवंध पिछले अध्याय में हमने आयनिक योगेकों के गुरधर्मों का अध्यन किया हमने देखा कि रसायनिक योगों के गल्लांक एवं कुतनांक उच्छोते हैं और ये बिलेन में अथवा गलिद अवस्था में विद्धु चालन करते हैं हमने देखा कि आयनिक योगों में आवंधन की प्रक्रिती इन गुरधर्मों की ड्याख्या करते हैं जैसा कि आपने अध्यायट 2 में देखा कि अधिकांस कार्वन ये कोई अच्छे विद्धु चालक नहीं होते हैं यानि कि विद्धु तो करनों में कार्वन का अच्छे चालक ना होने की पारण नहीं किया जाता है इस बार का UPVCS देखिए आप लोग किसी बार कभी देखिए अगर आपने NCDIT पड़ी हैं तो आप बहतर इसको करने की लाइक बन जाते हैं ओप्यों के कोथनांक एवं गल्लांकों को जो की रसा आनिक योगे के कोथनांक कतां गल्लांक की तुल्ला में काफी कम है अध्या 3 के आपड़ों साणी 4.0 के आधार पर हम इस निसकर पर पहुंच सकते हैं कि इन परमाड़ों की बीच प्रवल आतरसन बल नहीं होता है चुकि अधिकार्ण ये योगे कोथी बिद्धुत के कुचालक होते हैं सुचालक नहीं कुचालक अता हम इस कशेक पर पहुंच सकते हैं कि इन यहोगों के आबंदन में इस लेके क्ण़पती क मादली यकारवन के कि यहोग हो गया इस अधिक योग हो मिल थी इसका गल्लांक कितना है 290 और किपशत अधिक मेंfव स्कीक的話 इसका आप देखेंगे गल्लांग हो गया 209, और कुथनांग 334, एथिनोल की बात करें तो 156 इसका गल्लांग हो गया, और कुथनांग हो गया 359, मेथिन की बात करें तो 90 हो गया इसका गल्लांग, और 111 हो गया इसका कुथनांग, कच्छा 9 वी में हमने विभिन्ने तत्तों क सायोजन चमता, अत्वा सायोजक्ता इलेक्टोनों की संख्या पर इसकी निर्वाता के बारे में अध्यन किया, अब हम कार्वन की इलेक्टोनिक बिन्यास के बारे में अध्यन करेंगे, कार्वन की परमाडू संख्या कितनी है, 6, कार्वन की परमाडू संख्या कितनी है, 6, का स्फ़ात्त को अभिक्रीया सिलता समझाई आय-एनी क्योंगी बनाने वाले बाइरी को से आलेक्ट्रॉन पराक्त करके या फिर उनकी इह राज करके इससे पराक्त करते हैं कारबन के सबसे बाहरी को समें 4 इलेक्ट्रोन होते हैं तथा उैस्त कि पनलव को ईसको सकथ सबस्दाई होती है यदि इन इलेक्टोन को प्राप्ट करना आज भी खहना हो दो जैसे इन से इसमें 4 है dónde यह तो 4 आज्च में है मतलब दूसरी को दे iki दन दी या किसी और से दम दे तो इसकी पपूरी होय जाए तो किस तरह से ये प्राप्त कर सकता है या खो सकता है ये चार एलेक्टोन प्राप्त कर सी फोर्म रेडायन बना सकता है लेकिन च्छै प्रोटोन वाली नाविक के इस दस एलेक्टोन अर्था चार अतरिक्त एलेक्टोन धारन करना मुश्किल हो सकता है ये चार एलेक्टोन ख खोकर 6 proton वाले नाविक में केवल 2 electron का carbon धनायन बनाने के लिए अत्यदी कूर्जा की आवस्तिता होगी carbon अपने अन्य पर्माडू अथवा अन्य तत्तों की पर्माडू के साथ सही हो जगता electron की सांजेदारी करकि इस समस्या को सुल्जा लेता है केवल कारवन ही नहीं बलकि अन्य अन्य तक्त भी इस पेकार इलेक्ट्रोन की सांजेदारी करके अड़ों का निर्बान करते हैं जिन इलेक्ट्रोन की सांजेदारी की जाती है फिर दौनों परमाड़ों के बाहरी कोसके ही होते हैं इनके फ़स्वरुफ दोनों ही परमाडू उत्किष्ट गेस बिन्यास की स्थिती को पराप्त करते हैं कार्बन की योगों को की चर्चा करने से पहले इलेक्ट्रोन की सांजिदारी से बने कुछ सामान अड़मों को समझते हैं आप लोग सिरी सी वात है कि आपके पास एक पैर का जूता है और आपके पड़ोसी के पास भी एक पैर का जूता है या तो आप बेदर क्या रहेगा, या तो आप उसे दे दीजी, या उसे आप ले लीजी, यही option करोगे न, ऐसा तो नहीं ही कि एक तुम पहनते रही है, एक आप पहनते रही है, तो एक तरह से अजू भी लगोगे, समझ रहे हैं, तो इसलिए क्या किया जाता है, कि या तो के कोस में एक electron, तो हके कोस को भरने के लिए इसको एक और electron की आज सकता होती है, इसलिए hydrogen के दो परमाडू अपने electron की सांजिदाई करके hydrogen का आडू H2 बनाते हैं, परमाड़ा, परिडाम स्वरूप hydrogen का पिते कडू अपने निकर्तम, उत्कृष्ट गैस, helium के electronic बिन्यास को प hydrogen परमाडू, H2O, सांजिदारी की electron, ठीक है, H1, HH, H2, ठीक हो गया, इसके बाद आप देखें, आगे देखें, electron की सहभागी योग में, hydrogen की दो परमाड़ों की बीच सहभागी योग एक आवंद बनाते हैं, इस आवंद को दो परमाड़ों की वीच एक रेखा की द्वारा भी वेक्ट किया जाता है, जैसा कि चिते 4.2 में, यानि की 4.2 में दर्साए गया है, इस तरह से, देखें, hydrogen की दो परमाड़ों की बीच एकल ए, देख रहा है, A है एकल बंद, आप लोगों ने देखा हुगा, कच्छा 9 वी, 10 वी, 11 वी, बारवी में रहते थे थे जब आप मैथ आपको इर्द्याम देते हैं, तो कह देते हैं, दस भी लेवल का मैथ आता है, इंग्लिस दस भी लेवल की आती है, तो क्या आप समझते हैं, कि आप ऐसे से कितायाई कर रहे हैं, तो क्या दस भी लेवल का जो मैथ आपने पढ़ा है, वही आ रहा है, बिलकुल नहीं, पैटर बिल्कुल बदल जाता है, हाँ एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो आपने किया है तस भी तक वही, लेकिन ये अलग तरह का मैथ रहता है, ठीक है, किलोरीन की परमाडू संख्या 10 है, किलोरीन की परमाडू संख्या 17 है, 17 है, कितनी 17 है, इसका अलेक्ट्रोनिक बिन्यास तथा सहयुजक्ता क्या होगी, किलोरीन दूई परमाडू की अडू, सी एल टू बनाती है, क्या आप इस अडू की इलेक्ट्रोन बिन्दू सरजना बना सकते हैं, याद रखी किबल सहयुजक्ता कोस अलेक्ट्रोन को ही चितित करनी की आवसक्ता होती है, ओक्सीजन की दो परमाडू के भी दो यावंद का बना दिखाई, दिखाई देता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंटी ऑक्सीजन की परमाडू के एल कोस में 6 एलेक्ट्रोन होते हैं, ऑक्सीजन की परमाडू संख्या 8 होती है, ऑक्सीजन की परमाडू संख्या क्या होती है, 8 होती है, इससे अ ऑक्सीजन के पितेग परमाडू के द्वारा पिदान कियागे दो इलक्टर्णों से, इलक्टर्णों के दो सहभागी यह पराप्त होते हैं, इसे दो परमाडूं के बीच दुही आवंद, बनना कहते हैं, इस तरह से आप देखे, आप देखे, अब आप जल की यह ढडूं को जिसमें oxygen के एक परमाणू यवं hydrogen के दो परमाणूं की बीच आबंध की प्रक्र्क्ति को दसाये गया hey इस अडू में एक आबंध है अथ्वा दुह आबंध है अब आज आये nitrogen की कैसा आडू में नाइक्टरों की परमाड़ू संख्या कितनी ही सेविनन इसका अलेक्टरों बिन्यास से औजन हो इसका प्राप्त ससस्य परमाड़ू की बीच त्री आवनद का बनना कहा जाता है एन्टू की एलेक्ट्रोन बिंदू सरचना और इसके त्री आवंद कुछित 4.4 के अनुसार दसायर जा सकता है इस तरह से और इसमें दिख रहा होगा तीन लाइन यानि की त्री आवंद है कि क्या है त्री आवंद है आंगे चलते हैं अमोनिया के अडू का सूथ है एन्श 3 क्या आवंद की इलेक्ट्रोनिक विंदू सरचना को चिनित कर सकते हैं जिसमें अदर साय गया हो कि कैसे सभी इस आड़ों में एक दूई अत्वा ती त्री कौन सा आवंद होगा अब हम मैथेन को देखते हैं जो की जो कार्वन का योगिक है इनन की रूम में मैथेन का अधिकारिक उप्यों होता है या वायो गेस एवं संपीडित प्राक्तिक गेस का प्रमुग विंटा की या कार्वन क चतुर सयोजग है क्योंकि इसमें चार सयोजग एलेक्टोन होते हैं उत्केश्ट गेस के बिन्यास की तिती को प्राप करने के लिए कार्वन इन एलेक्टोनों की साज़िदारी हाइड्रोजन के चार परमाड़ों के साथ साथ करता है जैसा कि चित 4.5 में दरसाए गया है इ इस पेकार दो परमाड़ों के बीच एलेक्टोन के एक एगुम की साज़िदारी के द्वारा बनने वाले आवंद सहसयोजी आवंद कहलाते हैं क्या इस पेकार दो परमाड़ों के बीच एलेक्टोन के एक एगुम की साज़िदारी के द्वारा बनने वाला आवंद क्या कहल कहलाता है सह सहयोजी आवंद कहलाता है सह सहयोजी आवंद वाले अडूओं में भीतर तो फ्रवल आवंद होता है लेकिन इसका अंतरा अडूख बल दुर्वल होता है फलसरूप इन योग्नों के कुटनांग एवं गलनांग कम होते हैं चुकि परमाणूओं के बीच कार्वन की अपर रूप किया कितने हैं अपर रूप इन भी देख लेते हैं प्रक्ति में कार्वन तर अनेक बिविद भूतिक गुणों के साथ बिविद रूपों में रूपों में पाया जाते हैं हीरा ग्रेफायट दोनों कार्वन की कार्वन की परमाणूओं से बने हैं क अं में अंत्र होता है हीरे में कार्वन का पितीक परमाडूं कार्वन की चार अंड़ परमाड़ों के साथ आवंधित होता है हीरे में कार्वन का कार्वन की चार अन्य अड़ों के साथ आवंतित होता है जिसमें एक अन्य एक द्रड ती त्री आयामी सरजना बनती है ग्रेफाइड में कार्वन के पितेक परमाणू का आवंत कार्वन की तीन अन्य परमाणूं के साथ एक ही तल पर होता है जिसमें 60 कौड ये view मिलता है इनमें से एक आवंद दूई आवंदी होता है जिसके गारण कारवन की सेयुद्जित्ता पूर होती ग्राफाइड की सरजना में 60 कौड ये तल एक दूसरे की उपर विवस्तित होता है देख लिजे आप लो हीरे की सरजना किसकी हीरे की सरजना और और एक ग्रेफाइड की सरजना होगी और C60 पक मिन्स्टर फुलिरीन की सरजना होगी इन दो विवेन ने सरजनाओ के कारवन हीरे ग्रेफाइड की बहुती गुर्धारम अब तेन भिन होते हैं कि उनके रसानिक गुर्द्राम एक समान होते हैं, हीरा अब तक का ग्याद सरभादिक कतोर है, हीरा अब तक का सबसे कतोर पदार थे, ये भी कई बार पूछ लेता है ना क्या आप से, बहरूपों की बात करें जैसे ग्रीफाइड हो गया, कोईला भी एक तरह से आप से आप से का फिसलन सील होता है, पिछली अध्याय में आपने जिन अध्यातूं के बारे में अध्यान किया, उनके विप्री ग्रेफाइड विद्धूत का सुचालक होता है, और क्या ही अध्यातू है, समझा है, सोध्य कारवन के अध्याधिक उच्छ दाव एवं ताप पर उपचार करके हीरे को संसलिस्ट किया जा सकता है, इस संसलिस्ट हीरे आकार में छोटे होते हैं, लेकिन अन्न था एक प्राक्टिक की रूम से आभेद्नी होते हैं, फोलेरीन कारवन अपरोग का अन्न बर्ग है, सबसे पहले C60 की पहचान की गई, जिसमें कारवन की परमाडू, देरीन नाम दिया गया है, इस तरह से आप देख रहे हैं, यह है, अब चलते हैं, हम लोग एक कुश्चन्स दिये गए हैं, आप लोग सौल करते रहिएगा, अगर करना है तो अच्छे से बैठके, मुझे लगता है आप लोग देखिए पुराने कुश्चन्स पीपर 5-6 सा साइंस से लिखने के लिए कि इस तरह से लिखने के लिए आए कि इसकी आपको सरजना बनाईए, या क्या बनाईए, एक सामान जानकारी साइंस की होनी चाहिए आपको, समझे, आप देखेंगे फिर तो आपको टेकनोलोजी से चुड़े होगे, वही कुश्चन्स आते हैं, तो एक तरह से आपको NCEIT इसलिए कहा जाता है कि आपका बेस मजबूत हो जाए, आप लोग थोड़ा पढ़ लें, जानकारी रहें आपको, कि आप देखिए आंगे चलके आपने ग्रेफाइड नाम सुना, आपको मालून तो होना चाहिए, कि ग्रेफाइड का मतलब क्या है इसका आपको यही मालून ही कि यह कार्बन का पर रूप है, कैसे आप लोग उसके बारे में जानकारी इकटा कर सकते हैं, कार्बन की सर्व तो मुखी प्रक्रिती की बात करें तो बिविन्य तत्तों यह योगों में, हमने इलेक्टोनों की सांजेदारी द्वारा सह स्योजी कैसे आपंद का निर्मारत दिखा है, हमने सरल कार्बन योगित मेथ Além की सरजना भी देखिये हैं अध्यर की आरभ में हमने दिखाए कि इतनी वस्तु में कार्बन पाये जाता है, वस्तुता हम स्वयमी कार्बन की योगों से बने हुए, अली में रसायन साश्त्रियों द्व मिलता है किसी और तत्मे नहीं सह सह यह हो जी बंद की प्रक्ति के कारण कारण में बड़ी संख्या में योगी बनाने की चमता होती है कारण में दो कारक्त देखे गए हैं आप देखिए CO2 क्या है कारण माली यह कारण ना हो तो आप समझें कि यह ओक्सीजन जो आज हम लोग लेते हैं ना उक्सीजन के यह में जरूरत पड़ती हैं और हम कारण में बदल के छोड़ देते हैं तो एक तरह से आपका है कि अगर जो फेंपड़ी हैं, एक फेंपड़ी का हिस्सा हमारे सरीर में है, दूसरा पेडों पर है, या थरीक है लीजिए आप लोग की समुत्रों में है, कि जो भी आपका ऑक्सीजन में बदलता है इसे, वो आपका एक तरह से फेंपड़ी है, ठीक है? तो आप देखिए कि अगर CO2 खतम हो जाए, यानि कि कार्मन खतम हो जाए, तो ऑक्सीजन में भी मुस्किल हो भी आप समझ रहे हैं, आप सिधी सी वाद के कार्मन भी कई मतलब कई जो आपके ऐसे चीजे हैं जो कार्मन का यूज करते हैं, सिधी वाद, हम लोग भी करते हैं, इस गुड़न को सेंखलन कहते हैं, क्या कहते हैं, सेंखलन कहते हैं, इन यह उपकों में कार्मन की लंबी सेंखला कार्मन की विविन साखाओं वाली सेंखला अतवा वलय में विवस्तित कार्मन भी पाय जाते हैं, साथी कार्मन के परमाणू एक या पर दूई, अतवा त्र यावंद से भी किसी भी योगिक से जुड़ा होता है कार्बन परमारों के वी केबल एक आवंद से जुड़े कार्बन की योगिक आपके क्या कहलाते हैं संत्रिप्त योगिक कहलाते हैं अगर आपसे बात करूँ दो ही अत्वाद ती आवंद वाली कारवन योगों की, तो इसे कहते हैं, आप लोग आसें त्रिफ्ट योगिक कहलाते हैं, कारवन योगों में जिस सीमा तक सिंखलन का गुड़ पाया जाता है, वो किसी और तत्य में नहीं मिलता है सिलीकॉन हाइडोजन के साथ योगिक बनाता है जिसमें साथ या फिर आठ परमाणूं तक की सिंखला हो सकती है लेकिन यह है योगिक अत्ती अभिक्रियासिल होते हैं कारवन-कारवन आवंद अत्यदिक प्रवल होते हैं और यह इस्थाई भी होते हैं फासरूप अनेक कारवन परमाणूं के साथ आबस में जोडे हुए अनेक योगिक ब्राप्द होते हैं कि कारवन की स्ययोजगता चार होती है और इसमें कारवन के चार अन-परमाणूं परमाड़ूं अत्वा कुछ अन एक सयोजक तत्तों के परमाड़ूं के साथ आवंधन की चंता होती है ऑक्सीजन, हाइडोजन, नाइटोजन, सल्फर, किलोरीन तत्था अन एक अन तत्तियों के साथ कार्वन की योगिक बनते हैं फल्सवरूप ऐसी विसस गुण वाले योगिक बनते हैं, जो अडों के कार्वन के अत्रेक्त उपस्थित तत्प निर्वट करते हैं अधिक तर अन तत्तों के साथ कार्वन द्वारां बनाए गए आवंध अत्यधिक परवल होते हैं जिसके फल्सवरूप यह योगिक अतीस से रोम में इस्थाई होते हैं कारबन द्वारा प्रबल आवंदों के निर्माण का एक कारण इसका छोटा आकार भी है इसके कारण इलेक्ट्रॉन के सहे भागी योगुमों को नाविक मजबोती से पकड़े परहता है बड़े परमाड़ों बाले तक्तों से बने आवंद तुल्ला में अतेंथ जोर्बल होते हैं अब बात कर लेते हैं कारबनिक योगिकी कारबनिक पाया जाने बाले दो बिसिष्ट लक्षनों उंके संस्लेशन के लिए जीवन सकती आवसकती 1827 में bedroom malar Centapple Corapon 50 i.e. असले बनाकर इससी असत्थ है लेकिन कारवाइड कार्वाइड कार्व्डुनेट अत्ता बाईक Cand्य लवणों के अत्रिक सभी कार्वनी के होगी अभी कार्वनीक रसाइन की अंतरगत नंट्रकत होता है Carbon एवं Hydrogen से बनने वाला अनयोगिक एथेन है जिसका सूथ क्या होता है C26H6 जो Carbon और Hydrogen से बनने वाला अनयोगिक कौन सा है एथेन जिसका सूथ क्या है C2H6 सल Carbon के योगविकों की सरजना प्राप्त करने के लिए सबसे पहले कार्वन के पर्माणुों को एक आवन्द के द्वारा आपस में jोड़ा जाता है पिर कार्वन की सयोज़ता को संतुर्ष्ट करने के लिए hydrogen के पर्माणों का उपयोग करते हैं उधारनी के लिए निमने चैड़नों में एथिन की सरचना को पराफ किया जाता है देखिए CC एक आवंद के द्वारा जोड़े कार्वन परमाणू एक आवंद मतलब आप समझ रहे हैं एक लाइन CDC ठीक है पितेक कार्वन परमाणू की तीन सायोजता आसंतर रहती है और अतहा पितेक आवंद तीन हाइड्रोजन परमाणू के साथ किया जाता है जिसका निम्न पर आपत होता है देखिए इस तरह से और यह आप देख रहे हैं चरन सेगें हो गया ठीक है तीन हाइड्रोजन परमाणू से जुड़े तितेक कार्वन परमाणू एथेन की एलेक्ट्रोन बिंदू सरजना को 4.6 है सी तरह सालता है इस तरह से आप इनकी अगर संख्या काउंट करें तो यह उतना ही होगा देखें C 2 हत था ना एक एक दो और आपकी H 6 हत था तो यहां भी देख सकते हैं तो एथेन की एलेक्ट्रोनिक बिंदू सरजना है कि आप इससी पेकार प्रोपेन की सरजना चित्थित कर सकते हैं जिसका अधिक अभिक्रियासील नहीं होते हैं किन्तु कारवन एवं हाइडोजन की एक अन्य हुए का सूत है C2H4 जिसे एथेन कहते हैं जिससे आड़ों को कैसे चित्थित कर सकते हैं पहले जैसे चैन्वद्ध विदीत अबनाएंगे देखें इस तरह से एक आबंद के द्वारा जोड़े कारवन परमाडू चल्न एक हो गया यहां आप देखेंगे हम देखते हैं कि प्रिती कारवन परमाडू की एक सज़्यक्ता आसंतोष्ट रहती है यहां चल्न सेकें इसको तभी संतोष्ट किया जा सकता है जब दो कारवनों के वीच दुयावंद हो जिसमें हम निम इलक्टोन बिंदू सरजना दी गए हैं यहां देख लेजिए हैं आईडोजन एवं कारवन की अन्य यहुख का सूथ से डू एज जिसे एथाईन कहते हैं क्या आप एथाईन की एलक्टोनिक बिंदू सरजना का चित्रन कर सकते हैं इनकी सज़्यक्ता को संतोष्ट करने के मतलग इसमें कमी हैं पहली वार आप पढ़ रहे हैं तो उसे आप लोग नॉर्मल तरीके से पढ़ दीजी एक से दो बार आपके बास सब कुछ मालू चल जाएगा आपको कि क्या हो रहा है आप देखते हैं न कि आप लोग जब एक से दो बार attempt देते हैं तो आपको मालू चल जाएं questions किस तरह से पूछे जा रहे हैं इसलिए तो आप से कहा जाता है कि आप पहले ही questions देख लिए पांस साल के कम से कम पांस से चैसाल की मैंने भी आपके solve करवा दिये थे वैसे state PCS, MPPSC, UPPSC और UPPSC इनके तो करवा दिये हैं तो यहने पांस से चैसाल साथ साल के देख लेंगी तो कम से कम अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह के questions पूछे जा रहे हैं इससे यह होगा कि आप पहला attempt दे रहे हैं तभी आप सक्सिज हो जाएं तो समय रहते हुए इन्हें भी आप लोग पढ़ लिजी अब सिंखलाएं और साखाएं इवन बलें प प्रोपेन आपका देख सकते हैं सरचना और ब्यूटेन हो गया है यह पेंटेन हो गया है किन्तु यह हम ब्यूटेन पर विचार करें यदि हम चार कारण परमणूओं से कारण कंगाल बनाएं तो हमें पता चलता है कि दो बिभिन कंगाल बन सकते हैं इस तरह से देखिए एक तो इस तरह से बन सकता है एक इस तरह से बन सकता है दो संभावित कारण कंगाल वही हाल से सजय जक्ता के स्थान पर हाइड्रोजन भरने से हमें निमलिकित प्राप्त होते हैं है यह ज़त है आपका C4H10 सूथ से दो सरचनाओं के लिए संपूर अड़ो यानि कि कहने को मतलब यह भी दो तरह से कर सकते हैं हम देखते हैं कि इन दोनों सरचनाओं में एक ही सूथ C6 माकरीर C4H10 है समान आड़विक सूथे लेकिन विभेन सरचनाओं वाले यासे यूगिक सरचनात्मक समावेन कहलाते हैं क्या सरचनात्मक समावेन कहलाते हैं सीधी तथा साखाओं वाली कारवन सिंखलाओं के अत्रिक को छेयोगों में कारवन की परमाड़ू वले की आकार में विवस्तित होते हैं जैसे साई साइकलो हैक्सेन का सूथ है C6H12 और उसकी सरजना इस तरह से हो सकती है देखें इस तरह से भी हो सकती है इस तरह से साकर सेयकलो हैक्सेन की सरजना A और कारवन कंगाल B سंपूर अड़ू है क्या आप हैसाईकलो हैक्सेन की दिखिए सिंखला को स साक्सिंखला के स संत्रिप्ट आत्वअसंत्रिप्त को सकते हैं जैसे ब्रणजीन सिसे का एच सिक्स की सरजना देखिए debe आप लोगों को बड़ा मतलब बोरिंग लगता है साइंस क्योंकि याद रखी है आप अगर प्रेक्टिकल करके क्लास में बैट की करवा रहे होते हैं तो मुझे लगता है कि बहतर आपको समझ में भी आ रहा होगा आता और बहतर आप करवाते हैं अब देखी हैं आप अंताज यह आपका ईकोनोमी हो जोग्रफियो समयर हो कि तो यह सभी आंग coração परन आपढना ही पड़ती है प्र्वार को केवल करवन एंडरोजनिय वाले सभी कर्वन युदिक हईच्टग कर्वन कहलाते हैं इन इंधे संत्रिक्थ करवन अलकेन कहला आते हैं ऐसे आसंतरफ हीटोकारबन जिनमें 8 ची अधिक दोरियावन्द होते हैं अलकीन कहलाती है एलकीन एक आदिक ट्रियावन्द वाले अलकाइन टेका है मुझे से दोस्थी करोगे आये इसे भी देख लेते हैं क्या बोला है दोस्थी करेंगे carbon अतन्थ मैत्टि पूनत्तत है up it कई बार मैंने देखा है किसी ने बताया दे जिकिते लेता है कि अतन्थ मित्ति पून यानी कि मित्तता करने वाला कारन गण सा है तो carbon के अभी तक हमने carbon तथ हैं hydrogen को की चरल प्रकेता है कि कारवन की सभी जबता संतुर्थ रहती है ऐसे योगों में हाइडोजन को पिती स्थापित करने वाले तत्तों को विसम परमाडु कहलाते हैं क्या गया लाती है विसम परमाडु कुछे पिकार आत्मक समूह में भी उपस्तित होते हैं जैसा कि साइडी 4.3 में दिया गया है गया बिसम परमाडु और बैट पिकार आत्मक समूह जिसन जिनमें यह उपस्तित होते हैं योगों को विसिश्ट गुड प्यदान करते हैं यह गुड कार्वन सिंखला की लंबाई और प्रक्रिति पर निर्वन नहीं होते हैं फल सोरो पिकार आत्मक समूह कहलाते हैं हाइड्रोजन की एक या फिर अधिक अडूओं को पित्ती स्थाफित करकी इस सयोजगता के द्वारा पिकार आत्मक समूग कार्बन सिंख्ला से जोड़े रहती है इसे देख कि आप लोग को प्वाइंट 3 कार्बन ये उख्खों में कुछ पिकार आत्मक समूग का फार्मूल करना हुआ है चीएल या फिर एलो या केलोरो या वरोंगो या से यल वियार है डूजन परमाणों के पिती स्थाफ पी ऑक्सिजन की बात करें हेल्गों हैल्गों है एल्डेहाइड के टॉन ए डवल आपका हेली कल है ठीक है डवल आवंद और दुयावंद या कह सकते हैं आ जाती है सेंडी आपने देखा है कि कार्वन परमाणों को आपस में जोड़कर बिविन लंबाई की सिंखलाएं बनाई जा सकती है ये सिंखलाएं साकित भी हो सकती है साथ ही इन कार्वन सिंखलाओं में इस्तित हाइड्रोजन तथा अन परमाणों को उप्योग फिक्सी भी पिकारात्मक समूँ से पितिस्थापित किया जा सकता है एलकुल जैसे पिकारात्मक समूँ की उपस्तिती कार्वन योगविकों योगविक के गुर्धर्मों को तै करती है चाहे कार्वन सिंकला की लंबाई कुछ भी हो जैसा कि CH3OH, C2H5OH, C3H7OH या अत्वा C4H9OH की रसानिक गुर्धर्मों में अत्तिदिक समानता है अता है योगविकों की ऐसी सिंकला जिसमें कार्वन सिंकला में इस्तित थाइड्रुजन को एक ही पिकार का पिकारात्मत समूँ की तरी स्थाफित करता है उसे समझाती है सैंडी कहते, क्या कहते हैं समझाती है सैंडी, अब हम साइडी 4.2 में वाड़े समझाती है सैंडी में देखेंगे यदि हम उत्रोततर योगव्कों के सूत्रों को देखें तो जैसे CH4C2H6, इसमें आप देखेंगे CH211 का अंतर है इसमें आप देखें कि CH21 का अंतर है, क्या आप देख रहे हैं कि CH21 का अंतर है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि CH21 का अंतर है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि C2H6 और C3H8, इसमें कितना अंतर है, क्या अंतर है, तो एक C इसमें जाना है, और H इसमें दो है, तो आप देख रहे न है कि यही अंतर दसाई है अंगले यहूंगों की बात करें तो प्रोपेन C3H8 और ब्यूटेन की बात करें तो C4H10 में क्या अंतर है आप निकाल सकते हैं न एक और दो यानिकी CH2 ठीक है क्या आप इन योगों के आटविक दिर्मान में अंतर ग्याद कर सकते हैं कार्बन का परमाडू दिर्मान बारही हुए और हाइड्रिजन का परमाडू दिर्मान एक होए हुए इस पेकाल एलकिनों की समझाती है सेनी को देखे, सेनी का पहला सदस एथेन है, जिसके बारे में हम पहली अनुभाग 4.2.1 में अध्यन कर चुक है, एथेन का सूथ क्या है, उत्रोतर सदसों की सूथ, कि सूथ C3 as 6 into C4 as 8 और तथा C5 as 10 है, क्या इनमें भी C as 2 एकाई का अंतर है, तो आप देखेंगे इसमें देखेंगे इसमें आप देखेंगे C2 का अंतर है, इसमें देखेंगे तब भी C2 का, अगर इसमें पहले और तीसरे में देखेंगे, तो इसमें आप 2, यानि की C2 और H4 का अंतर दिखाई देगा आपको, क्या आपको इन यह उक्णों में, कार्बन इवम हाइड्रोजन के परमाणों की संक्या की बीच कोई संबन्द की दीख होता है एलकीनों की समानसूत Cn, H2n की रूम में लिखा जा सकता है जहां आप n बराबर 2, 3, 4 रख सकते हैं क्या आप इस परकार के एलकीनों तरह लिकान के समानसूत बना सकते हैं जब किसी समझाती है सेडी में आडविक दिर्मान बनता है तो बहुतिक गुर्धरमों में क्रमबदिता दिखाई देती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आडविक दिर्मान के बढ़ने के साथ गल्लान के उनको तुनान के मिट्धी होती है किसी विशेस विलायक में बिलेता जैसे बहुतिक गुड़ धरम भी इस पिकार की क्रमबदिता दरसाते हैं कि तो पूर्ण रूप से पिकारात्मत समोग के द्वारा सुनिश्चित किये जाने वाले रसानी गुड़ समझाती है सेड़ी में एक समान बने रहते हैं अब कि रिया कला आप तू पॉइंट फोर को भी देख लीजिए पढ़ लीजे और निकल जाएएसे आप जाना इसमें दिमाग मत लगाईएगा आप मैसे अधिक लोग क्या करते हैं कि पहली बारे में ही आप सोचते हैं कि सो पर सेंट कभर हो जाए तो ऐसा संभ़ हो नहीं है आप कोई भी बुक्स बढ़ते हैं तो मुझे तो लगता है कि एक बार आप नॉर्मल तरीके से पढ़ लें क्या होगा कि एक मालू तो चल जाएगा कि इस बुक्स में आकर है क्या आप समझें कि पहले सही आप पहला दिन है और आप तभी से रढ़ना सुरू कर दे तो इस बार तैयार करने के लिए इन एक अलकॉलों को कारवन परवनों के बर्तिक करम में विवस्तित किजिए क्या एक समझाती सेडी का परिबार खागा जा सकता है साइडी 4.3 में दिए गए अन पेकारतमक समुग के लिए 4 करवनों तक कि यह उग्वों वाली समझाती सेडी तैयार कीजिए याद रखिए अगर आप 10-12 से ही तैयारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि आपके पास काफी टाइम है आप लोग बहतर टाइम निकाल के करते रहें से अब बात करते हैं कारवन योगों की नाम पद्धि किसी समझाती सेडी में योगों के नाम पकाधार बेसिक कारवन की उन्स मूल सिंखलाव पारादारित होता है जिनको फिकार आत्मक समों की प्रक्किती के अंसाथ पूर्वलगन ओपसर्ग तर या पर अनूलगन पित्ते के द्वारा संसोधित किया गया हो जैसे कि रियाकला 4.2 में लिये गए एलकोलों के नाम मेथेनॉल, प्रोपेनोल और ब्युय। निम्लिकित निम्ली विदि के द्वारा किसी कारवन योगित का नमकर्ण किया जा सकता है। योगित में कारवन बदावनों के संख्या घ्याद किजिये। तीन परवाणों वाली यहूप को नाम प्रोपेन होगा पिकारत्मक समूगी उबस्ति में इसको पूरग लगन अध्वा अनूलगन के साथ यहूग के नाम में दर्साया जाता है 54.2 के अंसाल, यदि पिकारात्मक समु का नाम अनुलगन के आधर पर दिया जाना हो, तथा यदि पिकारात्मक समु के अनुलगन नाम स्वर्ण, A, E, I, O, U से परम होता हो, तो कारवन सिंखला के नाम से अंत का E हटा कर, उसमें समुचित अनुलगन लगा कर संसोधित करते है जैसे कीटों समु की 3 कार्वन सिंखला, कारवन सिंखला नेमनविदी से प्राप किया ज़Steven, E, Zeiten, E, Propane, Tuna, content, Profanode, आसंतर कांपर्वन सिंखला में कार जीत अन्त की की नाम में यह आंतिए और Kum4.4 के अंसार the value of nehmen, यही सिफेझ ती सथाबित कर सकते हैं जैसि दुई आवंद कार्वन तीन आवंद कि सिंखला प्रोपायन कहलाती है यही है पूर बलगन होगा लगन, पूर्व लगन केलोरो ब्रोमो आदी इस तरह से केलोरो फ्रोपेन फिर आपका देख सकते हैं यह ब्रोब्रोमो फ्रोपेन एलकोहल अनुलगन वेल यह आप देख सकते हैं फ्रोपेनल नुलगन यह प्रोपेनल, कीटन अनुलगन और प्रोपेन, कार्वोक्सिलिक अनुलगन वैशिय्ट यानि कि अम प्रोपयनाइका यह यह लकल हुग्येशियू, तो यह हुए आप ग्रोपीन एलकाइन इसमें आप देखेंगे वाई एनी अल्नू लगन प्रोपाइन यह भी कुश्चन्स दिए गया है ने भी देखते रहेगा अब बात करते हैं लोग कार्बन योगों के रसानी गुर्धर्मों का द्धेन करेंगे चुकि हमारे द्वारा उप्योगों में लाए जाने वाले अधिकांस दिखन के साथ करवन दाई ओकसाइट देता है यह दो आप लोग सुनते है ना ज्यानते हैं, दहन पर अधिकांस कार्वन योगिक भी पिचल मात्रा में उस्मा एवं पिकास को मुक्त करते हैं, नेमलेकित बे ओक्सिकेंड अब करिया हैं जिनका अध्यन आपके पहले अध्याय में किया लिए था, आप लोग देखिए कि आप ऐसा कुमरा लीजिए जहां अक्सिजन प्रवेस्ट ना कर पाए, आप कोई भी चीछ चलाईए, वो चलेगी नहीं, तो एक तरह से कह सकते हैं कि आप अक्सिजन की जरूरत जरीओर होते हैं जलाने के लिए, अब देखिए आप, C पिलस O2, यानि कि कार्वन और ओक्सिजन मिलकर क्या बना रहा है, CO2, प्लस उसमा येवं पिकास, CH4 मेथेन, O2, ये क्रिया करके CO2 बना रहा है, H2O जल्पी देखा है, प्लस उसमा येवं पिकास, C6 माकरी C3, CH2OH और कार्वन, माकरी ओक्सिजन, CO2, H2O, उसमा येवं पिकास, पहले अध्या में अध्यान की गई बिदी से, 2 और 3 अभी क्रिया रिया कलाब, 4.3, इसके रिया कलाब के लिए सिक्छा का परविक्छा अनिवार है, देख लिए, संतुलीत करने का मतला भी कि दोनों परावर होना चाहिए, अब आप समझे, CH4, यहां तो सही है, C2O2, यानि कि CO2, यहां देख लिए आप लोग बदल गया, यहां आप देख मनेक है, oxygen 2 है, ठीक है, तो यहां आपका हो गया, और C4 बचा हुआ है, तो आप देखेंगे, C4 तहां है, मतलब H4, यानि कि hydrogen के चार, अडू कहा है, यहां तो के बंद 2 है, यहां तो 35 थावित करने की बात करते हैं, ठीक है, या इस तरफ भी कर सकते हैं, आप लोग किसी भी से कर दीजिए, दोनों बराबर किसी भी तरह से आप कर सकते हैं, दो जोड़के या घटाके, जो भी आप पर चलगे, एक इस पर चूला में, एक एक करके कुछ कारवन यहोगिक, नैप्तिलीन, कैमपर, एलकोहन को लेकर जलाते रहिए, जलाते रहिए, ज्वाला के उपर ध हातू की तस्तरी रखे, इनमें से किसी भी यहोगिक कारण, क्या तस्तरी पर कोई निच्चे पर होता है, आप लोगों को नहीं करना है, बार-बार भूझाओं, आप लोग सोच लीजिए, अगर आपके पास टाइम है, तो करते रहिए, बैठे रहिए, एक बुन सेंड, वर अनता सौक्ष ज्वाला निकलेगी, जबकि आसंत्रिक कारण योग से आपते देख कालिदूमे वाली पेली ज्वाला निकलेगी, इसके पाइडाम स्वरू किरिया कला 4.3 में धातू की तस्तरी, तस्तरी पर कजली निच्चेपन होंगा, लेकिन बायू की आपूर्थी को सि जिसमें पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन संबिदे मिस्टन जलकस सौक्ष नीला, सौक्ष नीली ज्वाला देती हैं, आप भी तो देखते होंगे कि श्टॉब में भी वायू के लिए चित होते हैं, जदी कभी का बायू के तले काले होते हुए दिखाईते हैं, तो उसका देहन के फलस्वरूप सलफर तथा नाइटोजन की ऑकसाइड का निर्मान होता है, जो परयावन में पिदू सक भी है, एक बात आप लोग देखते होंगे, जब आपने निखा होगे कि चूला लगड़ी से आप लोग खाना बनाते हैं, तो उपर आप लोग कड़ाई रखत लेकिन यही चूली पर आप करते हैं, वही कड़ाई रखी है, तो यही हाल है, तो आप भी अपनी जीवन चर्या में भी इसका नियम देख सकते हैं, क्यों जलते हुए पदार ज्वाला उत्पन करते हैं, अथवा नहीं करते हैं, क्या आपने कभी कोईली अथवा लगड़ी आप देखेंगे कि अंगीकी में जलने वाला कोईला अथवा तारकोल कभी कभी लाल रंग की समान उज्वाल होता है, तथा बिना ज्वाला की ओस्मा देता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि केवल गैसी ये पदार्थों के जलने पर परी ज्वाला उत्पन होती है, लकडी उज्वाल होना आरम करती है, पितेक तर्थ के द्वारा उत्पन रंग उस तर्थ का अभी लाग शड़िक गुड़ होता है, गैस स्टोप की ज्वाला में पातामी कि तार कुछ जलाने का प्रियास कीजिए और इसके रंग का पिच्छन कीजिए, आपने देखा है कि अकुर देहन से कजल उत्पन होती है, जो कारवन होता है, इसके आधार पर आप मुंबत्ती को पिली रंग की ज्वाला का क्या कारण बताएंगे? कोईले तथा पैटॉलियम का निर्माट जयव मात्राव से होता है जो भिभेन ने जयव किये तथा भू बिग्ज्यानी पिक्रियाओं पर निर्भाण रहता है कोईला लाकों बर्स पुराने वेक्चे फर्ण अनने पौधों की आउसेस का उसेस हैं उनके मेर्थ होने पर उनके सरी समुद्धतल में डूप गए या फिर गाद से ढगए उन मेर्थ आउसेसों पर विट्टेरिया के अकमण से प्रवल दाप के कारण तेल अत्वा गयस का न चटानों के छिदित भावों से तेल अत्वा गयस का रिसा हुगा और ये पानी में स्वंज की तरह फस गए क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि कोवले पैटॉलियम को जीवास में इंधन क्यों कहते हैं एक बात और आपको बता दूए हैं आप लोगों ने देखा होगा ग खतम कर सकते हैं तो इसलिए नभी करनी है उज्जा पर भी ध्यान दिय जा रहा है पानी की उज्जा पानी से हो गया पर चाहिए आपकी सौर उज्जा हो गई एक क्या रहेगा कि आप जब तक आपके साथ चलते रहेंगे और आपके पास कोई ऐसा विकल पी तो होना कि इसी तरह से आप पैटॉलियम आप लोग ने एक चमगादर का तेल सुना होगा सायद गाओं में आप रहते हैं तो लोग निकालते भी है तो उसे देखना आप लो चमगादर का तेल उसका उपयोग भी इसी तरह से वो निकालते हैं ठीक है काफी कामों के लिए आता भी ह अब ऑक्सीकरन किरिया कलाब 4.5 को भी देख लेते हैं एक परणगलाली में 3 ml एथेनोल लेजिए और इसके जल उसमक में सावधानी से गरम कीजिए इस अभी लेन में चारिए पोटेसियम पर मेंगनेट का पाच किती सद एक एक भून करके डालिए डाले पारारम में क्या पो कोटेसियम पर मेंगनेट करन लोग ते क्यों नहीं होता है पित्था मध्याय में आपने ऑक्सीकरन की अभी किरियाओ कर्देन किया देहन करने पर कात्वन योगिकों को सलता से ऑक्सीकित किया जा सकता है इस फून्ड ऑक्सीजन ऑक्सीकरन के तरिक ते ऐसी अभी किरियाओ ही होती है जिनमें alcohol को carboxylic अमल में बदला जाता है CH3 फिर आपका CH2OH यह एकल बन रहे है फिर चारी है कि M NO4 प्लस उसमा या फिर अम लिए कि K2CRO Cr2O7 प्लस उसमा या आपका CH3COOH ठीक है देखिए अब इस तरह भी आप लोग देख सकते हैं हम देखेंगे कुछ यह पदार अटिजन देनी की शंता होती इन प्रफीरिद को प्रफीरिदम को आपकाठेक करदे कि कहा जाता है यह रहना कि सीधा factsanco कि पदार्तों में जिन प्रतु नंपदार्तों को शोता हुती है उन्हें क्या कहेते हैं उक्सी से प्रफीरिद कर डिते च्षारीव परमैइगनिंट अत्वा अमली के potassium dye, chromate, एलकोलों को अमलों में oxicate करते हैं, अर्था ये आरंवीक बदार्थ में oxygen जोड़ते हैं, अत्यव इनको oxy कारक कहते हैं, अब बात करते हैं संकलन अभिकिरिया, पहले डियम, अत्वा nickel जैसे उत्पेरक, पेरिकों की उपस्तिती में आसंतरत hydrocarbon, hydrogen को प्रभावित नहीं करते हैं, nickel उत्पेरक का उपयों करके साधारंटा वनस्पती तेलों के hydrogen करन में इस अभिकिरिया का उपयों होता है, वनस्पती तेलों में साधारंटा लंबी आसंतरत carbon sink line होती हैं, जबकि जनतुवसा में संतरत carbon sink line होती हैं, ये आप देख रहे हैं, double single आवंद से जूड़े हैं, ये single आवंद, nickel उत्पेरक H2, देख लिए, यहाँ hydrogen का उपयोग रहे हैं, H2 का, तो यहाँ देख लिए बराबर, आपने देखा हैं कि कोछ वियापनों में कहा जाता हैं कि वनस्पती तेल, स्वास्त वर्दक होते हैं, साधारंटा जनतुवसा म संत्रिफ्थ वसा अमल होते हैं, जो स्वास्त के लिए हानिकारक माजने जाते हैं, बोजन पकारने के लिए आसंत्रिफ्थ वसा अमलों बाले तेलों का उपयोग करना चाहिए, लेकिन संत्रिफ्थ तेलों का उपयोग इसलिए रोका जाता हैं, क्योंकि ये कई तरह के आव कर्मोगों की उपस्तिती में अतितीब अविकिरिया में किलोरीन का हाइडो कार्वन में सलगन संकलन होता है किलोरीन एक एक करके हाइडोचन के परमाड़ों का पितीस्थावन करती है इसको पितीस्थावन अविकिरिया कहते है क्योंकि एक परमाड़ों के समूग दूसरे एक का स्थान लेते हैं साधान ता उच्छ समझाती है एलकें के साथ अनेक उत्पादों का निर्मार भी होता है CH4 C plus CL2 सूर के पिकास की उपस्तिधी में अब किरिया करा है CH3Cl plus HCl दे रहा है इन कुश्चन्स को भी देख सकते हैं आप लोग कुछ मात्कूर कारवनिक योगे एथिनॉल एथे नौइक अमल अनेक कारवन योगे हमारे लिए अन्नमोल होते हैं किन्तु यहां हम बेवसाइक रूप से मात्कूर दो योगों एथिनॉल और एथे नौइक अमलों की गुर्धरमों कात्रें करेंगे तो एथिनॉल की कहा जाता है और तथा यह सभी अल्कोहली पेपदातों का उपयोग का मात्मोर अव्य होता है इसके अतरिक्त यह है एक अच्छा बिलाए कि इसलिए इसका उपयोग टेंचर आयोडीन कप्र सीरफ टॉनिक आदी जैसी उस्तियों में भी होता है एथेनोल को किसी भी अनपात मे जल्ब में मिलाया जा सकता है और तनू एथेनोल की थोड़ी सी मात्रा लेने पर नसा जाता है हाला कि एलकोहल पीना निंदनी है लेकिन समाज में बड़ी परवाने पर पिछले थे लेकिन सुद्ध एथेनोल परी सुद्ध एलकोहल की थोड़ी सी मात्रा घातक से दो सकती ह कापी समय तक एल्कोहल का सेवन करने से स्वास्त संबंदी कई समस्यां उत्पन हो जाती है अगर एल्कोहल की बात करूँ तो आप लोगों ऐसे अधिकतर लोग अगर सौख रखते हैं तो इसके बारे में आपको बहतर जानकारी होगी समझ रहें? तो यह गलत है और परी सौध दियानी की सौध अलकोहल अगर पीते हैं तो यह बहुत बुरी तरह से गाहत तक होता है इसलिए आप देखते होंगे कि जब देशी इसराब बनाई जाती है तो उसमें कोई कुछ तो देखा नहीं जाता है तो आप लोग सुनते भी तो रहते हैं कि इतने लोगों की जानगे इतने लोग मारे गए तो यह भी देखने को मिलता है और जो क्वाल्टी की आती है उसमें सब का धियान रखा जाता है आप लोग कभी ऐसा मत करना फिर भी अगर मतलब देखना हो तो कभी लेकर देखिए किसी बोतल को उस पर सभी दिया होगा कि कितनी पितिसत आपकी अल्गोल है क्या-क्या है इसमें तो मवगा माता पीने से इच्छा है वैसे पीना तो कुछ नहीं चाहिए माप करिए लेकिन फिर भी आपका सौख है तो रोग ठोड़ी सकता है कोई तो आप उसे दिखा करिए क्रिया क्लाब 4.6 सिप्छक के द्वारा विदरसन लगबग 2 चावल के आकार के वरावर सोडियम के चोटे टुकरे को एथिनोल में परिसोत अलकोल में डालिए चोड़िए ने एथिनोल के अभी क्रिया है सोडियम के साथ अभी क्रिया 2NA-2CH3-CH2-OH एक क्रिया करती क्या बना रहा है 2CH3-CH2-OH और एथिनोल के साथ अभी क्रिया में दूसरा उत्पा सोडियम एथ्रोकसाइड बनता है क्या आप बता सकते हैं कि कौन सा दूसरा पड़ा तादू से अभी क्रिया कर हाइड्रोजन बनाता है एक बात और आपको बता दूँ हाइड्रोजन को भविस्ट का इनन भी आप लोग कहते हैं क्या कहते हैं भविस्ट का इनन आसंत्र चाहिडो कार्वन बनाने की अविक्रिया 443 केलिविन ताफ पर एथिनोल को अधिक सांध सल्फिरी कमले के साथ गरम करकर करने पर एथिनोल का निर जली करण होकर एथिन बनता है इस तरह से CH3 CH2OH गरम सांध CH2SO को CH2CH2H2O इस अभिक्रिया में सल्फिरी कमले निर जली करा कारक की रूम में काम करता है जो एथिनोल से जल को अलग कर देता है अब बात करते हैं सजी प्राडियों पर एलकुहल का क्या तरभाव पड़ता है जो अधिक मात्रा में एतने नौल का सेवन किया जाता है तो इसमें उपाप्चयी विक्रिया धीमी हो जाती है और केंदीये कें तंदी का कम जोर हो जाता है आप समझे इसलिए रोका जाता है कि मत पिये इसके फ़ल सुरूप समनवय की कमी मानसिक दूइदा उननीदापन सामान अंतरवात का कम हो जाना भाव सुननिता आती है यह पी यह पी ब्यक्ति रहत में सूस करता है लेकिन उसे पता नहीं चल पाता कि उसके सोचने समझने की चमता और मास के सी बुरी तरह प् हों प्तित न आं ऐधीनडू का लोग जाता है है मैथ लेकरित की कुश्काओं के घट्काओं के साथ सही गवकिरिया करने लगता है इससे प्रोटोपलाज उसकिता है जिससी पेकार पकाने पर पर अंढा इसकिता हो जाता है इस्ते इसे बैक्ती अंधा हो सकता है, एथिनोल एक मातुमोर उद्धोगीक बिलायक है, उद्धोगीक उपयोग के लिए तयार एथिनोल का उपयोग रोकने के लिए, इसमें मैथिनोल जैसा जहरीला पदार मिला दिया जाता है, जिससे या पीने योग ना रह जाये, अलकुल की पह आप मैंसे कई लोग कहते हैं कि NCEIT बिना पढ़े भी कई लोगों ने सेलेक्शन पा लिए तो मुझे नहीं लगता है कि संभव है देखी NCEIT कभी ना कभी उन्हों ना पढ़ ही जरूर होगी आप देखेते हैं CVST Board में NCEIT पढ़ने को का जाता है आप अगर MP Board, EUP Board के हैं या विहार Board के हैं कहीं के तो आपको NCEIT पढ़ने के लिए नहीं का जाता है आपको तो अपनी Board की परिक्षा हैं कि जो भी किताबे रहती हैं उन्हें पढ़ते हैं आप लोग तो बोलो पहले पढ़ चुके होते हैं इन बुक्स को तो आप देखते हैं उनका सेलेक्षन जल्दी होने की संभाव गया में भी ही रहती है आपको पढ़ना पढ़ता है और वैसे तो सबको पढ़ना चाहिए NCEIT तो यह रहता है और माल लिजे चलिए एकात का अगर हो भी जाए तो मुझे लगता है कि उसका बैक्ग्राउंड पहले सी है तैयार होगा तो आप यह मत कहिए कि कोई अंधा नहीं होता है कोई किसी के स्वास्त पर प्रिभाव नहीं पढ़ता है स्तराफ भी नहीं पर देखिए वो महान हो सकता है कि वो महान है तो यह देखने को मिलता है इंधन के रूम में अगर हम लोग एलकोहल की बात करें तो गन्ना सूर की पेकास को रसानी कूजा में बदलने में सरवादिक सक्षम होता है गन्नी का रस मॉलिसस सिरा बनाने के उपय करता है पर आप देखेंगे एथिनोइक अमलिक के गुर्ध है इसके रियाकल आपको पढ़ लीजे लिए 2.7 लेटमस पत्रेवर सारवितिक सूचक का उपयोकर तनू एसेटिक अमलक तथा हाइड्रोकलोरीक अमलक के पी एच मान की तुलना कीजिए क्या लेटमस परिक्षर अमल समूँ से सम्माद देते हैं एसेटिक अमलकी 3-4.3 billion को सिर्का कहा जाता है इसे अचार में परी रक्षक की रूम में इस्तिमाल किया जाता है सिर्का वैसे भी आप लोग देखते होंगे ना आप लोग खाते भी होंगे सुद्ध एथिनॉल अमलक का गल्लांग 290 Kelvin होता इसलिए ठंडी जलवाई में सीथ के दौनों सीथ के दिनों में यह जम जाता है इसकारण इसे गलेसल एसेटिक अमल भी कहते हैं कार्वोक से लिए अमल कहा जाना वाला कर्वनी के विकों के समूँ का अभी लक्षन किसकी अमलिता होती है आला कि खनिच अमलों के भीपरिद कार्वोक से लिए अमल दुर्बल अमल होते हैं खने जमल जैसे हाइडोकलोरिक अमल पूरी तरह आयनिकित हो जाते हैं यहां आप लोग देखिए इसे एक्ष्टर का निर्मार यह वर्णर हो गया है तीपाई हो गया तार की जाली हो गई यह वीकर हो गया यह जल इसमें भर परिसुद अल्गुल एवं गलेसल एसेटिक अमले दीजे कम से कम पांच मिनिट तक जल उसमक में उसे गरम करें जैसे कि चित 4.1 में दिखाए गया है अब इसे उस बीकर में उडेल दीजे जिसमें 20 से 50 ml जल हो और समिसरन को सूरिए एथेनॉल अमली की अविक्रिया है अभिक्रिया करके एष्टर बनाते हैं CH3COOH एथे नौई कमल प्लस CH3CH2OH एथेनॉल ए अमल के साथ अभिक्रिया करके बताऊं तो CH3COO निचे सामानता एष्टर की गंद मिदू होती है इसका उप्यूप इत्त बनाने एवं स्वात उत्पन करने वाले कारकों के रूब में भी किया जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइडेर से अभिक्रिया द्वारा है जो 8 चार है एश्टर पुनाह एलकोछल के बनाता है इससल्करिया को साबणी करन कहा जाता है क्योंकर इसमें साब़ोन तेयार जाता है सावन दीर्ग सिंखला वाली कार्वोसिलिक अमलों सोडियां मत्वा कोटेसियम लवन होते हैं इसे देखिए है CH3COS, CH3COOC2H5, NAOS के साथ करिया करके C2H5OH, CH3COONA, चारग के साथ अब करिया के बात करें हैं तो खनिच अमलों की बाती है, अथिनॉइक अमल, sodium hydroxide जैसे चारग से अविक्रिया करके लवन सोडियम एथिनॉइट या फिर सोडियम ऐसे टिक तथा जल बनाता है, इस तरह ऐसे, NAOH CH3COOH, अविक्रिया करके CH3COOH, COONA, प्लस H2 जै, एथिनॉइल अमल कार्वोनेट, इम हाइडोजन कार्वोनेट से कैसे अविक्रिया करता है, जानने के लिए आईए हम एक क्रिया क्लाप करते हैं, क्रिया क्लाप 4.3, अध्यादों के क्रिया क्लाप 2.5 के अनुसार उपकर एक परहनलाई में एक इस पूचूला, इस पूचूला भरकर सोडियाम कार्वोनेट लीजे, उसमें 2 ml तनू एथिनॉइक अमल मिलाईए, आप क्या पेक्चित करते हैं, ताजी चूने की जल में इसे इस गयस को प्रभावित कीजे, आप क्या देखेंगे, क्या इस एवं हाइडोजन कार्वोनेट के साथ अक्या, एथिनॉइट अमल कार्वोनेट एवं हाइडोजन कार्वोनेट के साथ अक्या करके लवन कार्वन डाय ओकसाइड और जल बनाता है, इस अक्या में उत्पन लवन को सोडियम एस्टेट कहते हैं, 2CH3COOH, A plus Na2CO3, अभी क्या CH3COO Na plus H2O plus carbon dioxide CO, अब बात करते हैं सावन और अक्या मार्जग, एक क्या गलाप को भी देख लीजिए आप लो, दोनों में एक बून तेल डालिए उन्हें A और B नाम दीजिए, परकनली B में सावन के गोल की कुछ पूने डालिए, दोनों परकनली नलियों को समान समय के तक जोड जोड से हिलाईए, क्या हिलाना बंद करने के बाद दोनों परकनली नलियों में आप तेल इवन जल की परतों को अलग अलग देख सकते हैं, कुछे देर तक दोनों परकनली नलियों को इस्ते रखिए और फर उस पर ध्यान दीजिए, क्या तेल की परत अलग भी है, ऐ सावन के प्रभाव का पता चलता है, अधिकांस महल, अधिकांस महल तेली ये होते हैं, जो आप जालते हैं कि तेल पानी में गुलंसील है, सावन के अडू लंबी संखला वारी कारवोक से लिख, अमलों के सोडियां में यों पोटेस्यम लवन होते हैं, सावन का आयनिक भाग जल से जबकि कारवन संखला तेल से पारस परिक किरिया करती है, इस पेकार सावन के अडू मिसहल सरचना तयार करते हैं, इससे देख लीजे, तेल की हुन है, एने, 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 इस तरह से सरचना, मिसहल का नईवार, जहां अडू का एक सिरा तेल कड़की और तथा आ अब मिसेल की बात कर लेते हैं, सावनी के अडू ऐसे होते हैं, जिनके दोनों सिरों के बिभेन गुर्दरम होते हैं, जल में बिले एक सिरे को जल रागी कहते हैं, तथा हाइडोजन में बिले दूसरे सिरे को क्या कहते हैं, जल रागी कहते हैं, जब सावन जल की सतय पर होता ह है तब इसके अड़ू अपने कुछ प्रिकार्व कर लेते हैं कि इसका आयनिक सिरा जल के अंदर होता है ransom capital शोड़ से बाहर होता है जल के अंदर इन अड़ूओं की एक विशेश ब्यवस्था होती है जिससे हैं यसके अड़ोर्य हैप्र blush Aid department सिरा जल बड़ा उच्छा बनने के कारण होता है जबकि जल बिरागी पूच्छ correl आंत्रे किस्से में होता है जबकि उसका आयने की सिरह उच्छी की सते ह्पर होता है इस आप Color viktig को मिश्र'' कहते है District मिश्रन के रुम में सावन स्वर्ट स्वर्ज करने में स्च्छम होता है सावन के मिसाल पिकास को पिकेडित कर सकते हैं यही कारण है कि सावन का गोल बादल जैसा देखता है इसके रही आगल आपको भी देख लिए क्या परिक पड़ता है अलग अलग परक्नलियों में 10 ml आसुद जल अतुबा बरसा जल यानि के हेड़ पांप या फिर कुवे का जल दोनों सावन के गोल की कुछ बूने मिलाई है दोनों परक्नलियों को एक एक समय तक खिलाई हो उसम सलफिट मैगनेसियम या केलसियम की क्लूराइट को गोल का कटोर जल से यार कर सकते हैं यानि की बना सकते हैं क्रिया कलाप 4.2 दो परक्नलियों लीजे और पिदेख में 10-10 ml कटोर जल लीजे एक में सावन के गोल की 5 बूने और दूसरे में अबमार्जक के गोल की 5 बूने करिएगा जब आपके रियाकला पढ़ लेते हैं उसके नीचे वाले प्वेंट को बड़े ध्यान से पढ़ लिया करिएगा क्या आपने कभी इसनान करते समय अनुबा किया है कि जाग मुश्किल से बन रहा है जल से सरीर दो लेने के बाद भी कुछ आगोजन सील पलार इसक लबन से प्रभावी बन रहते हैं सावान नंसिता सांपू या कप्रडों सेंपू धोनी के उतपाद बनाने में भी होता है तो सिधी सी वात कि आपने सद्ध्या में क्या सीका है यह अच्छी बात है कि चलिए जितना एक तरसे कठन भी यह चैप्टर सभी यह बोरिंग लगते हैं तो लाख्ट में आपको निस्कस दे दिया जाता है कि इस चैप्टर का पढ़ने का उद्देश आपका क्या था तो यसे भी आप लोग देख लिए कारवन एक स्थरों तो मुखी तत्त है जो सभी जीवों यह हमारे उप्योग में आने वाली बस्तुओं का आधार है कारवन की चटो सयोजगता यह उन सेंक्लन प्रक्रक्ष्टी के कारण यह कई यह बनाता है अपने अप कारवन परवाणों के बीच दुई या त्री आवंद होते हैं कारवन की सिंखला सीधी साखायुक्त अत्वा या फिर वलिये किसी भी रूम में हो सकते हैं कारवन की सिंखला बनाने की चमता की कारण यह कों की एक सम जाती सेंडी हो उत्पन होती है जिसमें विवेल का अभी लाग चड़िक गुर्पिदान करते हैं कारवन तथा उसके योगकों योगिक हमारी इंदन की प्रमुक सिरोधियें कारवन योगिक एथेनौल एथेनौइक अमलका हमारे जीवन धैनिक जीवन में काभी मत भी है साबन एवं अपमाल जग की पिक्रिया अड़ों मे जल विरागी और जल विरागी दोनों समुहों की उपस्तिति पर आधारित है इसकी मदद से तेलिए मेल का पायस बनता है और बाहर निकलता है और आपकी कप्री के आपने साफ होती है यह आपकी अभ्यास के लिए गुष्चांस दिये गए हैं आप लोग लगाते रहिएग आपकी पीडिया टेलिग्राम पर डाल दे गए हैं वहां से आप लोग डाउलोड करेंगे ठीक है तो यह कौन सा चेप्टर था आपका चौत्रा कौन सा धातू एबं अधातू आपकर यह कारवन होस के यह होगे धातू अधातू हम लोग इससे पहले देख चुपे हैं आग आपि है शली तो हम लोग बात कर रहे हैं आपके NCEIT बुक्स के बारे में इसमें अम लोग कच्छा चटवी से लेकर कच्छा दस्वी की सभी भोक्स क्मपलीट कर चुके हैं इस लाउश्ट कच्छा दस्वी की बुक्स ते क्पाइब इग गया क्न लोग चार चेप्तर आप पांच बेद्धियाएं तत्यों का आवर्थ बईकन एक जानकारी आप लोग वेशा देता हूँ और दे रहा हूँ कि NCEIT पढ़ लें आप लोग क्योंकि इस साल का हो फिर पिछली साल का हो फिर आने वाली सालों का हो सब में आपका NCEIT बहुत ही मात्पून स्थान रखती हैं बिना NCEIT के कुछ नहीं उखनने वाला है तो समय रहते हुए आप लोग सभी NCEIT को कवर कर दें और आपकी पैसे सभी NCEIT टेलीग्राम पर डाल दी गई है और दीरे-दीरे मैं भी इसे कवर करवा दूँगा ठीक है तो चली हम लोग एक तरह से सामान जानकारी जान लेते हैं नौवी कर्चा में हमने सीखा कि हमारे आसपास के पदाड तत्त मिस्रन एवं यविक के रूम में उपस्तित रहते हैं हमने या भी सीखा कि तत्त एक ही बेकार की परमाणूं से बने होते हैं क्या आप आप जांते हैं कि आज तक कितने तत्त्त का पता चल चुपा है आज तक हमें 118 तत्तत्त्त प्राक्टिक रूम से पाये जाते हैं जैसे जैसे बिभिन ने तत्तों की खोज हो रही थी, बिज्ञाने के इन तत्तों की गुर्धार्मों के बारे में अधिक से अधिक जानकारी कत्तित करने लगे, उन्हें उन्हें तत्तों की इन जानकारीयों को विवस्तित करना बड़ा ही कटिन लगा, उन्होंने इन 10th, 12th, 11th में थे तब आपको chemistry या biology या किसी भी आप देखते हैं कि बहतर आता था 108 तत्तों के बारे में आप लोग पढ़ते थे आपको सभी रटे हुआ करते थे कौन कहा है, किनकी परमाडू संक्या क्या है, परमाडू भार क्या है इन सब के बारे में आप लोग बहतर जानते थे आगे बढ़ते हैं आप बिवस्थित को बिवस्थित करना तत्तों के बर्गीकन की प्यार अबडी प्रयास है हमने पढ़ा है कि कैसे बेविन वस्तुमों एवं प्राडियों को उनकी गुर्धर्मों के आधर पर बरगीकित किया जा सकता है अन श्तितियों में भी हम गुर्धर्मों के आधर पर बीवस्तित होने की उधारन मिलते हैं जैसे दुकानों में सावन को एक साथ एक स्थान पर रखा जाता है, जबकि विसकोटों को एक साथ दूसरे स्थान पर रखा जाता है, यहां तक की सावनों में भी नहाने की सावन को कपड़ा धोने की सावन से अलग रखा जाता है, इसी पेकार बिग्यानिकों ने भी तत्तो को उनके गुरह-ध्रमों के आताइब बगिकट करने की कही प्रियास किये ताकि आविवस्तित को विवस्तित किया सके जैसे जैसे तह्तों एबं उनके गुरह-ध्रमों की था परमारे वी manti की दिया गया यह कहीं भी कोई function है तो आपको अलग इस्तिती में रखा जाएगा आपको मालनी जिकल आप सक्सी जोग है, civil servant बन चुके हैं तो आपको अलग category में रखा जाएगा समझ रहे हैं तो उसी तरह की बात की जा रही है मुझे लगता है कि आप लोगों को ऐसे इस तरह की जोगी जहां भी होता है कभी अकबर के बारे में आप लोग पढ़ रहे हैं तो अकबर की जगे अपने आपको रख लिया करेगा अपने आज स्पास से जोड़ करने पढ़ा करेगा तो बहतर समझ में भी आता है और बहतर आपको याद भी रढ़ता है आगे चलते हैं दौबे राइनर की त्रिक सन 1870 में जर्मन रसायनक वुल्फ गांग दौबे राइनर ने समान गुर्धरमों वाली तत्तों को समुव में विवस्तित करने का प्रयास किया उन्होंने तीन त त्तों को उनकी परमाडू-दृरमान के आरुन कियोटरमी की में रखने पर बीच बाली तत्तों के परमाडू-दृरमान का लगवक पॉसत होता है उधारन के लिए लीथियम एलाई इसके एक तो सौट नाम आप लोग हमें से याद रखना करिएगा और किसका फुल्बॉम की पता है आप लोग कहीं भी आप देखते होंगे कि दारेक्ट फुल्बॉम कमी यूज किया जाता है सोडियम का देखते होंगे एन लिखा आ जाता है पोटेसियम के बालित त्रिक पर ध्यान दीजिए जिनके परमाडू द्रमान किरम सा 6.9 23.0 और 49.6 लीथियम एवं प्रोटेसियम के परमाडू द्रमानों का उसत क्या है सोडियम के परमाडू द्रमानों से इसकी तुल्हा कैसी की जा सकती है निम्न साइनी में तेन तत्तों के कुछ समू दिये गया है इन तत्तों को परमाडू द्रमान के आरोह किरम में उपर से नीचे यह और बिवस्तित किया गया है क्या बता सकते हैं कि इन में से कौन सा समू परमाड द्रमाड हो गया तक परमाड़ के तक हो गया आपका N हो गया इसका परमाडू क्या है, 14.0, फिर आपका CA, इसका 40.0, फिर आपका CL, इसका कितना है, 35.5, इसके सीधा से कहने का मतलब है कि जैसे ABC है, तो माल लिजे कि इसका A और C का भार लगभा परमाडू द्रमान लगभा बीच के जो B होगा, इसके औसत के बराबर होगा, ठीक है, यह क देख लिए, आप देखेंगे कि समू B और समू C डॉबराइनर ट्रिक मनाते हैं, समू B और समू C क्या बनाते हैं, डॉबराइनर ट्रिक बनाते हैं, डॉबराइनर उस समय तक ग्याद तत्तों में कि इवल ट्रिक, तीन ट्रिक की ही ग्याद कर सकते थे, इसलिए ट्रिक में बरगी करने की यवद्धिती सफल नहीं लेगा। कल्पना कीजिए कि आपके आपको तता आपके दोस्तों को टुकड़ों में बाटा हुआ है। बाटा हुआ एक नकसा मिलता है जो किसी खजाने का पता बताता है। क्या उस खजाने तक का रास्ते का पता करना आसान होगा या आवेवस्तित। रसायन विज्ञार में भी ऐसी आवेवस्ता थी। तत्त तो ग्याद थे लेकिन उनके बरगी करने वद्धिन की कोई विधी ग्याद नहीं थी। इनके बारे में भी जाल लेगी है। जे डगलू दोवे राइडर 1788 से 1869 की जिंदगी रही है। कितनी? 1780 से 1869 जोहान बुल गांड दोवे राइडर ने जर्मनी के मियून से वर्ग में और सिधी विज्ञार की पढ़ाई की और उसके बाद इस्टेर्स वर्ग में रसायन सास्त काध्यन किया। फिर वे जैना बिस्विद्याले में रसायन एवं और उस्दी विज्ञान की परोविस्ताय बन गए। उन्होंने ही सबसे पहले पिलेटीनम को उत्विरक की रूम में पहचाना। तथा समान त्रिक की खोज की जिसमें तत्तों की आवड साइडी का विकार हुआ। लेकिन आद रखिए जो दोवराइनर का तीन बिंदू बाला त्रिक बिंदू था एक सफल नहीं हुआ पुरी तरह से ठी है। फिर आप देखेंगे निव लेंड्स का अश्टक सिध्धान। दोवराइनर की प्रयासों ने दूसरे रसायनवों को तत्तों की गुरधरम को उनकी परमाडू द्रमान के साथ संबंद इस्थापित करने के लिए परुसाहत किया। सन 1866 में अंग्रेज बिज्ञानी जॉन निव लेंड्स ने गया तत्तों को परमाडू द्रमान के आरोही करम में विवस्कित किया। उन्होंने सबसे कम परमाडू द्रमान वाली तत्त हाइड्रोजन से तारम किया और तथां 56 तत्त थोरियम पर इसे समात किया। उन्होंने पाये कि पितेक आठवी तत्त का गुर्धरम पहले तत्त के गुर्धरम के समान है। उन्होंने इसकी तुलना संगीत के अश्टक से की। और इसलिए उन्होंने इसे अश्टक का सिध्धान भी का है। इसे निव लेंड्स का अश्टक सिध्धान की नाम से भी आ बेरेलियम एबं मेगनेसियम में अधिक समानता है, निवलेंड्स के अश्टक के मूल रोग का एक बाग साइडियू 5.3 में दिया गया है, इसमें देखिए, निवलेंड्स का अश्टक निया, सारे गामा, मा, पा, धा, नी, आप समझ रहे हैं, इसी के नाम आधार पर तो एक तरे से अश्टक केह दिया, ऐसी, डो, रे, मी, आ, सो, ला, टी, ठीक है, ये संगीत के सुरह हैं, सुरह हैं, आप लोग आटर एन कल्चर पढ़ते होंगे, तब आपको ज़रू है, देखिते रही है, हाइड्रोजन, लीथियन, बेरियम, ठीक है, नाइड्रोजन, आक्सीज क्या आप संगीत के सुरों से फर्चित हैं, भारती संगीत पैनाली में संगीत के साथ सुरह होते हैं, सारे गामा पा, सारे गा, मा, पा, धा, ने, पच्यात संगीत में लोग इन सुरों को ऐसे उपयोग करते थे, करते हैं, दो, रे, मे, भा, सो, ला, टी, ठीक है, सुर के स् पूर्ण टून और अर्द टून आविट्टी अंतराल से अलग किये गए होते हैं इन सवरों का उपयोग कई कर कोई संगीत का संगीत की रचना करता है इस पश्टे की कुछ सवर बार बार दो रहा जाते हैं पितेक आठवा सवर पहले सवर जैसा होता है अंगली बंगती का प गुर्धरम पहले तत्त से नहीं मिलता था जो केल्सियम है इहां तक मिलते थे इसके गुर्धरम लेकिन के बाद बदल गए ठीक है निव लेंड्स ने कलपना की प्रक्विति में केबल 56 विद्वान है तथा भविस में कोई अन तत्त नहीं मिलेगा लेकिन बाद में कई साथ रख दिया वो कुछ आसमान तत्तों को यकिस्थान में रख दिया कि आप साइड़ी 5.3 में ऐसे उधारन ढून सकते हैं द्यान दीजिए कि कोबाल्ट तथा निकेल एक साथ में हैं तथा इन्हें एक साथ उसी स्थमय में रखा गया है जिसमें खिलो औरीन, किलोरीन और यक भी इनके गुर्दरम उन तत्तों, दोनों तत्तों से बिनने आयरन को कोबाल्ट एवं निकेल से दूर रखा गया है जबकि उनके गुर्दरम में समानता होती है इस पेकार निव लेंड्स अश्टक सिधान के वलहलके तत्तों के लिए ही ठेक से लागू हो पाया नोबल अब चलते हांगे आविवस्तित से बिवस्तित करना मेंडलीग की आवर सायडी एक आप सोचे इनसे हांगे एवी काफी बढ़ चुके निव लेंड्स के अश्टक सिधान के आस्वीकार होने के बाद भी कई बिग्यान को ने ऐसे पिती रूपों की खोच जारी रखी जिसम इंडेलीग के पयरंबी क्विकास में उनका प्रमुप युगधान रहा है उन्होंने अपनी सायडी मिईस्टो के उनके मूल गुरत धरम परमादु धरमान तरह सायणी गुरतितने कों में समान्ता की आथर पर विवस्तित किया है आप बोग सुनते रहते है मैंडेलीग की स तो यह काफी सकसिज भी रहे है। दावित्री इवा इवा नोविच मेंडलीब इनका जीवन आ है 1834 से 1907 तक मेंडलीब का जनम 8 फरवरी 1834 में रूस के पष्टमी साहिदरिया के टोहो लस्क इस्थान में हुगा था अपनी प्यारमीक सिख्चा के बाद मेंडलीब अपनी मा क कि प्रयासों के कारणी विस विद्ध्यालाय में प्रवेश पासके अपनी खोच को उन्होंने मा को समपीड करते हुए लिखा है कि उन्होंने मुझे उधारन देकर समझाय है प्यार से समझाय है अपने से संसाधनों एवं सक्ती बैकर के मेरे साथ बिभिन इस्थानों पर और हूँ ओडें के वह जानती थी कि विज्ञान की मदसर बिना अहिंसा की लेकिन प्यार एवं देड़तास अंधिविश्वास अस्थ धानाऊं इवं गल्तियों को दूर किया जा सकता है उनके द्षावले तत्यों की देवस्था को मेंड़लीव की आवसायड़ी कहा जाता तब तक 63 तद ग्यादते कितने, 63, 64, उन्होंने तत्तों की परमादू द्रमान एबं उनके भौतिक तथा रासानिक गुर्धर्मों के वीच सम्मंदों का अध्यन किया, रसानी गुर्धर्मों के अंतरगत मेंडिलीप ने तत्तों के ऑक्सीजन एवं हाइडोजन के साथ बनने वाले योगिकों पर अपना द्यान केंदिल किया उन्होंने ऑक्सीजन एवं हाइडोजन का इसलिए चुनाव किया क्योंकि ये अतन सत्त के लिए हैं कौनकों से हाइडोजन और ऑक्सीजन अधिकांस तत्तों के साथ योगिक भी बनाते हैं आपके हाइडोजन ऑक्सीजन हाइडोजन तत्तों से बनने वाले हाइड्राइड ए उन्होंने समान गुर्धर्म वाली तत्तों को अलग कर दिया, तथा इन पत्तों को पिन लगा कर दीबार पर लटका दिया। उन्होंने देखा कि अधिकांस तत्तों को आवसायनी महिस्थान मिल गया था। तत्तों के गुर्धर्म वाली बिभिन्य तत्तों के गुर्धर्म उनकी परमाडु द्रमान का आवर्ध फलन होते हैं। मैंडलीक की आवसायनी में ओर्ध स्थम को ग्रोप यान की समूग भी कहते हैं। और पक्तियों को पिरियर्ड यान की आवसायनी के इस तरह से आप देख सकते हैं। मैंने लिख की आवर साइडी एक समू होगा है एक दो दिन चार पाच छे साथ आठ और यह आपका आवर साइडी होगे है ठीक है ओक्साइड हैड्राइड आइड्रोजन ठीक है रहां से चालू हो रहा है लेथियम तो इसहें देखते रहेगा मैंडली की आवर साइडी जर्मन पत्तिका में पिकासित हुए कव अठारे सो बहत्तर में इस्तम के सीज पर आउकसाइड तथा हाइड्रोजन के सूत में अंग्रीजी का अक्षर आर समू के किसी भी तरत को दरसाता है सूत को लिखने के तरीके पर ध्यान दीजिए उधारन के लिए कारवन के हाइड्राइड CH4 को आरेच को तथा उसके ओकसाइड CO2 को आरेट आरोटू लिखा गया है एक बात और आपको बंदा दूए है कि इसमें कोई डारेक्ट आपसे बनाने के लिए नहीं आ रहा है सिविल सर्विस में आभी आपको मुझे नहीं लगता है कि कभी डारेक्ट आपको बनाने के लिए आ जाएगा लेकिन आपको याद तो होना चाहिए इतना समझें आप लोग कि कौन कितने तत्त हैं क्या है क्या इस्तिति हैं कि परमाडु भार क्या है इनका इस सी तरह है अब आगे हैं मेंडलीप की आवर सायणी की उपलब दिया आवर साइणी विवस्तित करते समय में ड्रसाइब को मेंडलीब को साइणी मैं अधिक द्रमाण वाले तत्त्imentos को कभी कभी कम द्रसाइब वाले तत्unyaंसे पहले रखना पड़ा किरम इसलिए वुलटना पड़ा ताकि समान गुर्दहम वाले तत्तों को एक साथ रखा जा सके। उधारन के लिए कोबाल्ट, इसका परमाडू द्रमान आपको देखने को बिलेगा 58.9, सायनी में निकेल, यानि इसका परमाडू द्रमान देखने को बिलेगा 58.7 से पहले हैं, यानि कि जाना वाला कम वाले से पहले रखा गया, सायनी 5.4 को देखकर क्या आप ऐसी अन दिसंगती ढूंड सकते हैं, इसके अतरिक्त मैंडलीप ने अपनी आवर्स सायनी में कुछ रेक्त स्थानों को छोड़ दिया है, इन रेक्त स्थानों को दोस की रूम में देखने के बज़ाए, मैंडलीप ने दर्टा पूर्वा कुछ ऐसी तत्तों की अस्तित का अर्मान किया, जो उस समय तक गयात नहीं थे, यानि कि आने वाले समय में हो सकता है गयात हूं, इनका नाम करन उन्होंने उसी समय में इसके पहले आने वाली तत्तों के नाम में एका संस्कित सब्द उफशर्व लगा कर किया है, जैसे बाद में ग्यात होने वाले स्केंडियम, गैलियम, जर्मिनियम के गुर्धरम के रमसा एका गोरोन, एका एलूमिनियम, एका सिलीकोन के समान थे मैंडली द्वारा नुमानित एका ऐलूमीनियम तथा बाद में गयात गयलियम के गोर्धरम को साइनी 5.5 में सूचीवत किया गया है इसकी बात कराऊं एका ऐलूमीनियम तथा गयलियम के गोर्धरम एक गोर्धरम हुए परमाडू द्रमाण एका एलू, एलूमीनियम और गेलीमियम, ए अर्थ परमाडू द्रमा, अर्सट दसम्लाओ, माप करिए अर्सट और ये आपका 69.7, ऑकसाइड का सूथ की बात करें तो E2O3 और GA2O3, किलोडाइड का सूथ बात करें तो ECl3, GACl3, इससे मेंडलीब की आवसाड़ी की परिसों द परिता तथा उपयोग तक वे खोस मेंड मिल गए हैं, इसके अलावन मेंडलीब की अनुमान की आसाधारण, सफलता की कारण रसाइड़ों ने उनकी आवसाइड़ी को ना किवाद सुईकार किया, पितु उनके इस सिध्धान की अउधारणा का सर्जग भी माना है, उत्कर मेंडलीब की आवरसाइड़ी की एक विसस्त है अभी थी कि जब इन गैसों का पता चला तब पिछली वेवस्ता कुछ चेड़ी बिना इनने नए समुव में रखा जा सकता, तो काफी हद तक आप कहिए कि मेंडलीब सफल है, लेकिन आप देखते हैं कि एक सिक्के के दो कहि हैं, तो इसमें सिमाओं इनके बरगीकन की सिमाएं क्या है, समस्याइं क्या होने भी देख लिते हैं, मैंडलीब के बरगीकन की सिमाएं भी हैं, हाइड़्ोजन का और प्रेकल भिलिद लक्टॉन के एक सूत्य वाले योग additive बनाती है ऐसी जासा दारन में दिखाया है, दूसरी ओर हम ह्योगे की बाती, हीद्रोजन भी 2 पर्मार्दों अड़ों की रूम में पाई जाती हैं . और धातुयों है एवं धातुयों के चाथ सय सयोजक हो स्योग योगिक बनाती है , हाइडोजन की यहोगे को गए, सोरियम की यहोगे को गए, HCl, NaCl, S2O, Na2, कुल, S2S, Na2S, किरिया कल आप भी देख लिए, किवाल इसे पढ़ना है आपको निकल जाना है, ठीक, छार दात्मों यहों हैलोजन, कुल की समानता को ध्यान में रखती हो यह हाइडोजन को, मैंडलीब की आवरसाइडी में उचेति स्थान पर रखिए, हाइडोजन को किस समूँ में एवं आवत में रखना चाहिए, निक्षी दूरूप से आवरसाइडी में हाइडोजन को नियत स्थान नहीं दिया जा सकता है, यह है मैंडलीफ की अवर साइडी की पहली कमी थी, वह है अपनी साइडी में हाइडोजन को सही इस्थान नहीं दे पाई है, अब देखिए आपसे प्रेलिम से में कुश्चन बन जाएगा, कि कहां तक सफल रहे हैं, इसमें कौन-कौन से इनकी कमियाद थी, तो आप एक तो सबसे पहले इसे ही कमी को बता सकते हैं, यह आप मुचले आपसे इंटर्विव में भी पूछ ले, कि मैंडलीफ की जो आवर साइडी थी, इसमें क्या कमी थी, तो आपको बता देना हैं कि जो हाइडोजन है, इसे नियत इस्थान नहीं दिया जा सकता है, यह मैंडलीफ की सबसे बड़ी एक तरह से आपके यह पहली कमी थी, और वह अपनी साइडी में हाइडोजन को सही स्थान भी नहीं दे पाई, मैंडलीफ के तत्तों के अवर्विट बर्गी केंड तेयार होने की परियाप्त समय बाद, समस्थानिकों का पता चला, हम जानते हैं कि किसी तत्त के समस्थानिकों के रसायनिक गुर्धरम समान होते हैं, लेकिन उनके परमाडु द्रमान भिन भिन होते हैं, तो एक तरह से सम इस्थानिक क्या कहलाते हैं, जिनके रसायनिक गुर्थों सवान होते हैं, लेकिन जो पर्माडू दिरमान के हैं भिन भिन होते हैं, इन्हें क्या कहते हैं आप लोग सम इस्थानिक, फिर से सुन लीजे, सम इस्थानिक उन्हें कहते हैं, जिन तक्तों के रसा किरिया कला 5.2 को देख लिए किलोरीन के समस्थानिक CL 35 और CL 37 पर विचार किजे उनके परमारु दरमान भिन-भिन होने के कारण क्या आप उन्हें अलग-अलग रखेंगे या रसायनी गुर्धरम समान होने के कारण आप दोनों को एक ही स्थान पर रखेंगे इस वेकाल सभी तत्तों के समस्थानिक मैंडलीव के आवर्ट नियम के लिए एक चनोती थी दूसरी समझ से आया थी कि एक तत्त से दूसरे तत्त की और आंग बढ़ना पर परमारु दरमान नेमेत रूप से नहीं बढ़ते हैं इसलिए अनमान लगाना कठिन हो गया है कि दो तत्तों के बी या सीमाय भी कर सकते हैं आप लोग इन कुश्चन को देख सकते हैं आप लोग अब बात करते हैं आवेवस्तित से बेवस्तित करना आधुनिक आवर्ट साइड़ी मैंडलीव की आवर्ट साइड़ी खतम हो थी अब जो नई आधुनिक समय की आवर्ट साइड़ी हैं इसे भ परिवतन किया गया तत्तों के गुर्धरम उनकी परमाडू संख्या का अवर्ध फलन होते हैं आप जादे हैं कि परमाडू संख्या थी हमें परमाडू की नाविक मेस्तित प्रोटोनों की संख्या का पता चलता है जब आप देखा होगा कि बात आती है परमाडू संख्या थी तो आप क्या मालू चलता है प्रोटोनों की संख्या का जो नाविक में रहते हैं तथा एक तत्य से दूसरे तत्य बढ़ने पर इसकी संख्या में एक की बढ़त्री होती है अरोई क्रमस्तित करने पर जो बरगी करण प्राप्त हुआ है उसे आधनी कावर सायनी कहा जाता है प्री सुद्यता से अनमान लगाया जा सकता है चलिए आँगे बर्ते ही क्रिया कलाप 5.3 देख लेते हैं आधुनिक आवर्सायनी में कोबाल टेवों निकल के स्थान कैसे निर्धारीत किये गए है आधुनिक आवर्सायनी में विभिन ने तत्तों के समस्थानिकों का स्थान कैसे सुन्चित किया गया है हम hydrogen की आसंगत, इस्तिती का चल्चा करेंगे, एक normal सी इस्तिती आप लोग समझे, एक समय आप देखते हैं कि जो rate आती है, इसका यूज कोई नहीं करता था जाता, आज आप देखिए कि इसका बेहतर यूज होने लगा है, और समय आने पर हो सकता है कि और इसका बेहतर यूज होने लगे, बैसे भी technology का है, पहले आप सोची कि हम लोग cycle से चलते थे, फिर आपने दिखाए कि बस आने लगी, इस तरह से train आने लगी, हवाय जाज, इस तरह से technology बदलती रही, तो नए नए दिमाख आती रहे, तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि मेंडली की आवर्सायणी म पूरी कर दी, ठीक है, वो इसलिए तो यह आई हुई थी, आदूनी का वर्सायणी में तत्तों की स्तिती की बात करें, तो आदूनी का वर्सायणी में 18 उर्द इस्तम हैं, जिने समूग कहा जाता है, और 7 इसमें 6 पंग्तियां देखने को मिलेगी, जिसे आप लोग आवर् में तत्तों की स्तिती किस बात पर लिवर्क करती है, क्रिया कलाब 5. क्वॉएन die अवर्थ साभी ऐसमूह में उपस्तित तत्तों विन्यास रिखी ही इन तत्तों के को मिल ला है इस रंग में आपको द देखने Kो मिलेगी इसमें आपको अथाथू देखने को मिलेगी इस सम्गोष अन्खया होगी कहेँ ना action और कि रेखा है अदाथू को अदाटुवां से अलग भी करते हैं तो इसमें आप देखेंगे कि यहां आपको क्या है अधातू है hydrogen यहां से सुरू होता है आपका hydrogen से क्या होता है सुरू फिर आप देखते हैं कि hydrogen के बाद आप helium फिर आप देखते हैं लीथियम बेर बेरिलियम ठीक है उसके बाद यहां boron, carbon, nitrogen, oxygen, philorine, neon इस तरह से आप लोग चलते हैं यह और एक last में आ तत्त, 170 वायव तत्त हैं ठीक है तो इन्हें आप लोग एक से दो बार पढ़ दीजिए बस ध्यान रखने के लिए सभी को रटना जरूरी मुझे नहीं लगता है कि रटना जरूरी है और वैसे भी आप लोग एक से दो बार पढ़ेंगे आराम से समझ में आ जाएगा यह क् आजाएगा आपको बस आपको धातो में भी याद रखना है और ओधातो और अदातो और यह आपको दिख राए है यह आपके अदातो हैं और यह ओदातो हो गए थोड़ा रड? से color में आपको और बाकि यह दातो हैं हुका है अधातो है precisamente और वरॉन यह और रखनों किया है यह आपको देखने को मिलेगी, यह भी आपकी अधातु है, लीथियम क्या है, यह आपकी अधातु है, ठीक है, लेंधिसाइड, देखें संधावन के बाद छूट गया था ना, लेंधिनाइड, यहाँ आपको अधावन, तर आप देखते हैं, इकत्तर तक, तर आप और 103 तर आप देखेंगे कि इन सभी तत्तों की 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 जाने पर कोसों की संख्या बढ़ती जाती है हाइडोजन की स्तिती की स्तिती अंश्चेत रहती है क्योंकि इसे पहले आवर्ड की समूव एक या फिर समूव सत्तर एकिसी में भी रखा जा सकता है क्या आप बता सकते हैं क्यों क्रिया क्लाब आप देखे लीजिए 5.5 को याद क्या इन सभी तत्तों कि स्योजगता इलेक्ट्रोन की संख्या समान है क्या इनके कोसों की संख्या समान है आप देखे देखेंगे कि इन दूसरे आवर्ड की तत्तों की स्योजगता इलेक्ट्रोन की संख्या तो भिन भिन है लेकिन इन में कोसों की संख्या समान है आप यह देखेंगे कि आवर्स में बाई और से दाई और जाने पर यदि परमाडू संख्या में एकाई की विद्धी होती है, तो सयोजक्ता इलक्टोनों की संख्या में भी एकाई विद्धी होती है, आप कह सकते हैं कि अध्यासित कोसों के समार्ण संख्या भाले विमिन तक्तों के परमाडू एक ही आवर्ट में इस्तित हैं से धर्राबורהश क्या है पहले दूसरे तीसरे यहाँ चोफे आवर्ट में कितने पत्त हैं बेवेन कच्चों में भरे जाने वाले इलेक्टोनों की संख्या की आधार पर हम इना आवर्तों में तत्तों की संख्या बता सकते हैं आगे की गक्चा में आप इस बारे में विस्तार से अध्यन करेंगे आप जानते हैं कि किसी कोस में इलेक्तरों की अधिक्तम संख्या एक सूथ 2N स्क्वार्टे पर निर्वर करती है जहां n नाविक से नियत कोस की संख्या नो दरसाता है कि कोस आप देखेंगे 2x1 इसक्वार्टि यानि कि बरावर 7行了 आवर्ट में दो तत्ताएंगे आपकी एलकुस में आप देखेंगे इसमें आठ दूसे आवर्ट में आपकी आठ तत्ता हैंगे तीसरे चौतरे पाचवे चटवे और साथवे आवर्ट में किरमसा आपको देखने को मिलेंगे आठ अठारे अठारे बत्तीस बत्तीस देखने को मिलेंगे इसका कारण आप सायोजक्ता इलक्रोनों द्वारा निर्धारित होती है। क्या आफ बता सकते हैं कि Mendalink tato इस कि मैंडली ने अपनी तत्रों की स्टती में sports का wanna तो सायोजक्ता य॥ा ने चाल को.. ता इलेक्ट्रॉन की संख्या से निर्धारिक होती है, तिरिया गला 5.6 को भी बढ़ लीगे, किसी तत्य के इलेक्ट्रोनिक विन्या से आप उसकी सहिवजक्ता का परिविल कलन कैसे करेंगे, परमाडु संख्या 12 बाले में एंगने सिय है वा परमाडु संख्या 16 बाले सलपर क्या होगी, इस पेकार पहले 20 तत्तों की सायुजगता, ज्याद कीजिए, आवर्ट में 22 से दाइवर जाने पर सायुजगता किस पेकार परिवर्तित होती है, संभू में उबर से नीचे जाने पर सायुजगता किस परिवर्तित होती है, पर्माडू साइच की बात करें, पर्म की पावर माइनस बारे एम है आई हम समूह तथा आवर साइट में परमाडल साइज की विर्णता का अध्येन करें क्रिया कलाक यसे भी देख लिए 5.7 को मुझे लगता है कि आप लोग इने पढ़ लें और निकल जाए एक से दो बात पढ़ लें क्योंकि इसमें आप लोग ज कुछ जानदा नॉलिज नहीं है क्यमिश्ट्री के बारे में तो एक तरह से या तो सीधा साहे आपको और मुझे लगता है कि इतना नहीं पूछा जाएगा कि आपको पूरी आवर साइटी लेखने के लिए आजाए समझ रहे हैं कि मैंस में आपको आंसर लेखने के लिए आ आवर्त में बाईयों से जाने पर करमाणुतिया कि अलेखने इलेक्ट्रों को नावी की ओर खीजता है जिसके परमारू का साइज घरता जाता है इसे भी देख लिए तर्थों के परमारू तरज्या में परिवतन का अध्यन कीजिए ता उन्हें आरुविख किरम में विवस्थित कीजिए इसी तर्थ का परमारू सबसे चोटा हो किसका सम्भू में उपर से नीचे जाने पर परमारू का साइच में कैसा परीवतन होगा। आप देखेंगे कि सम्भू में उपर से नीचे जाने पर परमारू का साइच में कैसा परीवतन होगा। एकात questions अगर आ गया हो तो मुश्किल से बरना मुझे इस तरह के questions कभी नहीं देखने को बिलेगे यह भली पूँच सकता है कि परमाणू का साइच उपर से नीचे जाने पर क्या होता है इस तरह के questions आप से ज़रूर पूँच सकता है या इंटर्व्य पूच लेगा है तो आपको याद रखना है कि समुव में उबर से नीचे जाने पर परमाणू का साइच बढ़ता है अगर आपसे पूँचे कि परमाणू तिज्या दाई और बाई से दाई और जाने पर क्या उधी बढ़ती है या गटती है यही मुझे लगता है कि पूच सकता है ऐसा इसलिए होता है कि उपकी नीचे जाने पर एक नया कोस जोड़ जाता है इससे नाविक तता सबसे बाहरी कोस के बीच की दूरी बढ़ जाती है और इस कारण नाविक का बेस बढ़ जाने के बाद भी परमाणू कसाई बढ़ जाता है धातवी एवम अधातवी कुरधरम की बात करें तो किरीया कलाव 5.9 को देख लिए तेवी तत्तनों की जाजकरण ने धातू ऐवम अधातू में वरकी कीड कीज़े साणी की किस और धातू है इस्तित है एन ये और एमजी जैसी धातू है साणी कि बायोर पर पर एवं किलूरीन जैसी अधातु में दायोर देखने को मिलेगी आपको मद में सिलीकन इस्तित हैं जिसे अर्धातु या पर उपधातु कहते हैं सिलीकन याद रखिए अर्धातु और उपधातु अर्धातु में जिनी जाती है या अधातु और धातु दोनों की गुर्धारम पिदर्शित करता है, इसलिए उपधातु कह देते हैं या अधातु, आधुनी का वर्सायनी में एक टेडी मेडी रेका धातु को अधातु से यलग करती है, इस रेका पर आने वाले पत्त बोरोन, सिलीकन, जर्मिनियम, आर्से प्रवित्ती होती है, अर्थात या विद्वध धनादमत होते हैं, क्या होते हैं, विद्वध धनादमत, इसे विदेक लिए क्रियागला 5.10 को समू में एलेक्ट्रोन त्यांगने की प्रवित्ती किस पेकार बलती है, आवर्थ में ये प्रवित्ती कैसे बलती है, आवर्थ जिसे जो साहयोजक्ता कोस के वाला प्रिभावी नाप नापकी आविस्व बढ़ता है तो आपको देखने को मिलेगा कि वाल वाल योटन धित्डून निकल जाते हैं ततना समुव में नीचे ही जाने पर बढ़ता है, दूसरी वर आप देखेंगे अधात्म होती है, उनमें इलेक्टोन गहर करके आवंद बनाने की प्रवित्ती होती है, आई इन गुर्णानों की बेवित्ता के बारे में जानकारी लगाती है, किरिया कलाब इसे देजी देख 5.11 को, आप 5.11 को, आप लोग जब किरिया कलाब को पढ़ते हैं, उसके बात जो लाइने दे रहती हैं, उन्हें थोड़ा अच्छे से पढ़ लिया करें, विद्धुत रिडात्मक्ता की प्रवित्ती के अनुसाद अधात्यों है, आवर्सायनी की दाहिनी और उपर की और दादू के ऑक्साइड कैसे होते हैं, चार की और दादू के ऑक्साइड सामानता अमलिय होते हैं, यही जारिकारी मुझे लगता है कि याद रखना चाहिए आपको, कौन सी कि दादू के ऑक्साइड कैसे होते हैं, चारिय प्रवित्ती के होते हैं, या आमलिय प्रवित्ती क आपको याद रखना चाहिए दाधातुमों के ऑकसाइड शार किये होते हैं और अधातुमों के ऑकसाइड सामनता अमली होते हैं इसके लिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ आपको मुसे यह आप लोग कुश्टेंस पर उठा के देख लिए कि कहां से कुश्टेंस पूचे जा रहे हैं आप लोग लगे मैंडली की फिर आवर साइडी या आधुनिक आवर साइडी रखने लगे रखने लगे तो मुझे लगता है कि रखने वाला समय खलतम हो गया है आपने क्या सीखा लाश्ट मैंसे भी पढ़ लिया गरिया तत्तों क कि उनके गुड़धर्मों में समानता की आदार पर बर्गी कीद किया गया है दोवे राइन ने तत्तों को त्रिक में बर्गी कीद किया जबकि निव लेंड्स ने अश्टक का सिद्धान दिया या पूंच लेगा कि अश्टक का सिद्धान किस ने दिया था और किस से समंध तो new lands काई और तक्तों के बरगी किद से Mandalik के तक्तों का उनके परमाड은दरमान के आरुई किरम और तफानी गोड़धरमों के आदार पर बरगी किद किया है या फिर कूँटलेगा आप से कि Mandalik ने तक्तों को किस के बरगी किद किया था तो याद रखे परमाडू द्रमान के आरोई किरम और रसायनी गोड़ धरम के आधार पर मैंडलीप ने आवसायनी में खाली स्थानों के आधार पर नए तत्यों की वज़दारी की थी एक तरह से आप समझें कि एक रूम आप लोग अलग अधक बना लीजे या खाली छोड़ दीजिए और बगल में आप से प्ट हो जाईए यही अंदाजा लगा कि कि आपके घर में एक नया मेंमर आएगा उसके लिए रूम हो जाएगा यही तो आप लोग भविस में एक तरह से प्लान बना के चलते हैं सी तरह होने भी किया तत्तों को परमाडू द्रमान के आरोही क्रम में विवस्तित करने से होने वाली विसंगितियां परमाडू संक्या के आरोही क्रम में विवस्तित करने से दूर हो जे गई हैं तत्तों के इस आधारवुद गुर्धरम अर्थात संक्या की खूझ मोजली ने की थी आधुनी कावर्सायणी में तत्तों को अठार हे बूर्ध पंगतियों जिन्य आवध केती हैं इस पेकार वेवस्तित तत्य पर्मानुसाइड सहयोजकता को सहयोजन्रबन, चमता ततना दात्विक अभी लक्षण जैसे गुर्धर्मों में आवर्धिता पिदर्शित करते हैं यह आपके कुश्चांस दिए गए हैं यहने भी आप लोग लगा लेना ठीक है और पीडिये आपकी बता चुका हूं कि आपके टेलीग्राम पर सभी राल दिए हैं देखे इसे भी आप लोग पढ़ सकते हैं अपने से पढ़ सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे लगता है क्योंकि देखे मैं भी कोई केमेश्टरी का गयाता नहीं हूं सब्सक्राइब कि मैं आपको गोहल की पिला दूँ तो इसलिए थोड़ा अच्छे से आप लोग खुद देखते रहे हैं एक से दो बाद चलिए आगे हम लोग मिलते हैं जैव पिक्रम में इसमें शुरूण के मुझे नहीं लगता है कि एक सांबान जानकारी के लिए काफी है इसमें आप देखेंगे आपको जो हकीकत में आपके कुश्टेंस पूंचे जाएंगे इन चेप्टरों से कुश्टेंस आपके आते रहते हैं ठीक है तो मिलते हैं आप लोग छटवी चेप्टर में जैव पिक्रम में चलिए को अब लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स के बारे में और इसमें हम लोग कच्छा दस्वी की विख्ञान देख रहे हैं कच्छा दस्वी की विख्ञान को आपके आपके खत्म चेप्टर आपके जैवे इसके जितनी भी आपकी PDF है वो सभी टेलिग्राम पर डाल दी है तो समय रहती हुए आप लोग क्या करिए का उन्हें डाउलोड कर लीजिए और जल्दी से जल्दी इसे मैं तो कहता हूँ कि बहुत जल्दी खतम कर दीजिए अभी आपका देखिए आप लोग की एक साल का टा पढ़ ली उसके बाद आप क्या किया करिए कि एम लक्षमी कांग पढ़ लीजिए उसके बाद लाश्ट में आप लोग अपने नोट्स जो भी बना रहे हैं उन्हें रिवीजन करके चले जाए ना ठीक है तो चलिए छटवे चेप्टर में आप लोग जानते है और पढ़ जानते हैं और जान लेते हैं कि वे सजीव हैं पौधों के बारे में हम कैसे जानेगे कि ये बे सजीव हैं हम मैं से कुछ कहेंगे कि ये हरे दिखते हैं लेकिन उन पौधों के बारे में क्या कहेंगे जिनकी पतियां हरीना होकर अनरग की होती हैं बे समय के साथ बिढ़ी भी करते हैं और अता हम कह सकते हैं कि बे सजीव हैं दूसरे सब्दों में हम सजीव के सा आमान प्रमाड के तौर पर कुछ गतियों पर विचार करते हैं, ये बिधी, संबंधी या फिर अन गतियां हो सकती हैं, लेकिन वह पौदे भी सजीव हैं, जिनमें बिधी परिलक्षित नहीं होती है, कुछ जन्तु सांस तो लेते हैं, परंतु जिनकी गति इस पर्ष्ट इसी के बारे में पढ़ेंगे हैं, अती सूप्च में स्केल पर होने वाले गतियां आँखों से दिखाई नहीं देती हैं, उधारन के लिए अड़ूंगों की गतियां, क्या यह आद्रस आडविक गति जीवन के लिए आवसक हैं, यदि हम एकिसन किसी विवसाई जिब बना हुआ है, कि विवास्तों में सजीव हैं, या फिर निजीव हैं, किस अवस्ता में नहीं रखा जाएं, जीवन के लिए आडविक गतियां क्यों आवस देखें आंके, पूर्ग कच्छा में हम देख चुके हैं, कि सजीव की सरचना सूसंगठित होती है, उनमें उतक हो स सरचना समय के साथ-साथ परियावन के पिरवाव के कारण बिक्टित होने लगती है, यदि ये विवस्ता तूटती है तो जीव और अधिक समय तक जीवित नहीं रहे पाएगा, अताहा जीवों के सरीर को मरमत तथा अनुरक्षन की आवसकता होती है, क्योंकि ये सभी सरचन अनुरक्षन पिक्रम होती है, आप लोग अगर अपने से भी अगर ध्यान से पढ़ते हैं और आराम से इनको जानते हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको समझ में ना है, क्योंकि ये बहुती साधरान सब्दों में पूरी बुक्स लिखे गई हैं, तो अच्छे से आप ध्यान से पढ़ते रहे हैं, चलिए तो सबसे पहले हम जानते हैं जैव पिक्रम क्या है, जीवों का अनुरक्षन का निंतर होना चाहिए, या उस समय भी चलता रहता है जब बे कोई विसेस काल नहीं करते हैं, जब हम सो रहे हैं, जब हम सो रहे हूं अत्पा कक्षा में बै करते हैं, जब बिक्रम कहलाते हैं, क्या कहते हैं इन्हें हम लोग, जब बिक्रम कहते हैं, क्योंकि छती, क्योंकि छती तथा टूट-पूट रोकने के लिए अनुरक्षन, अनुरक्षन पिक्रम की आवस्यक्ता होती है, और इसके लिए उन्हें उर्जा की आवस्यक्ता हो यदि उर्जा एकल जीब के सरीर के बाहर से आती है, इसलिए उर्जा के सरोत का बाहर से जीब के सरीर में इस्थानान्तरंड के लिए कोई पिक्रम होना चाहिए, क्या होना चाहिए, कोई पिक्रम, यदि पिक्रम होना चाहिए, इस उर्जा के सरोत को हम भोजन तथा सरीर के अ आवस्रक्ता होती है, क्योंकि पिदबी पर जीवन कार्वन आधारेत अडऊंगों पर निर्वर करता है. आप लोगोंने लाष्ट पिछले फोर्थ चेप्तर में आप लोगोंने कार्वन के बारे में काफी पढ़ा भी था, अता हाधिकांस खातपदार भी कार्वन आधारे थे इन कार्वन सरोतों की जटिलता के अनुसार विविद जीप विविद पिकार की ओसन पिक्रम को प्युक्त करते हैं अब आपकी समझ में आए गया होगा कि कार्वन कितना मात्पूर है आखित चुकि पर्यावन किसी एक जीप के नियंतर में नहीं है अता हा उर्जा के ये बाय सुरुत विविद पिकार की हो सकते हैं सरी के अंदर ईर्जा कि इन शुरोतो के विक्रन या पिद निर्मार की आवस्ता होती है जिससे है अंगता उर्जा के समाज सरोतों में परिवर्तित हो जाते हैं चाहिए विया है विभेन आडविक गतियों के लिए तथा विभेन जीब शरीर की अनुवरक्षा तथा शरीर की बिध्धी के लिए आवस्तक अड़ों की निर्मार में उपयोगी भी है इसके लिए शरीर के अंदर रसाणी का किरियाओं की एक सेंखला की आवस्तकता है अड़ों की विक्टन का कुछ सामान रसाणी को इपतिया है इसके लिए बहुत से जीब शरीर के बाहरी सरूत से ऑक्षिजन को गहर करना तथा कोशी का आवस्तकता हूं कि निर्मार में उनका उपयोग सुसंग कहलाता है वह तो आप सोचिए उसी तरह हाल है जिस तरह से आप जानते होंगे कि आप लोगोंने देखा होगा कि आप लोग कोई गाड़ी खरीकते हैं तो उसमें पैट्र डीजल लादना पड़ता है या आप चल पड़ती है वो तो उसी तरह इसका भी काम हमारे सरीर में भी आद खा जिकावटमा में अडिकाशबों की आप में रएठी है अता है इन्हे भोज हन्गरन करने के लिए काड़ादान कि पूर्थी नहीं कर सकते हैं। हम पहली भी देख चुके हैं, कि बहु कोस्की जीवों में विविन कार्यों को करने के लिए भिन्य-बिन अंग विसेश्टी किट हो सकते हैं, हो जाते हैं। हम इन विसीश्टी किट पूतकों से तथा जीव के सरीर में उनके संगठन से पर्चित हैं अताहाई इसमें कोई आश्चा नहीं है कि भोजन तथा ऑक्सीजन का अंतरगहण भी विशिष्टी के उतकों का कारिया परन्तु इससे एक समस्या पैदा होती है यक भी भोजन भी ऑक्सीजन का अंतरगहण कुछ विशिष्ट अंगों द्वार अब करियाओं में कार्वन सरोत तथा ऑक्सीजन का उपयों खूर्जा के लिए होता है तब ऐसे उत्वाद भी बनते हैं जो सरी की कुछिगाओं के लिए नाकेबल अनुपयों भी होते हैं बल्कि भी हानिकारग भी हो सकते हैं इन अपसिष्ट उत्वादों को सरी से बाहर सरी से बाहर निकालना अती आवस्थ होता है इस पर करम को हम उत्व सर्जन कहते हैं क्या कहते हैं यह अधि बहु कोशके जीवों में सरीर अभी कलपना के मूल नीमों का पालन किया जाता है तो उत्वादों के लिए विस्ष्ट उत्विक्सित हो जाते हैं और इसका अर्थ ह परिवहन पतंत किया आवस्था अवस्थ पदार्थों की कोशिकाओं से इस उत्व सर्जन उतक तक पहुंचाने की होती होगी अता हम आईए हम एक जीवन जीवन का अनुरक्षन करने वाले आवस्थ पिक्रम के बारे में एक एक करके विचार करते हैं तो आपने देख लिय आए सांस लेने की पिक्रिया भी देख लिया आप लोग ने एक कुछ कुछ कुश्चन से आप आप जो आपने पहराग्राफ पड़ा है इसी से सम्मंद देख लिए आप लोग अब बात करते हैं कोसंड इस सब्द भी आप लोग कापी चर्चा में सुनुते रहते हैं जब ह अपने से हमारे सरीर को भी उसी तरह की उख ये मतलव आप सुचीं वह जा लग से आ रहिए लेकिन हमारे अंदर जो आप खा रहे हैं दोध का रहे हैं या कोई भी आप रोटीन ले रहे हैं व्धान बढ smashing यहांत है, उरधा के लिए धुस्टिती, में जब हम कोई आवसी करिया किलाम नहीं कर रहे हैं, हमारे स्रीर में क्रम की इस्टिती के अनुरक्षाइन करने के लिए उरजा करे сист़ कि आव सकता होती है, विद्धी विकास प्रोटीन संसलेशन आधी में हमें बाहर से भी पदार्थों की आप सकता होती है यदि उर्जा का सरोत तथा पदार्थ जो हम खाते हैं वह भोजा है एक बात और आपको बता दें कि हो सकता है देखिए अभी भी कैपसूल ऐसे कई आते हैं तेस, चालीस, पचास, साथ जितना भी आपका है एक समय मुझे लगता है कि यसा भी आजाएगा कि कैपसूल आपको रहेगा आप दो-चार कैप्सुल ठाइए, आपका दिन भर का ठाना पूरती हो जाएगा, पूरती हो जाएगे, देखिए ऐसा संभा हो हो सकता है, और अभी भी हो रहा है कई जगे, इस तरह की, ठीक है, तो ऐसा देखने को मिलेगा, सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं, ज कुछे जीव अकारवनिक सुरोतों से कार्वन टाय अपसाइट, तो जलके रूम में सर्व पदार्थ प्राप्त करते हैं, यह जीव सौपोसी है, जिनमें सभी भरे, पौधे, और कुछ जीवांडू सामेल है, यादि अन्य जीव जटेल पदार्थों का उप्योग करते हैं इंजटिल पदार्थों को सल्व बनाने में खंडित, पदार्थों में खंडित करना अनिवार है, ताकि यह जीव के समारक्चन तथा विद्धी में फिरयोग्त हो सकें, इसे पराप्त करने के लिए जैब, जीव जैब उत्पेरक का उप्योग करते हैं, जिने हम लोग सौपोसी जीव में समलित होते हैं, आप देखें प्रोटीन आप ले रहे हैं, यह भी तो कई इससों में बढ़ता है, आप एक तरह से आप कहिए कि प्रोटीन जटिल पदायत है, कोई एक तरह से सरल पदायत नहीं है, इसका पाचन होता है, उसके तरफ उर्जा उसके बात आप देखेंगे, उर्जा में एक तरह से कनवर्ट होता है, अब बात करते हैं, आप लोग सौपोसी पोसन, सौपोसी पोसन, सौपोसी जीव की कारवन तथा उर्जा की आप सकता है, प्रिकास संसलेशन द्वारा पूरी होती है, किसके द्वारा प्रिकास संसलेशन, इसे त जो आप oxygen लेते हैं, उसके बाद आपने देखा होगा carbon dioxide छोड़ देते हैं CO2, तो भो भी कोई उपयोग करता है, जिस तरह से आप oxygen उपयोग कर रहे हैं, वो भी इसका भी उपयोग होता है, आप लोग कहते हैं कि carbon dioxide पूरी तरह से खत्म हो जाए, तो आप यह नहीं कह सकते हैं जीबन पर भी खतरा मढ़राने लगेगा, जो सूर के पिकास तता के लोरोफिल की उपस्तिती में कार्गो हैड्रेट में परिवर्तित कर दिये जाते हैं, कार्गो हैड्रेट पौधिट, पौधों को उड़जा पिदान करने में पेउप्त होते हैं, अंगले अनभाग में ह अध्यन करेंगे कि यह कैसे होता है, जो कार्गो हैड्रेट तुरंद पेउप्त नहीं होते हैं, उन्हें मंड की रूम में संचित कर लिया जाता है, यह रक्षित आंत्रिक उर्जा की तरह कार करेगा, तथा पौधि द्वारा अवसक्त अनुसार पेउप्त कर लिया जाता ह कुछ इसी तरह कि इस्तिती हमारे अंदर भी देखी जाती है, हमारे द्वारा खाये गए गोजन से वियुदपन उर्जा का कुछ भाग हमारे शरीर में गिलाई गोजन की रूम में संचित हो जाता है, यह आप देख देए हैं, एक पक्ती की अनपरस्थ कार्ट, आप लोग इसी तरह हमारे शरीर में भी आप देखते हैं, धमनी होती है, सिरा भी होती है, समझे है, तो उसी तरह हाल है, आप मद्य सिरा हो गया, पर्ड पटल सिरा, मॉमी क्यूटीकल, उपरील, भायतोचा, ठीक है, एक तरह से आप कहिए कि पक्ती का यह, आप द्वार कुच का, बा आपना मतलब पौधों में भी एक तरह से जान रहें, बस आप उनकी जान को नहीं समझ पा रहे हैं, यहां भी देख लिएगे 6 से CO2, पिलस 12H2O, यानि कि बार है H2O, किलोरुपिल और सूर का पिकास, इनका उपयोग करते हैं, फिर बदलेंगे ग्लूकोज में, C6H12, O6, आप लोगों में भी बदल रहे हैं, और 6H2O जल भी, आप लोगों देखेंगे एक बात और हमेसा, क्या बात, वो बात यह है कि आपने देखा है कि यहां कारवनदाई ऑकसाइड का उपयों किया है पौधों ने, सूर की उपस्तिती में, किलोरुपिल, उसके बाद आप ले फेंपड़ा है, इसका एक भाग पेडों पर टंगा हुआ है, यहीं सोच लिए, जैसे आप ऑकसीजन लेते हैं, कारवनदाई ऑकसाइड में बदल देते हैं, आपका फेंपड़ा यहे यह यह लंक्स, आपका कहा है पेड, पेड क्या कर रहे हैं, कि यह कारवनदाई तो आपको समझना है ज्यांदा दिमाग मत दोहराईए का मुझे लगता है आप आराम से सुनते हैं तो मुझे लगता है सब कुछ याद आ जाएगा ठीक है तो एक किलोरॉफिल द्वारा पेकास हूर्जा को असुसित करता है और पेकास हूर्जा को रसायनिक हूर्जा में दूसरा हो उधारन के लिए मरूद भित पौधे रात्री में कारवन डाय उपसाइड लेते हैं और एक मध्यस्त उत्पात बनाते हैं दिन में एक कलोरॉफिल ओर्जा उसुसित करके अंतिम उत्पात बनाते हैं आईए हम देखते हैं कि उपेक तभी किरिया का पितेग घट के लिए किस पिकार आवसरी है यदि आप ध्यान पूर्बक एक पत्ती की अनुपरश्ट कार्ट का सुप्षम धर्सी द्वारा अवलुकन करेंगे तो आप नोट करेंगे कि कोशिकाओं में हरे रंग हरे रंग के बिन्दू दिखाई बिन्दू दिखाई देते हैं यह हरे बिन्दू कोशी का आंग है क्या है कोशी का आंग है जिने किलोरोफिलाश्ट कहते हैं इनमें आपको किलोरोफिल होता है आए आए हम एक किरिया कलाब करते हैं जो दरसाता है कि पिकास संसेशन के लिए किलोरोफिल आवस्ते है याद रखी एक बात और हमेसा याद रखी जो आपके क्रिया कलाप है इन्हें आप लोगों को पढ़ना है क्या करना है पढ़ना है करते कभी नहीं बैठना है आपको मालूँ चला कि आप लोग करते बैठ गए हैं, सालों यही में इसी में गुजर गए आपके, तो आप लोगों को यही नहीं करना है, आपको आराम से पढ़ के निकल जाना है, गंबले में लगा एक सब लित पत्ती बाला पौधा लीजिए, उधारन के लिए मनी या फिर कॉटन का पौधा, इसका कॉटन का पौधा, पौधी को तीन दिन अंधेरी कमरे में रखिए ताकि उसका संपूर मंड प्यूक्त हो जाए, आप पौधी को लगवक 6 घंटे के लिए सूर के पिकास में रखिए, कहां सूर के पिकास में रखना है आपको, पौधी से पत्ति तोड़ लीजे, पौधिस से एक पत्ति तोड़ लीजे, इसमें हरे भाग को अंकित करिए और उन्हें एक कागज पर्ट्रेस कर लीजे, कुछ मिनिट के लिए इस पत्ती को उबलते पानी में डाल दीजे, इसके बास इसे के एलकुहल से भरे बीकर में डूबू दीज अभ शुक्त मिनेट के लिए इस पती को आयोडीन के Тणूमेलीयन में चाहिए। पती को बाँने के निकालın कर उसके आयोडीन को डोल ड means पती की रन्ग को आउलोकन कीजिये। और प्यारा में पती का जो ट्रेस्थ किया था उस से इस आपको पढ़ना है और नीचे जो पैरागर आप दिया जाता है इसके बाद के दिया लाग के बाद इसे बड़े ध्यान से पढ़ लिया पर लिया क्योंकि इसका निश्का सिती में छुपा रहता है यहां दो पत्तियां दी गए है ए और भी सब लिद पत्ति ए मंड पर एक्षण से पहले और मंड पर एक्षण के बाद ए है आपकी अब हम अध्यन करते हैं कि पहुत ही कार्बन डाई उकसाड कैसे प्राप करते हैं कप्छा नौबी में हमने रंद की चर्चा की थी किसकी दो आर कुछ का होगी यह आपको दिखाएगा रंद यह हरित लवक देखाएगा हरित लवक उसके बाद खुला तन खुला हुआ है ठीक यह बंद रंद होगा है क्या हुगा है बंद रंद इसके बाद आप देखेंगे इसमें प्राय युगी व्योस्था पोटेसियम प्रोकसाइड के बिना भी है ठीक है यह इसके साथ है जो पत्ती की सतय पर सोग चिंद होते हैं प्रकास संसेशन के लिए गयसों का अधिकास आधान परण इनी चिंदों के द्वारा होता है लेकिन यहां यह जानना भी आप सकते है कि गयसों का आधान परण तनी जड़ की और करण परण परण चिंदों के लिए करण डायुकसाइड की आभश्ण परण परण इस तरह आधान परण और हमको लेते हैं तो वह रहे जब जाता है तो ठीकit देश्चनल जाती है इस तरह जबर कोश्क scrut अगर्क बंद हो जाते हैां इस तरह सी आगे चलते हैं लोग किरिया कलाप 6.2 को भी देख लेते हैं लगवक्त समाना कारी की गंबले में लगे दो पोधी लीजे तेन दिन तक उन्हें अंधेरे में कमरे में रखे अप्पे देग पोधी को अलग-अलग काच की काच की पटीका पर रखे हैं आज की पटीका पर रख अनुसार दोनों पोधों को अलग-अलग बेल जार से ठक दीजे जार के तली को सील करने के लिए काच पटीका का बैसली लगा दीजे इससे प्रेयोग वायुरोधी हो जाता है और लगभग दो घंटे के लिए बोधी को सूर के फिकास में रखे हैं और पितेग पोधी से ए निसकास निकालते हैं इस तरह बताया था ना आप लोगों को यह आप देखेंगे पोटिस्यम हाइड्रोकसाइड बात गिलास में और यह आपका पोटिस्यम हाइड्रोकसाइड के बिना है इसमें क्या निसकास में निकलता है उपियोग दोनों के रियाकलाब के आदार पर क जा हम ऐसा प्रियोप कर सकते हैं, जिसमें विदर्सित हो सके हैं, लेकिन उन्हें भी अपने शरी के निर्माट के लिए अनकची सामद भी के आवसकता होती हैं, इस थलिए पोधी पिकास संसरेशन के लिए आवसक जल की पूरती जड़ों द्वारा मिट्टी में उपस जल की आवसकता हैं, नाइट्रोजन, फॉस्पोरस, लोहा, मैगनेसियम सरी के अनपदार्थ भी मिट्टी के लिए मिट्टी से लिए जाते हैं, नाइट्रोजन एक आवसक तत्थ है, जिसका उपयोग प्रोटीन तत्था अन एयोगिकों के संसलेशन में किया जाता है, इसे पदार्थों के रूम में दिया जाता है, जिन्हें जिवाडू, बायुमंडली ये नाइट्रोजन से बनाते हैं, एक बात आप लोगों सोचें, आप लोगों जैसे आरेन की कमी है, तो आपके आप आलक ले लेते हैं, ठीक हैं, लेकिन पोधों की यही इस्तिती है, उन्हें अब बात करते हैं, बिसम पोशी पोशन, बिसम पोशी पोशन, पिदेग जीव अपने पर्यावन के लिए अनकूलेत है, और भोजन की स्वरूप और स्वरूप इमां उपलबदिता की आदर पोशन की विदी बिभिन पिकार की हो सकती है, इसके अतरिक्तिया जीव के भोज गरन करने के डंग पर भी निर्वर करते हैं, उधारन के लिए यदि भोजन स्वरूप अचल है, जैसे की घास या गती सीर्फ, जैसे की हिरन दोनों पिकार के भोजन का अभी गम का तरीका बिन बिन है, तथा गायबा सेर्फ इस पोशब उपकेयों का उपयों करते हैं, जी और फपूंगी ईष्ट मस्रोम आधी कवक इसके उधारन है, अन्य जीव संपूर भोजन भोजपदात का अंतरगेंड करते हैं, उनका पाचन सरीर के अंदर होता है, आप लोग तो देखते हैं, आप लोग एक तरह से यही काम करते हैं, जीव द्वारा किस पेकार भोजन का अंतरगेंड किया जाए और उसके पाचन की विदी उसके सरीर की अभी कल्पना तथा कारसली पर निर्भर करते हैं, धास फल की मचली या कर मिट खरगोस खाने वाली जन्तूओं के अंतर, अंतर के बारे में आप क्या सोचें, कुछ अन्य जीव पौदों और जन्तूओं को बिना मारे उनकी पोसन पराथ करते हैं, या पोसक युक्त अमरबेल, किलनी, जूब, लीज, फीता किर्मी, सरी के बहुसे जीवों द्वारा प्युक्त होती हैं, अब बात करते हैं, जीव अपना पोसन कैसे पराथ करते हैं, कौन? जीव अपना पोसन कैसे पराथ करते हैं? यह कि भोजन और उसकी अंतरगेहन की विदी भिन्द है क्या है भिन्द में अता गुवहिशन जीवों में पाचमन तुक भिन्द भिन्ध में एक खोब जाते என आ अधारन की जटिलता बढ़ने की साथ साथ बिभेनिकार करने वाले अंग बिसिट हो जाते हैं उधारन के लिए अमीवा कोस्किय सताय से अंगली जैसी आस्थाई प्रिवर्थ की मदस्ति भोजन गेहन करता है यह प्रिवर्थ भोजन की कड़ों को गेह लेते हैं और संगलीद होकर खाधरिकतिका बनाते हैं इस तरह से अभिवहा-वे पोशन इसमें आप देख सकते हैं 6.5 में के अन्दरग हो गया खाध कर हो गया यह पदा पूटपाद हो गया, खाद रिक्तिक्का खाद करण हो गया, लाश्ट महीं ती है, एवीडी, एवीडी, इस तरह से, खाद रिक्तिक्का के अंदर जटिल पदार्थों का विक्टन सरल पदार्थों में किया जाता है, और एक कोशिका द्रम में विस्तरित हो जाते है बचा हुआ अपक्च क्या है बचा हुआ अपक्च मतलब जो पच नहीं पाए कोशिका की स्त्य गती करता है और सरीव से वहार निश्क समाइक स्किप कर दिया जाता है जो कोशिका की पूरी सतय को धकी होते हैं अब सबसे मतमूर अगर आप से questions पूचा जाता है तो आप सको देखने को मिलेगा मनुस्त में पोस्ट मनुस्त से जुड़ी हुई जो विग्यान है इसी से आपके questions बायलोजी जिसे आप कह देते हैं इसमें आपका इसी से questions आपको आदेखतर देखने को मिलते हैं आहानल मुलूप से मुए से गुदातक विस्तरिद एक लंबी नली है चित्त 6.6 में हम इस नली के विभन भागों को देख सकते हैं जो भोजन हमारे सरीर में एक बार तरविष्ट हो जाता है उसका क्या होता है हम यहां इस पे क्रम की चच्चा करेंगे क्रिया कलाप 6.3 को देखने से पहले हम लोग एक बार इसे भी देख लेते हैं देखिए हैं यह आपकी जीव यानि की जीवा उसके बाद मुहें, मुखगुआ, क्रसिका ठीक है, नली एक तरई यह आप लोगों को बताया था ने कि एक तरई से आपके धमिया हैं, सिराएं हैं, खून के लिए इस दरह से कुछ आपके यह पाईप टाइप का यह आपकी भोजन को आपके सरीर में कहां ताहं कहां तक पहुँचाना है यह आपका आमसाय होगा, यह आपका चुद्रांत हो गया, ठीक है यह आपका बहद्रांत हो गया, कोलोन जिसे कहते हैं, एक गुदार द्वार और परिसिक, परिसिस का ए, आपकी यह यक्रित हो गया, पितनली है यह क्या है, पितनली है और परिसिस का होगी यह अक्रित हो गया अगनास है देखी रहे हैं आप लोग ठीक है उसके बाद आप डाइक टाउं ऊपर ए यह आपका जैसे प्लेट टाइप की लगी हुए इसी की बात कर रहा हूं ठीक है यहां से चलना है और यहां तर पहुंचते हुए एक तरह से आप गाड़ी में पेट्रल ठंकी में दालती है और पहुंचके कहां से निकल जाता है पीसे से आप देखते हैं दुआ बंकी निकल जाता है तो उसी की बात कर रहा हूं ठीक है चलिए इस क्रिया कलाप को हम लोग जान लेते हैं फिर आंगे और बात करेंगे क्रिया कलाप 6.3 एक लेकिती से दो परक्नली ए और बी में लीजे ए और बी में लीजे परक्नली ये में 1 ml लाड डालिए दोनों परक्नलीयों को 20-30 मिनट तक सांथ चोड़ दीए अब पर देख परक्नली में कुछ पून तनू आयोडीन घोल गोल की डालिए किस परक्नली में आपको रंग में परिवतन दिखाई दे रहा है और दोनों परक्नलीयों में मंडी की उपस्तिती के बारे में यह क्या एंगित करता है यह लार की मंड़ पर क्रिया के बारे में क्या दरसाता है क्रिया के बारे में क्या दरसाता है हम तरह तरह के भोजन खाते हैं, क्या करते हैं, तरह तरह के भोजन खाते हैं, यह तो आप लोगों को पता होगा कि यह भी बता रहा है, जिन्हें उसी भोजन नली से गुजरना होता है, प्राक्तिक रूप से भोजन को एक प्रक्रम से गुजरना होता है, जिससे हुआ है उसी प्रक्रम के छोटे छोटे कड़ों में बदल जाता है, इसे हम दातों से चबाकर पूरा कर लेते हैं, क्या दातों का एक तरह सी महत्त इसी भी है, क्योंकि आहर का आस्तर बहुत कॉमल होता है, अता भोजन को गीला किया जाता है, ताकि इसका मार्ग आसान हो जाए, जब हम आस्तों में केवल जल नहीं है, जो आप देखते हैं, यह जल नहीं है, लाल गरंथी से निकलने वाला एक रस है, जिसे आप लाला रस या फिर लार कहते हैं, क्या करते हैं, लाला रस या फिर रार लार कहते हैं, जिस बहुजन को हम खाते हैं, उसका दूसरा पहलू, उसकी जटल रचना है यदि इसका आउसोसंड अहार नाल द्वारा करना है तो इसे चोटे अड़ों में खंडी करना होता है यह काम जय उत्पेरक द्वारा किया जाता है जिने हम इंजाइम कहते हैं एक तरह से वही है आप लोग देखते होंगे कि आप लोगोंने अगर गाउं से आ चूले में खिली जलते रहे है एक तरह से आप पेड को जटल माल लेजिए आपको अगर सर्व पदात्रों में बाटना है तो उसे काट काट के आप छोटी-छोटी टुकड़े करते हैं फिर आप चूले में उससे रोटियां पकाते रहते हैं या जो भी काम होता है वो करते रहते हैं आप लोग तो इसी तरह आपका क्या करता है जो इंजाय में ये क्या करता है कि जैव उत्पेरक होता है वर इसके जो एक तरह से जटल होते हैं उन्हें सर्ल में बदल देता है खंडित करके और ये पाचन में साहिक हो जाता है लार में ये एक आपको इंजाय में हो पूरी तरः मिला देती है क्या करती है मिला देती है आहार नली के हर भाग में भोजन की नीटी रोप नेमित रूप से नेमित रूप고32 गती सही डंड सही डंड से क्रिमिट थोने के लिए आवस्ते है यह कर्मा कुंचन गतिपूरी भोजन अली में होती है और मुझ से आमासे तक भोजन गरिश्ती का याथर ऐसो फेगस द्वारा ले जाए जबता है और आमासे यह बिहत अंग है क्या है बिहत अंग है आमासे की पेसिया भीती भोजन को अन्य पाचक अरसों के साथ मिर्सित करने में सहाइक होती है क्या होती है सहाइक होती है एक तरह से मुझे लगता है कि आपको समझना है तो आप सरीर को अपनी एक मसीन की तरह समझे न कि मसीन में भी आपका अपना अपना काम है उसी तरह आपका सरीर में भी कुछ ना कुछ काम है, यह पाचन कार आवसे की वीक्ति में उपस्तित जटर गरंतियों के द्वारा संपन होते हैं, यह हाइडोकलोरिक अमल, SCL, एक प्रोटीन पाचक इंजाइम पैपसिन या सलेस्मा का सरावन यानि की उत्पन करता है, हाइडोकलोरिक अमल एक अमली एक माध्यम जट त्यार करता है, जो पैपसिन इंजाइम को की क्रिया में साहिक होता है, किसके पैपसिन, आपके विचार में अमल और, अमल और कौन सा कार करता है, सामान परिस्तितियों में सेलेस्मा, आमासे के आंतरिक, आस्तर की अमल से रक्षा करता है, हमने बहुदाल वैस को को, हमने अमलता की सिकायत करते हुए सुना होगा, एस ऐली की आपकी हाइड्रो कलोरिक अमल होता है इसाही क कारन होती है, इसमें क्या होता है जलन महिसूत होती है, acidity हो गया है, कई बार आप लोग सुनते रहते हैं, अमलता तो नहीं सुनते होंगे, लेंगे acidity जरूर सुनते होंगे, क्या इसका संबंध उप्योग तो वाइडित विशाय से तो नहीं है, तो आपने देखा है, ब्रोकलोरिक अमलत से होता है इसका संबंध उसी से, ठीक है, आमासे से भूजन जब छुद्रांत में प्रविश करता है, यह आउरोधनी पेसी द्वारा नियन्तित होती है, छुद्रांत आहार नाल का सबसे बड़ा, सबसे लंबा भाग है, अत्यदी कॉंडलीत होने के कारण यह सहंद इस्थान में अवस्तित होती है, बेभिने जन्तों में चुद्रांत की लंबाई उनके भूजन की पिकार की अनुसार अलंगलग होती है, गहास खाने वाले इस अगाहरी का सेलूलोज पाजाने के लिए लंबी चुद्रांत की आउस्तित होती है, और याद रखे हम लोगों में खास नहीं पचा सकते हैं, क्यों नहीं क्योंकि सेलूलोज की हम लोगों में कमी होती है, मास का पाचन स्वरल है अतहा बाग जैसे मासाहरी की छुद्रान छोटी होती है तो आप समझे कि गहां सखाना कठे है मास खाना स्वरल है समझ रहे हैं आप लोग कि मतलब मासाहरी को मास का पाचन करना स्वरल है और जो कहां से इसका पाचन करना कठे है तिसे भी आपगों जान सकते हैं चुध्द्रांद कार्वोहिडेट डेट प्रोटीन व्सा की पूर पाचन का स्थाले कौन सार चुध्रांद और इस कार के लिए यह एक क्रित यह क्रित तत्lection अग्नाष्हेस सरावन फ्राग करती है क्या करती है सरावन प्राग करती है आमासे से आने वाला बुजन अमलिय और अगना से एक इंजायम की क्रिया क्रिया के लिए इसे छारिय बना बनाया जाता है यक्रस इस रावित फित्रस इस कार को करते हैं करता है यह कार वसा पर क्रिया करने के लिए अतरिक्त है चुद्रान्त में वसा वड़ी कोछ गोलिकाओं की रोम में होता है जिससे उस पर इन्जायम का कार करना मुश्किल हो जाता है पित्र लवड उन्हें छोटी गोलिकाओं में खंडित क्या करता है खंडित कर देता है जिससे इन्जायम की क्रिया सिल्था बढ़ जाती है यह सावन का मेल पर MLC करन की तरह ही है क्या है सावन का मेल पर MLC करन की तरह ही है जिसके विसाय में हम अध्याय चार में बिस्तार से पढ़ चुके लिए अगना सहे अगना सहीक रस का सरावन भी करता है अगना सहे जो अगना सहीक रस आप सुनते हैं ये आपके अगनासए के द्वारा शरावन यानि की उत्पन होता है जिसमें प्रोटीन के पाचन के लिए टेपसिंग इंजायम होती है और MLC करन वसा का पाचन करने के लिए लाइपेज इंजायम होती है चुद्रान्द की बीती में ग्रंती होती है जो आत्रस सरावित करती है और इसमें उपस्तित इंजायें आंत में प्रोटीन को अमीनोमल और जटल कारवाईडोट को ग्लूकोच में तथा वसागो वसामल और ग्रिलिस्रॉल में परिवर्दित कर देती है कई बार आपका लोगों को सुनना है बस पढ़ते जाना है निकल जाना है पांचित भोजन को हाथ की बीती आउसोसित कर लेती है चुद्रान्द की आंत्रिक आस्तर पर अनेग अंगली जैसी प्रवर्द होती है जिन्हें दीर्ग रॉम कहते है यह आउसोसन का सती ही छितपल बढ़ा देती है दीर्ग रॉम में रोधिर वाहिकाओं की बहुतायत होती है जो भोजन को असोसित करके सरीर की पित्रेक कोशिका तक पहुंचाती है और यहां इसका उपयोग और नए उत्कों के निर्मार और पुराने उत्कों की मरम्मत में होता है बिना पचा भोजन बेहदान्त में भ गुदा द्वारे सही के बहर कर दिया जाता है इस वजपदार्त का वही चिंपन आपका गुदा खुदा और द्वर्णी द्वार Snेंतिrit किया जाता है तो आम लोग पिलाने कहां से देट्स व से पिलुञ थी सरूलु हुए थैं आर भोजन निकालकर क्यां गोंग फ़र यह कि सने सने मिधू करण के कारण होता है इसका प्यारम होता है जब जीवानु सरकरा पर किया करकी आमल बनाते हैं तब एनिमल मिधू या फिर बिखनी करण हो जाता है अलेक जीवानु को इसका खाद करणों के साथ मिलकर दांकों पर चिपक कर दंध पिलाग बना देते हैं और दाप को डख लेता है, इसलिए लार अमल को उदासीन करने के लिए दंत सतय पर नहीं पहुंचवाती है, इससे पहले कि जिवानों अमल पैदा करें, भोजन परांद दातों में बुरस करने में प्लंक हट जाता है, या अट जाता है प्लंक, और यदि अनुपाचित रहता है, तो सोक्षम जीव मज्या में प्रवेश्ट कर सकते हैं, और जलन का संकमर कर सकते हैं, और इसी से आप देखते हैं, दंत्च होने लगता है, यह भी आपके कुश्चन से, इसी से संबंदित जो हम लोगोंने उपर आपका पपिक पड़ा हुए है, तो आप देख सकते हैं, ठ आप सोसन देख लीजे, सांस लेना यानी की सीधा हज़ा, तो चलिए किरिया कलाप 6.4 पर पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसे देखेंगे, वह आंगी बढ़ेंगे, एक परनक्नली में ताजा तयार किया हुए है, चूने का पानी लेजे, इस चूने के पानी में निस्वास द्वारा निकली बायू परवाहित कीजिए, नोट कीजिए कि चूने के पानी को दुदिया होने में कितना समय लगता है, एक सिरेंज या पिछकारी द्वारा दूसरी परनक्नली में ताजा चूने का पानी लेकर बायू परवाहित करते हैं, नोट कीजिए कि इस बाद चू NCEIT को बड़ी कहानी की तरह पढ़िए क्या होगा इसमें सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको कुछ ऐसा नहीं रहेगा जो समझ में ना आए ठीक है देख लिए आप लो एक चितको नली का परक्नली में चूने के पानी पिछकारी रवल नली का चूने का पानी चूने के पानी में निस्वास द्वारा बायू प्रभावित प्रभाहित हो रहे है चूने के पानी में बायू पिछकारी सिरिंड द्वारा प्रभाहित की जा रहे है किरेया कलाप 6.5 किसी फल या रस या चीनी कभूल लेकर उसमें कुछ इष्ट डालिए एक छिद्धे वाली कॉर्क लगी परक नली में इस प्रिवतन को तथा इस परिवतन में लगने वाले समय के आउलोगन को नोट कीजिए केड़बन के उत्पाधन के बारे में हम क्या दर्स आते हैं कई लोग कहते हैं कि सर किताब क्यों लेती हो पढ़ाने के लिए आप लोग ही सोची आपको क्रियाकला भी दिखाई देते हैं आपको यह तो मालू है कि क्या क्या पढ़ना है यह तो मालू हो जाना चाहिए मुझे लगता है कि इस समय पेपर कोई कठें नहीं है कोई भी एक ज लक्ष्मीकानथ से खरी है. उसे वह उनॐ ने खरीद के लिए लेकिन आप वह बीच में फच्च जो का हैं. अब यही सोच पा रहा हैं। कि कोंसे दिचार नाइ हो गायें आप वी專業 पहुंचे? तो इसलिए कमसे कम मैं बुक्स इसलिए ले रहा हूँ, मैं भी short notes बनाके आपको बता सकता हूँ, लेकिन कमसे कम आपको मालूत होना चाहिए कि करिया कलाब नहीं पढ़ना है, इसमें आपको बीधना नहीं है, आपको निकल जाना है पड़की, इसका मतलब यही बता रहा पिछली अनुभाग में हम जीवों में पोसंड परचाज कर चुके हैं, जिन खादपदारतों का अंतरगेंट पोसंड क्रम में लिये होता है, कोई शी काएं उनका उपयोग बिभिन जैप पिक्रम के लिए उर्जा पिदान करने के लिए करते हैं, बिभित जीव, इससे भि दूसरे पत का उपयुक्त करते हैं, जिसमें ऑक्सीजन पयुक्त नहीं होती है, ऑक्सीजन पयुक्त नहीं होती है, चित 6.4, 6.8, किसका 6.8, कहां है 6.8, यह आप देखिए, बिभिन पत्थों द्वारे ग्ल्यूकोज का भी खंड़, यह आप काफी जब आप लोग कोचिं करते होंगे, तब इस चित को बनवाते होंगे, सर आपके, ठीक है, क्या करते होंगे, सर बनवाते होंगे, गिलूकोच, 6 कार्वन अडू, कोच का द्रम में इसके गिलिया कर रहा है, उसके बाद आप देखिएंगे, पायरोवीट, तीन बायू में अडू, ठीक है, की उपस्तिती नहीं है, एस्ट में, एथेनोल पिलस कार्वन डाई ऑक्साइड, ओर्जा, दो कार्वन अडू, कितने, दो कार्वन अडू, उसके बाद ऑक्सीजन का आभाव हो यहां भी, हमारी पैसी कोचका में, लेटेकमल और ओर्जा, पिलस तीन अडू, ऑक्सीजन की उपस्तिती की ऑक्सीजन है, माईडू का इंडिया में, उपस्तिते थे, कार्वन डाई ऑक्साइड, जल और ओर्जा, तो यह सबसे बहतर इस्तिती में आपको पहुंचा देता है, इन सभी अवस्थाओं में पहला चलन गिलुकोच, एक 6 कार्वन वाले, अडू का 3 कार्व की समय इस्ट में होता है, क्योंकि यह पिक्रम वायू, ऑक्सीजन की अनुवस्तिती में होता है, इसे आवायू यह सुसन कहते हैं, क्या कहते हैं, आवायू यह सुसन कहते हैं, पायरोवेट का विकंडन ऑक्सीजन का उपयोग करके माईट्रो काइंडिया में होता है, यह प यानि कि बायू की उपस्तिती में औक चिबहुत अधिक होता है कभी-कभी जब हमारी पेसी कुछ काउम में oxygen का आभावो होता है तो पायुवेट की मिखंडन के लिए दूसरा पत अपनाइय जाता हो यहां पायरूवेट एक अनय तीन कारवन बाले अणू लेक्टिक हमले में प्रयोड़ते है हो जाता है अचानक किसी फिक्रिया के होने से हमारी पेसियों में ह during his े दिर्मार होना कैंप का कारण हो सकता है इसे एक बार और देख लीजिए आ अच्छे से अब बाट करते हैं हम लोग कोशी के कोश्किय सुसंद द्वारा मोचित उर्जा ततकाली एटीपी क्या एटीपी नामक अडू के संसिलेशन में प्योक्त हो जाती है जो कोशी काओं की अन किरियाओं के लिए इनन की तरह प्योक्त होता है एटीपी के विखंडन में एक निश्चित मात्रा में उजाब मुश्यत होती है जो कोशी का के अंदर होने बाले अंतरो रोसमी क्रियाओं का परिचालन करती है एटीपी ये नाम भी आप लोग काफी सुनते रहते हैं अधिकांस को इसकी है प्यक्रम के लिए एटीपी उजा मुद्रा है क्या है मुद्रा है सोसन प्यक्रम में मौचित उज्चा का ओप एडीपी क्या एडीपी तथा अकार्मनिक फॉस्पेट से एटीपी अरू बनाने में किया जाता है डीपी और एटीपी समझ में आया है दोनों अलगलगे qualcosa कि एडीपी हुस्पेट एप फॉस्पेट है आन्ध रोषमी पिक्रम कोशिगा प्याना तब इसे एटीपी क्या है ATP का उपयोग के रियाओं के परिचालन में करते हैं जल का उपयोग करने के बाद ATP में जब अंत्रस्त फॉस्पेट सहल लगनता खंडित होता है तो 30.5 क्यलोरी मूल के तुल उर्जा वो चोत होती है सोची कैसे एक बैटरी विभिन एक बैटरी पिकार के उपयोग के लिए पॉर्जा परिलान करते है या आंतरी कुर्जा, पिकास हुर्जा, बिद्दो तुर्जा और असी पिकार के अं्द के लिए उपयोग में लाय जाती है इसी तरह कुछका में ATP का उपयोग के सेकोड़ने प्रोटीन संसलेशन तंदिकावे का संचन आधी किरियाओं के लिए किया जा सकता है आंगे बढ़ते हैं क्योंकि YBS पत्क ऑक्सीजन पर निर्वार करता है किसके ऑक्सीजन पर अता YBS को यह सुनिश्चित करने की आप सकता होती है कि परियाप मात्रा में ऑक्सीजन गरहन की जा सकी है हम देख चूके हैं कि पौधी पौधी गयसों का आधान पिदान रंद के द्वारा करते हैं और अंतर को कोर्च की है आउकास यह सुनिश्चित करते हैं कि सभी कोष्काएं बायू के संपर्ख में हैं जहां को कार्वन डाय उक्साइड तथा ऑक्सीजन का आधान पिदान विस्रन द्वाना होता है यह कोष्काओं में या उससे दूर बाहर बायू में जा सकती है विस्रन की दिसा पर्यावज़नी है अवस्थाओं तथा पौदों की आवसकता आवसकता पर निर्भट करती है रात्री में जब कोई प्रिकास अंसलेशन की करिया नहीं हो रही है इस समय ओक्सिजन का निकलना मुख घतना है तो एक लोग् एक बात आप लोग हमेसा समाझे लीजिए मुझे लगता है कि आपको कोई संका नहीं होiliानेी कब करने हो मैं लग이면 संका के संका के बात नहीं कर रहा हूं। कि oxygen आपके लिए उतना ही जरूरी है एक तऱ से जितना की आपके लिए, क्या जरूरी है, carbon dioxide, दोनों बरावर है, अगर आप ही सोचिए कि जब oxygen आप नहीं चोड़ेंगे, तो आप भाई कहां से ले लेंगे, carbon dioxide नहीं चोड़ेंगे, oxygen कहां से लेंगे, औक्सीजन नहीं आके अंदर जागी कारवन डाई ओक्साइड कहां से उनेगी तो ये दोनों एक तरह से चलते रहते हैं तो परिशान नहीं होना है मुझे लगता है आपको जन्तु में परियावन से ओक्सीजन लेने उत्पादित कारवन डाई ओक्साइड औक्साइड से चुटकार पाने के लिए विभिन पिकार के अंगों का विकास हुए है इस थली ये जन्तु बायावन बंडली ओक्सीजन लेते हैं परंतु जो जन्तु जल में रहते हैं उन्हें जल में बिले ओक्सीजन ही उपयोग में करने में क्या हो सकता होती है हम लोग बाहर से ओक्सीजन लेते हैं लेकिन जल में जो रहते हैं वे आपके वहीं से एड़ेश्ट कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं क्रियाकलाफ 6.6 को देख लेते हैं एक जल साला में मचली का ओलोकन कीजिए बे अपना मुहे खोलती और बंद करती हैं साथी आँखों की पीछे किलॉमचिद या पिर किलॉमचिद को ढगने बालक प्रच्छद भी खुलता और बंद होता रहता है क्या मुहे और किलॉमचिद की खुलने और बंद होने की समय में किसी बिकार का समनवे हैं कि गिंती करो कि मचली एक मिनिट में कितने बार मुहें खुलती है और बंद करती है इसकी तुल्ला आप अपने स्वास को एक मिनिट में अंदर और बाहर करने से कीजिए आप लोग जिस तरह से गिंते रहेते हैं न उसी की बात कर रहा हूं जो जीव जल में रहते हैं वे जल में बिले ऑक्सीजन का उप्योग करते हैं जैसे आपकी मचली हो गई है क्योंकि जल में बिले ऑक्सीजन की मात्रा वायू में ऑक्सीजन की मात्रा की दुल्ना में बहुत कम है इसलिए जली जीवों की स्वास दर इस थली जीवों की अब एक्षा दोत होती है मचली अपने मुहे की द्वारा जल लेती और बदपूर्वा किसी किलोन तक पहुचाती है जहां बिले ऑक्सीजन रोधेर ले लेता है इस थली जीव सौसन के लिए भाई वंदल की ऑक्सीजन का उपयूग करते है विभिन जीवों में जीवों घ्यां अंगों क्या बिन बिन अंगों द्वारा आउसोसित की जाती है इन सब ही अंगों में एक रचना होती है जो उस सतही छित्पल को बढाती है जो oxygen बाहूल बायूवंडल की संबर्ट में रहता है क्योंकि oxygen बा carbon dioxide का वी निवाय इस सतय के आर पार होता है अता है यह सतय बहुत पदली और मुलाइन होती है इस सतय की रक्षा के उपड़िस से यह सरीर के अंदर अवस्तित होती है यह भी कुछ topic एक आपका paragraph दिया गया है इसे भी देख लेते हैं एक तरह से क्या है तमाकू का सीधे उपएव या सिगार या सिगरेट बीड़ी हुका गुटका आदी के रूम में किसी भी उत्पात का उपवयूग आनिका रख है और भारत में गुटका सीबन से मुक के कैंसर की गटनाये बढ़ रही है स्वस्त रहें बस तमाकू सीधें उत्पालों के लिए नहीं कहें एक बात आप लोगों से पूच रहा हूं, आप लोगों को बताना है, क्या बताना है, कि आपका गुटका पर लिखा हुआ है, आप से करे खड़िये दिए उस पर लिखा है कि हानिका रख है, फिर भी लोग क्यों खाते हैं, वही हाल है कि आप अगर आप से कहा जा रहा है कि आ मतलब गल्दी किसकी है, हमारी है आपकी, तो अहीं बता रहा हूँ मैं, तो यह देखा जाता है, पता नहीं क्यों आप लोग लिखी है, आप लोग खाते हैं, क्यों लोग खाते हैं, आंगे बढ़ते हैं मनुस्त मैं, चित 6.9, इसकी बात करा हूँ, मानो सुसंतंत, आप इस तरह से पाचित हो रहा है, कहां से निकल रहा है, अब सुसंत के बारे में भी जान लिजे आप लोगो, यह नसा दवार हो गया, नसा दवार यानि की सांस लेने वाला, मुख गुहा, ग्रस्नी, इसकी बात कराऊँ, कंठ, स्वासनली, जिससे सांस लेते हैं, उपास्थी विल रहे, यह आप देख रहे हैं स्वासनी, यह फैंबडा या जिससे खुपुस कहते हैं, जो भी आपको कहना है, यह पसलिया हो गई, यह देख रहे हैं, इसके बाद इस स्वासन निरी का, इस ए आपकी, उसके बाद कूपी का पोस्ट, यह आपको दिखाई दे रहा इस स्वासन स्वासनी का यह हो गई, ठीक है, चलते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं, मरसुमें बाईू सरी के अंदर नसा दवार जाती है, यहां से जाती है, नसा दौर जाने वाली बाईू मार्ग में अपस्थित महीन बालों दवारा, निस्पंदित हो जाती है, यानि कि एक तरह से चान दी जाती है, आप देखते हैं, नाट में भी आपके बाल होते हैं, किसलिए होते हैं, इसलिए कि जो भी बायू आप देख रहे हैं, जहानी कारक कोई कुछ है जी बाडो भी बाडो, तो वह बाहर ही रहे जा है, जिससे सरीर में जाने वाली धूल और दूसरी असुद्डियां रहत होती है। इस मार्ग में स्लेसमा की पुरत होती है, जो इस Lee Kram में सहायक होती है। यहाँ से बायू कंट द्वारब बुपुस ब्रत प्रत solic को पया ह velvet होती है। इसका में उपश seis। यहाँ से चलना है आप लोग, ठीक है ? दूसरा कोई option भी नहीं है ना, समझ रहे हैं आप लोग, आप लोग यहीं से सांस लेते हैं, कभी-कभी आप देखते हैं, नाग बंद करके मुझसे भी लेने लगते हैं, ठीक है, लेकिन आप लोग देखें, यह ज्यांदर टाइम तक आप मुझसे भी नहीं दे सकते हैं, भुपोस के अंदर मार्क छोटी और छोटी नलिकाओं में विभाजित हो जाता है, जो अंत में गुबारे जैसी सरचना में अंत कृट हो जाता है, जिसे कूपीका का एक सत्य उकलत कराती है, जिसमें गेसों का बीनिमय हो जाता है, यानि कि अदलावदली हो जाती है, बीनिम भी बर्सों में देख चुके हैं कि जब हम स्वास अंदर लेते हैं, हमारी पसलियां उपर उठती है और हमारा डायप्राम चट्टा हो जाता है जब हम सास अंदर ले रहें इसके पाईडामस और वक्षगविका बड़ी हो जाती है इसकारण बायूप्वस के अंदर चूस ली रोधिर से से सरी से कारवन डायोकसाइड कूपकाउं में छोड़ने के लिए लाता है कूपका रुधि बाहिकाउं का रुधि कूपका बायू से ऑक्सिजन लेकर सरी की सभी कुछ नाओं तक पहुंचाता है स्वास चक्र के समय जव बायू अंदर और बाहर होती है फुपको सद्य और बायू का आउसिष्ट आयतन रखती है जिससे ऑक्सिजन के आउसोसन था कारवन डायोकसाइड की मोचन के लिए परियात समय मिल जाता है आप लोगोंने सुना होगा कि आप देखिए अगर आप किसी चीज को जलाते हैं तो क्या ऑक्सिजन की बिना उपस्तिती के आप जला सकते हैं क्या यह संभा है? कहते हैं ना कि कोई बस तु जलने के लिए औक्सिजन की चरूरत है. बिना औक्सिजन के नहीं कुछ हो सकता है उसमें. तो आप समझे यही रहाल है. एक गुबबारे को आप लिजिए. ठीक है? गुबबारे को लिजिए. उसमें अगर बायू, यानि कि आप गुबार पुछका हुआ है, ठीक है, तो उसमें आप जगए है बायू भरने के लिए, तो आप भरते हैं, ठीक है, भरते हैं ना, ये नहीं भरते हैं, गुबारे में बायू भर गई, तो इसमें ये फूल गया, तो इसी तरह आपके फैंप इस ही बात करा हूँ, यहां कुछ आपका एक तरह ग्राप दिया गया है, इसे भी देख लीजिए, धूंपान स्वास्त के लिए हानिकारक है, फैपड़ों का कैंसर दुनिया में मौत के सामान काड़ों में से एक है, स्वासनली के उपरेंसे में चोटी-चोटी वालों की जैस जाने में मदद करती हैं, धूंपान करने से बालों जैसी सरचना एंश्ट हो जाती है, जिससे रोगाणो, धूल, दुमा और अन्हानिकारक रसाइन फैपड़ों में फरवेश कर जाते हैं, जो संकमण, खांसी और यहां तक ही फैपड़ों के कैंसर का भी कारण बंगते हैं इसके बाद आप देखते हैं, राम नाम सत्थ हो जाता है, जैसे जैसे जनतुओं के सरीर का आकार बढ़ता है, अकेला विस्टन दा शरीर के, सभी अंगों में ऑक्सिजन पहुंचाने के लिए आपरयाप्त है और उसकी दर्चता कम हो जाती है, फुपुस की बायू से सुस चाते हैं, जिनमें ऑक्सिजन की कमी है, मानव में सुसन बढ़नक हीमो भी होगिन, जो ऑक्सिजन के लिए उच बंदुता रखता है, यह बढ़क लाल रोधिर कडिकाओं में उपस्तित होता है, कारवन डाय उपसाइड जल में अधिक बिले है, इसलिए इसका परीवहन हमा अधिक कुटकाओं की सतय को फैला दिया जाए, तो यह बढ़क असी वरग मीटर चित डग लेंगे, कितना असी वरग मीटर चित डग लेंगे, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि आप कि अपने सरीर का सती चित पल कितना होगा, विचार कीजिए कि बिनवाई के लिए वि अंकुष्ट में पहुन अनमानता तीन बर्स का समय लगेगा, क्या आपको इससे पसंद नहीं हुए, कि हमारे पास हीमोगलीमिन है, हीमोगलोविन है, ठीक है, यह अभी जो आपने स्वसंद पढ़ाया हुसते समंदिते कुश्चल से दिये गए हैं, यह भी आप लोग आपको परिशान भी नहीं होना है, अब बात करते हैं हम लोग वहन, क्या बात करते हैं, मानव में वहन, तो इसमें देखते हैं, बहन नहीं, वहन, ठीक है, क्रिया गलाप 6.8 को पढ़ते हैं, अपने आसपास के एक स्वास्तकेंद का भरमड कीजे, और ग्याद कीजे कि मनो हेमोगलोमिन की मात्रा का सामान परिशाय क्या है, क्या यह बच्चे और वेस्क की समान है, क्या पूरुस और मैलाओं की हेमोगलोमिन इस पर में कोई अंतर है, अपने आसपास के पश्तू चिक इस्सा क्लिनिक का भरमड कीजे, और ग्याद कीजे कि पश्तूओं जैसे भैस अगाया में हेमोगलोमिन की मात्रा का सामन परिशाय है, क्या है, आप लोगों से इसलिए बोलता है, आप खुछ सोच के देख लिए, क्या सोचना है आपको, कि क्रियाकलाब में जो आपने देखा है, इतना टाइम है आपको कि क्या आप भरमड करने जाए, वहां जाने इसक क्या या मात्रा बच्रों में नर तथा मदा जंतु में समाने नर तथा मदा मानों में बजंतु में दिखाई देने वाले अंतर की दुलना की लिए यदि कोई अंतर है, तो उसे कैसे समझोगी, आप देखते हैं कि Hemoglobin की मातरा अलग-अलग, पुरोस में अलग महलाओं में अलग देखने को मिलीगी, पिछले अनोभाग में हम देख चुके हैं कि रोधेर, भोजन, ऑक्सीजन और वर्ड ये पदार्थों को हमारे सरीर में वह पिलाजमा कहते हैं, पिलाजमा, इसमें कोई काई निलम्वित होती है, पिलाजमा भोजन का अर्वड दाई ऑक्साइड और नाइट्रोजनी वजप पदार्थों का पिलियन रूब में बहन भी करता है, और ऑक्सीजन को लाल रोधीर कड़काएं ले जाती है, बहुत से अन रोधीर को अंगों के आसपास धगेल सके, नलियों की एक परिबत की आसकता है, जो रोधीर को सभी उतकों तक भेज सके, तथा एक यन तंत की जो यह सुनिश्यत करें कि इस परिबत में यदि कभी टूट-पूट होती है, तो उसकी मरमत हो सके, बहुत यह इसी तरह है कि आ बाने के पाने को तो दूसरी के तक आपका आशानी से पहुचा देता है. तो हिदय को आप लोग एक पम्प का पम्प के समान मान लीजए, अपलोů, ठीक हो हमारा पंप यानि कि हिदयु एक बार देकिलिए फिरबार में आप लोग 8 six 6 यह आप देखेंगे महाधमनी, सुनते रहते हैं ना महाधमनी, यह ही है, यह आप देखेंगे फुपुस धमनिया, यह आप देखेंगे फुपुस सिराएं, यह देखेंगे वाया अलेंद, वाया निलाएं, इस तरफ देखेंगे इन दोनों को विभाजी का, यह दाया ठीक है यह महाधमनी आपकी होई गई हिदय एक पेसी ये अंग है जो हमारी मुठी के आकार का होगा है ठीक है क्योंकि रोधिर को oxygen और carbon dioxide दोनों का ही वहन करना होता है अता oxygen पिचोर रोधिर को carbon dioxide योगत रोधिर से मिलने को रोकने के लिए हिदय का कई कोष्टों में बटालत है carbon dioxide पिचोर रोधिर को carbon dioxide छोड़ने के लिए फुपोस में जाना होता है तथा फुपोस से वापस oxygen रोधिर को इदर में लाना होता है यह oxygen पिचोर रोधिर तब सरीर के सेस्ष हिस्वों में पंप किया जाता है एक समय आप लोग सुनते हैं कि हम उसके दिल में छेद हो गय जाता है माल लीजे कि आप लोग एक तरफ आप लोगों ने देखा हुगा तेल निकलवाते हैं आप लोग सरसे सरुसं सी हो या तिली से तेल निकलवाते हो किसी भी चीज से तो उसमें आप देखते हैं कि पानी डाला जाता है तो पानी के लिए अलग रास्ता हो जाता है त उसके लिए अगर दाश होता है अगर माल दीज़े कि दूनों में छिद हो एक दूसरे से मिल रहें, तो क्या हो यानि कि दूनों एक दूसरे में मिल रहें, तो आप देखेंगे कि नुक्सान हो रहें तो इसी तरह छिद में भी सिद हो जाता है, oxygen और carbon dioxide साइड मिलने लगती है आप सुनते हैं भी है कि कई बार वो क्या रहता है कि डेथ भी हो जाती है उनकी तो यह हाल है है ठीक है हम इस पिक्रम को बिभिन चर्णों में समझ सकते हैं ऑक्सिजन पिचोर रुधिर रुधिर ठीक हिदाय में बाएब और इस्तित कोश्ट यानी कि बाय आलेंद में आता है ऑक्सी जन पिचोर रुधिर इस तो रुधिर को इकातित करते समय बाय आलेंद सितिल रहता है और जब अंगला कोश्ट बाया निले क्लता है तुछ इसमें इसमें इस्थानांतित हो जाता है, अपनी बारी पर जब पेसिय बायानिले संकुचित होता है, तब रोधिर सरीर में पंपित हो जाता है, और उपर बाला दाया कोष्ट दाया अलंद जब फेलता है, तो सरीर में वी ओक्सी जनित रोधिर इसमें आ जाता है, जैसे ही दाना द रुधिर को दाय निलय में इस्थानातित कर देता है जो रुधिर को ऑक्सिजनित हेतु अपने बारी पर फुपुस में पंप कर देता है और अलेंद की अपिक्छा निलय की PCVT मौटी होती है क्योंकि निलय को पूरे शरीर में रुधिर भेजना होता है जब अलेंद या निलय संकुचित होते हैं तो वळन्व उल्टी दिसा में रुधिर भ्रिवाक रोकना सुनिशित करते हैं देखें यू आपका बना हुआ माल लेजे अब देखिए मजाक मत उड़ाईएगा मेरी मेरे हिदय का मैं हिदर बना रहा हूं इसके बाद आप देखेंगे क्या करूं जैसा बना पलता हूं वैसा बना रहा हूं यानि कि जुड़ा हुआ है यहांसी ठीक है अब देखिए आप लो देखिए इस तरह क्या रहता है आप करिए क्या करूं मैं देखिए यहां भी आपका क्या रहता है कि यह आपका क्या रहता है तो यहां से आपकी ऌक्सिजन यहां आपका फेंपढ़ हो गए इस एक बाल्व लगाओ इसमें ज्याएगा आपका और यहां से आपका यहां आपके जो भी बोडविपार्ट हो वह जाता है आपका ऐना कि उप्यों आपका बस्व में बदल में इसमें तावी धाथा आप जी फिर जाएगी आपकी यहां, ठीक है, यहां से यहां, ठीक है, यहां से यहां, फिर आपकी इसमें आएगी, ठीक है, यहां से होती, यहां भी एक बॉल्ब लगा रहेगा, ठीक है, और फिर यहां से निकलते हुए, यहां से आपका फिर आए भी आपकी फेंटों में, और यहां से निकल जाएगी इस तरह से आपका होता है यही आप लोग सोचिए ठीक है एक बार आप लोग देखिए यहां से यहां से आ रहा है और यहां से बदलते हुए ऐसा निकल जाते है ठीक है बाप सी आप चलिए आने चलते हैं हम लोग मुझे लगता है कि आप लोग अगर बहतर जान सकते हैं अगर आप लोग बायलोजी के स्टूडेंट लोग फोकपोस में ऑक्सिजन के रोधिर में प्रवेश करती है बायलोजी तो काफी मैंने भी पड़ी है समझ रहे हैं आप लोग लेकिन यह मत कहिए कि पी एचडी की हुई है यतना भी महान नहीं हूँ फोकपोस में ऑक्सिजन रोधिर में तो कि दख्षpark खुंगबाफ औक्सिजन की पूर्ती कराता है पच्छी और इस्तंधारी सरीके जंदूओं को जिनने उच उर्जय की आवसकता होती है बहुत लाइबदयक होता है क्यूंकि उन्हें इन्हें अपने सरीग का ताक्रम बनाये के लिए नियंतर ऊजा की आपसक्ता होती है याद रखिए हमारा चार कोष्ट होते हैं हमारे सरी के हमारे हिदाय में ठीक है उन जन्टों में जिन्हें इस कार के लिए उर्जा को प्यूब नहीं करना होता है सरी का ताक्रम परयावण की परयावण की ताक्रम पर निर्भा होता है जल, इस्थल्चा या फिर बहुत से सरीषिप जैसे जन्थों में तीन कोष्टी एज़दय होता है और ये ऑक्सिजनित तथा बी ऑक्सिजनित रोधिय धारा को कुछ सीमा तक मिलना भी सहिन कर लेते हैं दूसरी और मचली के एज़दय में केबल दो कोष्ट होते हैं हमारी में चार होते हैं लेकिन मचली का जो है इसमें दो कोष्ट होते हैं यहां से रोधिर कलॉन में भेजा जाता है जहां यह ऑक्सिजनित होता है और सिधा सरीर में भीद दिया जाता है, इस तरह मचली के सरीर में एक चक में किबल वार बारी रूधयसदय में जाता है दूसरी ओर अनकसुरू की मैं फितेक चक में दो बार हिदय में जाता है इसे दोहरा परीज संचरन कहते हैं क्या कहते हैं दोहरा परीज संचरन ठीक है एक तरह से इसे भी दिलिए ऑक्सिजन और कारवन डाय ऑक्सड की परिवहन तथा बिनीवन कभ्यवस्थात्मक निरूपन यह फुपोस कोस्की है होगी ठीक है यह आप देखेंगे फुपोस से फुपोसी है सिरा यहां आपके ऑक्सिजन रुधिर जा रहा है ठीक है यहां से जा रहा है यहां से निकलेगा सरी की महाधमनी होगी ठीक है फुपोस के अलावा सरी के अंगों में किस का अंग होगी यह यहां बदलेगा आपका किसमें बदलेगा यह आपको यहां बदलेगा कारवन डाय ओक्साइड में, जिन नीली दिखने लगी न एक तरह से इसी कुछ दर्साने के लिए बताएगा है, सरी से महासिरा होगी है, यह फिर जाएगी आपकी दूसरी बाग में, यहां से निकल के आ अपकी आपका जो खून है, एक तरह से आपका धमनियों में बायता है, लेकिन यहीं आपका कह दिया जाता है कि एक तरशा अपवाद है, कि फॉपवसी सिरा आपका खून को, यानि कि ऑक्सिजन जनित खून को ले आती है, और यहां आप देखेंगे कि गा रोदे वायटाओं की वित्ती के विरोद्ध जो दाव लगता है उसे हम लोग रक्त दाव कहते हैं, इसी से ही आपका रक्त दाव नमा पा जाता है, यह दाव सिराओं की अपिक्छा धमनियों में बहुत अधिक होता है, धमनियों के अंदर रोदे का दाव निले पिंकुचन, समकुचन के दोरान पिंकुचन दाव या निले अनुसितलन, अनुसितलन, सितलन के दोरान धमनी के अंदर का दाव, अनुसितलन दाव कहलाता है, सामान पिरकुचन दाव लगवग 120 mm पारा, और अनुसितलन दाव लगवग 80 mm पारा होता है, देखिए धमनी, धमनीयों का उप मुझे भी लिया है कुश्यंस बन चुका है कई बाद तो अप बाद है ठीक है रक्त दाब देखिए आप लो 120 फिंकोचन में और अस्ती अनुसी तलन में मापा जाता है रख रवर कप बायू से फूल जाता है यहां देख आओ इस तरह का आपका आपने लोगों ने देखा होगा कि लगाया भी जाता है आपको कफ में दाब 120 से उपर धमनी बंद ठीक है और कफ में दाब 120 से नीचे इस टेथो स्कोप से ध्वनी सुनी जाती है यह आप लोग यह भी डॉक्टर यूज करता है कफ में दाब 80 से नीचे ध्वनी सुनाई नहीं देखिए इसमें ठीक है यह हाल है इस फाइग इस फाइग मेनुमीटर नामक यंद से रख्तदाप मापा जाता है उच रख्तदाप को अती तनाव भी कहते हैं और इसका कारण धम नीकाओं का से कुड़ना है इससे इससे रख्त प्रवाब में पिती रोध बढ़ जाता है इससे धमनी फड़ सकती है और आत्रिक रख्त सराव भी सरमन भी हो सकता है इसे भी याद पहना कई बार कूछ लिया गया है कि रख्त दापकुमापने वाला यंत को क्या कहते हैं इस फाइग मो मैनो मीटर अब बात क अब बात कि अब बात करने के लिए बात किसी अग याव तक तक पहुचकर धमनी उत्रोंतर चोटी वहिकाओं में विभाजित हो जाती है जिसे सभी कुछकाओं से रोधिर का संपर्व को सके सबसे चोटी वहिकाओं की भीति एक कुछके मोटी होती है और रोधिर एवं आसपास की कुछकाओं के मद्द पदार्थों का विनिवाई इस पतली भीति के द्वारा ही होता है केसी काएं तब आपस में मिलकर सिरा बना बात कर रहा हूं यहां उपय हो गया आपका यहां क्या हो गया उपय हो गया आपका और यहां कि ऑक्सीजनित रखता रहा है यहां यहां आपका बदला और यहां देखा आपने की सरीर में जा रहा है यह आपका कारवंडाई ऑक्साइड जनित यान कि गंदा रखत हो गया एक ये और यहाँ से निकल जाता है, carbon dioxide यहां से निकल जाती है, ठीक है, तो इसी की बात कर रहुआ है, plate let's द्वाराँ अनुरक्षन, यह भी आप काफी सुनते रहें, plate let's की कमी हो गई, जब भी आपको मली रिया होता है, तो इसे भी सुनते रहें, देखे लिखलेट से बढ़ाने का ये अच्छा सीधा सा देसी तरीका है आपका, कभी भी आपको हो, तो गुरवेल आता है, गुरवेल, देसी भासा यही है गुरवेल की, ठीक है, तो उसे आप लोग ये उच कर सकते हैं, अच्छे फाइदा भी पहुचाता है, इन नलिकाओं की तंत में यदि रिसना पयारम हो जाए, तो क्या होगा, उस इस्तिती पर विचार कीजिए जब हम घायल हो जाए, और रक्त सराव होने लगे, तंत से रोधीर की आनी प्राक्तिक रूख से कम से कम होनी चाहिए, इसके अतरिक तर रक्त सराव से दाव में कमी आ जाएगी, जिसे पंपिंग कणाली की दप्षता में भी कमी आ जाएगी और इसे रोपने के लिए रोधिर में फिलिट लेट से कुछिकाय होती है जो पूरे सरीर में भिवड करती है और रक्त सराओ के स्थान पर रोधिक का धक्का बनाकर अवरूद कर देती है आप लोगों ने देखा ह जब आपके सरीर में कट जाए किर्च भी हो जाए तो आप देखते हैं कि कुछ समय के बाद वो खून अपने आप बंद हो जाता है क्या करती है उसे मतलब रख्त का धक्का उपर एक तरह से पलत बना देती है और वो आराम से बंद हो जाता है ठीक है लसी का भी आप लोगो लखाए itशानी तरह रोधिर कोश्टा के बाहर निकल क बाहर निकलका ऊथलब के अंतरों मातरा में प्रउटीन होते हैं लसी का अंतरों से लस्का के सब्सक्राइब करें लाषिकार में चला जाता है तो जो आपस में मिलकर बड़ी लश्का बाहिका बनाती या और एंद में बड़ी सिरा में खुलती या बचा हुआ तथा चुद्रात द्वारा और सोशित वसा का बवन लस्का द्वारा होता है और थैरिक्त तरल को बहाए कोश्की है आवकास से आपस में रुधिर में ले जाती है एक तरह से वही है कि आप लोग कभी कोई मसीन खोली है तो उसमें नहीं लवी रहती है कई आप अगर उज्या वारी करेंट वाली अगर मसीन खोल दें तो उसमें एक डोरी दूसरी तीसरे से चुड़ी हुई ह तो इसी तरह से मुझे लगता है कि ये भी खेली रहती है आपकी ठीक पादपों में अगर परीवान की बात करें हैं लोग किसमें पादपों में हम पहले चाचा कर चुके हैं कि पादप किस तरह सीओ टू यानि की कारवन डाय उस ऑकसाइड कि ये पादपों के लिए निर्माड के लिए आवसे कच्छी सामगरी अलग से पराप की जाती हैं पादपों के लिए नाइट्रोजन फासपूरस के दूसरे खानेज लवड़ों के लिए मिलदार निकटतम तथा पिचूल पिचूलतम होती है इसलिए इन पादार्थों का उस्तुसर बढ़ जड़ों द्वारा जो मिलदार के संपर्ग में रहती हैं किया जाता है प्यादी पादप सरी के अलब अभी कल्पना में परीवर्तन की कारण ये दूरिया बढ़ जाती हैं तो पत्तियों में कच्छी समगरी तथा जड़ों में उर्जा उबलग कराने के लिए बिसरन पिक्रम परयाप नहीं होता होगा इसी परिस्तिती में परीवान की सुधरन पिणाली आफसे हो जाती है आप लोग ही सोचके देखिए अगर पौदों को खनेजों की जरूरत ना होती है फासपूरस नाइट्रोजन या दूसरी को कोई भी खनेजे उनकी अगर आयरन की जरूरत ना होती है तो आप कहीं भी प कपास को देख लिए काली मिट्टी में होता है काला काली कपासी मिट्टी भी कह देते हैं आप लोग माल लिए कि अच्छा है कि इसे कपास को आप लोग कहीं पत्वी ले उसमें भी खिती में कर सकते थे क्योंकि वहां उसके लिए अनकूल मिट्टी नहीं है उसकी अनकूल देख रहे हैं आपको, इसलिए कहता हमाँ, ठीक है, तो सब के लिए एक तरह से जरूरी है, हमारे लिए भी तरह तरह की प्रोटेन आपके यह खने जरूरी है, तो हम लोग अपनी जरूर पूरी करते रहते हैं, विभिन तरीकों से, ठीक है, और जब विटामिन D की कमी हो पाई भी बताए जाते हैं किस तरह से आप लिज सकते हैं, विटामिन D की कमी होगी तो आपको टैबलेट भी दे दीजी जाते हैं, कैपसूल आप भी आने लगे हैं, ठीक है, बिभिन शरीर अभी कलपना के लिए उरजा के आवस्त्ता बिभिन होती है, पादप पिचलन नह सकते हैं, जिन दूरियों के दूरियों परिवहन तंद का पिचालन कर रहे हैं, लंबी वेक्च में भी बहुत अधिक हो सकते हैं, पादप वहन तंद पत्तियों से घंडारिद, उरजा, युकपदार, तथन जड़ों में कच्छी सामगरी का भहन करेंगे, ये दो पत सुतन संगठी चालन, नलिकाओं से निर्मित होते हैं, एक जायलम, जो मिर्दा से पर आप जल और खनेल लगण को बहन करता है, दूसरा फिलों, कौनसा? पहला है जायलम, दूसरा फिलों, पत्तियों से जहां आप देखेंगे, प्रिकास संसलेशन के उत्पास संसलेशित होते हैं और पौधी के अन्य भागों तक बहन करता है, हम इन उत्कों की रचना बिस्तार से पच्छा नोवी में पढ़ भी चुके हैं, इससे पहले लाष्ट किलास में हम लोगों ने इसके बारे में बिस्तार से पढ़ भी लिया था, पर आप बात करते हैं, जल का परिवाहन, जल क वाहिकाएं आपस में जुड़कर जल समखन वाहिकाओं का एक सतत जाल बनाती हैं, जो पादप की सभी भागों से संबट होती है, यानि के जुड़ी होती हैं, और जड़ों की कुछ का है, मिर्दा के संपर्ट में हैं, और बे सक्री रूप से आयन प्राफ्ट करते हैं, और या है जड़ और मिर्दा के मद्ध, आयन सांदरन में एक अंतर उत्पन करते हैं, इस अंतर को समात करने के लिए मिर्दा में से जल, जड़ में प्रवेश कर जाता है, इसका अर्थ है कि जल अनवरत गती से जड़ के जायलम में होता है, और जल के, जल के, इस थम का निर्मा में परियाफ्त नहीं है पादप चैलम द्वारा अपने सबसे उच्छाई के बिंदू तक जल पहुंचाने में कि कोई और युक्ति करते हैं इस तरह से आप देखा होगा आप गाओं से आगए और बैसे आप कहीं से भी हैं तो मुझे लगता है कि इस तरह की विवस्ता होती ह हम लोग जब बच्पन में पढ़ते थे तो हम लोग एक लाल टैन देखते थे या चिमनी आप देखते थे विट्टी के तेल की जो आपका केरोसीन आता है इससे आप चलाते थे और पढ़ते थे तो आप सोचिए उसी तरह आप ले सकते हैं कि आप देखते हैं कि चिमनी के रहती है वो तो आप कपड़ा किसी कपड़े की द्वारें वो ऊपर तक जल वो आपका तेल जाता रहता था और चिमनी जलती रहती थी आपकी उजीला देती रहती थी चलिए अब हम लोग किरिया कलाब 6.9 को भी देख लेते हैं 6.9 को लगबग एक ही आकार कि तथा बराबर मिर्दा वाले दो गमले लेजे चा लेना है दो गमले लेना है एक में बहुता लगा दीजे और दूसरे गमले में पौधी की उचाई कि एक लगडी चड़ी लगा जिसमें नमी का वास्पन ना हो सके नमी का वास्पन ना हो सके दोनों गमलों में गमलों को एक को पौधी के साथ दूसरे को चड़ी के साथ पिलास्टिक सीट से सीट से डग दीजे क्या आप दोनों में कोई अंतर देखते हैं छोड़िए इसको किरिया कल आपको बस पढ़ पढ़ लीजे आप लो, ऐसा भी नहीं है कि पढ़ना नहीं बिलकुन, पढ़ लीजे ओ छोड़ दीजे इसे, वहीं अपनी स्टिटी में, अब यहां जो नीचे आपका पराग्राफ दिया जाता है, इसे जरूर अच्छे से ध्यान से पढ़ना है आपको, क्या रहना है, अच्छा जला पोड़ती है, जिस जल की रंद के द्वारा हानी कुई है, उसका पिती स्थापन पत्तियों में जैलम पाही काओं द्वारा हो जाता है, बास्पा में कोशी का, सिजल के अड़ों का वास्पन एक चूसन द्वार उत्पन करता है, जो जल को जड़ों में, उप तो आपको पता चल जाएगा, तो इसके लिए क्या करते हैं, कि यह आरमसी नलिकाओं को भी जरूरत है, तो वो आपकी धमनीयों के दोरा चोटी-चोटी नलिकाओं के दोरा पहुच जा रहा है, तो आप सोचिए कि पेड के जो अंद भी भाग है, उन्हें भी तो जरूरत रह पता चल जाएगा, तो इसके लिए क्या करते हैं, कि यह आरमसी नलिकाओं के दोरा एक तरह जाईलम दोरा चिसता रहता है, वो आप पहुंचता रहता है, टिक? अताहा वासपुर्जन जल की आउसोचन एवं जड से पत्तियों तक जल तथा उसमें बिले एक खनीच लवड़ों के ओपरी मुखी गती में साहिक है, यह अताप की नेमन में भी आपका साहिक है, जल के बहन में मोल रात्री के समय विसी सरूप से प्रभावी है, दिर में ज जल की गती के लिए मुख पेरकबल होता है, इसे भी आप देख सकते हैं, यह जल वासपुर्जन की समय जल की गती है, यह जड़ें किसलिए होते हैं, इसलिए तो एक तरह से आप समझे यह जड़ें हैं, कि भेज रहें उपर तक आपका जल आराम से चला जाता है, आप वहां पहुंचतो रहा है। कितने भी उचा हो आप, फेर कितने भी उचा हो के अना हो ? तुहां तक जाने की पाणी हो नीचे से धर्ति से जाने की बिवस्ता है। अब आप कहेंगे उपर से कहीं नहीं आ रहा है, ठीक हैaju yad रखेगी। कि आप लोग ऊपर से पीते हैं नीचे तक जा रहा है और वो नीचे से पी रहा है उपर तक जा रहा है ठीक भोजन तता दूसरे पदार्थों का स्थाना अंतरन की अगर बात करें । अब अब तक हम पादब में जल और खनेज लवणों की चर्चा कर चुके हैं करते हैं कि उपाप चाहिए के रियाओं के उत्वात्ति वचे रियाओं के उत्वाद विसी सुरूफ सी प्रकास इंसलेशन जो पतियों में ही तुस्फा पादफ प्रकीन में कैसे भेजे जाते। प्रिकास संसेशन की बिले उत्पादों को बाहन इस्थानांतरन कहलाता है। क्या कहलाता है? इस्थानांतरन कहलाता है आपका। और यह सम्वयन उतक के फिलोयम नामक भाग द्वारा होता है। प्रिकास संसलेशन के उत्पादों के अलावा फिलवेम अमीनो अम्ल तथा अन्रपदार्थों का परिवहन भी करता है। और आप देखेंगे कि यह पदार्थ विसेश रूप से जड़ के भंदारन अंगों, फलों, बीजों तथा बिड़्दी वाले अंगों में ले जाते हैं। भोजन तथा अन्रपदार्थों का इस्थानांतर्ण सलगन साथी कुष्टिया की साहता से चालनी नालिका में उपरी मुखी तथा अधो मुखी दोनों देशाओं में होता है। आप ही सोचिए एक बात को, कि अंगोर तो आप लोग सभी लोगों ने खाया हुगा। यतना तो आप लोग जानते हैं इतना है, मुझे लगता है बहुत समझदार है। तो आप सोचिए उनमें पानी जो पहुँच जाता है जो भी रहता है उसमें, वो कहां से पहुचता होगा। नीचे से ही जड़ोन दवारा उनमें फलों में पहुंचता होगा कि नहीं? जायलन दवारा परीवान जैसे सामान बहुत तीक बलों दौरा समझाया जा सकता है विपरीत फिलोएम दवारा इस्थानांतर न्रे जो उर्जा के उपयोग से पूरा होता है सुक्रोज शरी के पदार्थ फिलोएम उतक में A.T.P. से इस्थानान्तित होते हैं या उतक का परासंड दाप बढ़ा दीता है जिसे जल इसमें प्रवेस कर जाता है यह दाप पदार्थों को फिलोएम उस उतक तर ले जाता है जहाँ दाप कम होता है यह फिलोयम को पादप यह आवस्टता कि अमसार पदार्थों का इस्थानानतर करता है। उधारनी के लिए बसंत में जड़ वा तने की उत्कों में भंदारेत सर्क्रा का इस्थानानतित कलकाओं में होता है। जिसे विड़्धी के लिए उज्जा की आवस्ट्रक्ता होती है यह भी आपके ऊपर जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा है इसी से सम्मंदित कुश्चन्स है आप लोगों ने काफी इस चैप्टर में ज्यान लिया है उस सर्जन की अगर बात करें हम लोग उत्र सर्जन्ट तो इसमें आप देखेंगे हम चर्चा कर चुके ही जीप विकास संसलेशन तथा सोसन में जनित वर्जी गेसों से कैसे चुटकारा पाते है अन उपाप्चाही करियाओं में जनित नाइटोजन युक्त पदार्तों का निकलना आवस सके वर्जय पिक्रम जिसमें इन अपसिष्टों को सरीर की सतय से जल में विसर्ट कर देते हैं जैसा कि हम अन पिक्रम में देख चुके हैं जटल भाउको सके जीवों जीब इस कार को पूरा करने के लिए विसिष्ट अंगों का उपयोगती करते हैं जयसे हम लोग हैं तो हम लोग इसे संगों का उपयोग करते हैं चलिए बात कर लेते हैं मानव में उस्साजन यह आपका सबसे माधपूर है मानव के उससाजन तंत में एक जोड़ी बिग यानि कि किडरनी एक मूत वाहिनी एक मूत आसर और एक मूत मार्ग होता है ब्रिक के उधे में रीर की हड़ी के दोनों और इस्तिर होते हैं ब्रिक में मूत के बनने के बाद मूत वाहिनी में होता हुआ मूत आसा में आ जाता है तथा जहां तक तब तक 31 रहता है जब तक की मूत मार्क से यह निकल नहीं जाता है मूद किस पिकार तयार होता है मूद अखिर किस तरह तयार होता है मूद बनने का उधिस रुधिर में से वज्ज पतारतों को चान कर बाहर करना है फुपोस में CO2 रुधिर से अलग हो जाती है जब कि नाइटोजनी बर्ज पतारत जैसे यूरिया फिर यूरी कमल बिक्यमें रुधिर से अलग कर लिये जाते है या कोई आश्चार की बात नहीं है कि बिक्यमें में आधारी निसेंदन एकक और फुपोस की तरह ही बहुत पतली भीती वाली रुधिर क्वेश्क्याओं का गुच्छ होता है बिक्यमें पितेक कुछ का बुच्छ एक नलिका की कप के आकार की सरी के अंदर होती है या नलिका चने हुई मूद को एककतित करती है और पितेक बिक्यमें ऐसे अनेक निसेंदन एकक होते है जिने हम लोग बिक्राणू या पर निप्रौन कहते है क्या कहते हैं नेप्रौन कहते हैं जो आपस में निकटता से पैक रहती है और प्यारमिक निसेंदम में कुछ पदात जैसे गिलूपोज हो गया अमीनों अमलो गया लवड और पिचुर मात्रा में जल रह जाते हैं जैसे जैसे मूध इस नालिका में पिरवाविद होता है इन चैनित, पुनर और सोशन हो जाता है। जलकी मात्रा पुनर को सजित करना है, प्रत्य रोध़क करना है। मूत वाहिनी में पिर्वेश करता है, जो बेके को मूत्रासर से जोड़ती है, मूत्रासर में मूत भंडारित रहता है, और जगता कि फैले, वे मूत्रासर के दाब मूत्रमार्ग द्वारा उसे बाहर ना कर दे, मूत्रासर पेशी है होता है, अता है यह है, तंदिका नियंतर् पर दाशा हम कर चुके हैं, पर आप मुत्त नेकासी को नेदित कर लेते हैं, यहां आप लोग देखें, यह है आपका पूरा, उठ माराओ में उससराजन, यहां को किडन, एक तरह से बिक्टियानी की किडन नी देखने को मिलेगी, बाया बिक्ट हो गया, यह आपको बाही बि हो गया, यहां आप देखेंगे यह आपकी एक विक्कराणू की रचना, किसकी विक्कराणू की रचना, यह विक्क धमनी की सिरा हो गया, और कुछ बोमर संपोट हो गया, गिला मेरूस लस हो गया, यह ठीक है, यह आपका विक्कराणू का नलिका कार भाग हो गया, यह आप बाल बीक की संटराक्यां हो गयी है और बिक के दम्नी हो रहे हो गए तीक है आपको परनेशी मास के रंडे जैसे की जेब कर द Key Ferrak को संचित कराता है, जिससे मित्यू भी हो सकती है, बिक के आप किरिये होने की अवस्ता में किंतिम बिक का उपयोग किया जा सकता है, एक किंतिम बिक नाइट्रोजनी अफसरिश्ट उत्पादों को रोधियर से आप वहन डायलेसिस द्वारा निकालने की एक युगती है, इसक का परासंड दाव रोधिर जैसा ही होता है, लेकिन इसमें नाइट्रोजनी अफसरिश्ट नहीं होते हैं, रोगी की रोधिर को इन नाइकाओं से प्रभाहित कराते हैं, और इस मार्ग में रोधिर से अफसरिश्ट उत्पाद, बिस्रन द्वारा अपुवन द्रम में आ जा जाता है, यह अब्वेक्य के कार की समान है, लेकिन यह एक अंतर है, कि इसमें कोई पुनर वसंड पुनर आउसोसंड नहीं है, प्या एक प्राहा, एक स्वस्थ वैस्क में, पिती दिन 180 लीटर आरंबिक निसेंदन बिक में होता है, यह पी एक दिन में उत्सा जर्मूत का आय reverb बसता है, क्योंकि इसमें निससेंदन बेक के निकाहों में पुनर रसोसित हो जाता है, 180 लीटर की बात कर रहा है, यहाँ दो लीटर आप तको दिकाई रहा है, यानि कि बाहर नहीं निकलता है, बाकी फिल्टर होता रहता है, इस तरह से चलता रहता है, तो आप सुझि तरी ट्राइब में करते रहते हैं, देखिए यहां आपको दिखाई दे रहा है, धमनी से पंप कमार, और ये चैनित परागम जिली की बनी नलीका होगी, ये आपको अपुवन के बाद बिलियान, यूरिया तता, आपका अतरिक लवन, अपुवन के लिए ताजा बिलियान, ठ यहां से, अब बात करते हैं हम लोग पादप में उस्सर्जन, किस में पादप में, उस्सर्जन किस तरह से होता है, पादप उस्सर्जन के लिए जन्तुओं से बिल्कुल भिन यूक्तियां प्रियुक्त करते हैं, प्रिकास संसलेशन में जनित, प्रिकास संसलेशन में जनि पौधे ऑक्सीजन तथा कारबन डाई ऑक्साइड के साथ कैसा विवार करते हैं बे अतरिक्त जल्ब में जल्ब वास्वर्स जन्दवारा चुटकारा पा सकते हैं पादमों में बहुत तक मिर्ट कुछ काउं के बने होते हैं और बे अपने कुछ भागों जैसे पत्तियों का अच्छायागी कर सकते हैं और बहुत से पादप उत्पाद कि अक्सिष्ट उत्पाद को सभाष की!!! पौदों से गिरने वाली पत्तियों में भी अपसिष्ट उत्पास संचित रहते हैं अन अपसिष्ट उत्पास रेजिन रेजिन या गौन के रूम में विसेस रूप से पुराने जायलम में संचित रहते हैं अंगदान यह भी आप सुनते रहते हैं तो मुझे लगता है कि अगर इतने आपके यहाँ एक्सिडेंट होते हैं आप लोग उस बॉड़ी को दखना देते हैं या जला देते हैं तो जलाने से क्या मिलता है तो आप लोग इतना कर सकते हैं आपको अंगदान करने वाले लोग देखने को मिलेगे हमसे जांदा विदेशों में यह काप रहता है आप अंगदान एक अदार कारे जिसमें किसी ऐसे बैक्ति को आंगदान किया जाता है जिसका कोई आप डान ठीक से कार ना ना कर रहा हूँ यह दान धातां और उसके परिवार बालों की सहमती द्वारा किया जा सकता है अंग और उतक दान में दान, दाता की उम्मबा लेंग मायने नहीं रखते हैं पित्यारोपन किसी व्यक्ति के जीवन को बचा या बदल सकता है गराही के अंग खराब अतपा वीमारी या चूट की वज़े से चतीगर्ष्ट होने के कारण कारण अंग पित्यारोपन आवस्तक हो जाता है अंग दान में किसी ऐसे व्यक्ति दाता की सरीर से सल्चिकसा द्वारा अंग निकाल का किसी अंद व्यक्ति या गराही के सरीर में पित्यारोपित किया जाता है सावान का प्रित्यार उपन में कौन या गुर्दी दिल यक्रित अगना से फैपड़े आत और अस्तिमज्जा सामिल है अधिकांस अंगदान बाउतक दान दाता की मिट्टिव के ठीक बात होते हैं जब डॉक्टर किसी व्यक्ति की मस्तित को मिट्गोसित करता है लेकिन कुछ अंगों जैसे गुर्दी होके यक्रित का कुछ वहाग फैपड़े इत्यादी उतकों का दान दाता की जीवित होने पर भी किया जा सकता है तो यह भी याद रखना कौन-कौन से अंगत दान कर सकते हैं क्योंकि यह भी कई बार बन चुका है कुश्चन की कौन से अंगत दान सब्सक्राइब परियावन से सरल अकार्वनिक पदार्थ लीकर तथा बाही उड़्या फ्रोज जैसे सूर का उपयोग करके वोच उड़्या वाली जटल कार्वनिक पदार्थों का संस्विशन करना विसम्पोसी पोसक में दूसरे जीवंद्वा त्यार किये जटल पदार् कार्वने के वेकों का भी खंटन होता है जिससे ATP का उपयोग कोश्या में होने वाली अनक्रियाओं को उर्जा पिदान करने के लिए किया जाता है ठीक है फिर आप देखेंगे सुसन बाइवीय या फिर आईवीय भी हो सकता है और बाइवीय सुसन से जीव को अधिकूर्जा प्राप्त होती है और मनुस में ऑक्सीजन कारवन डायोकसाड भोजन उत्पास सरी के पदात का वहन परिवहन तंद का कार कार होता है परिसंचन तंद में हिदय रोधिर तथ रोधिर भाहिकाएं होती है और बिवेदित पादार्थों में जल, खनेजलवन, भोजन तथा अन्र पादार्थों का परिवन संभव उत्कों का कार है जिसमें जायलन तथा फिलोईम होते है मनुस में उत्साजी उत्पात बिले नाइटोजन या उत्कों की रूम में की करते हैं उधारन के अफसिष्ट पदार्थ हैं पदार्थ कोश्का रिक्तित्का में संचित किया जा सकते हैं या गौंद पर रहेचिन, किरूमें तथा गिर्थी पतियों दर दोर किया जा सकता है या कर अपने आसपास की मिर्दा में उससाजी चल देते हैं आप समझे कि अ आपको पढ़ लेना चाहिए, आपको उसमें नोट्स में अभी नहीं बीदना चाहिए, सुरू में तो मुझे लगता है कि आपको नोट्स से नहीं पढ़ना चाहिए, फिर लाश्ट में आपको रिवीजन के लिए आप रख सकते हैं, आपके questions दिये गए हैं, नहीं आप लोग देख लिए और PDF सभी आप लोग डाउनलोड करके अपने पास रख लिए आपके पर एंट आउट निकलवाने की सुईदा है, तो निकलवा सकते हैं, बरना आप लोग रखिए ज़रूर अपने पास, ठीक है? तो चलिए हम लोग मिलते हैं आपके साथवे चेप्टर में, इसमें बहुत कुछ देख लिया हो, बहुत महतुमात फून questions भी आपके देख चुका है, ठीक है? तो आगे हम लोग नेंतर एवं समनवे साथवा चेप्टर आपका देखिए में, ठीक है? मिलते हैं हम लोग, त ग्यान के बारे में बात कर रहे हैं लोग, इसमें आपके 6 चेप्टर हम लोग खदम कर चुके हैं, कितने? 6 चेप्टर कौन सा था? जैब पिक्रम, इस 7 चेप्टर है आपका नियतर्ण, एवं समनवे, याद रखिए आपकी कच्छा 6 चटवी से लेकर कच्छा 10 वी तक की समदी, सभी आपकी NCEIT, फूर कवरेज के नाम से जो प्लेलिस्ट सुची बनी हुई है, उसी में डली हुई है, ठीक है? उसी में सभी कलाते हैं, आपकी डली हुई है, तो आपको बड़ी ध्यान से सुनना है, एक से दुबार आप लोग देखिए, आराम से समझ में आ जाए ठीक है? पिछली अध्याय में हमने सजीवों में अनुरक्षन अत्वा रख रखाओ, कार में सलगन जैसे जैब पिक्रमों के बारे में पढ़ा था, हमने इस बात पर विचार करना कारम किया था, कि यदि कोई वस्तू गती सील है, तो हो सजीव है, पादपों में इस तरह की कुछ गतियां बास्ताओं में विद्धी का पैड़ा है, एक बीच अंकुरित होता है और विद्धी करता है, और हम देख सकते हैं कि नवोध भिद कुछ दिनों में गती करता हुआ मिद्धा को एक कोड धकेल कर बाहर आ जाता है, लेकिन यदि इसकी विद्धी रोक गई त अधिकास जन्तुओं में अत्तथा कुछ पादप में होने वाली कुछ गतियां बिद्धी से सम्मधित नहीं है, एक दोर्ती विल्ली जूले पर खेलते बच्चे, जुगाली करती भेंस ये गतियां बिद्धी के कारण नहीं होती है, दिखाई देने वाली इन गतियों को हम जीवन के साथ क्यों जोडते हैं, इसका एक संभावित उत्तर यह है कि हम गतियों को जीब के परियाबन में आये परिवर्तन की अनुकरिया सोचते हैं, बिल्ली इसलिए दोड़ी होगी क्योंकि इसने एक चुआ देखा था, केवल यही नहीं हम गति को सजीवों द्वारा क किये गए एक ऐसे परियास के रोमें भी सोचते हैं, जिसमें उनकी परियाबन में हुए परिवर्तन के परिवतन उनके लिए लाबकारी होँ, सुर के पिकास में पौधे बिड़ी करते हैं, बच्चे जूले से आनंद पराप्त करने का परियास करते हैं, बहस्च जोगाली क ताकि भुजन चोटे-चोटे टुकड़ों में तूट जाए और उसका पाचन भली भाती हो सके। जब तेज रोसनी हमारी आँखों पर फॉकस की जाती है या जब हम किसी गरम पस्तु को छूते हैं तो हम में परिवरतन का पता लग जाता है। और इसकी अनुकरिया में स्वयम को बचाने के लिए गदी करते हैं ऐसा पितीत होता है। आप लोग गरम तवे को छूना भी मत। मालूप चला पैक्टीकल करने के चक्कर में आप जल गए। कि यदि हम इसके बारे में और अधीक विचार करें तो ऐसा पितीत होता है कि परियावण की अनुकरिया के पिती एक गदियां साउधानी से नेर्धित की जाती है। परियावन में पिते के परिवर्तन की अनुक्रिया से एक समुचित गती उत्पन होती है, जब हम कच्छा में अपने दोस्तों से बात करना चाहते हैं, तो हम जोर से चीखने की अपेक्छा फुस फुस आते हैं, इस पर शुरूप से कोई भी गती उस गटना पर निर्वर करती है, जो इसे पेरिद करती है, अताहिस तरह की नेंतित गती को परियावन में भिन गतनाओं की अभी ग्यान से जोड़ा जाना चाहिए, जो अनुक्रिया के अनुरूप गती करें, दूसरे सब्दों में अगर हम कहें तो सजीवों को उन तंतों का उपयोग करना चाहिए, जो नेंतर्ण एवं समर्वय का कार करते हैं, बहु कोस्किये जीवों में सरी संगटन के सामाने सिद्धान को धियान में रखते हुए, यह कह सकते हैं कि विसिष्टी के उतक का उपयोग इस नेंतर्ण तथा समर्वय की रियाकलाब में किया जाता है, अब बात करते हैं हम लोग जन्तु तंतिका के बारे में, जन्तु में नेंतर्ण एवं समर्वये संतिका तथा पेसी उतक द्वारा किया जाता है, जिसके पछल्य पक्छा नोभी में यानि के पेचली कंछा में आपने विस्ता से पढ़ा जाता, आकस्मिक परिस्टिती में गरम पदार को छुना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। हम ऐसे पहचानने की तथा इसके अनुरूप अनुकिरिया की आवसत्ता है। हम कैसे पता लगाएंगे कि हम गरम बस्तू को छू रहे हैं। हमारे पर्याबन से सभी सुचनाओं का पता कुछ तंदिका, कोशकाओं की विसर्टी के सिरों द्वारा ल लगाते हैं जबकि ग्रांड गराई गंद का पता लगाते हैं। यह सुचना एक तंदिका, कोशिका की द्रूमकिर्टिक सिरी द्वारा उपारजित की जाती है। और एक रसानी किरिया द्वारा यह एक बिद्धुद आवेक पैदा करती है। यह आवेक द्रूमका से कोशि कोशिका काई तक जाता है। और तब तंदिका एक्सोन में होता हुआ है, इसके अंदिम सरी तक पहुच जाता है। एक्सोन के अंतर में बिद्धुद आवेक कुछ रसायनों का वेमोचन कराता है। यह रसायन रिक्तिस्थान या सनेप्टिक द्रार को पार करते हैं। और इस तरह कि मात्रा की सामान ऐउजना है इसी तरह एक अंतरगरंगरथन, सिनक्स अन्तटा ऐसे आवेगों को तंतिका कोश्का से अंनिकोशिकाओं जैसे की wrapped कोश्का गरंति तक ले जाता है मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें आपको समझहाओं क्या आप लोगों से इसलिए तो आपकी सभी NCRIT को टेलीग्राम पर डाल दिया गया है वहां से आप लोग डाउनलोड टेल लीजिए फड़ लीजिए मुझे यह समझ में नहीं आता है कि इसमें कुछ समझने लाइक हो बड़ी आसान सब्दों में यानि की बहुत साधारन सब्दों में लिखी गई है वुक्स तो आप एक से दो बार अगर आराम से भी पढ़ लेते हैं तो सब कुछ समझ में आ जाएगा एक केंद्रक हो गया आपका एक दुरुमी का एक कोशी का का है ठीक है तंतिका आप्च एक तंतिका का अंतिम से रहा हो गया यहां ठीक है इसे भी देख लिए तंतिका कोशी का कचित है उपर वाला और यह आपका तंतिका पेशी यह संधी है तंतिका पेसी ये संधी दिख रही हो गई और पेसी फाइबर कोशी का हो गई ठीक है ये माइटो कांडी आओ गई अता है इसमें कोई अक्षा नहीं है कि तंतिका उतक तंतिका कुश्काओं का या फिर नियूरोन के एक संगठि जाल का बना होता है और यह सूचनाओं को विद्ध्य ताविक के द्वारा सरीर के एक भाग से दूसरे बाग तक संभण में विसेश्टीकिट है देखिए इसकी बात कर रहा है देखिए तथा इसमें तंतिका गुश्का के भागों को पहचानिये जहां सूचनाओं उपारजीत की जाती है जिससे होकर सूचनाओं विद्धुत आविक की तरह यात्रा करती है और जहां इस आविक का परिवर्तन रसायनिक संकीत में किया जाता है जिससे यह आंगे संचरीत हो सके अब इसके रियाकलाब 7.1 को देख लीजे कुछ चीनी अपने मुएमें रखिए इसका स्वाद कैसा है अपने नाग को अंगुठा या फिर तरजनी अंगुली से दवा कर बंद कर लीजे अब फिर से चीनी खाईए इसके स्वाद म तसन ध्यान दीजे कि जिस भोजन को आप खा रहे हैं क्या आप उस खाने का पूरा स्वाद ले रहे हैं जब नाग बंद होती है तो क्या आप चीनी या फिर भोजन के स्वाद में कोई अंतर महसूस करते हैं यदि हाँ तो आप सोचते होंगे कि यह क्यों होता है इस तरह की आपने जब आपको जुखाम हो जाता है, सरदी जुखाम, तो उस समय आप से पूछा जाता है, कि नमक जाना है सबजी में, तो आप कह देते हैं, मुझे स्वाद नहीं आ रहा है, सरदी हो गए इसलिए, जुखाम हो गया इसलिए, तो परिवर्तन हो जाता है, पर आप देखे हैं तो बहुदा पिती वर्थ सब्द का प्रियोग करते हैं हम कहते हैं कि मैं पिती वर्थ वर्थ स्वरू बस से कून गया या फिर मैंने पिती वर्थ स्वरू आग की लोग से अपना हाथ पीछे खींच लिया या फिर मैं इतना भूगा था कि पिती वर्थ स्वरूप मेरे मुई में पानी आने लगा इसका क्या विव्या है यानि कि क्या मतलब है इन सभी उधारणों में एक सामान विचार आता है जो कुछ हम जो कुछ हम करते हैं उसके बारे में विचार नहीं करते या फ परिस्तितियों में नेंतर्ण और समनवय कैसे प्राप्त किया जाता है इस पर फिर से विचार करते हैं एको धारन लेते हैं आग की लपट को छुना हमारे अत्वा किसी भी जंतु के लिए एक दुराग्रही तथा खतरनाक इस्तिति है हम इसके पिती कैसे अनुकिरिया करते है एक सरल भी धी है हम विचार करें कि हमें आगात पहुँच सकता है और इसलिए हमें अपना हाथ हटा लेना चाहिए यानि की पीछे तब एक आवस्तक पिसन आता है कि यह है सब सोचने के लिए हमें कितना समय लगेगा उत्तर निर्वर करता है कि हम किस पिकार सोचते हैं एक जटल किरिया है तब अता यह है बहुत सी तंदिका कोश्काओं के तंदिका आवे कि जटल अन्यों किरियाओं से जोड़ने के लिए बाद भी है यदि यह वस्तु इस्तिती है तो कोई आश्य नहीं कि हमारे सरी में सोचने वाले उतक जटल लूप से विवस्तित नियू गरिया से पहले विचार भी करते हैं निसंदे यह संकित पर राप्त करने के लिए खोपड़ी में मस्तिस्क का सोचने वाला भाग तंदिकाओं द्वारा सरीर के विविन भागों से जुड़ा होना चाहिए इसी तरह यदि मस्तिस्क का यह भाग पेसियों को गती करने का सरीर की डिजाइन किस तरह इस समस्या का हल करती है उस्मा की संबिधन की बारी में सोचने की अप्रिक्षा यदि जो तंदिकाओं उस्मा का पता लगाती है उन्हें उन तंदिकाओं से जुड़ा जाए जो पेसियों को गती कराती है तो जो पिक्रम आगम संकितकों का पता में तधन नेघं की रिया को करने का कार करती है करता है वह अधि see fils पूरा हो जाता है आमतोर वर्षतर की संबंधन को अंतौर को संबंद्र के बिंदन को कहा होना चाहिए सबसे उप्युब तिस्थान साएद वही बिंदु होगा, जहाँ सबसे पहले एक दूसरे पासे मिलते हैं पूरे सरी हागी तंदिकाय मेरूरज्जु में मस्तिस्क को जाने वाले राष्टे में एक बंडल में मिलती हैं और पित्ती वर्ती चाप इसी मेरुड्यू में बनते हैं, यह भी आगर सूचना है मस्तिस्क तक भी जाती हैं, अधिकतर जन्तों में पित्ती वर्ती चाप इसलिए विक्सित हुआ है, क्योंकि इनके मस्तिस्क के सोचने का पिक्रम बहुत तेज नहीं है, बास्तों में अधिक में पित्ती वर्ती चाप का दक्ष कार पेडाली की रूम में विकास हुआ है, यह भी जटेल नीरोन जाल के अस्तित में आने के बाद भी पित्ती वर्ती चाप तुरंद अनुकरिया के लिए एक अधिक दक्ष पेडाली की रूम में कार करता है, यहां चित आपको दिखाई द तंदी का कोछ्च का, एक कार कर बराबर भुजा पिमें पेशी, यहाँ आपको देखना यह पित्ती सारण तंदी का कोछ्च का, मेरूरजू और मस्तिष्क के लिए संकित, आप देखते हुए कि देखिए, पूरा एक इसे मस्तिस्क आप पूरी तरह से आर्व कर रहा ह। क्या आप उन गहटनाओं के घर हो सकते हैं । जो आपकी आँकों में एक तरह से आप मानिए कि दिमाग पो आप गाड़ी या मोटरसाइकल या आप PORWILLER और किसी का भी इस्ट्रेंड माल सकते हैं जो stand मतलब यानि कि जो चलाने वाली होती है जिसे क्या बूल देते हैं आप लोग stand तो बूलते है stand जो भी कहते हो ठीक है मोड़ा हो फिर ऐसा handle भी कह देते हैं आप लोग गाड़ी में उसी को मान सकते हैं अगर मानो मस्तिस्की की बात करेंगे है जैसे मानो की तो क्या मेरो रज्यू का कार केवल पित्ती वर्ती किरिया है निश्चरूप से नहीं क्योंकि हम जाते हैं कि हम सोचने वाले फ्राणी हैं, मेरु रज्यू तंतिकाओं की बनी होती है, जो सोचने के लिए सूचनाय प्रिदान करती है, और सोचने में अधिक जटल के रियाविदी तथा तंतिका संबंधन होते हैं, ये मस्तिष्क में संग्यतित, केंदरित होते है जो सरीर का मुख कर समनवे केंदे हैं मस्तित के तथा मेरूरज्यू केंदिरी इतन्तिकातन बनाते हैं ये सरीर के सभी भागों से सुचनाय प्राप्त करते हैं तथा इसका समाकलन भी करते हैं हम अपनी क्रियाओं के बारे में भी सोचते हैं लिखना बात करना, एक कुर्सी को माना, किसी कारिकरम के समाप्त होने पर ताली बजाना, इत्यादी एक्छी किरियाओं के उधारने, जो आंगे, क्या करना है, कि नेड़े पर अधारित हैं, अता हमस्तिस्त को भी पेसियों तक संदेश बिल्जने होते हैं, या दूसरा तंतिका तंत, पेसियों में संचार बेचता है, कैंद्री ये तंतिका तंत, तथा सरेर के अन भागों में संचार को परिदिये, तंतिका तंत, सोगमता पिदान करता है, जो मस्तिस्त से निकलने वाली का पाल, तंतिकाओं, तथा मेरूरज्जी से निकलने वाली मेरूर तंत काउं से बना होता है इस पेकार मस्तिस्क हमें सोचने की अनुमती तथा सोचने पार आधारित किरिया करने की अनुमती पिदान करता है जैसे आपको संभावना होगी कि यह एक जटिल अभीकल अपना द्वारा मस्तिस्क के विभिन भागों से जो विभिन आगत तथा निर्ग मस्तिक मद्ध मस्तिषक और पुस्च मझच इस तरह से आप देख सकते हैं अपकी म pray मैं इन आपको देखने को मिलेगा ओरत तेखिल अनू मस्तिषक यह आपका मेडूला पॉंस juda हाइड हाइपो थेलेमस यहां आपको प्यूस गिरंथी कहा है यह है प्रिवूस गिरंथी यह आंगे का भाग है अग मस्तिस्क यह बीच का भाग है यह आपकी कपाल को पुड़ी है ठीक है यह मंद मस्तिस्क यह पीछे का ठीक है तो यह तरह से आप अपने दिमार को देख रहे हैं ठीक है मस्तिस्क्र का मुख सोचने वाला भाग अग मस्तिस्क्र यानि कि यह है सोचने वाला भाग इसमें विविन ने गराही से संबेदी आभेग सूचनाय पराप्त करने के लिए छेत होते हैं अग मस्तिस्क के अलग-अलग छेत सूंगने सुनने देखने आधी के लिए विसेश्टी किट हैं इस में साहचर की छेत पिथक होते हैं जाहें इन संबेदी सूचनाओं अन गराही से प्राप्त सूचनाओं एवं पहले से मस्तिस्क में एकत्य सूचनाओं करत लगाया जाता है इस सब पर आधारित एक नेडाई लिया जाता है कि अनुकिरिया तता सूचनाओं पेरक्षेत तक कैसे पहुचाई जाए जो एक्छी पेसी की गदी को जैसे हमारी टांग की पेसियां नेदीत करते हैं हलाकि परक्ति में कुछ संबेदन देखने और सुनने से अधिक जटिल हैं जैसे कि हमें कैसे पता लगता है कि हम परयार्त उपोजन खा चुके हैं हमारा पेडounge पुरा भरा है यह जाने के लिए एक suburbs से संबंधित कैंद है जे अगमस्तिस्क में एतले भाग है याद रखें जो आंगे का भाग है सोचने के लिए भी का काम करता है और एक तरह से आपका मुख से सम्मंद भी यही काम करता है मानो वस्तिस्क्रिक नामंकी चित्द का अध्यन कीजिए हम देख चुके हैं कि विभेन भागों के विशिष्ट कार हैं अपने अध्यापक से परामस करके पिदिक भाग की कार का पता लगा सकते हैं आएए पिती वर्ट सब्द का दूसरा उपयोग भी देखते हैं जैसे कि हमने पैरम में चच्चा की थी कि जब हम किसी ऐसे खादबदार्द को देखते हैं जिसे हम पसंद करते हैं तो अनाया सी हमारे मुए में पानी आ जाता है हेदैस पंदन के बारे में हम ना भी सोचें तब भी यह होगा बास्तव मेंन के बारे में सोचकर या चायकर भी आसानी से हम इन किरियाओं पर नेंतर नहीं कर सकते हैं क्या हमें सांस लेने के लिए या प्रभोजन पचाने के लिए सोचना याद करना पड़ता है, बिल्कुल नहीं, अताह सामान की तीवर्ती क्रिया जैसे पुतली के, आकार में परिवर्तन तथा कोई सोची क्रिया जैसी कुर्सी खसकाना के मद्द एक और पिसी गत्ती का सैट ह जिस पर हमारे सोचने का कोई नियंतर नहीं है, इन अनेक्ष क्रियाओं में से कई मद्द मस्तिस्क या पर पश्च मस्तिस्क से नियंतित होती है, ये सभी अनेक्ष क्रिया जैसे रख्तदाब, लार, आना, वमन, पश्च मस्तिस्क, इस्तित मेडूला द्वारा नियंतित हो से लुठाना पर विचार कीजिए ये पस्ट मस्तिस्क में इस्तिद्भाग अनुव मस्तिस्क के द्वारा ही संभव है जो एक्षे क्रियाओं की परिसुद्धी और सरीर की सन इस्तिती तथा संतुलन के लिए उत्जदाए हैं कलपना कीजिए हम इनके बारे में नहीं सोच रह हैं नहीं सोच रहे हैं और यह सभी घटनाय काम करना बंद करते हैं तो क्या होगा अब बात करते हैं यह उतक रक्षित कैसे होते हैं मस्तिस्क की तरह कौमलंग जो विविंत किरियाओं के लिए बहुत आवसक है कि सावधानी पूर्वक रक्षा भी होनी चाहिए इसके हड्डियों के बॉक्स में आवस्तित होता है बॉक्स के अंदर तरल पूरित गुबारी में मस्तिस्क होता है जो प्रगात अवसोसक उपलत कराता है यदि आप अपने हाथ को कमर के मत्य की नीचे ले जाएं तो आप एक कथोर उभार वाली सरचना का अनुबाव परेंगी यह कसेरुप दंड का या फिर रीड की हंटी है जो मेरूरच्चा की मेरूप रज्यों की रक्षा करता है एक तरह से आप सोचे कि दिमाग अगर आपका मस्तिस्क है इतनी सुरक्षा के साथ ना लगा होता है मान लेजे कि पिर चाहिए आपका दिल है यानि कि हिदय और आर् किसी ने एक थोड़ा सा माल दिया, कान खतम हो जाता है। तो एक तरह से आप एच-सी में आप विच्जान भी फैल हो गया है। कि आप सोचे पूरी बिज्ञाइन किया गया है। एक तरह से आप गाड़ी बनाते हैं तो पूरा एक तरह से आप सोचे है। माल लेजे कि आपकी नाख पीछे होती, आखें आपकी कहीं और होती, तो एक सोची आप लोग कितने हैं, एक तरह से उठ पठांग लगते हैं, पूरी विवस्तित तरीके से बनाये गया है, अब बात करते हैं, तंतिका उतक कैसे क्रिया करता है, अब तक हम तंतिका उतक की सूचनाओं के अधार पर नेड़य लेता है, और पेसियों तक किरिया के लिए नेड़य को संभावित करता है, दूसरे सब्दों में हम जब करिया या फिर गती संपन होती है, तो पेसि उतक अंतिम काम करेंगे, जनतु पेसि कैसे गती करती है, जब तंतिका आव एक पेसि तक पहुंचता है, तो पेसि की गती को गती करने चाहिए, एक पेसि कोश्का कैसे गती करती है, कोश्की है, इस तर पर गती के लिए सबसे साधारन, साधारना है कि पेसि कोश्का अपनी आक्रती बदल कर गती करती है, और अताहा आगामी प्रिश्न है कि पेसि कोश्का आख किसे बदलती है इनका उत्तर कोश्की अवयव कि रसायन में नहीं थे पेसी कोश्काओं में विसेश पिकार की प्रोटीन होती है तो उनकी आक्रिती यातवा विवस्था दोनों को यी बदल देती है और कोश्का में यह तंदिका विद्धुत आवे की अनुकिरिया के पाल चर्चा की थी तब विविन पिकार की पेसियां जैसे की एक्षिक पेसियां तथा अनेक्षिक पेसियां थी अब तक हमने जो चर्चा की है इसके आधार पर आपकी विचार में इनमें क्या अंतर हो सकते हैं यह आपके कुश्चन से दिये गए हैं जो आम लोगोंने टॉपि कातंत होता है ना ही पेसिया होती है अताहबे उद्धीपन के पिती अनुकरिया कैसे करते हैं जब हम चोई मुई के पादप की पतियां छोते हैं तो भी मोड़ना प्यारम कर देती हैं और नीचे जुख जाती है जब एक बीज अंकुरित होता है तो जड़े नीचे की ओर जाती हैं, तथन तना उपर की ओर आता है, जानते हो क्या होता है, छोई मुई की पत्तियां इसपर्स की अनुकिरिया से बहुत तेजी से गती करती हैं, इस गती से बिड़ी का कोई समंध नहीं है, दूसरी ओर नवोद विद कि दिसिक गती बिड़ी एक बिड़ी, एक बिड़ी पर आसरे और दूसरी आप देखेंगे बिड़ी से मुप्त है, मुप्त है, छोई मुई का पौधा, देख लेजे, इसे चुआ, इस तरह से मुर जाता है, आप लोगों ने देखा हुआ, बात करते हैं, उद्धीपन के लिए तत्काल अनुक्रि आईए पहले पिकार की गती पर विचार करें, जैसे ही छोई मुई के पौधे की गती, क्योंकि यह बिड़ी से सम्मधित नहीं है, पादप को इस परस की अनुक्रिया के पलसुरूब अपनी पत्तियों में गती करना चाहिए, लेकिन यहां कोई तंदिका उतक नहीं है, और पौधी की किस बाग में गती होती है, यह आवासी है कि इस परस वाला बिंदू तथा गती वाला बिंदू दोनों भिंदने, अता इस परस होने की सूचना संचारित होनी चाहिए, पादप इस सूचना को एक कुछका से, दूसरी कुछका तक संचारित करने के लिए दूश्टों की तरह गति करने के लिए कोछ औस पाध़ में चाहिए जन्तों के सिक्षकाओं की तरह बिशेश्टी की प्रोटीन तो नहीं होती है अभी तो वे जल की मातरा में परिवरतन करके अपनी आफ़ित बदल लेती है पईडाम सुरू फूलने या सिकुडने में उनका आतार भी बदल जाता है बात करते हैं बिद्धी के कारण गती तो मटर के पौधे की तरह कुछ पादप दूसरे पादप या फिर बाढ़ पर पितान की साहता से उपद चलते हैं ये पितान इस परस के लिए संबिदन सील हैं जब एक इसी आधार के संपर्क में आते हैं तो पितान ओय भाग जो बस्तु के संपर्क में उतनी तीपिता से बिद्धी नहीं करता है जितना पितान का ओय भाग जो बस्तु से दूरी दूर रहता है इस कारण पितान बस्तु को चारों और से जकड लेता है आम तोर पर पादप धीरे से एक निश्चित दिशा में गती करके उद्धी बन के पिती अनुक्रिया करते हैं क्योंकि यह बिट्थी दिसिक है इससे ऐसा लगता है कि पादप गती कर रहा है आई इस पिकार की गती को एक उधारन की साहता से समझते हैं इसके रियाकलाप को आप लोग देखिए 7.2 मुझे खुछ समझ में नहीं आ रहा है देखिए इस चेप्टर में कि क्या आप लोगों को समझ रहा है क्योंकि मुझे लगता है कि आप मुझे बहतर समझ रहे होंगे ठीक है मैं तो दिन भर कर ठका हारा आया हूँ तो आप आज भी अच्छे दिन ही निकल पाती है लेकिन आप लोग तो बहतर समझ रहे होंगे ठीक है और अच्छे से समझ रहे हो तो आप लोग मुझे भी समझा सकते हैं एक संकू फिलासको को जल से भरत लिए फिलासकी की गिरवा को तार के जाल से ढख दीजे एक ताजा छोटा सैम का बौधा ताल तार की जाली पर इस पिकार रख लिए कि उसकी जड़ें जल में भींगी रहें एक और से खुला हुआ आप गहते का एक बौक्स लिए फिलासको को बौक्स में इस पिकार रखिए कि बौक्स की खुली साइड खिड़की उपी और जहां से पिकास आ रहा है दो या तीन दिन बाद आप देखेंगी पिकास की और जोग जाता है तथा जड़े पिकास से दूर चली जाते हैं अब फिलासको को इस पिकार गुमाईए कि पिकास से दूर तथा जड़ पिकास की और जाए इसे इस अवस्था में कुछ दिनों के लिए बिच्छोब रही छोड़ दिये क्या पिर ओर जड़ के पुराने भागों में ने दिशा बदल दिये क्या ये अंतर नई विड़्दी की दिशा में है इस क्रिया कलाब से हम क्या निसकास निकालते है इस क्रिया कलाब जो भी होते हैं आप लोगों पढ़ना है और निकल जाना है ठीक है इसमें जान्दा दिमाग मत लगाए इसके बाद जो पैराग्राफ रहता है उसे जरूर दहां से पढ़ लिया करिए पिकास की दिशा में पादप की अनुक्रिया इस तरह और ये आप दे दिशा परिवर्तित कर देते हैं एद दिसिक या फिर अनुवर्तन गतिया उद्धीपन की ओर या फिर इस ते विप्रीद दिशा में हो सकती है अताहिं दो भिन्य पिकार की पिकास उनुवर्तन गतियों में पिरोवे पिकास की ओर मुड़कर अनुक्रिया तथा जड़ से दूर मुड़कर अनुक्रिया करते हैं या पादप की सहयता कैसे करता है पादप अनुद्धिपनों के लिए भी अनुक्रिया करके अनुवर्तन दिखाते हैं और एक पादप की जड़ सदेव नीचे की ओर बिड़्धी करते हैं जबकि पर ओवे प्रा उपर की ओर तथा प अर्थन है, 7.6 में आप लोगों ने देखा भी है, ठीक है? यदि जल का अर्थ पानी तथा रसायन का अर्थ रसायनिक पदार्थ हो, तो जलानुवर्थन तथा रसानुवर्थन का क्या अर्थ होगा? क्या हम इस पकार के देशिक विर्धी गतियों के उधारनों के बारें वि पराफ्थ करेंगे आगी, आईए एक बार हम पिर विचार करते हैं, कि बहुत कोश्की है, जीवों के सरीर में सूचनाएं किस पकार संचारित होती है, छूई, मुई में स्पैस की अनुकिरिया की गति बहुत तीब है, दूसरी और रात और दिन की अनुकिरिया में और अंगुलियां याद्रिच ना होकर एक निश्च दिसा में विद्धी करती हैं नियंतिक गती मन या पिर तीब हो सकती है यति उद्धीपन के लिए तीब अनुक्रिया होती है तो सूचनाओं का इस्थनांतर भी बहुत तीब होता है होना चाहिए इसके लिए तीब गती से चलने के लिए संचनाओं का मात्यम होना चाहिए इसके लिए विद्धुत आवेक एक उत्तम साधन है लेकिन विद्धुत आवेक के उपयों के लिए सीमाय भी है सरप्तितम बेकिबल उनी कोशिगाओं तक पहुंचेंगी जो तंधिका उतक से जुड़ी है जन्तु सरी की पिते कोशिगा तक नहीं दूसरे एक बार एक कोशिगा में विद्धुतावेग जनित होता है तथा संचरित होता है तो पुनह नया आवेग जनित करने तथा उसे संचरित करने के लिए कोशिगा फिर से अपनी कारविधी को सुचारू करने के लिए कुछ समय लेगी दूसरे सब्दों में अगर हम कहें तो कोशिगा एं इसमें कोई आश्ट नहीं है कि अधिकास बहु कुस्की है जीब कोशिकाओं के मत्र संचार के लिए अन्रसादनों का उपयोग करते हैं हम पहले ही रसायनिक संचेन का संधर्व देवी चुके हैं यदि एक विद्धुताविक जनित करने के अलाबा उद्धी पंग उद्धी पित कोशिकाओं एक रसायनिक योगिक निर्मोचित करना प्यारम करने तो यह योगिकास पास की सभी कोशिकाओं में बिसरित हो जाएगा यदि आसपास की अन्निकोशकाओं के पास इस योगिक को संसूचित करने के साधन हो तो उनकी सतय पर विसेस अर्वों का उपयोग करके बेसूचनाओं का अभीज्ञान करने योग होंगे तथा इने संचारित भी करेंगे हाला कि यह पिक्रम बहुत धीमा होगा लेकिन यह अतन्तिका संबंधन के बिना भी सरी की सभी कोशकाओं तक महुंचेगा तथा इसे आप परिवर्दी तथाई बनाया जा सकता है बहु कोश्किये जन्तुओं द्वारा नियन्तड एकं समंणभय कली विबती हार्मोन हमारी आशा के अनुप बिभित्ता दरसाते हैं बिभित पादप हार्मोन बिद्धी बिकास तथा परियावण के पीती अनुक्रिया के समनभय में साहेता करते हैं इसके संसलेशन का इस्थान इनके क्रिया छेत्र से दूर होता है और साधरन विश्णन द्वारा भी क्रिया छेत्र तक पहुंच जाते हैं आईए हम एक उधारन लेते हैं हम पहले कह चुके हैं कि जब विड्धी करता पादप प्रिकास को संसूचित करता है एक हार्मोन जिसे ऑकसिन हार्मोन कहते हैं एक आभी आवलोगोंने सुना भी होगा यह प्रोह के अगभाग टिप में संसलेशित होता है तथा कोशिकाओं की लंबाई में विड्धी में सहाइक भी होता है जब पादप पर एक होड़ से पिकास रहा है तब आकसिन बिसर्थ होकर प्रोह के छाया बालेभाग में आ जाता है प्रोह की पिकास के दोरी डोर वाला वाली साइड में आकसिन का संद्रण कोशिकाओं को लंबाई में विड्धी के लिए उद्धित करता है अतहा पादप की और मुड़ता हुआ दिखाई देता है पादप हार्मोन का दूसरा उधारन जिब्रेलिन है जो ऑक्सिन की तरह तनी की विद्धी में सायक होते हैं साइटोकाइनिन कोशी का विभाजन को पेरिद करता है और इसलिए उन छित्रों में जहां कुछ का विभाजन तीब होता है विस्चे रोप से फलों और बीजों में अधिक संहटा में पाए जाता है और ये उन पादप हार्मोन के उधारन है जो विद्धी में साय अध्ता करते हैं लेकिन पादप की विद्धी संद संद मन के लिए भी संकेतों की आउस्सकता है आपनों बढ़ी का संद नन करने ब अगर आप पढ़ा है ना इसी से सम्मंदित कोश्चन से देखते रहे हैं जन्तुओं में अगर हार्मोनों की बात करें हम लोग तो एरसाइन या हार्मोन जन्तुओं में किस पेकार सुचनाओं के संचर के साधन की तरह प्युक्त होते हैं कुछ जन्तु जैसे गलेरी को लीज हैं जिसे नियंतित करने नियंतित तरीके से अत्य देख उर्जा की आवसकता होती है अनेट पिकार के विभिन उत्कों का उप्यों होगा तथा उनकी एक एकिकित किरियाये मिलकर एकार करेंगे यह भी लड़ना या दोड़ना दो एकांतर किरियाये हैं एक दूसरे से बना देती हैं यह सब कैसे उपलब्द होगा यदि गलैरी में सरीर अभी कल्ब तंदिका कुछकाओं द्वारा केवल बितुत आवेक पर आसित होगा तो आगामी क्रियागों करने के लिए पिसीप्छित कोत्कों का परिस्तर सीमित होगा दूसरी और यदि रसायने एक संकि भी विजा जाता है तो यह सरी की सभी कुछकाओं तक पहुंचता और आवस्यक परिवर्तित परिसर बेहत हो जाता है अधीव्यक गरंथी से तरावित एडिनलीन हार्मोन द्वारा मनुस्यत अनेक जंत्वों में यह किया जाता है इन गरंथियों की सरीर में इस्तिती जानन कीए इन नर्मै और यहांकी मदा में ठीक है नर्मैं हाईपो थेलेमस या आपको पीनिल गरंथी और यहां में प्यूह है आउट्था गरंथी पराव दू औ रहन जान ठीक है इसी से यह हर्मोन सरावित हों होती है थाइमस गरंथी अंतिन अधिव फांडियों पूज वंत आटू गरंथी परावटू गरंथी ये सभी एक ओमन थाइमस गरंथी अगना से गरंथी और अधिवेक गरंथी अंडा से गरंथी ठीक है एड्रनीलीन सीधा रोधिर से सराविध हो जाता है और सरी के विवें भागों तब पहुंचा दिया जाता है हिदय सहत या लक्ष अंगों या प्रविशे शूत्मों पर कार करता है परडाम स्परुप हिदय की धर्ड़कन बढ़ जाती है ताकि हमारी पेसियों को अधिग ऑक्सिजन की आपूर्थी हो सके पाचंत तधनत तधना कोचा में रोधिर की आपूर्थी कम हो जाती है क्योंकि इन अंगों को चोटी धमनियों के आसपास की पेसियां सिकोर जाती है यदि रोधीर की देशा हमारी कंकाल पेसियों की ओर कर देता है डायेप्राउम या पर पसलियों की पेसियों के संगुचन से सन की दर भी बढ़ जाती है इस सभी एनुकिरियाय मिलकर जिन्दू सरी को इस्तिती से निपड़ने के लिए तियार करती हैं इस जन्दू हार्मोन अंतासरावी गिरंथियों का भाग हैं जो हमारे सरी में नेंतर नेवल समयवे का दूसरा मार गुई है इस किरियाकल आपको देख लीजिए 7.3 चित में दर्साई गई अंतासरावी गिरंथियों की भाइचान कीजिए इन्हें से कुछ गिरंथियों को पुस्तक में वाडित किया गया है ठीक है इन्हें देखी लिया है आप लोगों ने याद कीजिए कि पातपों में हार्मोन होते हैं जो दिसिक बिद्धी को नेंतित करते हैं जन्तू हर्मोन क्या करते हैं इसके बारे हम उनकी भूमिका की कलपना दिसिक बिद्धी में नहीं कर सकते हैं हमने किसी जन्तू को पिकास या गुरुद्ध पर आसरित किसी एक दिसा में अधिक बिद्धी करते कभी कभी नहीं देखा है लेकिन यदी हम इसके बारे में और अधिक चिंतन करें तो यह साक्षी होगा कि जरू जन्तु शरीर में भी सावधानी पूरवग नेंदेद स्थानों पर विद्धी हो दिये उधारन के लिए पादप अपने सरीर पर अनेक स्थानों पर पत्तियां होगा है यह समझने के लिए एक समझने विद्धी में हार्मोन कैसे साहता करते हैं आये कुछ दायनों की परिक्चा करें नमक के पेकेट पर हम समने देखा है कि आयोडीन एक्त नमक या पर आयोडीन से संब्रूदित है हम अपने आहर में आयोडीन एकत नमक लेना क्यों आप सके आउटुग्रंथी को थायरोक्सीन हार्मोन बनाने के लिए आयोडीन की आवसकता होती है थायरोक्सीन कार्गोएटिट प्रोटीन तफा वसा के उपाफ्चा है का हमारे सरीर में नियंतिन करता है ताकि बिद्धी के लिए उतकर्ष्ट संतुलन उपलवद कराया जा सके थायरोक्सीन के संसलेशन के लिए आयोडीन अनिवार है यदि हमारे आहर में आयोडीन की कमी है तो यह संभाव नहीं कि हम ग्वाइटर से गिर्सित हो सकते हैं और इस बीमारी की एक लक्षड फूली हुई गर्दन क्या आप इस इच्छे ते साथ देसमलाव साथ में अव्ट्यू गरंथी की स्थिती से संबंदित कर सकते हैं देखिए यहां आप लोगोंने देखा हुआ यहां एक तरह से उठ जाता है ना समझ रहे हैं यहां कई लोगों का आप लोगोंने उठा हुआ देखा हुआ इसे ही गवायटर कह देते हैं एक तरह से कभी-कभी हमने ऐसे व्यक्तियों के संपर्क में आते हैं जो बहुत चोटे बॉने होते हैं या फिर बहुत अधिक लंबे होते हैं क्या आपको कभी आश्य हुआ है कि यह कैसे होता है फिर उस गिरंथी से स्थरावर्थ होने वाले हार्मोन में एक बिड़्धी हार्मोन भी है जैसा कि इसका नाम एंगिट करता है कि बिड़्धी हार्मोन सरी की बिड़्धी और विकास को नहती करता है यदि बालकाल में इ तो आप ने अपने और उसके अंदर कई नाट की अंतर भी देखे होंगे यह परीवारत ने यह नारम से संब्ढ़ने और क्योंकि नर्मे टेस्ट्रों तथा मदा में एस्टोजन का सरावन होता है यह हार्मोन है क्या आप अपने परीवार या दोस्तों में किसी को जानते हैं जने डॉक्टर ने अपने अहर में कम सरकरा लेने की सलाय दी क्योंकि वे मदू में से रोगी हैं यानि की डियाबिटीज से उपचार की रूम में इंसुलीन का इंजेक्शन भी ले रहे हों यह एक हार्मोन है जिसका उत्पादान अगनासय में होता है और जो रोधिर में सर सावित नहीं होता है तो रोधिर में सरकरा लेस्तर बढ़ जाता है और कई हानिकारक प्रभाव का कारण भी बनता है यदि इतना अवसक्य की हारमोन का स्रावन परिशुद्य मातरा में होना चाहिए तो हमें एक क्रियाविधि की आवसक्ता है जिससे यह किया जाता है संसूचित कर लेती हैं उसकी अनुखिरिया में अधिक insulein सरावथ करती हैं सरकराइस तर्क कम हो जाता है तो इंसूलीन का सरावन कम हो जाता है कर आज़ी करियां गूसास भंगेजिए हारम और अन्ता सरावी गरंतियों द्वारा सरावित होते क्स्स हार्मोन का क्या का में, क्योंकि इन से आपके direct questions बनते रहें, प्रलियम से में भी बन जाते हैं, यह हार्मोन हो गए, अंता-स्रावी गरंथी जिससे स्रावित होते हैं, इनकी जो कार हैं, बिध्धी हार्मोन, यह आप देखें कि, प्यू से गरंथी यानि की pituitary गरंथी से निकलता है और सभी अंगों में विद्धी पेरित करता है फिर आप देखें के thyroid गरंथी सरी की विद्धी के लिए उपापचय का नियमन करता है, इंसुलीन रक्त में सरकराइस्तर का नियमन करता है टेस्टिस्टों इबेसंट से उत्पन होता है अंडा से मादा लेंगे कंगों का विकास वा मासिक चक्रा नियमन भी करता है एडिनलीन, एडिनल गरंथी से निकलता है मोचक हार्मोन, pituitary गरंथी से हार्मोन के सरावकुल पेरित करता है ठीक है? यह आपके questions दिये गए हैं इसी से समद्दित, यह हैं आपने क्या क्या सीखा है, यह आपके लिए जरूरी है, हमारे सेरी में नेन्तने लिए नेन्तने बन समनभाय का कार, तंधिकातंद या तथा हार्मॉन तथा हर्मॉन का है, तंधिकातंद की अनुकरिया को पित्ती वर्थ के लिए तंतीका तंत्त लावेग करतां हैं। क्रिया करता है। सियन्ता जब के इस एक उत्पन होते है । गति करते है work कि पपुनरवरंड इसे अपने आपसे पढ़ लीजिए इस चेप्टर को का मुझे खुद पढ़ाने नहीं आ है और मुझे लगता है, क्योंकि पता इसमे कुछ अच्छ ऐसा है नहीं है पिछलना लाक्ष चैप्टर आपका जो छटवा चैप्टर था उसमें बड़ा अच्छा लगाता बड़ा मज़ा भी आया था पढ़ने में तो इसे एक से दो बार आप लोग पढ़ लें टेलीग्राम का आपकी पीडिये अपड़ी हुई है कौन से ड चली तो लोग बात कर रहे थे आपके NTEIT कक्छा दस्बी की विज्ञान के बारे में तिक है किसके साइंस के बारे में इसके इसमें हम लोग 7 चैप्टर आपके खतम कर चुके हैं हरी तर साथवा चैप्टर था आपका नियलतर एवं समनवें आज कक्छा दस्बी की चैप्टर हों लोग जीव जनन कैसे करते हैं इससे देखते हैं इससे पहले आपकी कप्छा चट्वी से कप्छा दस्बी तक की जितनी भी क्लास में ली गई है अभी तक सभी NCEIT पूर कवरेज के नाप से जो आपकी प्लेलिस्ट सूजी बनाई हुई है उसी मेडली हुई ह तो वहां जाकर आप लोग करम से देख सकते हैं चैप्टर वाई चैप्टर तो इसमें आपको क्या करना है कि बड़े ध्याल से धेर रखकर आपको सुनना है लाष्ट में इसका जो भी निसकरस होता है यारी कि गहने का मतलब ही कि जो उद्देश होता है कुपरने का वो बत या नहीं है जो आपको समझ में ना आए क्योंकि बहुत ही साधारन सब्दों में लेखी गई है जीवों के जनन की क्रिया विधी पर चर्चा करने से पूर्व आईए हम एक मूलबूत प्रिसिन करें जीव जनन क्यों करते हैं जीव जनन क्यों क्यों करते हैं बास्तों में प दूसरी और जीब को संतत्ती उत्पन करने के लिए आते धिक उजाबे करनी पड़ती है, यानि की बच्चे पैदा करने के लिए, फिर जीब उस पिक्रम में अपनी उजाबेट क्यों करें, जो उसके जीवित रहने के लिए आवसर्थ नहीं है, कच्छा में इस पेसिटने के स सुसर्ण के बारे में पढ़ा, उस साजन के बारे में पढ़ा, आपने बहुत काफियत तक बड़ा मजा भी आया होगा आपको का अध्या इच्छे पढ़ने में, ठीक है? तो कहने का मतलब है कि बच्चे पैदा करने के लिए, सीधा सा मतलब यही है, इसमें कोई उनके करने के लिए उन्हें जरूरी नहीं है कि बच्चे पैदा करना जरूरी है, लेकिन एक संपोस्डी है, आप लोग उन्हें विकास सुना होगा, कहने का संपोस्डी है, विकास कहने का मतलब यह होता है कि आप किसी संसादनों का इस तरह से उपियोग करें कि आने वाली पिड नहीं करूंगा तो आप सोचे आंगे उनकी जो भी पीडिया रहेंगी खतम हो जाएगी तो इसलिए भी एक तरह से आप कह सकते हैं जरूरी है इस पिसेंड का जो भी उत्तर हो परुंतु यह सबस्ट है कि हमें विभेन जीब इसलिए द्रश्टी गोचर होते हैं क्योंकि विख्टी उत्पन नहीं करता तो संबा है कि हम उसके अस्तित का पता भी नहीं चलता है किसी इस चैप रहे इस में पाए जाने वाले जीबों की विशाल संख्या की संख्या YE हमें बेखे जयारी हूद हमें कैसे पा50 ४ा moins द्रश्ट चलता है कि मानेजी शित्तिति का सामान दिखते हैं, अब देखिए मानव का वच्चा मानव भी देखेगा आपको, मनुस का वच्चा मनुस जैसा ही देखेगा, दिखेगा? अब बात करते हैं, क्या जीव पूर्टा अपनी पित्ती किर्टी का से जन करते हैं, विभेने जीवों की अभीकल्ब आकार एवं आकती समा होने के कारण ही बेशादर स्कतीत होते हैं शरीर का अभीकल्ब समान होने के लिए उनका विलूपेंट भी समान होना चाहिए अताहा आपने आधारूत इस तर पर जनन जीब के अभीकल्ब का विलूपेंट तेयार करता है कप्छा नौपी में आप पढ़ चुपे हैं कि कोशी केंद्रइक से संथनि पीडिए में जाता है यानि की मावाफते आपके बच्चों में जाता है कोशी किकट के अन्तरओग के डी एनने में प्रोटीन संसललेशन ही तुप सूचना ने के होती है इस संधेश के विभैन होने की अवस्खा में बनने वाले प्रोटीन भीविन हो विभेन ने प्रोटीन के कारण अंत्ता सारीरिक अभीकल मैं भी पिवित्या देखने कुमलेगी यह होगी, ठीकर? अतहा जनन की मूल घटना DNA की पिति-किति बनाता है, DNA की पिति-किति बनाने के लिए कोशिकाएं विभेन रसाइनिक क्रियाओं का उपयों करती है, जनन कोशि दूसरे से अलग होना आवस्य भी है, परन्तु DNA की एक पिति-किति को मूल कोशिका में रखकर, दूसरी पिति-किति को उसके उसने बाहर निकाल देने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि दूसरी पिति-किति के पास जैपिक्रमों के अनुरक्षन हेतु, संगठित कोश किये सरचिनाओं का सजर्भी होता रहता है, इसके बाद DNA की पिति-किति हैं बिलख हो जाती है kalau bakın, आपको यह सोचिसे इसमें आपको क्या समय होगा? आपको ऐसा लगता है कोई सब्ध है जो आपको समझ में ना आ रहा हो मैं तो सोचता हूँ मुझसे बहतर आप लोग समझ रहे होंगी ठीक है यदि कि दो कोशिका है या गभी एक समान है हैं परन्तु क्या पूर्ण रूपिन समरूप है इस पिसंद का उत्तर इस बात पर निभा करता है कि पित्ती किति पिकरियां कितनी यथाडर एं से समपाधित होती है कोई भी जी शीवराज Sherman एडि पिकरिया पित्ती कित्ती की पित्ती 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 की डीने का समरोप नहीं होगी, हो सकता है कि कुछ बिभिन्यताएं इतनी ओग हो कि डीने की नई पितिकिति अपने कोशकी ये संगठन के साथ समायुजित नहीं हो पाए, इस पेकार की संतिती कोशका मर जाती है, दूसरी हो डीने पितिकिति की अने बिभिन्यताएं इतनी ओग नहीं होती है, अत्हा संतती कुछ का समान होते हुए भी किसी ना किसी रोप में एक दूसरे से बिविद्न होती है। जनन में होने वाली ये विविविन्निताइ, जैब, विकास, काधार हैं, जिसकी चर्चा हम अंगले अध्याय में खरे हैं। अब बात करते हैं विभिन्यता का महत्त क्या है यानि कि क्या जरूरी है एक तरह से अपनी जनन चमता का उपयोग कर जीवों की समश्टी पारितंत में इस्थांत था अथवा निकेद गहर्ण करते हैं जनन के तोरान डीने पितिकिती का अभी रोध जीव की सारेरिक सरचना एवं डिजाइन के लिए अतेंत मात्कून है जो से विशेश्ट निकेद के यूग बनाती है अता किसे प्रजाती इस पिसेज की समश्टी के इस्थायत का समन्द जनन से है पन्तू निकेद में अनेक पर परिवर्दन अत्वा किसी ओल्का पेड़न का ठकराना इसके कुछ उधारन है यदि एक समश्टी अपने निकेद के अनपूर तथा निकेद में कुछ उग परिवर्दन आते हैं तो ऐसी हवस्था में समश्टी कब समोल बिनाज भी संभा हो सकता है परन्तू यदि समश्ट जलका ता बढ़ जाता है तो अधिकतर जीवानू ब्यश्टी मर जाएंगे परन्तू उष्ण पितीरोदी चमता वाले कुछ परिवर्द ही जीव रहते हैं तथा बेद्धी करते हैं अता विभेन्यता है स्पीसीच की उत्तर जीवता बनाय रखने में उपयोगी है कहने का म है आप चेत में ग्याहू गोई कोई रोग आया आपकी ग्याहूँ को चोपट कर गया आप को तो क्या होता तो कम से कम बशत तो जाता कर कि शान अगर खेदी से जुड़े हुए हो आप तो ज्या है आपका और घम ऑक तबुश्चित ने गया भी जीवाड या रोग एक फसल पर आटेक कर रहा है तो उसके बाद दुस्री जो फसल होगी हो सुरक्षित बनी रहेगी कि ऐसा नहीं है कि आप शोचें कि एक बीमारी सभी फसलों पर काबू होता है ऐसा भी नहीं होता है ठीक है तो इससे समंदित आपके questions दीए गए इनने भी देख सकते हैं अब बात करते हैं एकल जीवों में पिजनन की बिधी क्रिया कलाप 8.1 100 ml जल में लगवंग 10 ग्राम चीनी को गो लिए एक परखनली में इस बिलेयन का 20 ml लेकर उसमें एक चुटकी इस्ट पाउडर डालिए परखनली की मुख को रुई से धक्त कर किसी गरम इस्थान पर रखिए एक या दो घंटे परखनली से इस्ट संबर्धन की एक भून स्लाइड पर लेकर उससे पर कवर रखिए सूख्चमदर्थी की साहता से स्लाइड का पिंचन कीजिए क्रिया कलाब 8.2 को भी देख लिजे दबर रोटी के एक टोड़े को जल में बेवोकर ठंडे नम तथा अंधेरे इस्थान पर रखिए आवर्थन लेक्स की साहता से स्लाइस की सत्या के नरीक्षन कीजिए अपने एक सप्ताए की पिक्षन कॉपी में रिकॉर्ड कीजिए इसमें देखिए क्या करना है आपको किरिया कलाब बिलपुल करते नहीं बठना है आप लोगों वो पढ़ना है और नीचे जो वो दिया जाता है इसे जरूर आप लोग पढ़ लिया करेंगा अच्छे से ठीक है क्योंकि आप किरिया कलाब करते बैठे रहेंगे तो मुझे लगता है कि बहुत तायम विकार जाएगा इस्ट की विद्धी एवं दूसरे किरिया कलाब में कवप की विद्धी के तरीके की तुला की किया किया इस चर्चा के बाद कि जननकी इस पेकार करता है आएंगे जानने की बिभिन ने जीव बास्तों में इस पजलनकी विधी उनके सारे रेख अभी democratic पर निर्वार करती है अब विखन्दं एक कोशिक जीवों में कुछ का विभाजन अथवा विखन्द दोरा नए जीवों की उत्पति होती है विखन्दं के अनेक तरीके पेच्छत कि ranked किई गए हैं में विवाक्त हो जाती है, अमीवा जिसे जीवों में कुछ का विवाजन किसी भी तल से हो सकता है, सिधा सा कहने का मतलब आपने देखा हुआ कि कई ऐसे जीव होते हैं, जिने आप दो भी कर दें काटके, तब भी वो जिन्दा बने रहती हैं, और दो अलग-अलग पार्ट मे अलग-अलग कहलाने लगते हैं, यह मनुस्क में संभाव नहीं हैं, और गोशिस भी मत करना है, ठीक है, क्रिया गिला आप 8.3 को भी देख लिजे, अमीवा की इस्थाई स्लाइट का सूप्चमिदर्सी की सायता से पिक्चन कीजे, इसे पिकार अमीवा की दुई खंडन की इस्थाई स्लाइट का पिक्चन कीजे, अब दोनों स्लाइडों की तुल्ला कीजे, यहाँ देखें आप लोग, अमीवा में दुई खंडन, यहाँ देख रहा होगा आपको, इस तरह से, यहाँ दूग हो गए, ठीक है, अलग-अलग, दोनों अलग-अलग हो गए, स्रे पर कोड़े के समान सुख्षम सरचना होती है ऐसे जीवों में दूई खंडन एक नेधारे तल से होता है मलेरिया परजीवी पलाजमोडियम जैसे अन अएक कोस्की जीव एक साथ अनेक संसती कोष्काओं में विभाजित हो जाते हैं जिसे आप लोग बहु खंडन कहते हैं दूसरी ओर इस्ट कोष्का से छोटे मुक्कुल उभरकर कोष्का से अलग हो जाते हैं तथा सुतंतरूप से विद्धी करते हैं हम क्रिया कलाब 8.1 में देख भी चुके हैं ठीक है एक पलेजमोड डियम में पहु खंडन है देख रहा हुआ अब बात करते हैं खंडन विखंडन तो देख लिए खंडन भी देख लेते हैं पहले कि रिया कलाब 8.1 और को देखिए किसी जील अत्वा तालब जिसका जल गहरा हरा दिखाई देता हो जिसमें और जिसमे तंतु के समान सरचना है हो उसके कुछ जल 31 कीजिए एक सलाइड पर एक अत्वा दो तंतु रखिए इन तंतुओं पर गलिसरीन के गुन डालकर कवर स्लमेटर से ढख दीजिए सूक्ष्म दर्सी के नीचे सलाइड का पेच्छण कीजिए क्या आप इस्पाई इस्पाईरो गाईरा सामानता विक्सित होकर छोटे-चोटे टोकड़ों में खंडेत हो जाता है यह टोकड़े अत्वा खंड विद्धिकर नर जीफ ब्रश्टी में विक्सित हो जाते हैं करिया कलाप 8.4 की बेक्षण के आधार पर क्या हम इसका कारण को सकते हैं परंतु यह सभी बहु कोशिक जीफ बिवेन कोशिकाओं का समोग माती नहीं है विसेश कारें तु विसेश्ट कोशिकाएं संगठित होकर उतक करनेबान करती हैं तथा उतक संगठित होकर अंग बनाते हैं सरीमेन की स्थिती भी निश्चित होती है ऐसी सजग विवस्तित परिस्तिती में कोशिका कोश्का विभाजिन आविभारिक है अताहा बहु कोशिक जीवों को जनन के लिए अपेक्षा कि अध्यक जटलविदी की आवस्तकता होती है किने बहु कोशिक जीवों को बहु कोसिक जीवों दोवारा पेवक्त एक समान योगती यह है कि विभिन पिकार की कोष्काय विस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अब बात करते हैं पुनर रुद भवन या जिसे आप लोग पुनर जरन भी कहते हैं पूर्ण रोपीड विविधित जीवों में अपने काईग भाग से नए जीव के निमाड की छमता होती है अर्था त्यादी किसी कारण बास जीव छद बिच्छत हो जाता है अजब कुछ टुकड़ों में तूट जाता है तो इसके अनेक टुकड़े विधिकर नए जीव में विक्सित हो जाते हैं उधारन के लिए आप हाइडरा ले सकते हैं या पिले नीरिया जैसे सरल प्याणियों की यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो पिदे टुकड़े विक्सित होकर पूर्ण जीव करने मार कर देता है या पुनर पुनर रोविद पुनरोवद भावन कहलाता है चित में देख भी रहे होगी पिले नीरिया में पुनरोवद भावन ठीक है कभी-कभी उच्छारन में बड़ा प्रॉब्लम हो जाती है द में काट देते हैं बुजिंदा ये पुनर जनन की बात कर रहा था में लेकिन विखंडन की बात में आपने देखा है कि धीरे-धीरे जैसे बरगद है आप लोग ले लीजे आप देखते हैं कि कई समय बाद ऐसा होता है कि बरगद की कई जड़े निकलती है उसके बाद परिवर्थन के दोरान बिबहने पिकार की कोष्णाएं और एवं उतक बनते हैं या परिवथन बहुत वेवस्तित रूप एवं क्रम से होता है जिसे परिवर्थन कहते है परंतु पुनर वान जनन की समान नहीं है इसका मुख कारण यह है कि पितेक जीप के किसी भी भाग क कार्ट कर समानतर नयाजीव उत्पन नहीं होता है यानि कि हर जीव के साथ ऐसी क्रिया आप नहीं कर सकते हैं फिर आपने सुना होगा मुकुलन हाइड़ा जैसे कुछ प्राडी पुनजन्य की छंतावाली कुछ काओं का उपयोग मुकुलन के लिए करते हैं हाइड़ा में कु जीव बन जाता है देखिए यहां मुकुल यह बन रहा है लाश्ट में यह अलग हो जाएगा हाइड़ा में यहां आपको छोटा दिख रहा होगा अब बात करते हैं काईक प्रिवार्धन ऐसे बहुत से बहुत हैं जिन में कुछ भाग जैसे जड़ तना पत्तिया उपयोग परिस्तितियों में विक्सित होकर नया पौधा उत्पन करते हैं आधिकतर जन्तुओं के विप्रीत एकल पौधे इस चम्दा का उपयोग जरनविदी की रूम में करते हैं परतन कलम अथवा रोपन जैसी काईक प्रवर्धन की तकनीकों का उपयोग किर्सी में भी किया जा पर शुद्धा वह चोड़िये लेकिन आप लोग बहुत ही किस तरह से हैं आप गुलाग किस तरह से लगाते हैं गन्ना किस तरह से लगाते हैं उसके ठुकड़े करते हैं वह आप रोप डाल देते हैं काईक प्रवर्धन द्वारा उगाए गये पौदों में भीजों भीज काईक प्रवर्धन का दूसरा लाव यह भी है कि इस पिकार उत्पन सभी पौदी अनुवानसिक रूप से जरक पौदी के समान भी होते हैं इसके रियाकलाब 8.5 को देख लीजे एक आलू लेकर उसकी सतय का निरिक्चन कीजे क्या इसमें कुछ गर्थ दिखाई देते हैं आलू को छोटे चोटे टुकड़ों में इस पिकार काटिए कुछ में तो यह है गर्थ हो और कुछ में नहीं हो एक ट्रे में रूई की पतली परत विच्छा कर उसे गीला कीजे कलिका गर्थ वाले टुकड़ों को एक और तथा बिना गर्थ वाले टुकड़ों को दूसरी और रख निजे अगले कुछ दिनों तक इन टुकड़ों में होने बाली पर यूतन का पर चंड किजिए द्यार रखिए कि रूई में नमी बनी रहे बिट कौन से टुकड़े हैं जिन से हरे पर वह याजड़ विक्सित हो रहे हैं इस चित आपको आड़ दिख रहा है आड़ दिसम्लों 5 यानि कि 8.5 कलिकां के साथ वायो फिलम की पत्ति इस पेकार वायो फिलम की पत्तियों की कोर पर कुछ कलिकां विक्सित होकर मिर्दा में गर जाती हैं और नहीं बहुत ये विक्सित कर लेती हैं क्रिया कल आप 8.6 को भी देख लिए एक मनी प्लांट लिए इसे कुछ टुकडों में इस्पेकाल काटिए कि पितेक में कम से कम एक पत्ति अवस हो दो पत्तियों के मद्दे वाले भाग के कुछ टुकडे लिप काटिए सभी टुकडों की एक सरे का को जल में डोभू कर मनी प्लांट के वारे में आप लोगोंने सुना होगा यह किसलिए होता है इसका लाब क्या होता है मुझी तो आज तक पता नहीं चला क्योंकि पता है मेरे यहां लगा हुआ था अभी है साइद तो पता है जब भी कोई गाउं तरप से आयाता था तकूर यह महिला आती थी जैसे कभी भी आ रहे हैं कुछ काई गरम बुरा है तो वो लोग क्या करते थे कि उसे ले जाते थे अपने आ लगाने के लिए कहते थे ऐसे मैंने कई बार सुनाये लोगों कि मुझे भी मनी प्लांट लगाने से पैसा बढ़ता है जब आप मेहनत नहीं करोगे तो कहां से प कोई भी पौधा लगा लिजासे क्या मतलब है मुझे छोड़िए क्या कर सकते हैं उतक संब्ह्दन भी देख लेते हैं उतक संब्हळदन ऑनक्निकी में पौध्धे के उतक अधबा उसकी कोछकाओं को पौधे की इसीस वर्दमान भाग से पिदअ कर नए पड़ी को घालाते हैं इन कोश़काओं को किंदप पोसक माध्यम में रखा उतक संबर्दन तक्नीक द्वारा किसी एकल पौधि से अनेक पौधि संकमण बोगत परिस्तिती में उत्पन किया जा सकती हैं इस तक्नीक का उपयूग सामनता सजावटी पौधों की संबर्दन में किया जाता है अब बात करते हैं विजाडू समा संग के बारे अनेक सरल राई जो पस का कबक जाल है यह जनन के भाग नहीं है परन्तू उर्द तंतूं पर सुख में गुच्छे गोल सरचनाओं जनन में भाग लेती हैं यह गुच्छ वीजाडू धानी है जिसमें विजाडू पाये जाते हैं चित इसमें देख भी रहें तो राईयो पस में पैड में भी देखते होंगे एक से दो दिन पर रखते रही है उसमें भी आपको दिखाई देगा यह वीजाडू बिट्धी करके राईबो राईयो पस के नए जीव उत्पन करते हैं जिबानों के चारो और एक मौटी भीती होती है जो पितीकूल पलिस्तितियों में उनकी दिरक्षा करती है नम सताई के संपर्क में आने पर विद्धी करने लगती है अब तक जनन की जिन विद्धियों की हम ने चल्चा की है उन सभी में नई पीडी का सजन केवल एकल जीव द्वारा होता है इससे आलेंगिक जनन करते हैं सीधा सा अर्थ अगर आपको समझना है आलेंगिक जनन का तो इसमें ये सबजी आपको कि किसी दूसरे जीव की आपको जरूरी नहीं है यानि कि मदा को फिमेल की और फिमेल को मदा की जरूरत नहीं है एक तरह से एकल इससे ही कह सकते हैं आप लोग ठीक है यानि कि मदा को आप कह सकते हैं कि यानि कि फिमेल को मेल की जरूरत नहीं है अभी कुछी दिर पहले की बात है एक वाल साइंस की क्लास चल रही थी तो इसके लॉनिंग पड़ाई जा रही थी इसी तरह की बहुत यही क्लास है देखिए मुझे लगता है सेविल सर्विस में आपके पूंचे जाएंगे पेड़ पुदों से कम कुछ्ट्यां साइंगे आपकी बायलोजी में आपका जो मानव विज्यान है इंवन साइंस उससे आपके जांदा कुछ्ट्य पूंचे आते हैं बिलेड हो खर चाहें आपका कोई बीमारी हो सौसन हो आपका पांचन हो पोसन हो इसी से आपके भी समझते होंगे कि एक पिती एक तर ऐसे फोटुकॉपी एक तर ऐसे आपके दीजिए तो किसी लगकी ने पूछ लिया कि सर वो ऐसा संभाव है कि बच्चे पेदा करने के लिए यानि की पुर्सों की जरूरत ही न पड़े तो सर पहली हर से उन्होंने कहा कि इन विचारे बच्चों का क्या होगा बड़ा मजा है मतलब अभी तर से मजा कर दे लिए तो आप सोची अभी तक मानव में तो इस संभाव नहीं है ठीक है कि देखे आप लोग समझे कि अंडा एक लेकिन इन दोनों का निक्सेचन होना जरूरी है इसके बिना अभी तक तो संभाव नहीं है अभी कोई साइनस रह सकता है कर दे लेकिन अभी दूर दूर तक कैसी कोई मता नहीं है आपके कुश्टन से दे गए हैं ओपर आपकी जो भी हम लोग उने एक टॉपिक क्तम कि है उसके आप बात करते हैं लहेंगिक जनन यह आपके लिए बहुत से महत बहुत ही बहुत मत्कूण भी है हम जनन की उस विधी में भी विधी से भी पर्चित हैं जिसमें नई संतती उत्पन करने ही तो विष्टी एकल जीवों की भागिदारी होती है ना तो एकल वैल संतती बच्षडा पैदा कर सकता है ना ही एकल मुर्गी से नए चूजय उत्पन हो सकते हैं ऐसे जीजवों में नभीन संतती उत्पन करने ही तूत नार्वन मदां दोनों लिंगों की आउसे सकता होती है इस लैंगिक जनन की साहत थकता क्या है किया आलनीक जनन की कुछ सीमा है ज आपने गन्ना देखा है, इसमें आप कह सकते हैं कि एक की जरूरत है, लेकर आप देखिए गाय और बैल की देख लिए आप तो, गाय इतनी सच्छम नहीं है कि वो अपने बच्छडे को खुद पैदा कर ले, ठीक है यार वाकिरी किसी भी आदमी को भी आप ले सकते हैं, ठीक है कि हम जान चुके हैं कि दिया आप पिती-किती की तकनी की तकनी कून्ड़ता अयल pub नहीं है, भइडा में तो टिया जीब की समष्टी में बिबंनेताओं का सरोत है, जीब की फिदेख बीश्टी बिबंनेताओं द्वार सरक्चित नहीं हो सकते हैं. परन्तु इस समष्ट पाई जाने वाली विविवन्यताय उस इस पीसीच की अस्तेत्म को बनाया रखने में सहायक्ष भी है अता हजीवों में जनन की कोई यसी विदी अधिक सार्थ तक होगी जिससे अधिक विविवन्यताय उत्पन हो सके यह पी DNA पितिकिती के पेडाली पूर्ण रूपे यह था प्रिष्णा के साथ समाजर्शन नहीं रख पाती पाईडाम सरुक उचिया की मित्यू हो जाती अता परिवर्थ उत्पन करने के पिक्रम को किस पेकार गती दी जा सकती है पितेक DNA पितिकिती में नए बिविवन्यताय कि साथ पूर्ण पूर्ण पीणियों की बिविविवन पाई जा सकते हैं कि यह है बिविन्यताय सेनियों के देधाले ल dónde जीम Wars प्रिडियों की नए सायोजर्ण उत्पन होते हैं कि सपक्रम में दो जीक भाग लेते हैं atas अपने आप में अनुखा होगा लेंगी चनल में दो बिन-जीमों से प्राद्ट तीने को सिमाहिद zat शेंट किया जाता है जानी कि कहने कि मतलब female मेल दोनों का DNA आप देख दे बच्चों में उन्हीं का DNA रहता है एक तरह से यह आप समझ थे हें यह अश्रत की बात थे आप लोग सुची कि अगर आप सोची मानाओ का बच्चा है तो यह को मानाओ जैसा देख एक आज अब अब बाद की बात नहीं कर रहा हूँ आप सोची की अब बात हो जाता है तो वो तो जीन के कारण कुछ खरावी कुछ है उतके प्रॉबलम के कारण अब लेकिन सोची आप लोग की ऐसा परिवर्तन ह होता है कि हमारी नाक हमारे दादा की नाक हमारे एक जगह थी हमारे पर दाता हूंगी उसके बाद हमारी नाक थोड़े मोह में मोह की नीचे आ फिर हमारी नाग और यहां पेट के पास आ जाती तो कितना अजीव होता कि परीवतन होता रहता है लेकिन आप देखते हैं कि जागा कुछ परीवतन दिखाई नहीं देता है हाँ आपकी सकल का हो सकता है परीवतन हो जाए उचाई नीचाई का हो जाए लेकिन आप सूचें कि विवस्ते तरीके से जो हाथ जहां है, आपकी नाग जहां है, कान जहां है, मुह जहां है, आखे जहां है, वहीं है, ठीक है? और तो इसे आप लोग उस तरह ऐसे देखिए, जब हम लोगों ने पढ़ा था कि भिन्नताय होती है, बेविन्नताय होती है, अगर इस तरह ऐसे इम कि मात्रा पूर पीनी की अविक्षा दूगनी होती जाए लिए इससे DNA द्वारा कुछ का संगटन पर नेंतर टूटने की अध्यदिक संभाव ना है इस समस्या के समाधान के लिए हम कितने तरीके सोच सकते हैं हम पहले ही जान चुके हैं कि जैसे जैसे जीवों की जटिलता ब परती जाती है ओव एक समस्या के समाधान जीवों ने इस प्रिकार को जागी जिसमें विशिष्ट अंगों में कुछ है विशिष्ट प्राप परत होती है जिनमें जीवों की कायक कोषिकाओं की अविक्षा गुरसूत्रों की संख्या आधी होती है तो था DNA की मात्रा भी आ जाय गौट बनाती है तो संतती में गुर्षूत्रों की संक्या तथा DNA की पात्रा पुनर इस्थाफित हो जाती है जाय गौट आप लोग सुन्या हो यदि योगुम नज बिद्धी एवं परियु अर्धन द्वारा नए जीवों में विक्सित होता है तो इसमें उर्जा का भन आजबा बे समात क्रिफ्थी भी हो सकते हैं परन्तु जैसे ही सारेरिक डिजाइन अधिक जटल होता है तो जनन कोश्काओं कोश्काएं भी बिश्रिष्ट हो जाती है एक जनन कोश्का अपेक्षा कित बड़ी होती है और एवं उसमें भोजन का प्रयात बंडार भी होता है जबकि दूसरी अपेक्षा कि छोटी एवं अधिक गतिसील होती है गतिसील जनन कोश्काओं को नर युगमक तथा जिस जनन कोश्काओं में भोजन का भंडार संजित होता है उसे हम लोग मदा युगमक कहते हैं अंगले कुछ अनुभागों में हम देखेंगे कि इन दो प अधर भी इसपर्ष्ट दरश्टी को चल होते हैं अब बात करते हैं पुस्पी पौधों में लेंगिक जनन आप यह मत कहिए कि आप कहेंगे जीवों में यह संबह हो है लेकिन आपको यह पौधों में भी लेंगिक जनन देखने को मिलेगा आवरद वीजी एंगी औस पर्म इस्त्री के सर एवं इस्त्री के सर उसके जनन भागें जिसमें जनन कोश क्या होती है और पंकुडि यह बाहधल की क्या कार हो सकते हैं यहां देख लिए आप लोग उसकी अनुदेढ काट एँ अंडा से वो गया देख रहा है आपको एवाहिदल हो गया एए यह आपका दल पंकुड़ी होगे, यह आपको दिख रहा होगा पराक्वोस, याली के तंतु हो गया, यह तंतु यह पराक्वोस, यह वर्दिकभ, यह आपका वर्दिका इस्त्रीकेसर, ठीक है? जब पुस्त में पुंकेसर अथवा इस्त्रीकेसर में से, कोई एक जननांग वुपस्थित हो हो गया सरसो हो गया यह जरूर पूछ लेता है करी बार आपका प्रिलिम्स में कि पपीता तरबुच कैसा है यह लंगी है तो आप लोगों बताना होता है ठीक है तो इन्हें याद रखिए पूंकिसोर नर्चन्नांग जो पराकर्ण बनाते हैं पराकर्ण सामनता पीली हो सकते हैं और आप आपने देखा होगा कि जब आप किसी पूंकिसोर कुछ होते हैं तब हात में एक पीला पाउडर लग जाता है इस तरीक इसार के पूस्प के केंद में अवस्तित होता है तथा यह पूस्प का मदा जन्नांग यह तीन भागों में से बना होता है आधार पर उब वर्तिका कहलाता है और सीजओ छेपा होता है अंड्हा से में वीजान्ड होते हैं और पित्थीजान्र में एक अंड कोश्का होती पर आपकड़े की अंड्य कोश्कार मदाया यहुँँ से ससलेत हो जाता है जनन से गोश्काओं इसे चलन सिक्क योगुमनाज बनता है जिससे नए बादमें में विपसित होने की चमता होती है अताहा पराकन को कुंकिसोर से विवर्तिकाग तक इस्थानांतन की आवसकता होती है यदि पराकन का यह इस्थानांतन उसी पुस्प के विवर्तिकाग पर होता है तो यह सो परा पुस्प पर परागण कहते हैं, एक पुस्प से दूसरी पुस्प तक परागण करों का यह इस्थानतन बायू, जल अथव पराड़ी जैसे भाग द्वारा संपन भी होता है, अब बात करते हैं, परागण करों कि उप्योगत वर्तीकाग पर पहुंचने के पश्चात नर विजन्ड तक महुंचती है इस तरह से पराकड वर्तिका या आपको नर्युमक परागनली अंडा से इस तरह से आप देखेंगे यहां मदायुमक इस तरह से पहुंच रहा है नेसेशन के बश्चात योगमनज में अनेक विभाजन होते हैं तथा विजन्ड में भूर विक्सि होता है तथा आंडा से टीपिता मैं तरह से विद्धी करता है तथा परिपक होकर फल बनाता है इस अंतराल में पुंक्ये वर्तिकाग एवं वर्तिकाग प्रामुरजा कर गए जाते हैं क्या आपने कभी पुस्पे किसी बाग को फरल के साथ इस्थाय रोग से जुड़े हुए दिखा है सोचिए कि बीजों के बनने से पौदों को प्याल आप हो है बीजों में भावी पौदी अधवा भूण होता है जो उपयोग परिस्कितियों में नवोध में विक्सित हो जाता है इस्पेक्त्रम तो उन्लोग अंत्परन कहते हैं यानि कि जमना कहते हैं किरिया गलाब 8.7 को भी पढ़ लीजे चने के कुछ बीजों को एक रात जल में भेगो देजे अधिक जल को फेक दीजे और भीजे हुए बीजों को गीले कपड़ें से ढख दीजे कि ढखकर एक देन के लिए रख दीजे त्यान रहें कि भी सुखे नहीं बीजों को साथनानी से खोड़ी है उनकी विवेन भागों का पिक्चन कीजे आपने पिक्चन की तो लाम है यह 8.9 से कीजिए कि आप भागों का पहचान कर सकते हैं देखिए इस तरह ऐसे कह रहा हुए यह आपका पांगपूर भावी प्रो मूलांगपूर भावी जट एक तरह से यह आप लोग इसे तो आप लोग अपने देनेक जीवन में चरया में देखते हुए चने को तो परिषा कर रही है आईए अब हम उस इस पीसीच के विशाय में जानने हैं जिसने में हमारी सरवाधिक प्रोची है वह है मनुस मानों में लेंग एक जनन होता है यह पिकरम किसल्ग करता है यानि की लेंगी कहने का मतलब है कि इसमें दो विदरीत श्यानी कि इम्मत है और त पहले भी कच्छा में 8 भी में सरीर में होने वाले वदलाओं के बारे में पढ़ाता है कच्छा एक से दस भी तक पहुंचते पहुंचते हमारी लंबाई भार बढ़ जाता है हमारे दात तो गिर जाते हैं दूद के दात कहलाते हैं तथा नए दात निकलाते हैं इन सभी परिय पुरानी परंपरा जो भी आपको कहना है कि एक तरह से आप लोग गलट ठहराना चलिए देखते हैं पहले इसे भी खतम कर लें इनमें से कुछ परिवतन तो लगके इवन लड़कियों में एक समाल होते हैं हम देखते हैं कि सरी के कुछ नए भागों में जैसे कि आख एवं जांगों किकमत जन नागी चित में बाल गुच्छ निकल आते हैं तथा उनका रंग भी गहरा हो जाता है पैर हाथ चेरे पर भी महीन रॉम आ जाते हैं तुच्छा अ कुछ ऐसे परिवतन भी हैं जो लड़कों ये लड़कियों में भेन होते हैं लड़कियों में इस्तन के आकार में विद्धी होने लगती है तथा इस्तनाग की तुचा का रंग भी गहरा होने लगता है इस समय लड़कियों में रजुधरम होने मासिक चक होने लगता है बरसों के में मन्द गति से होते हैं एक परिवत्न सभी परीवत्वित diss light के लिए लटकों की जेहरे पर्रेजा से कुछ मौटे बाल परि celery दिर थीर अवि धिद्rah हो जाते है फिर भी सभी परिवत्रों में विविद्धियों के बीच बिविद्धा परिलक्षित होती है। जैसे कि हमारे नाक नक्स के अलग-अलग हैं। उसे ही पकार इन बालों की विद्धी, कपैटन, इस्तन, अथवा सिसन की आति एवं आकाद भी विन-विन होते हैं। यह सभी परिवत्न, शरीर में लहन्गईग परिवक्षता की पहलू हैं। इस सरीर में लहन्गईग परिवक्षता क्यों परिलक्षित होती है। हम बहु कोशएक जीवO में विशिष्टकाइएं। विशिष्ठ प्रिवोणकी आवसकता की बात कर चुके है। लेंगए जनन में भाग लाने के लिए जनन कुष्काओं का उत्पादन इसी प्रिकार का विश्षष्ठ कार है तथा हम देख चुके हैं कि पौधों में भी हितू विश्ष्ष प्रिकार की कुष्षकाओं एवं कूष्ष्षित होते हैं प्राडियों जैसे की मानव भी इस कार ये तू बिसिष्ट उतक विक्सित करता है यह पी किसी विक्ति के सरीर में यह वावस्था कि आकार ये तू बिड्धी होती है परंतु सरीर के समसाधन मुक्ता इस विद्धी की प्रयापति की योद लगे रहते हैं इस पिक्रम के चलते जनन उतक की परिपक्विता मुक्व प्रात्मिकता नहीं होती है अता जैसे जैसे सरीर की सामान विड्धी दर धीमी होने शुरू होती है जनन उतक परिपक्व होना पैरम करते हैं किस वरावस्था की इस अउधी को योनावरन योनारंब कहा जाता है अता बेस अभी परिवतन के हमने चर्चा किये जनन पिक्रम से किस पेकार संब्रते हैं हमें याद रखना चाहिए कि लेंगिग जनन पेडाली कारत है कि दो विविन भेन बैक्तियों कि जनन कुछकाओं का परस्पर सलहन यह हैं जनन कुछकाओं के बाहें मौचंद वारा हो सकता है जैसे कि पॉस्पी पढ्लों में होता है यादी जन्तितों को संग्म की इससे क्श पेक्रम में भाग लेना हो तो यह सबस्क具 है और जीब उनकी लेंग परिवابतन की पहचान कर सके यह यह वह नावराम में कि अउदी में अनेक परिवतन जैसे कि बालों का नभीन पैटन इस बात का संके थे कि लेंगिक परिवक्षोता का परिवक्षोता आ रही है। इसमें देखिए आप लोगों को मुझे नहीं लगता है कुछ समझाने लायक है। सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। दूसरी ओर दो ब्यक्तियों के भी जनन कोचका ओम के बास्तविक इस्थानानता ही तू विसेश्ट अंग सरजना की आवस्तकता होती है। उधारन के लिए सिसन के उद्र होने की चंता इस्तंधारियों जैसे कि मानव में से तुमा के सरीर में लंबी ओधी तक गरवस्त रहता है। तथा जनन प्रांत इस्तंपान करता है। इन सभी इस्तितियों के लिए नर्व के लिए मदा के जननांगों एवं इस्तंध का परिपक होना आवस्त के आईए जननतंत की विसे में और जाने। सबसे बहले हम जानते हैं नर्व, जनन, तंत। जनन कोशिका उत्पादित करने वाली अंग एवं जनन कोशिकाओं को निशेचन के स्थान तक पहुंचने वाली अंग। सभी दूरूप से नर्व, जनन, तंत बनाते हैं। एक बात आप लोगों से पूँचना है, आप समाज में क्या माना जाता है। लेकिन असल में इसके लिए जिम्मिदार को होता है, पिता या मता, यह आप लोग सोचिए और लिखिए लाश्क में आप लोग इस पर थोड़ी और बात करेंगे, यूँकि आपने देखा है समाज में किस तरह से बेदभाव किया जाता है, व आर्मोन की उत्पादन एब इस तरहां वहने बेड़ार की भूम का, कि हम चल्चा हम पिछले अध्याय में कर चुके हैं। सुक्राण उत्पादन की नियंतर्ण की अतरिक टेस्टोस्टरॉंट, लड़कों में एवना और हम की लखशनों का भी नियंतर्ण करता है। याद में आपको सुक्राणू हो गया मूत्त नली क्या हो गई है इसके बाद देखेंगे मूत्रास है उसके बाद प्रो इस्टेट ग्रंथी यह आपको दिखाए देगे इससे ने ए मूत्मार्ग तेक है ए विर्सन वोज सुक्राणू यहीं से निकलता है लुए उत्पादी शुक्राणू का मूचन सुक्र वाहिकाओं द्वारा होता है यह संक्र वाहिका है मूत्रास से आने वाली नली से जुड़े कर एक सयुक्त नली बनाती अता मूथ मारग सुकराणूऑं यंद्ट दोनों की परवाद कि उभल उखें प्रोस्टेट त्था सुक्रा से अपने इस राव-वायका में टालते हैं जिससे उक्राणूऑ एक तरल मात्में करते हैं इनका इस्थानानत्र सल से होता है, साथ ही प्रसा उन्हें प्रृश्ञन सरचनाय शिर्चन सरता है, नमकित अनुवांसिक वदारत होते हैं Yaham, उन्हें MARY, मदा जनन कोश्का की और तहरें सहायता भी करते हैं बात कर लेते हैं मदा जननतंत की, मदा जनन कुछ का, अध्वाप अंड कुछ का, निर्मान अंडासे में होता है, वह कुछ हर्मोनी भी उत्फादित करते हैं, 8.11 को दियान पूर्वाग दिखिया हो, मदा जननतंत के विविन अंगों को पहिछानिया, यह मानों का मदा जन्म तन थे, यूने इसके बाद गिवा गरवास है, अंडास है, यह आपका अंडास है, फिलोपियन ट्यू भी कहते हैं, इसे आप लोग इसे, लेकि अंडवाय का भी कहते हैं, ठीक है, लड़की के जन्म के समय अंडासे में हजारों आप परिपक अंड होत जाते हैं, दोनों अंडवाहिका हैं, सयुद्ध होकर एक लचीली थैली नुवा सरजना निकाल निर्मार करती हैं, जिसे हम लोग गरवा से कहते हैं, गरवा से गीवा द्वारा योनी में खुलता है, मिथुन की समय सुकराणू योनी मार्ग में स्थापित होते हैं, जहां से जा सकते हैं, निस्यचित अन्दा विभाजित होकर कुछिका कि गहंद जैसी सरचना या भूर бар वनाते हैं, जहां या लगातर विभा जित होकर वेद्धी करता है, तथा औंगों का विकास करता है, हम पहले पड़ चुके हैं जिसे मां है गरवा से गरभ धारन उसके विकास के लिए इस सरचना होती है, जिसे हम लोग पिले सेंटा कहते हैं, यह एक तस्परी नुमा सरचना है, जो गरवासे की वीती में धसी होती है, इसमें भूण की ओर उतक के प्रिवर्द होते हैं, मा की उतकों में रखत इस्थान होते हैं, जहां प्रिवर्द को अच्छा दीद करते हैं, और यह मा से भूण को गिलूकोच अक्सिजन, अन्परदातों के इस्थानांतर इंडितू एक भीयत छेत्त पितान करते हैं, विकासी बूण द्वारा, आपसुष्ट पदायत उत्पन होते हैं, जिनका निप्टार उने पिले सेंटा के मात्यम से मा की रोधी में इस्थानांतर होता है, गरवासे की पेसियों के लेवद संगुच्चन से सिसु का जन्म होता है, आप सोचे कि पूरी विक्रिया कितनी विवस्ति तरीके से बनाएगी है, जो बच्चा भूड है, वो कुछ से देखिए, उसे भी पोसक तत्तों है, यानि कि खनिजों की पोस्त, तत्तों की जरूरत होगी, ऑक्सेजन की, वो भी अफस्ट छोड़ेगा, तो पूरी विवस्ता है एक तरह से, आगे बढ़ते हैं क्या होता है, जब अंड का निस्येचन नहीं होता है, यदि अंड कुछ गहा का निस्येचन नहीं होता है, तो यह लगभग एक दिन तक जीवित रहती है, क्योंकि अंडा से पितेक मह एक अंड का निस्येचन करता है, अता निस्येचन नहीं होने के अवस्ता में उसके पोषण के लिए आवस्यक है, परन्तु निस्येचन नहीं होने के अवस्ता में इस पर्त कक्की भी आवसकता रहती है, अता यह अपर धीरे-धीरे तूट कर यूनियम मार्क से रोधी एव वह एक मारय का समय लगता है और इसे रित्व मात या फिर रजुद्रम कहते हैं इसके आउधी की बात करें तो लगबग आपको दो से आठ दिन की देखने को मिलेगी अब बात करते हैं जनन स्वास्त जैसा कि हम देख चुके हैं कि लेंगिक परिफक्वता एक क्यमिक पिक्रम तथा या उस समय होती है जब सारे एक विद्धी होती रहती है अदा किसी सीमा आंतिकुक से तथा लेंगिक परिफक्वता कारत यह नहीं है कि सरीर अत्वा मस्तिस्क जनन क्रिया अत्वा गरवा गरवधारन योग हो गये है यदि या इनेड़ा किसी पिकार ले सकते हैं कि स इस बसे अबर हम सभी पर किसी ना किसी पिकार का दवाव है इस करिया के लिए हमारी मित्रों का दवाव भी हो सकता है भले ही हम चाहें या ना चाहें बिवाह इवं संतानुन पत्ती के लिए परिवारिक दवाव भी हो सकता है संतानुन पत्ती से बचकर रहने का सरकारी दं कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति की रोगों का संचर्ण अनेक पिकार से हो सकता है क्योंकि योन क्रिया में पिगार सारे एक संबंद स्थाफित होते हैं अता इसमें आश्चा की कोई बात नहीं है कि अनेक रोगों का लेंगर संचर्ण भी हो सकता है इसमें जीवानू जनि जैसे निफ गोने रिया या सैबलिस एवाइरस संक्मान जैसे मस्सा और HIV AIDS से सामिल होते हैं लेंगे क्रियाओं के तवरान कि इन रोगों की संचान का निरोध संभव है लेंगे क्रियाओं गरवधारन की संभव न सना ही बनी रहती है गरवधारन की अवस्था में इस्तरी की सरी एवं भावनाओं की मांग एवं आपूटी बढ़ जाती है यदि वह इसके लिए तयार नहीं है तो इसका उसके स्वास्त पर विप्रीत परभाव पढ़ता है पर विप्रीत प्रभाव भी हो सकते हैं गरवधारन रोपने के लिए कुछ अन्युक्तियां जैसे की लोग पर विप्रीत पर विप्रीत प्रिभाव भी हो सकते हैं अध्वा कॉपर्टी भी आप लोगोंने सुना हुआ को गरवास्य में स्थापित करके भी किया जाता है परन्तु गरवास्य के उत्ते जन से भी कुछ विप्रीत प्रभाव हो सकते हैं इसमें कॉपर्टी में क्या रहता है कि सुक्राणू को एक खतम कर देती है तो सुक्राणू का मेल नहीं उपाता है निसेचन नहीं उपाता है उप्रेशन सुनते हैं आप लोग उसी की बात कर रहा हूं दोनों ही अवस्थाओं में निसेचन नहीं उपाएगा सल्ल कृरिया तकनीक द्वारे इस पिकार की अवरूद उत्पन किया जा सकते हैं यह भी सल्ल तकनीक भविस्थ के लिए पूड़ता सुरक्षे दे परतू आसाओधानी पूर्वक की गई सल्ल किरिया से संकामवारत का दूसरी समस्यां उत्पन हो सकती हैं इस तकनीक का दुरुपयों उन लोगों दुरुपयों किया सकता है जो किसी विसेश लिंक का बच्चा नहीं चाहते हैं ऐसे गर कानुनी का अधिकतर मादा गरब के चैनात्मा गरफात की दूप किया जा सकता है इसे आप देखते भी होके लड़कियों के लिए एक तरह से काईओं में मर्दा पूर का निर्मम हत्या के कारण हमारे देष में सिसूलेंग अनपात तीबदा से घड़ रहा है जो चिंता का विषयभी बना हुआ है सीधा से कहने का मतलब यह है कि आप सोचें कि एक गिधिया किसलिए आई थी सो गिधा के लिए कि एक मतलब कोई भी अगर बच्चा घरब में तो उसके बारे में मालूच चल जगी कि उसमें कोई बीमारी तो नहीं है जानि उसमें कोई कमी तो नहीं उसे ठीक किया जासे है लेकिन है इसका हम लोगों ने दुर्पयों करना सुरूं कर दिया इसमें हम लड़कियों का पता लगा कि उनका मतलब एक तरह से निरमाम अत्या भूर अत्या कर देते हैं इसलिए आप देखते हैं कि हमारे लिंगन पाथ में आनसमानता देखी जाती है और ए छित में कहां आपको देखने कुम लेगा जहां अनपर छित होगे बन आप देखिये कि केरल में आपको ठीक देखेगा लिंगन पाथ वहीं आप बिहार देख लिए हर्याणा देख लिए और आप खुछ सूचिए कि आप ठीक है आप लड़का चाहते हैं ठीक है अगर सब यहीं सोचने लगी तो क्या इस्थिती बनेगी इसे भी आप लोग बहतर देख सकते हैं हमने पहले देखा है कि जनन एक ऐसा फिक्रम है जिसके द्वारा जीब अपनी समष्टी की बित्थी करते हैं एक समष्टी में जनम दर ऐव मित्युदर उसके आकार कर दिधारन करते हैं जनसंख्या का विसाल आकर बहुत लोगों के लिए चिंता का विसाय है इसका मुख कारण यह है कि बढ़ती हुई जनसंख्या के जाता है यदि हम अपने आसपास देखें तो क्या आप जीवन की निम्निस्तर के लिए उत्तरदाई सबसे मत्मूर कारक की भैचान कर सकते हैं यह आपके कुश्चन सी सी से समझती थे हैं आपने क्या सी आयल सद्याय में सीधा सपड़ने का मतलब है इतना आप लोगों को जाना है और जयब पेकरमाओं के विपिदित किसी जीव के अपने अस्तिति के लिए जनन आवसक नहीं है जनन में एक कुश्चा द्वारा DNA पित्ती कित्ती का निर्माड अध्वा अतरिक्त कोस्की संगटन का सेजन होता है विभिन जीवों द्वारा अपनाये जाने वाले जनन की खणाली उसके सारे अभीकलपन पर निर्भा करती है खंडन विदी में जीवारू एवं पोटो जवा की कुश्का विभाजित होकर दो या अधिक संगती कुश्का का निर्माड करती है अधि हाइडरा जैसे जीवों का सरीर काई टोगड़ों में बिलग हो जाए तो पिदेख भाग से पनरोध भावन द्वारा नए जीवों मे जिसमें संत्ति की उत्पाती एक एकल जीव बिरिष्टी द्वारा होती है लेंगिक जनन में संत्ति उत्पात नहीं तो दो जीव भाग लेते हैं फीबिल मिल दीने पितिगिती की तक्निक से बेविन्यताय उत्पन होती है जो इस पीसीज के स्थित्त के लिए लाप प्रत लेंगिक जनन द्वारा अधिक बेविन्यताय उत्पन होती है पुस्पी पोधों में जनन फिक्क्र में पराक कड पराक कोस से इस तरीक इसतर की वर्दिकाग तक इस्थानांतित होते हैं जिसे हम लोग पराक कड गड़ कहती है इसका अनुगमन निसीचन द्वारा होता है यह नारम में सरीर के अनिक परिवत्न होता है उधारन के लिए लड़कियों में इस्तन पारत का विकास और लड़कों के छेरे पर नई बाल का आना है लेंगिक परीपक्रिता की चिन है इस तरसे मानों में नर जनन तंत में वेसंड सुक्राणु वाहनी सुक्रासाय कि यह वां को सप्राणु का इस तरी कि यूनी में इस्त्हान अथन होता है तह अना से संडिम अहनी में होता है गरवा गरम नरुदियृक्तियां आपना कर-घरब गरब हदा रोका जया सकता है गणनोम गरम नरुदि गोलिया कॉपर्टी अनिक्तियां इसके लिए इसके तो कम से कम इतनी जानकारी तो होना चाहिए जिस समाज में आप जा रहे हैं कोई बीमारी फेली हुई है या आप किसी बारे में आपको जागरूप करना है या किसी बीमारी के बारे में आपको जागरूप करना है तो आपको उन्हें समझाना होगा कि आप लोग इन उपकरणों का उपयोग करिए, आप लोग को एक तरह से समझाना होगा, जनसंख्या को रोपने के लिए भी इन उपकरणों का परियोग करिए, ठीक है, यह आपकी अभ्यास है, बना आप देखती थे बहले लोग दद-दस पैदा कर लेते थे बच्चे, आज आज आप देख रहे हैं, काफियत तक कंट्रोल भी किया जा रहा है, तो इन्हें भी आप लोग देख लिए, कुश्चन्स दिये हैं, और याद रहर कि आपके सभी पीडियाप टेलीग्राम पर डली हुई है, वहां से डाउनलूड करके आप लोग बहुत जदीर से खतन करन अपरूप, शलीय तो यह आपका आठ्मा चेप्टर था, नौबे चेप्टर में हम बात करते हैं, अनुवाज सिखता एवन जेट भी खास के बाहरे में,